नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rational World में। दोस्तों, इतिहास में कई सारे महापुरुष हुए हैं जिसमें से हर धर्म, वर्ग, मजहब, जाति से भी पैदा हुए हैं। कुछ लोग ऐसे भी पैदा हुए हैं जिनको समाज में सभी लोगों ने स्वीकृत किया है। भले ही कुछ पॉइंट्स ऐसे थे जो जिसको नहीं स्वीकार किया जा सकता है, फिर भी उनका जो काम था, उन्होंने जो उपलब्धियां दी, उसको भी बखूबी हर वर्ग मजहब के लोगों ने सराहा है। उसमें से एक rahulsankrityayan थे। एक्चुअल नाम इनका केदार पांडे था, kedarnath पांडे भी कहा जाता है। अब आप सोचेंगे कि एक ब्राह्मण सरनेम पांडे सरनेम होते हुए भी और बहुजन लोगों ने भी उनको कैसे स्वीकार किया, जहां ब्राह्मणों को माना गया है कि ब्राह्मणों ने हमेशा शोषण किया है, और फिर भी बहुजन समाज में इनके लिए एक पॉजिटिव छवि आती है। आखिर ऐसा क्या किया था rahulsankrityayan ने? अच्छा, rahulsankrityayan चूंकि केदार पांडे एक्चुअल नाम था, लेकिन इन्होंने अपने जो ज़िंदगी गुजारी उसके जो आखिरी पड़ाव थे, आखिरी पड़ाव के जो कुछ दशक थे, उसमें तो इन्होंने अपने पिता का नाम कहीं लिखवाने से मना कर देते थे, क्योंकि इन्होंने अपना नाम तो बदल लिया, केदार पांडे से rahulsankrityayan तो कर लिया, लेकिन पिताजी का जो नाम था उसमें तो अब पांडे वगैरह था, उसमें तो उस सरनेम से तो पता चल जाता है कि ये ब्राह्मण पुत्र हैं। तो ये क्या करते थे कि कहीं जाते थे ठहरने के लिए तो पिता का जो कॉलम होता था उसको कहते थे भाई इसको वैकेंट रखो, ये मैं ना लिख रहा इस यहाँ पे नाम। सोचिए, जहाँ पे एक वो दौर था जहाँ पे ब्राह्मण अपना सरनेम बनाना, ऊपर नंगे बदन रहना, जनेऊ दिखाना कि लोग हमको समझे कि हम ब्राह्मण हैं, ब्राह्मण हैं। kedarnath के एक पंडा ने तो केस कर दिया, उसको किसी ने कह दिया कि तुम अब्राह्मण हो, यानी तुम ब्राह्मण नहीं हो, केस करवा दिया। और उस समय सोचिए, जब आज़ादी के दौर का समय था, उस समय कोर्ट ने 500 रुपये फाइन मार दिया एक दूसरे ब्राह्मण को, जिस ब्राह्मण ने एक दूसरे ब्राह्मण को कह दिया था कि तुम अब्राह्मण हो, यानी तुम ब्राह्मण नहीं हो। आपने सुना होगा kedarnath में जो shankrachary बनते हैं उन पर अक्सर हाँ आरोप लगाया जाता है कि देखो ये ब्राह्मण नहीं है। आज भी लगाते हैं और लोग सोचते हैं कि अरे देखो किसी शूद्र को बना दिया गया है, वो ब्राह्मण नहीं है, उनको बना दिया गया है। ऐसा बकवास बातें हैं दोस्तों। इसका भी हम खुलासा करेंगे, आज rahulsankrityayan के माध्यम से खुलासा करेंगे। आज हम इनके नज़रिए से आपको ले चलेंगे, घुमाएंगे आज आपको kedarnath, क्योंकि ये दो बार घूमे थे। एक बार तो जब इनकी उम्र 17 साल थी, तभी पूरे माथे पर त्रिपुंड लगा के जैसे काशी के विश्वविद बा- काशी के जो गुरु- गुरुकुल या जो भी पंडों का जो भी चलता था विद्यालय, उसमें जाके पढ़ते थे। पूरा माथे पे त्रिपुंड खींच लेते थे, धोती पहन लेते थे, जनेऊ-वनेऊ टांग के पढ़ते थे गुरुकुल में। और एक वो दौर था जब उसके ठीक 40-41 साल बाद, 41 स- अ अ, 41 इयर्स बाद फिर दोबारा जब गए kedarnath, badrinath पूरा घूम मारे। देश-विदेश हर जगह घूम डाला इन्होंने, कोई भी बाधा आने नहीं दी। ये एक ऐसे शख्स थे जिन्होंने घाट-घाट का कहते हैं ना घाट-घाट का पानी पीना, वैसा हर जगह घूमे हैं। मतलब एक ये ऐसे ब्राह्मण हैं जिनको आर्य समाजी भी कहता है कि rahulsankrityayan अच्छे थे, सोच लीजिए। मत ये ऐसे थे जिनको बुद्धिस्ट लोग बड़ी रिस्पेक्ट है बौद्ध लोगों में। ये ऐसे हैं बहुजन समाज में इनकी रिस्पेक्ट है। और तो और कम्युनिस्ट भी रिस्पेक्ट देते हैं, वो भी बड़े रिस्पेक्ट से इनका नाम लेते हैं। और जो ट्रेडिशनल ब्राह्मण हैं, उनका भी इनसे कोई गिला-शिकवा नहीं है। ज़रा सोचिए कि rahulsankrityayan ने ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें, क्या-क्या उपलब्धियाँ दी हैं, जिसके कारण से हर ग- हर वर्ग मजहब के लोग भी उनको पसंद करते हैं। आज मैं दिखाऊंगा आपको। कुछ ऐसी बातें दिखाऊंगा, कुछ ऐसी चीज़ें दिखाऊंगा कि वो जो चीज़ें ले आए समाज में, उस समय जो इन्होंने जोखिम उठाई थी, शायद ही कोई ब्राह्मण ऐसा जोखिम उठाता। और किसी ने उठाया भी नहीं, तभी तो एक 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 छत्र नाम है rahulsankrityayan का। तभी नाम है ना। आज पूरे भारत में जब कोई कट्टर अपने को कहता है हम तो कट्टर हिंदू हैं, कोई कहता है हम कट्टर सनातनी, सॉरी कट्टर Nav Sanatani हैं, जो कहता है। अब जरा सोचिए, वो व्यक्ति से पूछिएगा कि भारत में आप कैसा मुस्लिम चाहते हैं, तो कहेगा कि हमको भारत में एपीजे अब्दुल कलाम ही एक ऐसे मुस्लिम थे जिनकी मैं रिस्पेक्ट करता हूँ। मतलब कट्टर से कट्टर जो अपने को हिंदू बोल रहा होगा वो बोलेगा। उसी तरह से rahulsankrityayan की छवि एक ऐसी बनी है कि किसी भी धर्म, मजहब, पंथ का कोई भी व्यक्ति कितना से कट्टर से कट्टर हो, फिर भी वो कहेगा कि ब्राह्मण हो तो फिर rahulsankrityayan जैसा। इन्होंने खुद अपना नाम बदल दिया था केदार पांडे से, इनको सरनेम पसंद नहीं था। मतलब बाबा साहब ने वो कहा था ना कि हिंदू में पैदा हुआ हूँ, हिंदू में मरूंगा नहीं। rahulsankrityayan मुझे याद नहीं है कि इन्होंने कहा था कि नहीं कहा था, लेकिन जीते जी पांडे सरनेम हटा दिया। कहीं बाप का नाम लिखने से बचते थे कि कहीं उसमें किसी को ना दिख जाए सरनेम तो कोई हमको पं-, पंडा समझ ले, पंडित समझ ले, ये भी कारनामे करते थे। लेकिन एक फ़ायदा भी था इनको, जिस समय समाज पूरे ब्राह्मणों के दलदल में फंसा हुआ था, ब्राह्मणवाद की चपेट में फंसा हुआ था, उस समय इनके पास एक तो बेनिफिट था कि आम तौर पर जिस तरह से S C, S T, O B C उन मंदिरों में नहीं जा सकते थे, वहाँ पे मूर्तियों को नहीं देख सकते थे, उनके शिलालेखों को नहीं देख सकते थे, वहाँ पे इनको ये बेनिफिट मिल जाता था कि ये वहाँ पे जा सकते थे, देख सकते थे, फोटो भी खींच-खींच के लाए हैं और उन्होंने वो चीज़ें उजागर कर दी, पुरातत्व ब्राह्मणों के कब्जे से वो वो चीज़ें उजागर की जो, जिसके लिए इनको क्रेडिट दिया जाता है कि इन्होंने उस समय वो काम किया, वो सच्चाई को सामने ले आने में सफल हुए। हालांकि इतिहा-, ऐतिहासिक तौर पर देखें तो rahulsankrityayan को इतिहास की वही बातें पता थी जो आमतौर पर एक जो कम्युनिस्ट लोग जो प्रचार प्रसार करते हैं उतने तक ही सीमित थे। कुछ चीज़ें ये जैसे गुप्त वंश को भी ये समझ लेते थे कि वो वैष्णव होंगे या फिर शैव होंगे, लेकिन गुप्त वंश से पीछे नहीं जाते थे। ये ब्राह्मण पंडा पुजारियों को, शैव वैष्णव को गुप्त काल तक मानते थे। ये मानते थे कि बुद्ध ही पुराना है। इन्होंने अपने वृतांतों में आखिरी के दिनों में ये भी स्वीकार किया कि मैं पहले समझता था कि वेद पुराने हैं, लेकिन अब मुझे समझ में आ रहा है कि वेद तो बहुत बाद के हैं। buddhism को ही वो सबसे पुराना मानते, मानने लगे थे आखिरी दौर में, यहाँ तक वो पहुँचे थे। तो इन्होंने जितनी किताबें लिखी, शुरू में जो किताबें लिखी उसको पढ़कर आपको ऐसा लगेगा कि rahulsankrityayan तो <clears throat> अपडेटेड नहीं थे, लेकिन वो धीरे-धीरे सीखते रहे। इनमें सीखने की ललक थी। इन्होंने तिब्बत से लेकर चाहे म्यांमार से लेकर श्रीलंका से लेकर हर देश में गए। इन्होंने त्रिपिटक को कंपाइल करने का भी काम किया। हालांकि ये संस्कृत के विद्वान थे, संस्कृत कूट-कूट के पढ़े थे, ब्राह्मणों से संस्कृत में ही लड़ जाते थे। नाम से तो कोई नहीं पहचान पाएगा, लेकिन पहुंचते थे तो संस्कृत में बात तब वो पहचानता था कि भैया ये तो है कोई पहुंचा हुआ। तो अब ये बात हम लोगों को समझनी पड़ेगी कि इन्होंने जब अनुवाद किया, पाली जो तिब्बत से जो स्क्रिप्चर थे उसका अनुवाद किया, कहीं-कहीं पे गलतियां हुई हैं उसको कहा जाता है, लेकिन अपने समय में इन्होंने अपना बेस्ट प्रयास देने का किया था। एक व्यक्ति जो किसी दूसरे धर्म मजहब का था, लेकिन बुद्ध से इतना इंस्पायर्ड हुआ कि वो अपने ही ब्राह्मणों की पोल खोलने लगा, बड़े प्यार से पोल खोलने लगा, तो ऐसे व्यक्ति को बहुत ही सम्मान की दृष्टि से बहुजन समाज भी देखता है। चलें, इसको शुरू करने से पहले हम लो-, मैं Legal Disclaimer आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो भी बातें होती हैं, जो भी प्रेजेंटेशन होती हैं, जो भी डिबेट्स होती हैं, इनका उद्देश्य साइंटिफिक temperament को इंकरेज करना है। जो कोई भी बाहर से वक्ता आते हैं, वो जो भी अपनी बातें रखते हैं, वो उनकी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं।
तो आइए मैं पहले तो आपको दिखा दूं कि इनका जन्म मरण कब हुआ था। आप आसानी से कहीं से भी देख सकते हैं कि इनका जन्म जो है अप्रैल 9 अप्रैल को हुआ था 1893, और इनकी मृत्यु भी अप्रैल 14 को हुई थी 1963 में। अब 14 अप्रैल तो हम सबको याद है, वो तो कोई भूल ही नहीं सकता बहुजन बच्चा। तो उसी दिन 14 अप्रैल के दिन इनकी मृत्यु हुई थी और 9 अप्रैल में इनका जन्म हुआ था। तो नाम भी देख सकते हैं आप, केदार पांडे नाम था, rahulsankrityayan बाद में इन्होंने राहुल नाम इन्होंने चूज किया था क्योंकि बुद्धा के जो बच्चा था, छोटा बच्चा बुद्ध के, उनका भी नाम राहुल था। इन्होंने अपने को बुद्ध का बच्चा माना, सबसे परम शिष्य माना और इन्होंने पूरी तरह से buddhism को आत्मसात कर लिया था। पहले गीता का खूब प्रचार करते थे, बहुत बड़े वेदांती बने घूमते थे। एक बार टकरा गए किसी महफिल में बुद्धिस्टों से और जब धम्मपद देखें तो कहे अरे यार मैं क्या लेके घूम रहा हूँ, गीता वेदांत ये तो कुछ है ही नहीं, है कहाँ रखा है, मैं कहाँ घूम रहा था, तुरंत चले गए। मतलब ये बिल्कुल ओपन माइंडेड, दिमाग खुला हुआ दिमाग, फिर लौटे नहीं वो। और उसके बाद से उन्होंने जो काम किया, शायद यही कारण है कि आज हम सब इनको यहाँ पे देख पा रहे हैं, इस मंच पे देख पा रहे हैं, इनको पढ़ पा रहे हैं। चले आगे बढ़ते हैं हम लोग। इन्होंने एक बड़ी खूबसूरत किताब लिखी, हिमालय परिचय, rahulsankrityayan, और इसमें उन्होंने उन तमाम वृत्तांतों को दिखाया कि जब ये घूमे थे क्या-क्या चीज़ें वहाँ पे उन्होंने देखी थी। बड़े अच्छे से उसको डिस्क्राइब करते चलते हैं, कहाँ पे चाय नहीं पीना है, कहाँ पे मक्खियाँ भिनभिना रही थी, कहाँ पे दरिद्रता थी, कहाँ पे क्या था, कहाँ पे इनको रहने के लिए जगह नहीं मिली, कहाँ पे इन्होंने लेटर लिखे इंजीनियर को, उसने इग्नोर कर दिया, और कहाँ पे इनको किसी कांग्रेसी नेता ने उस समय का पहचान लिया कि अरे ये तो rahulsankrityayan तो पूरी, जो लोग इनको इग्नोर कर रहे थे वो सब खड़े होके स- अरे भाई हम तो इनको पहचान ही नहीं रहे थे, इग्नोर कर रहे थे हम लोग, इतने बड़े आदमी हैं। तो ऐसी भी बातें इन्होंने डिस्क्राइब की है। ये बोलते हैं यहाँ पे कि हिमालय घूमना वैसे तो मेरे लिए कोई नई बात नहीं है, केदार खंड badrinath की भूमि में पहले भी जा चुका हूँ, किंतु केदार बद्री की यह यात्रा आज से 41 वर्ष पहले 1910 ईस्वी में हुई थी। पहली बार 1910 में गए थे। इनका जन्म कब हुआ था वो मैं आप लोगों को दिखा चुका हूँ। इनका जन्म हुआ था 1893 में और 1910 में गए थे, यानी कि 17 साल की उम्र में वो जा चुके थे, लेकिन तब उस दृष्टि से नहीं देखे थे। फिर 41 साल बाद यानी कि 51 में देश आज़ाद हो गया, तब ये जब दोबारा गए kedarnath में, तो अब इनकी जो दृष्टि थी, अब पहचानने वाली थी मूर्तियों की। जैसे यहाँ पे जितने भी आप सभी दर्शक होंगे, आप सबको पता होगा कि नॉर्मली आप भी मंदिरों में गए होंगे, अलग-अलग जगहों पे गए होंगे, देख के चले आए होंगे। पर जब आपको एक बार सच्चाई पता चल गई इतिहास में कि उन जो प्राचीन मूर्तियां हैं, प्राचीन जो मंदिर हैं, उनके पीछे का असली इतिहास क्या है, वो मूर्तियां किसकी हैं, तब आप दोबारा अब देखने जाएंगे तब आपको कुछ अलग ही पता चलेगा। यही चीज़ इनके साथ हुआ। दोबारा जब यात्रा करने गए तब तक ये कोडेक का कैमरा भी खरीद के ले गए कि भैया अब तुम्हें फोटो खींच के सबूत रखूंगा। तो ये दूसरी बार जाते हैं और उसके बाद से ये पूरा अपना वर्णन करते जाते हैं, मसूरी जाते हैं, मसूरी से ऊपर जाते हैं, प्रयाग गुप्त काशी, इन सब का जिक्र करते हैं। ये देखें, ये बताते हैं नाला शिवालय के पास बौद्ध स्तूप। ये बोलते हैं कि एक वहाँ स्तूप था, उस जो नाला शिवालय जो था वहाँ पे, जब ये kedarnath जा रहे थे, kedarnath गए थे तब वहाँ पे, तो गए तो इनको दिखा नहीं, दोबारा जब लौट रहे थे तब उनको दिखा, फोटो खींच लिए। अब उस समय तो ब्लैक एंड वाइट होती थी, अब इसकी जो मूल प्रति होगी, इसकी मूल मैं कहूँगा कि अगर सम्यक प्रकाशन के जो भी अगर प्रकाशक अगर देख रहे हों या उन तक जो भी बता सकते हैं, तो उनको चाहिए कि इस किताब को हिमालय जो परिचय है इसको वो लोग रिप्रिंट कराएं और इन तस्वीरों को कलर्ड में डालें ताकि लोग देख सकें उस समय का जो उन्होंने फ़ोटो खींची थी। थैंक यू, वो तो ब्लैक एंड वाइट ही मिलेगी। और ये बुक को रिप्रिंट करा के देना चाहिए क्योंकि इसमें उन्होंने जो कुछ बातें लिखी हैं, उन्होंने जो उस समय, क्योंकि वो दो बार यात्रा किए थे, एक बार 1910 में और एक बार 1951 में। तो उन्होंने जो जो चीज़ <laughs> जो जो चीज़ें देखी और जो शिलालेख देखे उन मंदिरों के भीतर, गर्भगृह के भीतर ये जा सकते थे क्योंकि ये तो ब्राह्मण थे, उसको तो उसको बेनिफिट भी मिला, आमतौर पर तो बाकियों को नहीं जाने दिया जाता। और आप ये देख सकते हैं कि आज़ादी के बाद भी उन शिलालेखों को नहीं पढ़ा गया था। उन्होंने उन मूर्तियों के पीछे दीवालों पर जहाँ घी पोत-पोत के उसकी लिखावट को मिटा दिया गया था, इसका जिक्र किए हैं, उन चीज़ों को वहाँ पे गर्म पानी मंगवा के, सोचिए इनकी पहुँच को देखिए कि उसका बेनिफिट भी ये लिए, उसको बेनिफिट भी मिला ब्राह्मण होने का, कि उन्होंने क्या किया, भीतर घुसे, बोले हमको पढ़ने आता है शिलालेख, तुम दिखाओ ना भाई, ये कोई नहीं पढ़ पाएगा, अंग्रेज देश तो आज़ाद हो गया, अंग्रेज तो चला गया, पढ़ेगा कौन भाई। गर्म पानी करवाते हैं, पहले तो जाकर रगड़ रगड़ के छुड़ा रहे थे कि अब अक्षर दिख जाए, नहीं दिख रहा था। पता चला कि घी में दिया जलाते थे सब, बाकी का जो घी है जहाँ शिलालेख था उसी पे पोत देते थे।
और पोतते-पोतते इतनी मोटी लेयर चढ़ा दिए थे कि किसी को पीछे क्या लिखा है पता ही नहीं चलता। लेकिन ये तो ब्राह्मण थे, भेदी थे, भेद लिए, भेद लिए पता चल गया कि कुछ तो कुछ लिखा है, वो सब इन सबको आता नहीं है पढ़ने, उनको पता चल गया खेला। इन्होंने कहा हमको आता है पढ़ने, हम पढ़ेंगे। गर्म पानी मंगा के मार उसको छुड़ा छुड़ा के आ कुछ अक्षर पढ़ पाया। फिर इस किताब में लिखे हैं वो कि उम्मीद करता हूं कि आगे जाके उसको पढ़ा जा सकेगा। कुछ ऐसी गुप्त बातें उन्होंने लिखी हैं किताबों में जो हम लोगों को सिलेबस में नहीं पढ़ाया जाता। हम लोगों को किताबों में पढ़ा दिया जाता था फणीश्वरनाथ रेणु का, अ, ट्रेन में अ, अ, रेलवे में जॉब कर रहे हैं, फिर कोई कौन सा कुत्ता आ रहा है जा रहा है, और प्रेमचंद की भी कुछ कहानियां बता दी जाती थी कि प्रेमचंद जो है ब्राह्मण जो है कैसे कैसे करता था, ब्राह्मण कैसे अत्याचारी होता था। लेकिन इतिहास से संबंधित, पुरातत्व से संबंधित कहानियां इसको नहीं बताया गया कि rahulsankrityayan जो हैं यात्रा किए थे तो मंदिर के भीतर क्या मिला, इनको स्तूप भी मिल रहा था, वहाँ पे तिब्बती लेख मिल रहे थे। भाई तिब्बतियों के तिब्बत में तो buddhism है, उनके क्यों अभिलेख भीतर मिल रहे थे? ये सब नहीं पढ़ाया जाएगा आपको, ऐसे यात्रा वृत्तांत नहीं पढ़ाए जाएंगे। ये किताबें जो हैं सिलेबस में डालनी चाहिए, इनको जैसे सप्लीमेंट्री पढ़ाया जाता है ना भाई, जैसे शेक्सपियर का पढ़ाया जाता है साइड से, आप इंग्लिश पढ़ रहे हैं, साइड में शेक्सपियर की किताब पढ़ाई जा रही है। तो उसी तरह से ऐसे यात्रा वृत्तांत को पढ़ाना चाहिए था कि आज़ादी के समय भी मंदिरों में कुछ चीज़ें ऐसी थीं जिससे साफ-साफ पता चल रहा था, पर उन चीज़ों को हाइड कर दिया गया। अब किताब नहीं पढ़ाया जाएगा, प्रकाशन पे जाइए खोजने किताबें नहीं मिलेंगी। ये तो कहिए कि ई लाइब्रेरी आ गई है और मूल्यवान मूल्यवान चीज़ों को संरक्षित कर लिया गया है। तो चले आगे बढ़ते हैं। मैं मैं किताब खोल के एक एक करके पढ़ते जाते हैं ताकि सब लोगों को पता चले हकीकत क्या है। तो वो फोटो भी खींचते थे, फोटो खींच खींच के उन्होंने यहाँ पे लिखा है। अब देखें यहाँ पे <clears throat> आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो यहाँ पे वो बताते हैं कि ऋषिकेश जो है, ऋषिकेश में जब गए वहाँ बता रहे हैं कि पहले 10-5 घर का ही गामड़ा था, सारा वृत्तांत लिखे हैं। मतलब ये लिख दिए हैं कि आज जितना भर-भर के लोग जा रहे हैं यात्रा करने, 1951 की ये स्थिति थी, 1910 की ये स्थिति थी, या उस समय अंग्रेजों के समय ये स्थिति थी कि कोई जानता तक नहीं था उसे। समझ रहे हैं ना? कोई नहीं जानता था भाई, बहुत गिने चुने कुछ लोग ब्राह्मण और उनके परिपाटी कुछ सेठ वेठ यही लोगों तक था। बाकी आज जो हमारा पिछड़ा वर्ग, हमारे एस सी एस टी वर्ग भाई के लोग कट्टर हिंदू बने घूम रहे हैं, हकीकत पढ़िए यहाँ से, ये सच्चाई बताएंगे। और ये कोई इस ऐरे गहरे नहीं है, ये, ये भी ब्राह्मण व्यक्ति हैं भाई। ये घुस के गर्भगृह के भीतर घुस घुस के बातें लिखे हैं। क्या लिखते हैं, ऋषिकेश कभी 10-5 घरों का एक गामड़ा था, देख लीजिए, किंतु अब तो वह अयोध्या का भी कान काटता है। मतलब बहुत भयानक हो गया है, बड़ा हो गया है, वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें ला दी गई हैं, बना दिया गया है, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, ये इनका कहने का मतलब है।
फिर आगे यहाँ पे लिखते हैं कि जब मैं 41 वर्ष पहले वहाँ से गुजरा था तब भी ये मौजूद थे और उस समय इनकी अवस्था सुदामा की मड़ैया से बेहतर नहीं थी। ये सारा चीज़ बताते चलते हैं कि क्या चीज़ें पहले जब गए थे तब क्या था, 41 साल में कितना चेंज हो गया, आज कितना चेंज हो रहा है। तो ये पूरा वहाँ पे डिटेल देते हैं कि कैसे जाते हैं ठहरने के लिए। यहाँ पे देखें, दफ्तर में जाते ही नाम गांव लिखवाने की जरूरत पड़ी, अब उनको ठहरना था वहाँ पे, तो उसमें कोई उम, उसमें कोई उज्र नहीं था, आप नाम लिखवा लो, गांव का पता लिखवा लो, कहाँ करना है सब लिखवा लो। किंतु जब बाप का नाम पूछा जाने लगा तो मैंने साफ इनकार कर दिया। ये सीधे इनकार कर देना, ये बाप का तो नाम नहीं लिखूंगा मैं। अंदाज तो मालूम होने लगा कि ठौर न मिलेगी। अब बाप का नाम लिखना कंपल्सरी था। अब इनको लगा कि भैया लगता है रूम भी ना देगा, बाप का नाम ना लिखेंगे, क्योंकि अपना नाम ये rahulsankrityayan कर लिए थे, ये चाहते नहीं थे किसी को बताना कि हम पांडे उंडे हमारा सरनेम है, पिताजी हमारे ऐसे कोई ब्राह्मण ब्राह्मण है। ऋषिकेश में किसी होटल का भी पता नहीं लग रहा था। बेचारे क्षेत्र वालों के पास जो पुराना छपा हुआ रजिस्टर था उसमें बाप का खाना भी था, मतलब बाप का नाम भरना था उसमें। अंग्रेजों के समय से यही कायदा चला आ रहा था। दुनिया में हर जगह पासपोर्ट में बाप का नाम लिखवाने की जरूरत होती, लेकिन भारतीय पासपोर्ट में अब भी शायद बाप का नाम लिखना जरूरी है। खैर प्रबंधक ने मुझे टस से मस न होते देख बाप के खाने को सुना ही रहने दिया और एक कोठरी में जगह दे दी। कहा भैया चले जा तू, मत लिख अपने बाप का नाम, जा भाई जा। तो फिर आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद से जो है ये सारी चीज़ें ये बताते हैं कि एक भाटिया जी थे, उनके साथ भी ये बात कर रहे थे। तो भाटिया जी को देखा, भाटिया जी सेठ थे, भोटिया जी सेठ थे, सेठ थे तो इन्होंने कहते हैं कि जब भाटिया जी का आग्रह रुका नहीं तो घुमा फिरा कर कहना पड़ा कि सेठ लोगों ने पहले तो थैली पर हाथ साफ किया। मतलब वो इनको बता रहे थे भोटिया जी, पूरा कान में कुंडल उंडल लगा के एकदम भक्त बने पड़े हुए थे और इनसे कह रहे थे कि हमको ना गंगा पार गीता भवन में जाना है। गीता प्रेस गोरखपुर का नाम सुने हैं ना? उनको बड़ा इच्छा थी कि गीता प्रेस गोरखपुर क्या किया था, अंग्रेजों के समय से ही पूरा भक्ति भाव बना दिया था। तो इनसे मिले तो कह रहे हैं कि हमको ना गीता भवन में जाना है, वहाँ कलयुग के दो परम भक्तों, एक तो पोद्दार और गोयनका। आज भी गीता प्रेस गोरखपुर जब आप खोलेंगे, चाहे रामचरितमानस हो या रामायण वगैरह जो भी हो, तो उस पे अनुवादक कौन मिलते हैं? सारे पुराणों वुराणों के आप देखेंगे तो उसमें लिखा रहेगा हनुमान प्रसाद पोद्दार, ये उनके अनुवादक है, ये ब्राह्मण। और दूसरा ये गोयनका, गोयनका कौन है? ये वैश्य वर्ग से थे, इन्होंने पैसा फाइनेंस किया। इन दोनों की जोड़ी जो है पूरा भक्तिमय की। और एक और गोयनका थे, वो भी वैश्य वर्ग से थे, उन्होंने म्यांमार जाके buddhism, buddhism का प्रचार किया।
उनको अपना सही इतिहास पता चल गया। तो उन्होंने समझ लिया कि भले हमारे भाई बंधु ने पूरा अपना पैसा ज़िंदगी का जितना कमाया था, अपने दम पर खर्च कर कर के buddhism के जो मेडिटेशन है उसको आगे बढ़ाया। और यहाँ एक गोयनका है, ये भक्ति भाव को आगे बढ़ा रहे थे, तो वो बोले। तो अब ये तो rahulsankrityayan तो कहानी पूरा जानते थे। अब इन लोगों को तो थोड़े बताना था कि हम अब बुद्धिस्ट बन चुके हैं। तो उन्होंने क्या कहा, कहते हैं यहाँ पे नीचे कि जब भाटिया जी का आग्रह रुका नहीं तो घुमा फिरा कर कहना पड़ा कि सेठ लोगों ने पहले तो थैली पर हाथ साफ किया, फिर राजकाज पर, और अब उनके धर्म की गद्दी भी संभालने का निश्चय कर लिया है। मैंने भाटिया जी के स्तर पर ही आकर बड़ी नम्रता से कहा, इसीलिए उन्हें बुरा नहीं लगा। मतलब सच्चाई समझा दिए कि कर क्या रहे, वहाँ कुछ और राजनीति चल रही है, आप जबरदस्ती कलयुग के उनको भक्त बनाए पड़े हुए हैं। तो फिर क्या है, आगे जाते हैं, फिर अ, रूम लेते हैं, रूम लेने के बाद से रुकते हैं वहाँ पे, और जाने के बाद से यहाँ पे हम्म, अ, ये सारे डिटेल्स हैं, कैसे क्या चीज़ें चल रही थी। फिर इसके बाद से अब यहाँ पे देखें एक पॉइंट ये मैं दिखाना चाहता था। यहाँ पे क्या लिखते हैं कि अगस्त अठारह सौ चौरानवे की प्रलयकारी बाढ़, प्रलयकारी बाढ़ आई थी वहाँ पे, सब चीज़ बह गया था, बहुत सारी चीज़ें बह गई थी। तो वहाँ पे कुछ पाषाण जो हैं, जो कैसे इन विशाल पाषाणों को उठाकर यहाँ पहुँचाया गया, पूछे लोगों से कि यहाँ जो ये बड़े-बड़े पत्थर हैं, इतने बड़े पाषाण हैं, कहाँ से यहाँ आए हैं? तो वहाँ के जो लोग थे वो क्या बोलते हैं, इसका उत्तर लोग देते थे, असुरों ने इन पत्थरों से दीवार छीनी थी। ये जरा चीज समझिएगा आपको। वहाँ के जो मंदिर हैं सब बह बूह गए और पुरातत्व की दृष्टि से वहाँ पे बड़े-बड़े जो पाषाण थे, इन्होंने पता लगाना चाहा कि पाषाण कहाँ से इतने बड़े-बड़े आए हैं यहाँ पे, कितना मुश्किल है यहाँ पे, कौन लेके आया है? तो वहाँ के लोग क्या कह रहे हैं कि असुरों ने इन पत्थरों से दीवार छीनी थी। मतलब वहाँ के लोग को भी ये कहानी पता थी कि ये हम ब्राह्मणवादियों का नहीं है, ये काम कोई असुर ही कर सकता था। यानी कि ये बात यहाँ से पता चल रही है कि वो जगह किसी भारत के <laughs> buddhism के लोगों की थी। इस पॉइंट से आप सीधे समझिए, वो क्रेडिट नहीं ले रहे हैं ब्राह्मण कि हम लोगों ने किया है, वो बोल रहे हैं असुरों ने यहाँ लाकर पहुंचाया था, यानी कि पहले कभी किसी और का था, हम लोगों ने ले लिया है, इसका यह मतलब हुआ। फिर यहाँ पे केवल कुछ पुरानी खंडित मूर्तियां वहाँ पे हैं, जिसमें एक बूटी धारणी सूर्य मूर्ति भी है। सूर्य आप जानते हैं कि buddhism की पहचान है। सूर्य जो है, सूर्य टेम्पल मतलब बुद्धिस्ट की वो है। buddhism में बहुत सारे अवलोकितेश्वर हैं जिसमें से सूर्य भी हैं। कमलेश्वर के दर्शन श्रीनगर के पास पहुंचे और ये इसके बाद से आगे बढ़ते हैं।
अच्छा, इसके बाद से किसी ने बताया कि सच्चिदानंद के यहाँ ठहरिएगा, तो ये गए। अब सच्चिदानंद के यहाँ पहुँचे तो स्वामी जी प्रज्ञाचक्षु नेत्रहीन थे। अब देखिए, नेत्रहीन होना मतलब उनकी आंखें नहीं थी और संस्कृत का बहुत ज्ञान रखते थे। तो इन्होंने इन बताया गया कि कोई धोती कुर्ता पहने हुए बाबू आए हैं, तो इन इनको तो वहाँ रुकना था बेसिकली, तो उस लिए गए थे। तो फिर वहाँ पे मैंने ये लिखते हैं नीचे, यहाँ देखिए, मैंने संक्षिप्त अपने ख्याल से भी दो तीन मर्तबे संस्कृत में बात छेड़नी चाहिए, किंतु स्वामी जी भाखा छोड़ने को तैयार नहीं थे। अंत में सड़क के पास वाले चौबारे में जगह मिली। मैं तो कोई सेठ साहूकार था नहीं, तो बहुत अच्छा तो नहीं, लेकिन काम चलाऊ इनको मिल गया, वहाँ पे रुक गए। अब इसके बाद से क्या हुआ इन्होंने कि उन्होंने पूछा, ये इसमें भी आप नीचे देखिएगा, मैंने समझा था कि एक प्रज्ञाचक्षु प्रतिभाशाली विद्वान का परिचय पाकर स्वामी सच्चिदानंद को बड़ी प्रसन्नता होगी। इन्होंने एक व्यक्ति का नाम लिया था और वो बड़े विद्वान व्यक्ति थे, उनका नाम लिया, पूछा उनसे कि उनके बारे में आप जानते हैं, वो कभी आए थे यहाँ पे। तो जो सच्चिदानंद स्वामी जो हैं वो अपनी जिस पर उन्होंने सेखी बघाड़नी शुरू कर दी कि मैंने उसको शस्त्रार्थ के लिए चैलेंज दिया था, लेकिन वो सामने ही नहीं आया। मतलब वहाँ पे ये लिखे हैं, इस शब्द को लिखे हैं कि वहाँ का सच्चिदानंद जो था सेखी बघाड़ने में बहुत माहिर था। मैं भी किसी विद्वान का नाम लिया तो ये नहीं कह रहा है कि हाँ वो विद्वान है, विद्वान मतलब विद्वान होता है, सेखी बघाड़ने लगा के मतलब दम है तो हमसे डिबेट कर ले वो, ये वो। तो ये बात भी इन्होंने मेंशन किया है कि घमंड भी इन लोगों में कूट-कूट के भरा होता था। फिर आगे जो है एक बात यहाँ पे लिखते हैं, इस पॉइंट में आप देखिएगा, ये कहते हैं कि स्वामी गंगेश्वरन, यहाँ मांस की भी चर्चा किए हैं, प्याज की भी चर्चा किए हैं, ये जरा ध्यान से समझिएगा। कहते हैं स्वामी स्वामी गंगेश्वरानंद जी ने अपनी एक पुस्तक में स्वामी shankrachary के मत को आधुनिक कहा है। उसे भला शंकर के अनुयायी कैसे बर्दाश्त कर सकते थे? वो चिढ़ा हुआ क्यों था? वो इसीलिए चिढ़ा हुआ था कि ये सब कहते थे कि हमारे shankrachary जो है ना वो महाभारत काल के हैं। इनका महाभारत कब का था? इन लोगों का ये मानना था कि पांडव जो हैं ये kedarnath पे ही आए थे, लास्ट में जो पहाड़ पे चढ़े थे ना, kedarnath में आए थे, और शिव जी जो हैं भैंस बन के चल रहे थे, शिव जी इनके साथ जाना नहीं चाह रहे थे, इनको दर्शन नहीं देना चाह रहे थे, तो इसलिए भैंस बन गए थे, इधर चरने लगे। तो इन लोगों का ये मानना था इनको महाभारत। अब महाभारत कब हुआ? यानी कि महाभारत हुआ था पिछले एक हज़ार साल के अंदर। इसका मतलब तो यही हुआ ना, क्योंकि मंदिर ही बना है बारहवीं तेरहवीं सदी में, उससे पहले का जो था वो तो बुद्धिस्ट का था। तो अब क्या हुआ कि महाभारत को ही खींच के कर दो पाँच हज़ार साल पुराना। तो जो गंगेश्वर नंद जी थे उन्होंने क्या लिख दिया है कि shankrachary जो है वो पुराना नहीं है, आठवीं नौवीं सदी का है।
अब यहाँ पे मच गया, इन लोगों को मच गई थी चुल, इसीलिए वो भड़क गया था कि हम तो डिबेट का चैलेंज दिए थे, काहे नहीं कर लिया डिबेट। तो ये वही लिखते हैं कि भले इसे भला शंकर के अनुयायी कैसे बर्दाश्त कर सकते थे, वह तो शंकर मत के <laughs> शंकर मत के संस्थापक को 8वीं सदी का एक दार्शनिक सुधारक मानने के लिए तैयार नहीं है। ये मतलब समझ लीजिए कि 1951 की ये स्थिति थी कि shankrachary को ये सब नहीं मानते थे, ये सब पहुंचा दिए थे महाभारत काल, पता नहीं कौन-कौन से काल, बुद्ध से पुराना, क्योंकि इनको हड़पना है ना, जगह हड़पना है तो उससे पुराना घोषित करो अपने को, यही ना है ना। अभी आजकल क्या ट्रेंड चल रहा है कि को, कोई चीज खोलिए और उसके आगे लिख दीजिए प्राच्य यानी प्राचीन, अपने आप प्राचीन हो गया। तो यही काम वहां कर रहे थे। तो 1951 में यह हालत थी, इसका जिक्र किए हैं। मैं ये किताब क्यों आप लोगों को दिखा रहा हूँ, आपको इतिहास के कुछ ऐसे पहलू से आप रूबरू होइएगा जो आमतौर पर और लोग नहीं बता सकते हैं। इनके लिए आसान था, ये ब्राह्मण थे, ब्राह्मण बन के भीतर घुस के चीजों को लेकर आए। खैर ये लिखते हैं, खैर बल बहादुर ने रोटी तरकारी बनाई। तरकारी कहते हैं, ये आजमगढ़ के थे, आजमगढ़ के लोग, बिहार के लोग सब्जी को तरकारी कहते हैं तो, और चावल को भात कहते हैं। तो प्याज बिना आलू की तरकारी स्वादिष्ट नहीं बनती। अब उनको प्याज ही नहीं मिल रहा था वहां पे। किंतु उतरे मांस भोजन द्वारा धर्मशास्त्र ने जहां के लिए मांस भोजन पर विहित किया है और जहां ब्राह्मणों से लेकर सभी मांस भी खाते हैं, लिखे हैं कि ब्राह्मणों से लेकर सभी मांस भी खाते हैं, उसी उत्तराखंड में चट्टियों पर कहीं प्याज ढूंढने से नहीं मिलती। इनको प्याज ही नहीं मिल पाया। बोल रहे हैं कि जहां ब्राह्मण से लेकर हर कोई मांस भी खाता है, यहाँ प्याज ही हमको नहीं मिल रहा है कि हम आलू की सब्जी में प्याज डालें। तो ये पॉइंट मैं आपको दिखाना चाहता था कि ये मांस खाने का जो नौटंकी परोस दिया गया है आजकल ना, शाकाहार शाकाहार। आप देख लीजिए कि rahulsankrityayan खुद कह रहे हैं कि ब्राह्मण भी पूरा मांस खाता था, ये 1951 की बात है। चलें, और इसके बाद से आगे ये फिर ये कहानी बताते हैं कि ये, ये पास के, ये देखें दुकान बीच में आप आ जाइए। हम्म, हाँ, इन छोटे मंदिरों के पास कोई बड़ा मंदिर रहा होगा, इनको पता चला कि वहाँ पे कुछ पुराने मंदिर, ये जहाँ-जहाँ जितनी मंदिर दिखती थी उसके पास जाते थे और जो इनको पुराना लगता था उसकी फोटो खींचते थे, उसका इतिहास पता करने की कोशिश करते थे। तो फिर ये लिखते हैं, लेकिन मंदिर कत्यूरी काल के 10वीं 13वीं सदी के हैं। एक कत्यूरी काल था 10वीं से 13वीं सदी, और इनका मानना था rahulsankrityayan का कि कत्यूरी काल में जो राजा था उसने क्या किया था कि शैव मार्ग को अपना लिया था, इनका मानना था। हालांकि पूरी बात सही नहीं है, लेकिन इनका ये मानना था। और ये मान के चलते थे कि कत्यूरी काल जो है, लेकिन वो शैव जो है वो shankrachary वाला शैव नहीं था। ये भी बात ये मेंशन किए हैं कि वो जो शैव है वो shankrachary वाला शैव नहीं था, बल्कि shankrachary वाला शैव तो बहुत बाद में आके यहाँ कब्जा किए हैं, उनसे वो छीन लिए हैं, ये भी लिखे हुए हैं ये।
तो वही हम बोलते हैं कि अ, पास के एक छोटे से मंदिर में एक मयूरा ऋण मयूरारूढ़ कार्तिकेय की मूर्ति। अब ये जो मयूर पे बैठा हुआ जो लड़का है उसको कार्तिकेय समझ रहे हैं, जबकि ये buddhism का है, buddhism की शिल्प कलाओं में ये मिलता है। तो चूंकि rahulsankrityayan बुद्ध को बुद्ध समझते थे और बाकी अवलोकितेश्वर बुद्ध के बारे में इनको बहुत जानकारी नहीं थी, तो वो उसको शैव मार्ग का, वैष्णव मार्ग का समझ लेते थे, तो वो भी लिख दिए हैं ये कि वो जो है अब जैसे यहाँ पे वो नहीं समझ पाए कि मयूर पे बैठा हुआ जो कार्तिकेय है वो तो buddhism का है, तो लिख दिए कि वहाँ मयूरारूढ़ कार्तिकेय की मूर्ति और दूसरी भी द्विभुज मूर्ति थी जो बतला रही थी कि यह कत्यूरी काल का कोई मंदिर होगा, लेकिन टाइम ड्यूरेशन सही निकाल ले रहे थे कि 12वीं 13वीं सदी का होगा। आगे दलनंग चट्टी से सड़क पर जाते हुए कोई पुरानी मूर्ति मूर्तियां हैं, पुजारी इसको भी ज्योतिर्लिंग, इस चीज को ध्यान दीजिएगा। अब वहीं से कुछ आगे गए, एक मंदिर था, तो पुजारी जो है उसको बार-बार ज्योतिर्लिंग बता रहा था। ज्योतिर्लिंग मतलब जो शिवलिंग शिवलिंग आप कहते हैं ना कि देखें पास के मंदिर से कुछ पुरानी मूर्तियां हैं, पुजारी इसको भी कोई ज्योतिर्लिंग महादेव बनाने के लिए उतारू है। वो बार-बार बोल रहा था ये ज्योतिर्लिंग है या महादेव का है, लेकिन इनको तो सच्चाई पता थी और वो जबरदस्ती उसको ज्योतिर्लिंग महादेव तो ये तो नहीं लिखे हैं, लेकिन क्या लिखे हैं आगे कि वो जबरदस्ती उसको ज्योतिर्लिंग महादेव बनाने को उतारू है। मतलब वो है नहीं, ऐसा लिखना नहीं पड़ता ना उतारू है। अगर वो होता तो वो कह देते कि हाँ ये महादेव का ज्योतिर्लिंग था। कह रहे हैं कि पुजारी उतारू था उसको बनाने के लिए कि ज्योतिर्लिंग महादेव ही है। फिर कहते हैं नाक कान टूटी मूर्तियों को देखकर जब मैंने पूछा, अब, अब हुआ क्या, वो क्यों बता रहा था, क्योंकि उस मूर्तियों के ना नाक और कान टूटे हुए थे। और मैंने आपको बताया है कि नाक कान काटने की परंपरा एक तो रामायण में मिली है, दूसरा जब मोहम्मद द्वितीय जो था, मोहम्मद और उसका लड़ाई जब हो रहा था अ, वालिड ड्रैकुला से, तुर्की, तुर्की और जो तुर्की के आगे हंगरी, हंगरी के बीच में एक जगह था, इन दोनों के बीच में, तो जो वालिड ड्रैकुला था उसका नाम ही ड्रैकुला इसलिए पड़ गया, वो भी क्या करता था, मुस्लिमों को पकड़ता था तो उनका नाक कान काट के गिफ्ट देता था, ले बेटा। उसको पोप सब चढ़ा दिए थे कि बेटा तू ही रखवाली कर पाएगा यूरोप की मुस्लिमों से। तो इतना खतरनाक मार मारता था, तो उसका भी यही ट्रेंड था, नाक और कान काटने का। फिर हम लोगों को एक दूसरा वाल्मीकि रामायण में मिलता है शूर्पणखा प्रसंग में, जिसमें राम कहते हैं कि इसको अंगविहीन कर दो, तो लक्ष्मण जो है उसका नाक और कान काट देते हैं। और तीसरा यहाँ पे देखने को मिलता है कि जो मूर्तियां थीं इनकी भी नाक और कान काट ली गई थी। तो ये पूछते हैं कि नाक कान टूटी मूर्तियों को देखकर जब मैंने पूछा कि क्या रुहेलो, अब ये रुहेल कौन थे, ये बहुत खतरनाक रुहेल थे, ये वही रुहेल हैं जिन लोगों ने क्या किया था आगे चल के 1788 में जो मुगल अ, द्वितीय थे, ज़फ़र द्वितीय थे, उनके भीतर घुस के उनकी औरतों को नंगी करके नचवाया था और दो को तो ऊपर मीनार के ऊपर टंगवा दिया था नंगा करके पूरे और और अ, उसकी आँख तक फोड़ दिया था मुगल शाह जो जफ, ज़फ़र था उसका आँख फोड़ दिया था। बहुत खतरनाक थे सब लूटने में। तो उन्हीं के पीढ़ी थी ये रुहेल की। तो क्या रुहेलों ने इन मूर्तियों की यह गत बनाई? ये पूछते हैं rahulsankrityayan ब्राह्मण पंडों से कि भाई एक बात बताओ, ये जो जितना तोड़-फोड़ हुआ है नाक कान काटने वाला, ये सब क्या रुहेलों ने इन मूर्तियों की यह गत बनाई है? तो वह झट जवाब मिला, रुहेल आए थे यहाँ पर, लेकिन शिव जी महाराज ने भंवरे छोड़ दिए जिससे वह भाग गए। कहानी देखिए पंडे की, पंडे की कहानी देख लीजिए कि शिवजी छोड़ दिए। अरे भाई, नाक और कान मूर्ति का टूटा हुआ है, आप जबरदस्ती उसको ज्योतिर्लिंग महादेव बनाने पर उतारू हैं। अब पूछा जा रहा है कि रूहेल आए थे वही सब तोड़-फोड़ किए हैं, तो कहानी बता रहा है कि नहीं वो आए तो थे लेकिन शिव जी जो है भंवरा छोड़ दिए। तो भैया नाक कान फिर कौन काट ले गया? अब भागना तो गलत है, जिनसे वह भाग गए, भागना तो गलत है। सारे उत्तराखंड में टूटी-फूटी, मतलब ये बोल रहे हैं कि ये जो बता रहा है भाग गए थे, ये गलत बात है, भागना गलत है। सारे उत्तराखंड में टूटी-फूटी मूर्ति मिलती है जो बतलाती है कि रुहेले संपत्ति लूटते ही नहीं, मूर्ति भंजन का भी पुण्य भी लूटने में सफल हुए थे। अब यहाँ पू लिखा हुआ है, पुण्य आधा अड़ा भी दिख रहा है, हो सकता है मिट गया है, पुण्य होगा। तो कहने का मतलब ये है कि रुहेल जो हैं वो क्या किए थे कि खूब मूर्ति तोड़े थे। मुगल और रुहेलों में दुश्मनी थी। लोग सोचते हैं ना मुगलों ने तोड़ा था, मुस्लिम थे रुहेल भी, लेकिन मुगल फिर ग्वालियर के एक राजा ने जो रुहेल था उसको पकड़ के और उस उसके नाक कान काट के, उसने भी उसका नाक कान काट के गिफ्ट भेजा था इनको, मुगल शाह जफर को। जफर ही नाम था मेरे ख्याल से, मुगल जो भी आल, आलम द्वितीय, मुगल आलम द्वितीय जो भी रहा होगा नाम, अठा 1788 में। तो ये आप देख लीजिए कि अ, मतलब उन लोगों ने क्या करते थे, जो धातु की मूर्तियां होती थी, जैसे सोना का है, चांदी का है, उसको गला देते थे और गला के लेके चले जाते थे। अब देखें ये पंडा जो है इस चीज़ से इनकार क्यों कर रहा था? क्या रुहेलों से पहले वहां पे कहीं ऐसा तो नहीं है कि बुद्धिस्ट लोग रहते हों, उनकी चीजें हों, या तिब्बतियन लोग रहते हों और रुहेलों के आक्रमण के बाद से उनको मारा काटा हो तब पंडे पहुंचे हों और इनको उतनी जानकारी नहीं हो, इसीलिए वो किसी भी मूर्ति को ज्योतिर्लिंग महादेव बनाने पर उतारू है, कहीं ऐसा तो नहीं है? ऐसी संभावनाएं उठ सकती हैं। तो अब दोपहर में काफ़ी विश्राम करके ये फिर आगे वहाँ पे कोई अगस्त मुनि का बना दिया गया था, वहाँ भी जाते हैं और उधर घूमते हैं। ये लिखते हैं अगस्त मुनि की मूर्ति दो भुजा वाली तथा धातु की है, देखने में भद्दी मालूम होती है, लेकिन मंदिर के बाहर दाहिने ओर के गवाक्ष में हरिगौरी की सुंदर मूर्ति चिपकाई गई है। हरिगौरी किसको कहते थे? जिसमें शिव और पार्वती को दिखाया जाता था, उसी को हरगौरी कहते थे। अब शिव गौरी वास्तव में कौन थे? नाम तो हरगौरी पड़ गया था, लेकिन वो वास्तव में कौन है? अगर बुद्धिस्ट शिल्पकला में देखा जाए तो इसका जिक्र किया हुआ है, अलबरूनी इलेवेंथ सेंचुरी में किया है कि बुद्ध के समान ही एक और मूर्ति बुद्ध बनती है जो बुद्ध की ही कही जाती है और उस मूर्ति में हमेशा उनको उनकी पत्नी के साथ दिखाया जाता है। इलेवेंथ सेंचुरी में अलबरूनी लिख के गया था। पर यहाँ पे आप देखेंगे तो हरगौरी की बात आती है। चले हम इसमें कुछ अपना इंटरप्रेट नहीं करेंगे, हम एज it is उसको रखते हैं, आगे पढ़ते हैं। और भी मूर्तियां रही होंगी, लेकिन खंडित मूर्तियों की पूजा तो होती नहीं और उनके प्रेमी तथा व्यवसायी पिछले सौ वर्षों में पीछे पड़े हुए थे, इसीलिए अधिक देखने में नहीं आती, तो आश्चर्य की बात नहीं। तो खंडित मूर्तियों की पूजा नहीं होती, मूर्तियां यानी बहुत सारी खंडित कर दी गई थी और खंडित पड़ी हुई थी वहीं पे उनके समय में। तो फिर अब आगे जो है ये ये भी लिखते हैं कि वहाँ पे ना टिड्डों का प्रकोप हो गया था और क्या हुआ कि टिड्डे जो हैं बड़ा नुकसान कर रहे थे। तो बोलते हैं कि एक तो वहाँ पे खाने-पीने की चीज़ की कमी थी, बड़ी चीज़ें महंगी थी हर चीज़, ऊपर से नुकसान इतना था। और उन्होंने देखा कि ब्राह्मणों की उन्होंने एक यहाँ पे देखा नौटंकी देखा, उसका भी जिक्र किया है। देखिए क्या लिखते हैं, कहते हैं कि यहाँ 10-15 मील में उन्होंने नुकसान नहीं किया था, वहाँ फसल अच्छी हुई थी, बाकी जगह खूब नुकसान हुआ था। एक ऐसा जगह मिला जहाँ पे नहीं नुकसान हुआ था, इसीलिए शिला में एक बड़ा यज्ञ हो रहा था। देख लीजिए, यज्ञ करवा रहे थे, जहाँ ब्रह्मभोज के अतिरिक्त मनो अन्न और घी स्वाहा की मन, एक मन चालीस किलो का होता है। लिखते हैं वहां पे मनो मतलब कई मन हो सकते हैं, एक मन तो नहीं कहा गया, मनो कई मन, अन्न और घी आग में स्वाहा किया जा रहा था। देवताओं की कृपा से रक्षा हुई थी, इसीलिए कृतज्ञता प्रकट करनी ही चाहिए, चाहे उसमें मनुष्य के मुख का दुर्लभ आहार भले ही नष्ट हो जाए। अन्न के नष्ट करने का अपराध किया जा रहा था, किंतु यहाँ कानून को कौन पूछता है। मतलब उस समय भारत भूखमरी के दौर से गुजर रहा था। अब पंडा जो है मनो अन्न और घी जो है वैसी जगह पे जहाँ बड़ी दुर्लभ होती है, आग में स्वाहा कर रहे थे, इसका भी जिक्र किए हैं कि कानून को यहाँ कौन पूछ रहा था।
फिर ये आगे अब भीमसेन की बात आती है। आप देखते जाएं इन्होंने कितनी पोल खोली है। आगे ये कहते हैं कि भीरी एक जगह थी जहाँ पे डाकघर था, किंतु हमें कोई चिट्ठी मिलने वाली नहीं थी। मूर्ति और मंदिरों के बारे में पूछने पर एक वृद्ध ने बताया कि यहाँ भीमसेन का देवालय है। अब वो बोल रहा था कि यहाँ भीमसेन का देवालय है, देवालय है जिस, जिसके ही कारण इस स्थान का नाम भीरी पड़ा है। मतलब वही पांडव के जो भीमसेन है, सब सोचते थे कि पांडव वहां पे गए थे आखिरी दिनों में, उनसे कौन बहस करने जाए। rahulsankrityayan कह रहे हैं अब इनसे कौन बहस करने जाए कि भीरी और भीमसेन का कोई संबंध नहीं है। लिख भी रहे हैं कि अरे भाई कोई संबंध नहीं है, अब कौन इसे कहा, कहा जाए। कहते हैं भीमसेन की मूर्ति बिल्कुल भद्दी और आधुनिक है, लेकिन उसके पास ही 2 फुट ऊंची विष्णु की प्राचीन मूर्ति है। अब देखें इन्होंने यहाँ पे जो शब्द इस्तेमाल किया है विष्णु की प्राचीन मूर्ति। अब उस विष्णु की प्राचीन मूर्ति वहां पे जांच करनी चाहिए, क्योंकि kedarnath जो जगह है, वो जो जगहें हैं वहां पे, वहां विष्णु का क्या काम था, विष्णु वहां पे कब पहुंच गया? क्या अवलोकितेश्वर बुद्ध की तो बात नहीं चल रही? क्योंकि कहीं भी rahulsankrityayan अवलोकितेश्वर बुद्ध की चर्चा नहीं कर पाते थे, वो नहीं जानते थे, क्योंकि उस समय तक, अभी आज के डेट में अपने लोग नहीं जानते हैं, तो जरा सोचिए 1951 तक कहाँ से वो जान पाते थे। वो बुद्ध जानते थे, बुद्ध का सीधा-सीधा दिख जाता था तो उसको बुद्ध का समझ लेते थे, स्तूप दिख जाता था वो समझ लेते थे, और बाकी जिनके 4 हाथ 8 हाथ होते थे ये उसको समझ लेते थे कि ये वैष्णव का होगा या शैव का होगा। इसीलिए आपको इस तरह से देखने को मिल रहा है। फिर जो है आगे बढ़ते हैं, फिर इसके बाद से एक बार इन्होंने किसी के साथ चप्पल-वप्पल किसी को दे दिया और वो कह रहा था कि नहीं हम फ्री में नहीं लेंगे आपको, तो इसके बदले कुछ देंगे ही देंगे। तब उन्होंने उसको एक डायलॉग मारा था, बोले कि देखो मनुष्य हर एक उपकार का प्रति उपकार उसी व्यक्ति को नहीं दे सकता है। समझ रहे हैं ना? कभी आपको ऐसा लगे कि आप जिससे कुछ सीख रहे हैं या जिससे कुछ कर रहे हैं, तो इसका मतलब नहीं कि आप उसी का उपकार करें, बल्कि इनका ये कहने का मतलब था आप इस चीज़ की कीमत जो औरों को चुकाना, अच्छाई मतलब दूसरों के साथ आप कीजिए ना, आपके साथ किसी ने अच्छा किया तो आप जो हैं औरों के साथ अच्छा कीजिए, ये नहीं कि जिसने किया है सिर्फ उसी के साथ अच्छा करना है। बहुत अच्छा मैसेज दिया इन्होंने। खैर आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब इसके बाद से ये आगे बढ़ें, जब आगे बढ़ें तो उनको वहाँ पे क्या दिखता है कि वहाँ के पंडे जो हैं वो क्या कर रहे हैं, पहुँच गए इनके पास। और लगे इनको समझे कि ये भी तीर्थ यात्रा पर आया है। देखें बस्ती में घुसने से पहले ही पंडे लोग आ घेरा और जिला तथा गांव ठाव पूछने लगे। यह कहने पर मैं तीर्थ यात्रा के लिए नहीं आया हूँ, यह कहने पर भी पिंड छूटने वाला नहीं था। कूली के आने में देर थी, मैंने पहले ही मंदिर और मूर्तियों के फोटो से निवृत्त हो लेना चाहा।
आंगन में दो बड़े मंदिर थे जो कि पुराने नहीं हैं। बड़े मंदिर के सामने एक छोटे कुंड में दो धाराएं गिरती थी। मंदिरों में तो कोई उतनी पुरानी चीज नहीं है, किंतु बगल के उशारे में पांडवों के नाम से पूजी जाने वाली खंडित मूर्तियां काफी प्राचीन हैं। प्रधान मंदिर के दरवाजे के बाहर दोनों तरफ चतुर्भुज विष्णु और शिव की मूर्तियां गंगा जमुना करके बना दी गई थी। पंडे लोगों को लिंग भेद करना नहीं जानते थे। तो इस चीज का जिक्र किए हैं। आप जाके आज देखिए कि वहां पे जो चतुर्भुज विष्णु बनाया गया है वो वास्तव में किसकी मूर्ति है, जो शिव की मूर्ति बनाई गई है वो किसकी मूर्ति है, आप देख सकते हैं। rahulsankrityayan इस चीज को नहीं जानते थे तो वो सीधे-सीधे विष्णु और शिव को बोल देते थे। ये मैं आप लोगों को क्लियर बता देता हूँ। फिर ये पंडा के तो विरोधी थे, लेकिन इनको भी एक पंडा बनाना पड़ गया। इन्होंने सोचा कि एक पंडा बना लेता हूँ और फिर इन्होंने 79 इयर्स के एक पंडा थे लुआनी गांव के, कोई वाजपेयी भारद्वाज गोत्री थे, उनको उन्होंने बनाया। क्योंकि इनको जब आप किसी पंडा को बना लेते हैं ना तो बाकी दूसरा पंडा आपको परेशान नहीं करेगा, वो नहीं पूछेगा। आप बोल दीजिएगा हम वो पंडा के हैं तो वो छोड़ देगा आपको। मतलब बड़ा सेटअप होता है पंडों का। वो जैसे जाएंगे नाव गाँव उठाओ पूछने लगेगा और उसे तुरंत पता लगेगा, अच्छा अच्छा आप इनके आपके आपके तो ये गुरु हैं, इनके इनके पे चलिए, ये पंडा आपके हैं, और ले जाके बही खाता नोट करते रहेगा। तो और अगर जब तक आप नहीं बताइएगा ना आप किसी के, तो वो छोड़ेंगे ही नहीं सब, किसी ना किसी का बना के ही छोड़ेंगे। तो इन्होंने भी एक पंडा पकड़ लिया, बूढ़ा बुजुर्ग बनाया 79 इयर्स का, 78 इयर्स का, क्योंकि इनको ना हिस्टोरिकल जा, जानकारी लेनी थी। इनका पर्पस जो था वहां जाने का, हिस्ट्री को कुरेद के निकालना था। इनके अंदर बुद्ध को जानने के बाद से आपको इतिहास जानने का मन करता है, अब इनके अंदर यही चीज घुस चुकी थी। अब ये जानना चाहते थे, ब्राह्मणों से उगलवाना चाहते थे कि असल हिस्ट्री क्या थी। तो इसके बाद से ये कहते हैं हमारे आजमगढ़ जिले में बहुत से गांवों में उनके यजमान थे, किंतु बही में न हमारा जन्मग्राम निकला न ही पितृग्राम। उन्होंने बताया रुहेले लूटते पाटते आगे मस्ता गांव तक गए। वह kedarnath भी जाना चाहते थे, लेकिन शिवजी ने महाराज ने इतने पत्थर बरसाए कि उन्हें भागना पड़ा। काशी नाथ जी ने एक दुकान के ऊपर रात्रि में रहने का डेरा दिलवाया। अब इनका ये कहना था कि रुहेले kedarnath जाना चाहते थे, लेकिन शिव जी जो है पत्थर बरसाए। सब झूठी कहानी सुना रहे थे, सब के सब। रुहेले kedarnath भी गए थे, बहुत जगह जो है तोड़ फोड़ किए हैं, मूर्तियों को गला उला के लेके गए हैं, सोने चांदी की जो मूर्तियां थी उसको गला के पिघला के सोना बना बना के ले गए हैं। लेकिन वहां के पंडे जो हैं बाकी लोगों से क्या बताते थे, आ तो गए थे लेकिन हमारे शिव जो है ना ओला बरसा दिए, कोई कह रहा पत्थर बरसा दिए, कोई बोल रहा भावरा छोड़ दिए थे, तरह तरह की कहानी बना के सुनाते थे। तो फिर अब जो है आगे ये एक बात यहाँ पे लिखते हैं कि kedarnath के रावल कर्नाटक देश के वीर शैव संप्रदाय के हैं। जरा ध्यान से समझिएगा, kedarnath के रावल कर्नाटक देश के वीर शैव संप्रदाय के हैं। पहले तो kedarnath से संबंधित सभी प्रधान मंदिरों में दक्षिण के जंगम साधु पुधारी, पुजारी हुआ करते थे। ध्यान से देखिएगा, इस चीज को समझिएगा। कौन है? दक्षिण के जंगम साधु पुरानी kedarnath में। उसके बाद से कौन आया? कर्नाटक देश के वीर शैव संप्रदाय के आए। तो भी गुप्त काशी के विश्वनाथ के पुजारी एक कन्नड़ भाषी शैव साधु है। कन्नड़ भाषी शैव साधु। इनसे कुछ बातें मालूम हुई, किंतु यह पता नहीं लग सका कि kedarnath में मंदिरों में दक्षिण वीर शैवों का अधिकार कैसे हुआ। भाई दक्षिण के वीर शैव जो हैं उनका अधिकार kedarnath पे कैसे हुआ, इसकी जानकारी लेना चाह रहे थे, वो नहीं पता चल पाया। हाँ चले, ए, मेरे ख्याल से ये बहुत ज़्यादा हो जाएगा। मैं आप लोगों को ना आ, वहाँ पे लेके चलता हूँ। देखें कत्यूरी काल के शिलालेख मिल गया, इस पर इनको यहाँ पे ये लिखा हुआ ये चीज़ मिला था जो कुछ-कुछ पढ़े थे। और इसी में यहाँ पे देखें सबसे महत्वपूर्ण चीज़ यहाँ पर है कि पत्थर का एक स्तूप, इनको वहाँ पे पत्थर का एक स्तूप मिला जो कि कुमाऊं गढ़वाल का एकमात्र बौद्ध स्तूप है। अब जाके ध्यान से देखिएगा, जो साथी वहाँ के होंगे इस चीज़ का पता लगा लीजिएगा, इन्होंने इसे जिक्र किया है कि वहाँ पे पत्थर का एक स्तूप उनको मिला था जो कि कुमाऊं गढ़वाल का एकमात्र बौद्ध स्तूप है, ये चीज़। और फिर उन्होंने कहा कि यद्यपि वह सड़क के किनारे ही मंदिर की दीवार पर मौजूद था, लेकिन लौटने पर मैंने उसे देखा। मंदिर के ही दीवार पर मौजूद था। इससे समझ लीजिए कि क्या मंदिर जो है उसके ऊपर बना दिया गया था। इस मंदिर के भीतर कई खंडित मूर्तियां हैं जिसमें शिव, पार्वती, लक्ष्मी नारायण के अतिरिक्त एक जटाधारी मूर्ति किसी शैव संत की है। बाहर द्वार पर मंदिर की दायिका की भी पाषाण मूर्ति है। अब ये भीतर जिसको ये बोल रहे हैं ना, पार्वती समझ रहे हैं, लक्ष्मी समझ रहे हैं, शिव समझ रहे हैं, तो मैंने आपको पहले ही क्लियर कर दिया है कि rahulsankrityayan अवलोकितेश्वर बुद्ध नहीं जानते थे। लोकेश्वर, लोकनाथ, इस तरह के बोधिसत्वों के बारे में वो नहीं जानते थे, उसका चर्चा वो नहीं कर पाए हैं। सीधे बुद्ध, स्तूप और नहीं तो फिर वैष्णव और शैव ये समझते थे। तो ये चीज़ें जो हैं जानकर आपको कई जानकारियां यहाँ से मिल सकती हैं, क्योंकि बुद्धा की ऐसी कई सारे अवलोकितेश्वर बुद्धा की मिली हैं जो जटाधारी मूर्ति है, जिनके ऊपर चंद्रमा भी है, जिनके ऊपर से गंगा निकलने की बात, लेकिन वो बुद्धिस्ट की मूर्ति है। तो ये सारी चीज़ें अब हम लोग समझ रहे हैं, उस समय वो नहीं समझते थे। फिर अच्छा चले अब वहाँ पे ले चलता हूँ सीधे, आ, क्योंकि ये बहुत समय हो जाएगा। हम्म, ये एक पॉइंट और मैं दिखा दूं आप लोगों को। पंडित विशाल मणि उपाध्याय से उनकी बात हुई, वो भी इतिहास के पुरातत्व के बड़े इच्छुक थे। तो कहते हैं पंडित विशाल मणि उपाध्याय का नाम गुप्त काशी ही में सुन चुका था। अंग्रेजों ने kedarnath के पंडों को अब्राह्मण और खस लिखा था। इन्होंने क्या किया था, kedarnath के पंडों को लिख दिया था विशाल मणि उपाध्याय ने कि ये सब अब्राह्मण हैं, ब्राह्मण नहीं हैं, ये सब खस हैं, क्षत्रिय हैं ये सब। तो विशाल मणि जी ने इस पुस्तक में उन्हें अब्राह्मण बतलाना चाहा, जिस पर पंडों ने मुकदमा दर्ज कर दिया, उन पर मुकदमा दर्ज कर दिए थे। और चमोली के मजिस्ट्रेट ने 8 नवंबर 1940 ईस्वी को उपाध्याय जी पर 500 रुपये का जुर्माना कर दिया था। 500 रुपये वहाँ पे बहुत बड़ी चीज़ होती है। तो आज भी आप देखेंगे shankrachary को जब कोई कहता है कि अब्राह्मण है, ब्राह्मण नहीं है, तो shankrachary क्या कहते हैं? shankrachary वहाँ के केदार वाले क्या कहते हैं कि भाई आप कोर्ट से ऑर्डर ले आइए, अगर वो कह देगा कि ब्राह्मण नहीं है तो हम मान जाएंगे, हट जाएंगे। क्यों कहता है? तो ये बात शुरू से है। जब भी कोई कहता है ना कि देखो शूद्र को, ओबीसी को, पिछड़ा को बना दिया, ये झूठी बात है भाई, वो शुरू से ही हैं। ये rahulsankrityayan भी कह के गए हैं, मैं बताता हूँ कैसे। फिर पंडित काशीनाथ जी ने बाद में एक और पंडा सज्जन ने मुझे मुकदमे के फैसले की कॉपी दी, इसीलिए यह नहीं बतलाया कि ऊपर के अदालत में जुर्माना छोड़ दिया। फिर उसको वो हाई कोर्ट से ऊपर ले गए थे, हाई कोर्ट में, तो उसने छुड़वा दिया, कहा कि अरे काहे लिए दे रहे हो, इनके विचार थे, लिख दिया, खत्म, छोड़ो हटाओ। फिर ये क्या लिखते हैं कि ये लिखते हैं कि पुराने उ-, उन्होंने भेंत जैसे एक साधारण से स्थान में पुस्तक विक्रय और प्रकाशन का कार्य आरंभ कर रखा था, जिससे लोगों को काफ़ी लाभ हुआ। पुराने मंदिरों और मूर्तियों भी उनकी दिलचस्पी है। उन्होंने बहुत आग्रह किया कि मैं काली मठ अवश्य देखूं। kedarnath के पंडों को मैं अब्राह्मण नहीं मानता। rahulsankrityayan जो है वो क्या कह रहे हैं कि kedarnath के पंडों को मैं अब्राह्मण नहीं मानता। अब्राह्मण मानने के लिए यह भी मानना पड़ेगा कि kedarnath का मंदिर और तीर्थ सभी 100-200 वर्ष परित्यक्त रह गया, जिसे खस क्षत्रियों ने पीछे दखल किया। वास्तविकता यह मालूम होती है कि kedarnath के पंडे जो 20-25 गांव में बिखरे हुए हैं, बहुत प्राचीन ब्राह्मण हैं। उनका ये कहना था ये बहुत प्राचीन ब्राह्मण है, शायद वो उनको बमण बताना चाह रहे थे। प्राचीन होने के कारण पहले वो क्षत्रियों की लड़कियां भी ले लिया करते थे, जिससे पीछे बाद में लोगों ने उनको ऐसे देखना शुरू कर दिया कि सब अब्राह्मण है। ये बात यहाँ पे समझिएगा। और फिर इस तरह की बातें होती हैं। आगे हम बढ़ते हैं क्योंकि ये समय बहुत लगेगा, बहुत सारी बातें हैं जो आपको बतानी है। अब आप लोग किताब से पढ़िएगा और कुछ पॉइंट जो हैं मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखा देता हूँ।
हम्म, ये जब आगे गए तो उनको सिरकटा गणेश के पास का भी, ये देखिए, उनको बताने लगा कि देखो यहीं पे ना गणेश जी की गर्दन काटा था शिव ने, ये भी जगह मिली उनको। तो वो क्या कहता है, ये लिखते हैं, पार्वती के रोने धोने पर शंकर के हाथों से सद्योजात बच्चे का सिर काटकर लगा दिया, जिससे गणेश गजानन बन गए। सिरकटा गणेश के पास की मूर्ति को गौरी कहकर पंडे ने बहकाना चाहा। कह रहा है कि सिरकटा गणेश के पास की ये जो मूर्ति है ना, ये गौरी हैं यानी पार्वती हैं, और पंडे ने बहकाना चाहा, मतलब इनको बेवकूफ बनाना कह, चाह रहा था कि ये गौरी हैं। और गणेश जो हैं जिनका सर कटा हुआ गणेश या जिस पर हाथी लगा हुआ, वो तो सब जानते हैं कि buddhism की हैं, तो इन्होंने एक शब्द इस्तेमाल किया कि उसने मुझे बहकाना चाहा। आगे लिखते हैं, मैंने कहा यदि कपड़ा हटाकर दर्शन कराओगे तो चौवन्नी दक्षिणा मिलेगी और फोटेल फोटो लेने दो तो अठन्नी दूंगा। ये भी जान गए कि पंडा को तो चाहिए पैसा। इन्होंने एक और ऑफर दे दिया कि बेटा ये जो तुम छुपा छुपा के रखे हुए हो, एक बार हमको फोटो दिखा दो, अगर तुम हमको दर्शन करा दोगे तो चौवन्नी दूंगा, आप फोटो खींच खींच लेने दोगे तो अठन्नी दूंगा। वह इसके लिए तैयार नहीं था। समझ रहे हैं? मतलब वो जो है <laughs> नहीं तैयार हुआ, उनको फोटो नहीं खींचने दिया। जरा सोचिए कि आखिर ऐसी क्या चीजें हैं जब बोल रहे हो कि ये है, ये इनकी ये है, तो फोटो खिंचवा लेते, फिर तो दुनिया के सामने आ जाता ना कि एक्चुअल में वो किसका था, किस क्यों उसकी गर्दन कटी थी या क्यों इसकी ये चीजें हुई थी। फिर जो है आगे ये सारी बातें चलती रहती हैं, बहुत सारे इसमें बातें हैं, बहुत सारी जानकारियां हैं। और इसके बाद से हम आपको देखिए, आज मैंने मंदिरों की टूटी-फूटी मूर्तियों की जांच पड़ताल कर लेनी चाहिए, कत्यूरी काल की बहुत सारी चीज़ें बताते हैं। फिर अ, मैं जानता था केदार का प्रथम मंदिर उस समय स्थापित हुआ, प्राचीन पशुपतों का जो था ये, और भी कई सारी बातें बताते हैं। एक बात और यहाँ पे देखिए, मुझे यह भी मालूम है कि यह सब वैभव, वहाँ पे मतलब जितने जो वैभव की बात आ रही है, वैभव संपन्नता, वैभव उन दास दासियों के परिश्रम से पैदा हुआ था जो सारी जनता की चौथाई थी। मतलब वो बोल रहे हैं कि यहाँ पे ये जितना जो आप वैभव देख रहे हैं, जितनी जो अच्छाई है, ये चीज़ें देख रहे हैं, ये सब उन लोगों के कारण पैदा हुआ है जो यहाँ के दास दासी के परिश्रम से हुआ है, जो एक चौथाई हैं, यानी कि वो इसका पूरा क्रेडिट एस सी एस टी जो वर्ग है, ओबीसी जो वर्ग है, जिनको दास दासी बनाकर उनको दे रहे हैं, पंडा पुरोहितों को नहीं दे रहे हैं। और फिर आगे जो हैं, ये देखें 9 बजे से कुछ पहले kedarnath का मंदिर यात्रियों के लिए खुल जाता है। तो अब ये जो हैं, इन्होंने इनको इन्होंने क्या किया कि ब्राह्मणों से तय कर लिया कि भाई अब खुल जाएगा तो भीड़ भाड़ होगी, तो हमको पहले दिखाओ तुम, तो उन्होंने स- मैं 7 बजे ही मंदिर के भीतर गया, इनको 7 बजे का अनुमति दे दिए। kedarnath का मंदिर गोपेश्वर की तरह अब उनको भीतर ले गया, ठीक है? कहा कि चलिए आप ले चलते हैं, अब ये देखें यहाँ पे। तो गए भीतर तो बड़ा सभा मंडप है, 11 मई को होने से यह ना समझें कि मैं यहाँ इस मजे में नंगे पैर विश्वनाथ दर्शन कर सकते थे। अब ये इन्होंने एक बड़ा अच्छी यहाँ पे जानकारी दी है, इस चीज़ को समझिएगा। बौद्धों ने भिन्न-भिन्न जलवायु के अनुसार अपनी पूजा प्रक्रिया में परिवर्तन किया है। बुद्धिस्ट लोग थे, हर मौसम के लिए अलग-अलग बना लेते थे। तिब्बत और मंगोलिया जैसे अति शीतल देशों में मंदिर के भीतर जाने के लिए जूता उतारने की आवश्यकता नहीं होती। जापानियों ने भी समझ लिया है कि शीतल फर्श पर नंगे पैर के तलवे के साथ सीधा संबंध चित्त की एकाग्रता के सहायक नहीं हो सकता, इसीलिए वह साधारण जूते के ऊपर ऊनी खोल लगाकर भीतर जाने में कोई हर्ज नहीं दिखाते। बर्मा और लंका में भारत की ही तरह भाई जूता निकाल के तब भीतर घुसिए। अब ये जहाँ गए थे वहां पे उतना फुट ऊंचा, जहाँ दिन में भी दीपक जलाने की आवश्यकता वाले मंदिर के गर्भ में नंगे पैर जाना ठहरा, नंगे पैर घुसा दिए, इनकी हवा खराब हो रही थी। मुझे वहां हर एक चीज को बहुत गौर से देखना था, क्योंकि ये इनका तो पर्पस था ना कि असल इतिहास को सामने लाना। तो लेकिन तलवे बर्फ बनते जा रहे थे। खैर पानी में भीगा हुआ कंबल का टुकड़ा ला के दिया जिससे उनकी कुछ हिम्मत बढ़ी। आधुनिक kedarnath का मंदिर जैसे कि पहले का उत्तराखंड का एक बड़े सबसे बड़ा मंदिर है। अंग्रेजी राज्य के कायम होने के बाद पहले 20 वर्षों से अधिक ट्रेल कुमाऊं के कमिश्नर या राजा थे। तो ट्रेल ने इसके बारे में बहुत लिखा था। ट्रेल ने लिखा था kedarnath का मंदिर नया है। अब देखें ट्रेल ने रिसर्च किया था, ध्यान से सुनिएगा। उसने बताया कि kedarnath का मंदिर जो है ना ये नया है। मंदिर देखने से यह विश्वास करने का मन नहीं करता कि यह 1800 ईस्वी के आसपास बना होगा। उसका मानना था कि यह मंदिर जो है मात्र 1800 सदी के करीब में बना है, 200 साल पुराना है। उसके समय में आसपास गढ़वाल में भयंकर भूकंप आया था जिसमें अपार हानि हुई थी और उसी मौके का लाभ उठाकर नेपाल ने आसानी से गढ़वाल पर अधिकार कर लिया था। तो उस समय नेपाल का वहां पे अधिकार था। हो सकता है उस वक्त भूकंप से मंदिर की क्षति हुई हो और उसकी मरम्मत करनी पड़ी हो। वस्तुतः मंदिर उस समय बना था जिस समय के शिलालेख गर्भगृह की भीतरी दीवालों में जड़े हुए थे। ध्यान दीजिएगा, उस मंदिर में शिलालेख हैं जो गर्भगृह में है और आपको याद होगा कि गर्भगृह में ही नहीं घुसने दिया जाता है। आपको पता है ना, गैर ब्राह्मणों को घुसने नहीं देते हैं। कभी-कभी तो ये कहते हैं कि जो यहाँ के पुजारी वाला है वही गर्भगृह में, क्योंकि उस गर्भगृह में शिलालेख था दरअसल।
जिस समय के शिलालेख गर्भगृह के भीतरी दीवारों में जड़े हुए हैं तथा जिस समय की मूर्तियां गर्भगृह के द्वार के चौखट पर बनी हुई हैं। अब देखो, गर्भगृह के चौखट पर उसी समय की बनी है। सभा मंडप में भी कई पुरुष प्रमाण मूर्तियां हैं जो कि उसी काल की हैं। मंदिर के अधिकारियों ने से मेरी बड़ी इच्छा बड़ी इच्छा थी कि कोई शिलालेख पूरी तौर पर पढ़ा जाए, किंतु मंदिर में घी के चिराग बाले जाते थे। बाले मतलब जलाए जाते थे। भगवान के ऊपर भी घी का लेप होता था और लेप करने के बाद हाथ में लगे घी को दीवार पर पोंछ दिया जाता था। शताब्दियों से ये होता आया था। अब दीवार जो है, दीवार किसका था? तो दीवार था वही जहां शिलालेख इंस्क्रिप्शन लिखे थे उसी पर, जिसके कारण अभिलेखों के अक्षरों में घी भर गया है। अब ये देख लीजिए, ब्राह्मण को अच्छी तरह से पता है कि इस शिलालेख है, इंस्क्रिप्शन है, उनको पढ़ने तो आ नहीं रहा है और वहां पे क्या कर रहे हैं कि घी जला रहे हैं, फिर घी उठा के उसी पर धर के पोत दे रहे हैं। समझ रहे हैं? अरे भाई, आप किसी पुरानी लिखावट को जिसको कोई पढ़ नहीं सका है, उसको संभाल के आप रखोगे, घी पोत-पोत के बराबर कर दिए। इसका जिक्र करते हैं, फिर लिखते हैं सुप्रिंटेंडेंट साहब ने गर्म पानी भी भिजवाया था। कंबल से रगड़ कर मैंने साफ करने की कोशिश की। देखिए, गर्भगृह के भीतर घुस के ये बता रहे हैं, कोशिश की, लेकिन उससे वह काम होने वाला नहीं था। उसे तो गर्म पानी में घुले हुए साबुन के कड़े ब्रश के सहारे धोने की आवश्यकता थी। मैंने देख लिया यह काम इस वक्त नहीं हो सकता, लेकिन कुछ अक्षरों को पढ़ने में मैं अवश्य सफल हुआ, जिससे मालूम हो गया कि यह अभिलेख काल 12वीं 13वीं सदी के पीछे का नहीं हो सकता। अक्षर पत्थर में काफी गहरे खुदे हुए हैं, इसीलिए ठीक से धोकर छापा छापा लेने पर पढ़ना मुश्किल नहीं होगा। अब उस पर घी क्यों पोतते थे? क्योंकि वो खूब गहरे अंदर तक खोद खोद के लिखा गया था। पूरा घी पोत पोत के बराबर कर दिए कि दिखे ही ना कि क्या लिखा हुआ है। क्योंकि इन सबको पता था ना कि पढ़ेगा, जो कोई पढ़ लेगा तो पता चल जाएगा इतिहास की ये तो किसी और का है, ये तो इन लोगों का कब्जा है ना। भाई बताइए, आज कोई मंत्री हैं, वो कोई मंदिर बना दें, उस पर अपना नाम लिखवा दें, बढ़िया से सब चीज़ कर दें और वहाँ का पुजारी जो है उसको संभालता रहे, तो क्या अपने मंत्री जी का लिखवाया हुआ इंस्क्रिप्शन को घी पोत-पोत के वो कर देगा, बर्बाद करेगा? बताइए। वो तभी करेगा, वो दूसरा व्यक्ति करेगा, वो व्यक्ति करेगा जो जाकर ज़बरदस्ती कब्जा कर लेगा और चाहेगा कि ये जो मंत्री-वंत्री हैं या जिसने भी बनवाया है, लोगों को पता ही ना चल पाए कि इन लोगों का है ये। वो उसको पोत के मिटा के और हटाने का प्रयास करेगा, किसी को पता ही ना चल पाए। तो यहाँ पे ये चीज़ है। अब क्या होता है कि इन्होंने गरम-गरम पानी से, साबुन से, कड़े ब्रश के सहारे धोने की आवश्यकता थी। फिर ये लिखते हैं कि 12वीं 13वीं सदी के पीछे का नहीं हो सकता। अक्षर पत्थर में काफ़ी गहरे खुदे हुए थे, इसीलिए ठीक से धोकर छपा लेने पर पढ़ना मुश्किल नहीं होगा।
मैंने जो अक्षर पढ़े थे उनमें रजदेव के डॉट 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 फिर इति लिखा था। पहले चार अक्षर वैसे ही थे जैसे 12वीं सदी के ताल पत्रों में मुझे तिब्बत में मिले हैं। अब एक बात और ध्यान दीजिएगा, इन्होंने क्या कहते हैं कि पहले के जो अक्षर जितना मैं पढ़ पाया वो उसी तरह से थे जैसा मुझे तिब्बत के ताल पत्रों में मिले थे। यानी उनका ये कहना था, ये पुरानी लिपि पढ़ पाते थे, तिब्बती भी कुछ चीज़ें सीख गए थे, तभी इन्होंने त्रिपिटक का अनुवाद किया था तिब्बत से लाकर। तो ये कह रहे हैं कि वो तिब्बत की तरह एकदम एग्जैक्ट मैच कर रहे थे, तिब्बती की तरह थे। फिर कहते हैं अथवा जैसे अक्षर कत्यूरी राजाओं यानी 10वीं 12वीं सदी के अभिलेखों में मिलते हैं, इति में ऊपर की दो बिंदियां नीचे ऊ की मात्रा लगाकर लिखा गया था। यह शिलालेख उत्तराखंड के इतिहास के लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे, ये उन्होंने कहा है। अब मुझे नहीं पता है, यह हम लोगों को जांच करना पड़ेगा कि क्या वो शिलालेख पढ़कर आ गया है सामने, और पता लगाना पड़ेगा ये सही से या जहीं से भी। फिर आगे ये लिखते हैं कि kedarnath में महादेव का कोई लिंग स्थापित नहीं है। kedarnath में महादेव का कोई लिंग स्थापित नहीं है, ये लिख रहे हैं। फिर उसके बाद से बताते हैं कि पुराणों में कथा एक आती है कि पांडव हिमालय में गलने के लिए आए थे, शंकर जी को ढूंढते हुए केदार की भूमि में उन्हें शंकर जी का पता लगा। शंकर कुल हत्यारे पापी पांडवों का मुंह नहीं देखना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने भैंसे का रूप धारण करके चरना शुरू किया। बर्फ पिघलने के बाद वर्षा शुरू होते ही केदार की भूमि और उपत्यका की हरी हरी घासों से ढक जाती है। आजकल यहाँ तो नहीं, किंतु आसपास के पहाड़ों, अभी ये पूरा कहानी सुनाते जाते हैं। फिर क्या हुआ वहां पे कि भीम जो है उसने क्या किया कि दो पहाड़ थे, एक एक पर एक टांग और दूसरे पे दूसरा टांग रख दिया और कहा कि इसी के बीच से जिसको गुजरना है गुजरेगा। अब शंकर के लिए धर्म संकट हो गया कि इसके दोनों जांघों के बीच से हम कैसे गुजरेंगे। तो शंकर के लिए बड़ा धर्म संकट उपस्थित हो गया। उन्होंने चाहा कि धरती में डूबकर छुटकारा पाएं। शंकर डूबने लगे, उनकी पीठ के ऊपर रही। उसी समय पांडवों ने पहचान लिया, महिष रूपी कैलाशपति का पृष्ठ मात्र kedarnath से रह गया। तो अब ये ये कहानी ये परोस रखे थे पंडे कि इस तरह से इसका नाम महिष रूपी कैलाशपति नाम क्यों पड़ा है, ये पुराणों की कहानी है, ये बता रहे हैं। लेकिन वहां पे जो इंस्क्रिप्शन थे पुराने वो तिब्बत तिब्बती जैसे थे। कैसे, और बताता हूँ। जान पड़ता है कि kedarnath के नाम से पूजी जाती शिला की आकृति देखकर महिष पृष्ठ की कल्पना हुई। लेकिन इनका क्या कहना था rahulsankrityayan का कि वो जो शिला थी उस शिला की आकृति देख के इन लोगों ने महिष पृष्ठ की ये जो कहानी पुराण में बना लिए हैं वो कहानी बाद में बना लिए हैं। क्या ध्यान से सुनिएगा क्या लिखते हैं। जान पड़ता है कि kedarnath के नाम से पूजी जाती शिला की आकृति को देखकर, मतलब शिला की आकृति को देखकर आ, ये जो कहानी ऊपर चल रही थी वो कहानी शंकर पांडव वाली वो बाद में कल्पना कर ली गई है। समझ रहे हैं ना? तो ये कहानी बनाने में तो लोग माहिर हैं। फिर आगे क्या लिखते हैं ये, पत्थर के चारों ओर चौकोना अर्घा, ये सारी चीज़ें बताते हैं। kedarnath शिला के बारे में तो नहीं कर सकता आगे। फिर आ, आगे और चलते हैं हम लोग। हम्म, 1741-42 ईस्वी में लूटपाट करते रुहेले kedarnath तक पहुंचे थे। उन्होंने यहाँ की सारी मूर्तियों को तोड़ फोड़ कर सवाब हासिल किया। उनके यहाँ कहा गया था ना, जितना मूर्ति तोड़ोगे उतना जन्नत मिलेगा, सवाब मिलेगा। लेकिन kedarnath की न कोई मूर्ति थी न लिंग ही, इसीलिए उन्होंने इस नैसर्गिक शिला पर हाथ नहीं छोड़ा। हाँ, मंदिर की और मूर्तियां तथा नौ दुर्गा आदि की प्रतिमाओं को नाश छिन्न लंगड़ी लूल्ही करके छोड़ दिया। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि उस समय कोई देवी देवता भी नहीं आए और ये इनका कहना था कि उस समय ना कोई वहाँ लिंग था और ना कोई वहाँ पे कोई नाथ की कोई मूर्ति थी। यानी कि आप समझ सकते हैं कि रोहेला के आने से पहले वो किसी और का था और बाद में ले लिया गया। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं, यद्यपि रुहेलों के यहाँ आने की बात न इधर के पंडा मानने को तैयार है न वर्तमान अधिकारी ही, किंतु अब सवाल का इनके पास कोई उत्तर नहीं है कि मूर्तियों को किसने तोड़ा और अपने हथौड़े का लक्ष्य मूर्तियों की नाकों को ही क्यों किया गया। तो ये बार बार पूछते थे कि भाई आप लोग इनकार कर रहे हो कि रुहेल आके सब तोड़ फोड़ के गए हैं मुस्लिम। जरा ध्यान से समझिएगा दोस्तों, rahulsankrityayan कह रहे हैं कि रुहेल जो थे, मुस्लिम जो थे, वो आके आपकी मूर्तियों को तोड़ गए हैं। और वहाँ का पंडा कह रहा है, वहाँ के अधिकारी, नहीं नहीं वो सब नहीं तोड़े हैं। तो रा, rahulsankrityayan क्या कह रहे हैं कि भाई इस सवाल के किसी के पास उत्तर ही नहीं है कि फिर इन मूर्तियों का नाक कौन तोड़ दिया, नाक और कान कौन तोड़ दिया, कौन तोड़ा भाई? जब मुस्लिम तोड़ा नहीं, वो आया नहीं, उसको शिव जी जो है उधर से उधर भगा दिए। तो भैया ये छेनी हथौड़ी लेके देखें, एग्जैक्ट स्टेटमेंट सुने, कह रहे हैं यद्यपि रुहेलों के यहाँ आने की बात न इधर के पंडा लोग मानने को तैयार हैं न वर्तमान अधिकारी ही, किंतु इस सवाल का इनके पास कोई उत्तर नहीं है कि मूर्तियों को किसने तोड़ा। अरे जब मुस्लिमों ने नहीं तोड़ा तो इन मूर्तियों को तोड़ा किसने? और अपने हथौड़ों का लक्ष्य, हथौड़े का मतलब बाकायदे हथौड़ा लेके मूर्तियों की नाकों को ही क्यों क्यों तोड़ दिया गया? नाकों को ही क्यों किया गया? हथौड़े का लक्ष्य क्यों था कि सारी मूर्तियों का? अगर क्या आप लोगों ने तोड़ दिया भाई पंडे? क्योंकि आपने तो मंदिरों से, मंदिरों में तो S C S T O B C को घुसने की बात ही नहीं है। मुश्किल से वहाँ कुछ लोग पहुँच पाते थे, मुश्किल से पचास सौ पाँच घर थे, सौ पचास पूरे साल भर में सौ लोग पहुँचते थे। वो लोग भी वो लोग पहुँचते थे जो कहते थे कि अब तो हम केदार जा रहे हैं, मर ही जाएंगे, उधर से उधर ही चले जाएंगे, सीधे स्वर्गारोहण हो जाएगा, वो लोग जाते थे उस समय, इसका जिक्र किए हैं। तो भाई इन मूर्तियों को फिर तोड़ा किसने? क्या ये buddhism buddhism की मूर्तियां थीं?
सवाल उठेगा ना भाई, कर्रा वाला सवाल है ये। फिर इसमें कोई संदेह नहीं कि रुहेले गढ़वाल और कुमाऊं की सभी धनाढ्य मंदिरों में पहुंचे और kedarnath तथा badrinath उनके प्रहार से नहीं बच सके। इनका यह मानना है कि रुहेल वहां गए होंगे, उन्होंने तोड़ा होगा, अब ब्राह्मण पंडा पुरोहित वहां का अधिकारी नहीं, वो आए ही नहीं। तो भैया एक ही बात समझ में आ रही कि क्या तुम ही लोगों ने तोड़ दिया? अरे दिन भर मंदिर में तुम बैठते हो, फिर तोड़ेगा कौन मूर्तियों के नाक और कान? हैं? तो ये पॉइंट जो है उठना चाहिए। और देखें उस समय इन्होंने सवाल भी उठाया हुआ है, बहुत गजब का सवाल है। फिर लिखते हैं गर्भगृह में अर्ध के चारों कोनों पर बहुत मोटे चार पाषाण स्तंभ हैं। पाषाण के मतलब कि पत्थर के स्तंभ हैं, जिनकी बगल से होकर भीतर की भीतर kedarnath की प्रदक्षिणा की जाती है। मंदिर की दीवारें दूसरे पुराने मंदिरों की तरह बहुत मोटी तथा बड़े-बड़े सुगढ़ पत्थरों से जोड़कर बनाई गई है। शिखर के बारे में बताया जाता है कि पहले ही और बड़ा था, अब छोटा किया गया है रिपेयरमेंट में, लेकिन मंदिर के आकार के तारतम्य देखते हुए इनको बात ठीक नहीं लगती। फिर आके कहते हैं कि इधर के मंदिरों की तरह शिखर के ऊपरी भाग में काष्ठ वेष्टनी है। गर्भगृह के द्वार पर आकर देखा तो वहां चौखट के चारों ओर बहुत सी अलंकार्य मूर्तियां खुदी हैं, जैसा buddhism की मूर्तियों में होता है, जो वर्तमान मंदिर का अभिन्न अंग 12वीं 13वीं सदी के पीछे की नहीं हो सकती। गर्भगृह के बाहर सभा मंडप है और फिर कहते हैं गर्भगृह की तरह रोशनदान नहीं है, किंतु दरवाजे होने से वहां रोशनी काफी आती है। इस मंडप के भी भीतर चार विशाल पाषाण स्तंभ हैं। दीवार गोखों में, दीवार के गोखों मतलब जो buddhism की शिल्प कला है कि दीवार में ना काट के एक छोटा सा बना देते थे जहाँ पे लाइट रखा जाता था। लाइट कहने का मतलब दिया वगैरह वैसा बना के। और जब नालंदा वगैरह की खुदाई होगी तो उसमें मिलते हैं, तो उसमें ना बुद्ध और बोधिसत्व मिलते हैं। आप आज भी जाके गया के में देख सकते हैं, इस तरह की चीजें मिलती हैं बोध गया में। तो वही चीज उनको मिली थी कि गोखों में आठ पुरुष परिमाण मूर्तियां हैं, जिन्हें पंच पांडव और द्रौपदी बनाकर यात्रियों का दर्शन कराया जाता है। यहाँ भी एक पोल खुल रही है। ये कह रहे हैं कि दीवार के गोखों में उनको आठ पुरुष के पुरुष के समान मूर्तियां दिखी, आठ पुरुष परिमाण। लेकिन जो पंडा है उनको बता रहा है कि पांच पांडव एक द्रौपदी हैं, छह बता रहा है, एक औरत भी बना दिया। लेकिन वो कह रहे हैं कि नहीं, यहाँ पे आठ पुरुष दिखे हैं, आठ पुरुष थे वहां पे। बल्कि उसका संबंध शैव, अब ये क्या करते थे ना कि ये उसको शैव संप्रदाय से समझ लेते थे। शैव संप्रदाय नहीं था बेसिकली, वो था किसका, वो buddhism का था। ये बार-बार शैव समझ लिए हैं, ये आप लोग करेक्ट कर लीजिएगा क्योंकि इनको उसकी नहीं जानकारी थी। तो फिर कहते हैं इनमें से 5 मूर्तियां काफ़ी प्राचीन हैं और कला की दृष्टि से भी अच्छी हैं। तो जो 5 मूर्तियां बहुत प्राचीन हैं, कला की दृष्टि से अच्छी हैं, तब समझिए कि प्राचीन मूर्ति वहाँ किसकी होगी। फिर अब ये कहते हैं कि मंदिर के पीछे की बहुत kedarnath मंदिर एक ऊंचे चबूतरे पर स्थित है। चबूतरे के बाहर मंदिर का हाता है। मंदिर के पीछे और बहुत से पत्थरों का ढेर पड़ा हुआ है जिसे कमेटी साफ करवाकर उसे और प्रशस्त बनवा दिया है। हाथे के पीछे चार दीवारी में वहीं से निकली कुछ मूर्तियों को जड़ दिया गया है। अब देखें वहां पे जो है जड़ दिया गया है, बाद में वहां पे चार दीवारी जो बन रही है वहां पे जड़ दिया गया है। सभी मूर्तियां खंडस्फोट हैं और सभी ब्राह्मण धर्म से संबंध रखती है। तो ये कह रहे हैं कि अब हाथा का जो मरम्मत कराया जा रहा है वहां पे ब्राह्मण धर्म से संबंधित मूर्तियां अब जड़ दी गई हैं, जो उनसे संबंध रखती है वो। तो क्या पहले से जो बनी हुई थी वो ब्राह्मण धर्म से इसका मतलब नहीं संबंध रखती थी? बाहर घूमते हुए मैं पीछे हाथे के दाहिने कोने पर गया, वहां श्री अंबादत्त के ने ईशान मंदिर और ये कहते हुए बता रहे हैं। अब फिर कहते हैं लेकिन पीछे के हाथे दाहिने कोने पर गया, वहां अंबादत्त तंगवाल ने ईशान मंदिर नहीं ईशान कुटिया खड़ी कर रखी है। उनका कहना था कि केदार खंड के मूल ईशान भगवान हैं। अब वो जो वहां का एक व्यक्ति था वो क्या बता रहा है कि ये केदार जो है ना ईशान भगव ईशान नाम के यहाँ भगवान है, जिनका वर्णन महात्म्य में मिलता है। लेकिन पुस्तक खोलकर ईशान शब्द दिखाने से पहले ही मेरी दृष्टि मंदिर के बाहर बिछे हुए पत्थरों में से एक पर पड़ी। मुझे गौर से देखते हुए देखकर उन्होंने कहा यह भोटिया अक्षर है। अब ध्यान से समझिएगा यहाँ पे भोटिया, आप लोगों ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सिंह को सुना होगा, वो बताए होंगे कि भोटिया जो इंस्क्रिप्शन जो लिखी जाती थी वो तिब्बत के लोग भोटिया में लिखते थे। तो इनको वहां पे भोटिया मिलता है वहां पे। अब ध्यान से देखिए, वो बोल रहा है कि यहाँ पे ईशान भगवान है, लेकिन इनका ध्यान गया जो वहां टूटा फूटा रखा हुआ था वहां पे, तो मंदिर के बाहर बिछे हुए पत्थर, अब जितने पत्थर बिछे थे उस पर एक पर पड़ी। मुझे गौर से देखते हुए देखकर उन्होंने कहा यह भोटिया अक्षर है। मैंने जब उस मंदिर को ठीक ठाक करने के लिए खुदाई कराई तभी यह लेख निकल आया। अब देखिए उन्होंने क्या किया कि उसकी खुदाई करवाई कि अरे यहाँ पे तो लिखा हुआ कुछ मिल रहा है। अब उनको पूरा इंस्क्रिप्शन एक मिल गया वहां पे। यद्यपि भोटिया वू में शिरा रेखहीन शिरोरेखहीन लिपि के अक्षरों में इस अभिलेख को दोनों पंक्तियों के दसों अक्षर मिलते हैं, किंतु यह भी याद रखना चाहिए कि भू में लिपि मध्य एशिया की गुप्ता ब्राह्मी से निकली है, इसीलिए इसे जैसे भोटिया लिपि कहा जा सकता है वैसे ही गुप्ता ब्राह्मी भी। अब वो इंस्क्रिप्शन भी वो सब नहीं पढ़ पा रहे थे।
तो ये उसको बता रहे हैं कि ये अ, मतलब 5वीं 6ठी सदी की ये लिपि है। गुप्ता ब्राह्मी उस समय कहा जाता था, लिपि का नाम नहीं पता था किसी को, तो ये गुप्ता ब्राह्मी कह रहे हैं। यह तो निश्चित है कि चाहे वह भोटिया भूमि लिपि हो या गुप्ता ब्राह्मी, इसका काल कत्यूरी काल से पहले का है। यानी अभी तक ये जो समझ रहे थे कि 12वीं 13वीं सदी में ये था, अब वहां पे जो पत्थर तोड़-फोड़ के इधर-उधर बिखरे पड़े थे, वहां इनको एक इंस्क्रिप्शन मिल गया 5वीं 6ठी 7वीं सदी का भोटिया में यानी तिब्बती में। यद-, यदि गुप्ता ब्राह्मी होती तो च-, चौथी पांचवी सदी की हो सकती थी, यदि वू में और सातवीं आठवीं शताब्दी की, जबकि तिब्बती साम्राज्य तरिम उत्पय काल से लेकर सारे हिमालय में था। यानी तिब्बतियों का उस समय साम्राज्य था और उनकी वो लिपि में उन्होंने लिखवाया था, तब उनका था तिब्बत में, आप जान सकते हैं buddhism था। अक्षरों को मैंने पढ़ने की पूरी कोशिश नहीं की, शायद संस्कृत नहीं है। समझ रहे ना, संस्कृत नहीं था तो कहाँ से पढ़ पाते ये। तिब्बती भाषा होना ही संभव है। वो बोलते हैं कि तिब्बती भाषा था, तिब्बतियों का वहाँ साम्राज्य था उस समय। ऐसा होने पर पहला अक्षर ये है, दूसरा य, तीसरा र, चौथा यु, पांचवा र सहित क और छठवां द होगा। इससे कोई अर्थ नहीं निकलता। शिलालेख खंडित है, संभव है इसका दूसरा टुकड़ा भी यहीं कहीं आसपास पड़ा मिले। तो यहाँ आपको एक बहुत खतरनाक जानकारी यहाँ पे मिलती है। इतना तो इस लेख से स्पष्ट हो जाता है कि 12वीं 13वीं सदी में बने वर्तमान मंदिर से पहले भी यहाँ कोई मंदिर था जिससे इस लेख का संबंध है। समझ रहे हैं? किंतु तिब्बती वू में होने पर यहाँ सबसे पुरानी तिब्बती लेख ही है। मंदिर के आसपास कमेटी ने जो खुदाई की थी यह पुरातात्विक दृष्टि से नहीं की गई। देख लीजिए, कमेटी जो है खुदाई करवाया, पुरातात्विक दृष्टि से नहीं करवाया। उसका उद्देश्य था मंदिर के हाथे को कुछ साफ करके बड़ा बना देना। श्री अंबादत्त जी ने जब मुझे महात्म दिखलाया तो मैंने भी उस लेख का महात्म बतलाकर कहा कि सबसे पहले इसे आप मंदिर के भीतर रखिए। नौ दुर्गा का मंदिर नहीं, यह टूटी फूटी मढ़ी है जिसमें 11वीं 12वीं सदी के कई खंडस्फुट मूर्तियां रखी हैं। इसमें से 9 तो नहीं, 5 मातृकाएं हैं। अब मातृकाएं buddhism की होती हैं, जिनसे यह भी मालूम होता है कि शायद पहले वहां 9 मातृकाएं थीं। शास्त्री जी यह बातों का अफसोस कर रहे थे, जिससे मैं उनका साथ दे रहा था कि यहाँ से थोड़ी दूर उत्तर जिस स्थान पर भगवत्पाद shankrachary मरे थे, वहाँ उक्त आचार का कोई स्मारक नहीं है। आप देख लीजिए, अभी 2018 के करीब में, 17 के करीब में, या देख लीजिएगा कब था, 14-15 जब भी अभी आया था kedarnath में बाढ़ भयंकर, तो उनकी मूर्ति टूट गई थी। वो मूर्ति 1951 में नहीं थी, उसके बाद बनाई गई है। ये बात यहाँ से देख लीजिए, कह रहे हैं कि स- भगवत्पाद shankrachary जहाँ मरे थे वहाँ उक्त आचार्य का कोई स्मारक नहीं है। और इन्होंने एक बात लिखी है इसमें कि वहाँ के लोग ये भी बताते हैं कि shankrachary जो है उसको किसी शैव ने ही जहर दे के मार दिया था। ये भी लिखे हैं इन्होंने अपनी किताब में कि ये भी हो सकता है कि ये बात भी सही हो कि उनको इन लोगों ने मार दिया था, उनका कोई स्मारक भी वहाँ पे नहीं बना था, बाद में बना है और फिर अभी दोबारा बनवाया गया है। ये इसीलिए पुरानी किताबें पढ़ना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, आपको कई ऐसी इन्फॉर्मेशन निकल के आती है कि जो आपको फिर ये बोलते हैं कि रुहेलो जब आए थे मंडप में छोटी बड़ी चार धातु मूर्तियां भी हैं जो यही बतलाती हैं कि उन्हें कहीं छिपा दिया गया था, क्योंकि रुहेलो के साथ मूर्तियों को गलाकर द्रव्य बनाने का पूरा प्रबंध था। तो ये दोस्तों आप इतिहास देख सकते हैं कि वहाँ पे जो पत्थर बिखरे पड़े थे वो अ, अ, उनमें पाँचवीं छठी सदी के तिब्बती इंस्क्रिप्शन मिल रहे हैं। तिब्बतियों का वहाँ पे था कभी, जो मंदिर बारहवीं तेरहवीं सदी का था, अठारहवीं सदी से पहले बारहवीं तेरहवीं सदी, उससे पहले जो पाँचवीं छठी सदी है वो तिब्बत या तिब्बत में आप जानते हैं कि buddhism प्रॉपर है दोस्तों। इतिहास पूरा खुला है, सबके सामने है। आज तो मैंने सिर्फ आपको kedarnath की यात्रा कराई है rahulsankrityayan की नज़र में, और इससे भी ज़बरदस्त यात्रा मैं कराऊंगा अब आप लोगों को, जो सैटरडे को साइंस जर्नी पे 1:30 दोपहर में जो स्ट्रीम होगी उसमें badrinath की यात्रा कराऊंगा, और वहाँ पे मैं आप लोगों को और भी खतरनाक कुछ जानकारियाँ दूंगा जो आपको कोई नहीं बताने वाला, ना उस पर कोई चर्चा होती है, ना उस पर कोई डिबेट्स होती हैं। बस जो हो रहा है समाज में केवल फर्जीवाड़ा हो रहा है, समाज के लोगों को गुमराह किया जा रहा है, असल इतिहास बताया नहीं जा रहा है। तो चलें, अब मैं लिंक दे दिया हूं, जिनको डिबेट करना है आ जाए भाई, डिबेट कर ले में। और यहाँ पे कुछ सुपर चैट्स हैं, वो भी मैं देख लेता हूँ, मैं फिर लिंक दे देता हूँ, जो डिबेटी हैं वो आइएगा भाई। और यहाँ पे अभिमन्यु कांवर जी का यहाँ सुपर स्टिकर है, शुक्रिया। बिग इग्निटर जो है वो लिखते हैं, SJ sir Buddhism as religion and philosophy जानने के लिए कौन-कौन से बुक्स हम लोग पढ़ सकते हैं? रिलीजन एंड फिलॉसफी जानने के लिए देखें किसी के भी आप पढ़ लीजिए उठा के, बस याद रखिएगा कि जब भी आप buddhism को पढ़िएगा तो उसमें जो भी शब्द मिलेंगे उसको आप आज की जो लैंग्वेज है हिंदी, उसकी तरह मत समझ लीजिएगा, क्योंकि ये जो लैंग्वेज है ना, ये ब्राह्मणे ब्राह्मणीकृत हो गई है। अब उसमें अगर कोई उसमें जैसे शब्द आ जाएगा अगर भगवा, आप समझिएगा कि अरे ये भगवा की कैसे बात कर रहे हैं, भगवान शब्द आएगा, उसको आप यहाँ के भगवान की तरह समझिएगा तो सब चीज़ उल्टा-उल्टा लगेगा। तो उसको समझने के लिए सारी शब्दावलियाँ आपको buddhism की तरह समझनी पड़ेंगी, फिर उन्हीं चीज़ों का एक अलग मतलब निकलता है। उनकी सारी शब्दावलियों का गलत-गलत मतलब बना दिया गया है। और फिर यहाँ पे धवल पंचाल जी का यहाँ सुपर स्टिकर है, शुक्रिया आपका। सुधीर रंगारी जी का भी सुपर स्टिकर है। नेचर लव जो है लिखते हैं, सर मुझे सतनामियों का रियल इतिहास जानना है और औरंगजेब के टाइम से वैसे छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा अभी सतनामी लोग हैं, मैं सतनामी समुदाय से हूँ, प्लीज़ सर। अच्छा, मैंने सतनामी समुदाय पे एक स्ट्रीम तो की थी, आगे फिर कभी करूँगा तो उसमें और डिटेल्स दिखा दूँगा मैं। चलें देखें कौन आए हैं। अच्छा, अचल आर चौहान आए हैं, पहले इनसे दो बातें ले लेते हैं। हाँ जी अचल जी, बताएं क्या कहना चाहते हैं? क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? अचल जी, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं?
हेलो। हेलो।
हाँ जी, बता, हाँ जी बताइए।
हाँ नमस्ते सर। सॉरी ईयरफोन लगा रहा था तो।
हाँ जी, नमस्ते। ओके।
अ, सर एक छोटी सी बात थी। अ, जैसे बहुत सारे बुक्स हम अभी डाउनलोड करके अ, पढ़ रहे हैं, तो होता क्या है ना कि एक ही बुक के अलग अलग वर्जन मिल जा रहे हैं।
हम्म हम्म।
जैसे इवन मनुस्मृति को ही अगर देखने की कोशिश करें तो उनके ही बहुत बहुत वर्जन है। कोई आ, आपने कभी बुक्स को अपलोड करके रखा है पीडीएफ के फॉर्मेट में कहीं पे भी?
नहीं नहीं, मैं ये काम नहीं करता ना, ये तो डुप्लीकेसी हो जाएगी। <laughs> किसी की किताब को पीडीएफ बना के रखना डुप्लीकेसी हो जाएगी। कई सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जिन्होंने वो ले रखा है ना इसका अ, मतलब कॉपीराइट ले रखा है कि वो प्रोवाइड करा सकती हैं ऑथेंटिक।
अच्छा।
तो वो उनसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, वो ऑथेंटिक रहेंगी। वो जानी मानी वेबसाइट्स हैं कई सारी, तो आप सर्च करेंगे नाम तो बता देंगे ना।
अब जैसे अ,
हम्म हम्म।
अ, जैसे बाबा साहब का फोर्टी वॉल्यूम्स का मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर पे इन लोगों ने अपलोड करके रखा है, और एक जगह मुझे ट्वेंटी वन वॉल्यूम दिखा।
ओके।
तो अ, अब कंफ्यूज हो गए कि दोनों में सही कौन है, तो हम तो फोर्टी वन वॉल्यूम्स को पूरा डाउनलोड कर लिए कि एक बार चलो वापस रिपीट कर लेते हैं, अ, क्योंकि उसको छोटी छोटी किताबों में पढ़ा था, अलग अलग भाषण, अलग अलग लेख उसके हिसाब से, तो बट एक पूरा संकलन मिल गया।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो हम सोचे अ, एक आपसे ही पूछते हैं कि क्या आपने अगर कोई कलेक्शन किया है और अगर शेयर कर सके तो कभी तो बताएं।
अब ये देखिए, मैं अपना जो काम है अपने लिए करता हूँ। अब अब पब्लिक डोमेन के लिए मैं नहीं हर चीज़ अपनी अवेलेबल करा सकता ना।
अ, नहीं, नहीं सर अ, वो नहीं, नहीं पीडीएफ नहीं अ, प्रोवाइड कर दीजिए।
हुँ, हुँ।
एक ब- बुक के लिस्ट का नाम ही सही, हम लोग अपने हिसाब से फिर उसको सर्च करते रहें।
देखें म- मनुस्मृति में चौखंबा पब्लिकेशन से जो किताब छपी है ना उसको आप रख लीजिए। एएसआई की लाइब्रेरी है और वो मणिप्रभा टीका कहा जाता है, उसको बढ़िया माना जाता है। मतलब आमतौर पर अगर किसी को रेफ़रेंस देना होता है तो मणिप्रभा टीका जो है चौखंबा पब्लिकेशन से पब्लिश्ड हुई है मनुस्मृति, उसका ही एग्ज़ाम्पल देते हैं लोग क्योंकि उसमें बहुत विस्तार से लिखा है, बढ़िया से टीका किया हुआ है, तो उसको ज़्यादा ऑथेंटिक माना जाता है। बाकी सब भी लगभग एक ही जैसी सब बात लिखे हैं। थोड़ा-थोड़ा बदल-वदल भी दिए हैं, लेकिन उ- मूल चीज़ आपको मिल ही जाएगी, तो उसी को ले लीजिए आप। जी, ठीक है, अचल जी।
ठीक है सर, बस इतनी अ, सर एक एक चीज़ और सर, एक छोटी-सी बात और।
हुँ, हुँ।
जैसे आज आपने ये एक बुक को अ अ, का डिस्कशन किया ना, तो हम लोगों को जैसे पता नहीं था अ, कि अ, आज इस बुक पे डिस्कशन होगा या ये टॉपिक रहेगा।
हुँ।
तो अगर क- किसी बुक पे डिस्कशन कर रहे हैं तो अगर हम लोग को 1 हफ्ते पहले बता दें, तो हम लोग भी उसको थोड़ा पढ़ कर के आएँ, ताकि अ, रिलेवेंट सवाल पूछ पाएँ अगर कहीं कन्फ्यूज़न है तो।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
अ, जनरली तो आपसे टॉपिक पे करते हैं मोस्टली ना, तो जैसे आज बुक पे किया तो काफ़ी अच्छा लग रहा था सुन के, एक आपने ओवरव्यू दिया, फिर उसके बारे में अ, थोड़ा कुछ पॉइंट्स को उठाया।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो अगर हम लोग भी पढ़ के आएँ, जैसे इस बुक को भी हम डाउनलोड किए 600 पेज का था, पढ़े हुए तो नहीं थे।
हुँ, हुँ। इस पे अभी होगा ना, अभी फिर अगला अगला स्ट्रीम अभी करूँगा ना, एक और स्ट्रीम करूँगा, अभी बहुत सारी जानकारी अभी तो मैंने शुरुआत की है, मतलब ये तो ट्रेलर था अभी।
अ, राहुल सर <unintelligible>
तो अभी तो बहुत सारी चीज़ें देनी है।
<chuckles> अच्छा, अच्छा।
हाँ, अभी मैं करूँगा ना सैटरडे को करूँगा दोपहर में अ, साइंस जर्नी पे, तो वहाँ पे मैं दिखाऊँगा मैं।
ओके, ओके, ओके। मैं कोशिश करता हूँ कि इसको पढ़ लूँ, 600 पेज की बुक है देखा मैंने, तो कोशिश करते हैं 1-2 दिन में अगर कुछ पढ़ पाए, कोई सवाल होंगे तो नेक्स्ट टाइम पूछ लेंगे सर आपसे।
हुँ। हाँ, हाँ, हाँ। हुँ, हुँ।
ठीक है?
Okay, okay.
Okay, thank you sir, thank you sir.
ठीक है। हुँ, हुँ, थैंक यू। तो चलें आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखें कोई डिबेटी हो वो बता दीजिए भाई। जिनको डिबेट करना हो, वो बता दीजिए। ये जो डिबेटी हो थोड़ा बता देंगे ना आप लोग, तो मुझे चलिए संघर्ष कोई आए हैं। हाँ जी, संघर्ष बताएँ क्या करना है? बताइए क्या कहना है आपका?
हेलो सर, जय हिंद सर।
हाँ जी, जय भीम। डिबेट करना है आपको?
जी सर, मुझे सर थोड़ा-सा पूछना था आपसे।
अच्छा जी।
अ, जी सर, मुझे ये पूछना था सर जो हमारे देश में जर सो सर जो चुनाव आयोग जो ये गलतियाँ कर रहा है, ये क्यों मतलब सर ये ब्राह्मणिज़्म लाना चाहते हैं क्या देश में?
बताइए आप जो हैं पूछिएगा मुझसे पॉलिटिक्स की बात पूछिएगा और सोचिएगा कि मैं पॉलिटिक्स पे आपको उत्तर दूँ, हुँ। आप आप कभी देखे हैं मेरा चैनल?
जी।
मेरा चैनल देखते हैं आप?
जी। जी सर, मैं आपका डेली चैनल देखता हूँ अभी सर अभी मैं मेरे एग्ज़ाम चल रहे थे तो सर बीच में भी पड़ गया था 2-3 महीने का गैप।
हुँ।
नहीं सर और इसके पहले भी मैं आपसे डिबेट कर चुका हूँ इस इसके ऊपर। इस चैनल पे।
ये तो डिबेट कहाँ कर रहे हैं, आप तो क्वेश्चन पूछ रहे हैं ना?
जी।
देखें संघर्ष जी, पॉलिटिक्स की बातें जो है ना, जो पॉलिटिकल लोग हैं वहाँ से आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा।
जी।
या कोई जो आते हैं, कोई भी व्यक्ति जो इनसे रिलेटेड हैं, वो आए उनसे पूछ लिया कीजिए ना, वो आपको जवाब दे देंगे।
जी।
आप क्यों ज़बरदस्ती मुझे जो चीज़ें मैं नहीं बात करता हूँ, जो चीज़ मेरा टॉपिक ही नहीं है, जिसमें मेरा उम, इंटरेस्ट मैं जो नहीं वो करना चाहता, मैं अपनी बातें रखना चाहता हूँ, तो क्यों ज़बरदस्ती आप अ, उधर को वो करना चाहते हैं?
जी। जी।
ठीक है संघर्ष जी, ओके।
जी।
हुँ। चलें आगे बढ़ते हैं हम लोग। अच्छा यहाँ कोई लून आए हुए हैं। हाँ जी, लून, बताएँ क्या कहना चाहते हैं? जी। क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? लून, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? अपनी माइक अनम्यूट करें।
आवाज आ रही है सर?
लून क्या हाँ जी, आ रही है। जी, बताइए।
सर नमस्कार।
हाँ जी, नमस्कार।
मैं ये जानना था सर, मैं आज अभी कुछ पढ़ रहा था तो मेरे को जो तालगुंडा शिलालेख है उसके बारे में थोड़ा सा मेरे को अजीब सा डाउट हुआ।
जी। हुँ, हुँ। ओके।
हाँ, तो उसके चौबीस, पच्चीस और छब्बीस में जो पंक्ति है उसमें
हुँ, हुँ।
मौर्य शर्मन का बेटा हुआ कंगवर्मन, कंगवर्मन का बेटा हुआ भागीरथ, भागीरथ का बेटा का नाम लिखा है उसमें काकुस्थ, काकुस्थ के बेटे का नाम लिखा है रघु। अब ये सर ये तो वंशावली है, ये एग्जैक्ट मैच कर रही है राम की वंशावली से।
हुँ, हुँ। अच्छा जी।
तीन की तीन की वंशावली एग्जैक्ट मैच कर रही है, मतलब भागीरथ, काकुस्थ और रघु।
हुँ, हुँ।
तो सर एक बार आप खोल के देखेंगे कि वहाँ क्या तालगुंडा शिलालेख को अगर आपको मिले चौबीस, पच्चीस और छब्बीस में पंक्ति में कहीं, हो सकता है मैंने किसी दूसरे चैनल पे देखा था, उसका अनुवाद अगर आप देख कर बता सकते हैं कि मैं क्या सही और
अच्छा, आप जो ये वंशावली बता रहे हैं
हम्म।
तो कौन-सी सदी का है तालगुंडा अभिलेख?
ये शायद चौथी सदी का है सर, चौथी या पांचवी, एग्जैक्ट पता नहीं, 435 के आसपास का होना चाहिए, पांचवी सदी का है।
अच्छा, 5वीं सदी का है। ओके। तो 5वीं सदी में राम की वंशावली कहाँ से आ जाएगी?
नहीं, वो तो सर, वो तो सही है, हो सकता भाई, नहीं मैं समझ गया आपकी बात,
राम तो आने चाहिए ना। हुँ। हुँ।
लेकिन वो तो जब किसी को मान लो पता नहीं और पुराण लिखने वालों ने लिख दिया वो कहीं से और उन तीन का नाम वहां से उठा लिया हो, लेकिन ये आप मतलब थोड़ा सा मेरे को लगा आपको बताना मेरे को शायद जरूरी है, इसीलिए मैंने सोचा शायद ये क्योंकि क्योंकि ये
हुँ, हुँ। देखें, जो वंशावलियाँ हैं ना, इनकी पुराण जो हैं श्रीलंका की किताबें हैं, दीपवंश, महावंश, शासनवंश, उनसे मिलती हैं।
हम्म हम्म हम्म
वहाँ पे वंशावलियाँ दी हुई हैं। जब आप उनको पढ़ेंगे ना, वंशावलियों को, तो वहाँ से आपको मिल जाएगी जानकारी।
हम्म हम्म हम्म।
महावंश उठाएँगे, उसमें आपको बहुत सारी जानकारियाँ मिल जाएँगी।
नहीं ये सर शिलालेख है तो मौर्य सरमन का शिलालेख है, आप एक बार सर्च करके और मुझे कंफर्म कर दीजिए कि मैंने जो ये बात कही है वो एग्जैक्ट सही है, क्योंकि मैंने किसी चैनल पे देखा है, अ, अब हमारा अतीत की मैं वहां देखा है सर, तो मैं सोचता हूँ कि अगर ये आपके पास इसका कोई मूल अभिलेख या उसका कहीं कुछ मिल जाए।
देखें अ, देखें, एक चीज़ आप समझिए, जो आप कह रहे हैं, तो मैं अचानक से थोड़े निकाल दूँगा भई। आप जो कह रहे हैं, आपको लाके दिखाना पड़ेगा ना। मुझे तो खोजना पड़ेगा कि आप जो कह रहे हैं, वो कहीं व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी तो नहीं है, कहीं फेसबुक यूनिवर्सिटी तो नहीं है। अब आप कह देंगे अचानक से, मैं अचानक से निकाल के दिखा दूँगा, मेरा उस पर अभी कोई वो थोड़े है, मैं अपना कुछ और आज टॉपिक लेके आया हूँ। तो आपको अगर ऐसा लगता है कि किसी शिलालेख पे लिखा है, तो वो तैयारी आप करके आइए, उसको लाके यहाँ पे दिखाइए, हम लोग भी उसको देख लेंगे, फिर उसकी फैक्ट चेकिंग कर देंगे। अब अचानक से आप आके कोई क्लेम कीजिएगा और वो क्लेम का <laughs> कुछ हमसे अभी लेना-देना नहीं है, तो मैं अचानक से कहाँ से ला दूँगा?
हम्म हम्म।
और अगर मैं उसको सर्च ए एक ए 1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट और उसको अगर मैं यहाँ सर्च करने बैठूँ, तो उसमें तो मेरे 5-10 मिनट फालतू के बर्बाद होंगे ना फिर।
नहीं वो आपकी बात से सहमत हूँ सर मैं, फिर भी आप आप हम्म,
तो उससे बेहतर है कि हाँ, आप ज़रूर आपने एक
नहीं मैं समझ गया सर, मैं तो वही नहीं आपकी बात सर है, लेकिन फिर मैं ये फैक्ट है सर, शायद अपने अपने काम आएगा। मैं आपसे काफी बार मैं यहाँ आ चुका हूँ आपके चैनल पे, और मुझे लगा कि ये जानकारी आपको देनी चाहिए और आपको देखना चाहिए, इसलिए एक बार आप देख लेना। अ, और एक सर मैं ये पूछना चाहता था कि गिरनार का जो अभिलेख है, अ, तो उसमें जो स- मतलब ए, रुद्रदमन का, उसमें क्या है कि संस्कृत अभिलेख बताते हैं उसको, और उसकी जो भाषा शैली है वो नागार्जुन के टाइम की शैली है। तो ये क्या सर पॉसिबल नहीं हो सकता कि अ, किसी ने बाद में उस शैली में लिख दिया हो? उस समय तो वो शैली मिल नहीं सकती।
देखें, मैंने उस पर ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, आपने लगता है नहीं देखा है।
सर एक बार नंबर बता दीजिए।
पहले तो पहले तो आपने जो नाम लिया रुद्रदामन का, रुद्रदामन का पहले धर्म पता लगाइए ना, वो कौन से धर्म का पालन करता था?
हम्म। नहीं, वो वो सर पता है।
रुद्रदामन कौन से धर्म का पालन करता था?
नहीं, वो वो बुद्धिस्ट है सर, उसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन वहाँ जो हम्म हम्म।
बुद्धिस्ट है, ठीक है, 1 मिनट, वो बुद्धिस्ट है। अब बताइए कि जो बुद्धिस्ट है और वो अगर संस्कृत कहा जा रहा है कि वो संस्कृत लिखवा रहा था।
हम्म।
अब बताइए कि बुद्धिस्ट अगर संस्कृत लिखवा रहा था तो ब्राह्मण काहे नहीं संस्कृत लिखवाया? एक बुद्धिस्ट राजा संस्कृत लिखवा रहा है और ब्राह्मण संस्कृत ही नहीं लिखवाया।
नहीं।
ब्राह्मण का लिखा हुआ आज तक संस्कृत ही नहीं मिला।
वो सर मेरी
हुँ?
नहीं, मैं मैं ये जानना चाहता था सर, मैं आपके रिस- आदर से सही बात कर रहा था।
हुँ। वीडियो 127 है साइंस जर्नी पे, एक बार जाके देख लीजिएगा।
हाँ, तो उसमें क्या है, मेरी किसी से साथ जब भी डिबेट हो गई कि संस्कृत को आप अ, दूसरी सदी से या ईसा पूर्व तो आप साबित कर नहीं पाओगे। तो उसमें उसने कहा कि ऐस- ये ये है, अब उसका मूल अभिलेख अपने पास है नहीं, उसमें जो लिखा है वो भाषा शैली के हिसाब से वो, अब अगर उसको मिल जाए तो उसमें ये बताया कि मैंने कहीं सर्च किया था उसको, तो उसकी बीस पंक्तियां उसमें शायद तीन या चार पंक्तियां ही पढ़ने लायक योग्य हैं। तो आपने अगर उसमें किया है तो मैं एक वन ट्वेंटी सेवन में देख लेता हूँ सर।
देखें, रुद्रदामन का अभिलेख है, उस रुद्रदामन का अभिलेख जहाँ पे लिखा गया है, वो मूल रूप से सम्राट अशोक का अभिलेख है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म,
सम्राट अशोक के अभिलेख के नीचे रुद्रदामन अपना अभिलेख लिखवाता है।
हाँ।
और जब अभिलेख लिखवाता है तो उसमें मौर्यंस की चर्चा करता है। उसमें उस झील की चर्चा करता है जिस झील पे मौर्यंस ने वो बनवाई थी, बाँध बनवाई थी, उसकी मरम्मत ही करवाता है, बोलता है कि हम उसकी मरम्मत करवा रहे हैं, वो चीज़ बनवा रहे हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
वो खुद एक बुद्धिस्ट राजा है, तो अपने बुद्धिस्ट राजाओं की परंपरा को आगे बढ़ा रहा है।
हम्म हम्म,
अब उसकी जो लिखावट की शैली है, वो सम्राट अशोक की जो लिखावट की शैली है, उसमें और इसमें 300-400 साल का अंतर है।
जी।
400 साल से भी ज़्यादा का अंतर है।
हाँ।
तो 400 साल में हिंदी आए हुए तो 150 साल भी नहीं हुए।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
सोचिए, हिंदी आए हुए 150 साल भी नहीं हुए। तो 400 सालों में भाषाएँ जो हैं उनमें थोड़ा-थोड़ा बदलाव आ जाता है। तो जो पाली-प्राकृत सम्राट अशोक के समय चलती थी, वही थोड़ी-सी परिष्कृत हो रही थी, थोड़ी-सी क्लासिक हो रही थी, थोड़ी-सी अ, संस्क्राइट हो रही थी।
हम्म।
तो वही चीज़ को उसने अपनी समय की भाषा में लिखवा दिया। अब कोई अपना अब्बू-जान उसमें खोज रहा है संस्कृत में तो ये उसकी गलती है ना, वो तो बुद्धिस्ट की लैंग्वेज थी, जो बुद्धिस्ट राजाओं के द्वारा चल रही थी, उस समय थोड़ी-सी बदल रही थी तो उस भाषा में लिखवा दिया, वो संस्कृत थोड़ा ही है।
हम्म।
नहीं, वो सर आपकी बात से मैं सहमत हूँ, आपके काफ़ी वीडियो मैंने देखे हैं।
संस्कृत हुँ।
तो ये मैं थोड़ा-सा क्लैरिफ़ाई चाहता था कि अगर आप कहीं किसी दिन अ, मतलब वो जो पर्टिकुलर वो अभिलेख है जिसको संस्कृत का प्रथम अभिलेख बता रहे हैं।
अगर लून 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 जी सवाल ये खड़ा कीजिए कि बुद्धिस्ट सब अभिलेख तो संस्कृत में लिखवा रहे थे, तो तुम्हारे अब्बू जान लोग काहे नहीं उस लिपि में अपन एक अपना संस्कृत काहे नहीं लिखवा लिए? बुद्धिस्ट अगर संस्कृत लिखवा रहा था धम्म लिपि में, बम्भी लिपि में, तो इनके अब्बू लोगों को भी तो वो लिपि पता होनी चाहिए थी ना, इनका भी तो कुछ लिखा हुआ है, ये काहे पीढ़ी दर पीढ़ी गपोड़ के ला रहे थे?
हुँ, हुँ।
पूछ लीजिए कि भाई आपका कोई अभिलेख नहीं मिला तब तो आपको बहाना बनाना पड़ा ना कि पीढ़ी दर पीढ़ी ला रहे थे, काहे नहीं मिला?
हुँ, हुँ।
वो लिखवा रहे थे, आप देश में अनपढ़ बने हुए थे, हैं? ये ये बताइए कि कोई व्यक्ति जो है गाँव में एक बंदा पढ़ा-लिखा है, वो घर के आगे अपना नाम लिखवा लेता है कि ये नाम का ये हमारा घर है। वो वो कुछ-कुछ अ, पढ़ता-लिखता है, लिखटर- लेटर लिखता है, कहीं कुछ लिखता है और उसी गाँव में एक दूसरा व्यक्ति है जो दावा कर रहा है कि सबसे चतुर चालाक वही है और उसके ना घर पे कुछ लिखा हुआ मिल रहा है कि ये उसका घर है, ना कहीं किसी को कुछ लिख पाता है, ना बोल पाता है, ना कहीं उसका कोई लिखा हुआ प्रमाण ही उसका कुछ नहीं मिल रहा है। कह रहा है कि सबसे विद्वान हम ही हैं, ये सब तो गधा थे। हैं? जो लिखा है वो सब बेवकूफ थे।
नहीं, वो सर मैं इसलिए पूछ रहा था मैं ये पूछ रहा था इसलिए पूछ रहा था सर कि वो जो टाइम पीरियड है, उस टाइम पीरियड में वो भाषा शैली अ, मतलब मैच नहीं कर रही, वो उसके भी 300 साल बाद की भाषा है, 300-400 साल बाद की।
हुँ।
हाँ, तो वो शैली और वो भाषा ये कहीं ऐसा हो सकता है क्या सर कि ये किसी ने बाद में लिख दिया हो?
तो ये ये देखें ये नहीं, नहीं, उसकी गलती नहीं देखें, उ- भक्त की गलती नहीं है। नहीं, भक्त की गलती नहीं है वो, वो भक्त की गलती नहीं है।
हुँ, हुँ। हुँ।
वो गलती उस भक्तों के पिताजी लोगों की है, जो इतिहासकार बने घूम रहे हैं, जो उसको संस्कृत कह रहे हैं। समझ रहे हैं ना?
हुँ, हुँ।
वो गलती उसकी है जो उसको संस्कृत कह रहा है ना, जिसमें अपने अब्बू जान खोज रहा है कि संस्कृत में है।
हुँ, हुँ।
भई ये बताइए कि आज हिंदी लैंग्वेज आपके पास है, 150 साल पुरानी है। डेढ़ सौ ज़्यादा से ज़्यादा इसी के इर्द-गिर्द की है।
हुँ।
अब भारतेन्दु हरिश्चंद्र जो हैं, जो 1850 में जन्म लिए थे।
हुँ।
वो पहले गद्यकार कहे गए हैं हिंदी के, गद्य में लिखने वाले पहले, उनका जन्म ही 1850 में हुआ, कम से कम 20 साल के हुए होंगे तभी तो लिखे होंगे ना कुछ, अठारह सौ सत्तर इकहत्तर में।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो उनको पहला हिंदी का गद्यकार कहा गया है। अब एक बात बताएँ कि जो व्यक्ति जो लैंग्वेज इतनी नई है, तो इसमें आपको अरबी के भी कुछ शब्द मिल जाते हैं। इसमें आपको अरबी, फ़ारसी, अंग्रेज़ी के भी शब्द मिल जाते हैं, पुर्तगाली भी मिल जाते हैं।
हुँ।
अलग-अलग देशों के जो-जो आया उनके शब्द इसमें मिल जाते हैं ना। तो हिंदी पे पूछा जाए कि हिंदी जो लैंग्वेज है इस पे किसका प्रभाव है?
हुँ, हुँ।
तो आप कहेंगे कि इस लैंग्वेज पे प्रभाव है किसका प्रभाव है? आप कहेंगे ना कि इस पे अरबी का प्रभाव है, इस पे फ़ारसी का प्रभाव है, पाली के भी कुछ शब्द इसमें आ जाते हैं, इसमें संस्कृत भी इससे थोड़ा पहले का है, उसका भी थोड़ा प्रभाव है।
हाँ, हाँ, हाँ। हुँ।
आप कहेंगे ना जो-जो इससे पुरानी भाषा है उन सबका प्रभाव है।
हुँ, हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो उसी तरह से जब रुद्रदामन जो अभिलेख लिख रहा है, तो उस अभिलेख पर किसका प्रभाव होगा?
हुँ।
उसके पहले के लैंग्वेज का प्रभाव होगा ना?
जी बिल्कुल।
तो उसके पहले संस्कृत थी, जो संस्कृत की लैंग्वेज बन गई। उसके पहले तो पाली प्राकृत थी, सम्राट अशोक के अभिलेख सारे पाली प्राकृत थे, तो उन लैंग्वेज का उस पर प्रभाव है ना।
हाँ। हम्म।
वो लैंग्वेज जो लिखवा रहा है, थोड़ी-सी बदल रही है, समय कालखंड में थोड़ा-थोड़ा चीज़ें बदलती हैं, लेकिन वो जो उसके पीछे की जो लैंग्वेज होगी उसी का प्रभाव क्योंकि राजा भी बुद्धिस्ट है, उन्हीं शब्दावलियों को इस्तेमाल करेगा जो उसके धर्म के हैं। यही तो करेगा ना?
नहीं सर, मैं ये कह रहा था, आपकी बात से मैं पूर्णतः सहमत होते हुए भी एक बात ये कह रहा था कि उसमें उस समय की भाषा से भी एडवांस 200-300 साल बाद की मैं बाद की शैली, वो कुछ शब्द ऐसे आ रहे हैं जो बाद के लग रहे हैं, मतलब दिखने में ऐसा लग रहा है कि वो बाद के हैं।
हुँ। हुँ।
तो कहीं ऐसा ना हो कि वो मूल अभिलेख मिट गया हो।
नहीं, नहीं। अरे नहीं लून जी, वो बात नहीं है।
हाँ हाँ।
बात ये है ना कि ये धूर्त जितने इतिहासकार बने घूम रहे हैं, उस पे लिखा रहेगा बमण तो उसको लिखेंगे ब्राह्मण, समझ रहे हैं?
हम्म। हम्म।
उस पे लिखा होगा देवानाम पिय, तो उसको लिखेंगे देवानाम प्रिय, बदल देंगे, तब आप पढ़ेंगे तो कहेंगे अरे!
हम्म। हाँ, यही चाहता था सर मैं कि मुझे मूल अभिलेख मिल जाए, उसका मूल अभिलेख मुझे प्राप्त नहीं हुआ सर कहीं से भी।
ये शब्द उस समय <chuckles> हाँ। हुँ, मूल अभिलेख कहाँ से प्राप्त होगा? उसको आपको जो जितने इतिहासकार बने पड़े हुए हैं, वो तो सारे के सारे यही हैं। अंडा छाप लोग हैं, बैठ के आपको पाली प्राकृत का संस्कृताइज़ करके बताते रहेंगे संस्कृत है, संस्कृत है।
हम्म।
पूछ लीजिए अगर रुद्रदामन संस्कृत है, वो संस्कृत में लिख रहा था, तुम्हारे अब्बू जान लोग का है ना एक भी शिलालेख, एक भी किताब लिख दी, एक भी पांडुलिपि इनके लिखी हुई मिल जाती। बुद्धिस्ट की मैनुस- मैन्युस्क्रिप्ट जो है, चाहे वेवर लिप- वेवर हो, मैन्युस्क्रिप्ट हो या फिर आप देखें उम अ, कौन-कौन सी मैन्युस्क्रिप्ट गंधार की मिल गई और वहाँ किज़िल मैन्युस्क्रिप्ट मिल गई, गिलगिट की मैन्युस्क्रिप्ट, बुद्धिस्टों की इतनी पुरानी-पुरानी मैन्युस्क्रिप्ट मिल गई।
हम्म। हम्म।
अ, इन लोगों की एक भी मैन्युस्क्रिप्ट नहीं मिली। अब बता रहे हैं कि इनके अब्बू जान लोग संस्कृत अ, में लिखते थे। पूरा का पूरा ए टू ज़ेड देखें इनके इनके आधार पर हाँ, आधार पर सवाल आप मैंने बता दिया है वीडियो नंबर 127 आप जाके एक बार देख लीजिएगा साइंस जर्नी पे।
हाँ, तो एक तो ये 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 एक दो चीजें हाँ।
और एक बार 124 भी देख लीजिएगा और एक बार 333 भी देख लीजिएगा, 333 नंबर भी।
हाँ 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 हाँ।
ओके।
ठीक है, ठीक है सर, ठीक है सर।
और जो आपने वंशावली की बात की और जो आपने वंशावली की बात की, तो ये वंशावली ना फर्जी है।
एक सर अगर पूछना हो। हम्म। हम्म।
ये वंशावली जो है श्रीलंका के महावंश आप पढ़ेंगे, वहाँ का शासन वंश पढ़ेंगे, वहाँ का दीप वंश पढ़ेंगे, तो उसमें सेम-सेम आपको यही चीज़ें मिल जाएँगी कि इन्होंने वो वंशावली भी कॉपी की है बुद्धिस्ट किताबों से।
नहीं वो तो सर सारा ही फर्जी लग रहा है, उसमें तो कुछ भी।
इनका अपना कुछ भी नहीं है।
नहीं वो सर लग रहा है महावंश का, तो अगर इनको सेट करेंगे तो फिर महावंश पूरा सेट करो ना।
हुँ, हुँ।
अगर ये महा महावंश का पूरा उसके आधारित बातें हैं तो सारी बातें मानो उनकी।
हुँ, हुँ।
पिकअप क्यों करना है वहां किसी के, जो अच्छा लगे वो उठाते हैं, बाकी चीज फेंक देते हैं।
हुँ।
महावंश में तो काफी ऐसी चीजें हैं जो कहीं सेट ही नहीं होती। इनका चाहे वो कृष्ण का मान लो, चाहे मतलब और भी काफी चीजें हैं जो नहीं मिलती। उसमें सर एक बात उसमें वो क्योंकि मुझे मूल अभिलेख मेरे पास था नहीं तालगुंडा वाला, तो उसमें एक जगह वेद की कुछ चर्चा आई है, शायद पांचवी सदी में वेद तो, और फाह्यान का भी शायद उसी समय का है, तो उसने भी त्रिवेद कहे हैं, उसमें भी तीन वेद कहे हैं। तो क्या सर अपने ये मान सकते हैं इंस्क्रिप्शन के बेस के आधार पे कि भाई वेद तो ये वो अपनी उसमें होंगे, पाली प्राकृत में होंगे या किसी और भाषा में होंगे, वेदों का कुछ न कुछ उस समय आ गया होगा।
अरे भाई, वेद और पुराण बुद्धिस्ट शब्द हैं। पुराण एक भिक्षु का नाम है। पुराण जो है एक भिक्षु का नाम है, महादेव भिक्षु का नाम है। लिखित प्रमाण है, त्रिपिटक आप पढ़िए ना।
नहीं पुराण तो सर उस समय नहीं हो सकते, पुराण पुराण नहीं, लेकिन उसमें त्रिवेद का नाम आया है।
वेद एक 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 मिनट, अरे एक मिनट लून जी, एक मिनट।
हाँ
त्रिवेद, पंचवेद, ये सब बुद्धिस्ट नाम हैं। इनका ब्राह्मणिकल सिस्टम से कुछ लेना देना नहीं है। समझ रहे हैं?
हाँ हाँ
भाई एक बात एक बात बताइए, त्रिपिटक आपने नाम सुना त्रिपिटक, उसमें क्या कहा गया?
जी पर
त्रि और फिर कहा गया पिटक। त्रिपिटक का क्या मतलब हुआ?
हम्म
तीन जगह रखे हुए चीजें, यही मतलब हुआ ना?
हम्म हम्म हम्म
तीन पिटक, तीन जगह रखी हुई चीजें, वो क्या चीजें रखी हुई हैं? किताब का तो नाम नहीं है। लेकिन इनका क्या है कि इनके किताब का नाम क्या है?
हम्म
इनके किताब का नाम है ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद।
हम्म।
तो भाई उनके सबके पीछे वेद वेद लगा हुआ है। तो किताब का क्या नाम है? ऋग, यजु, साम, अथर्व, ये नाम है इनकी किताबों का।
नहीं कहीं कहीं सर अगर आप तो काफी कुछ पढ़े हैं तो कहीं हो सकता है ये चीजें किसी किसी बुद्धिस्ट साहित्य में ऐसी कुछ चीजें और आज वो लुप्त हो गई हो, ये जो साम ऋग और ये।
नहीं। नहीं, ये सारे शब्द जो हैं इन्होंने बाद में गढ़े हैं। इनका कोई वेद वेद नहीं है। बताइए कोई इंस्क्रिप्शन पे नाम लिखेगा वेद का तो वहीं वहां पे लिख देगा ना, ऋग्वेद भी लिख देगा ना कि किताब का नाम ऋग्वेद है। वेद काहे लिखेगा भाई? बताइए। और उसको जब लिखना होगा त्रिवेद, तो तीन वेद, जब त्रिवेद लिख ही रहा है तो तीनों वेदों का नाम भी तो लिख देगा। ये त्रिवेद क्या होता है? त्रिवेद क्या होता है? वेद का तो मतलब अगर ज्ञान है तो तीन ज्ञान, क्या चीज का तीन ज्ञान? ते विद्या, तीन विद्या, buddhism में तो आया तो है तीन विद्या, ते विद्या। और वो ते विद्या क्या होते हैं?
हम्म
इनके तीन वेद थोड़े होते हैं। हुँ, वो हेतु विद्या है, चिकित्सा विद्या है, और भी इस तरह की चीजें हैं।
हम्म।
फिर पंच विद्या आती है, उसमें उसमें ये सारी चीजें जुड़ती चली जाती हैं। तो आप क्या करें कि buddhism की चीजों को उठा के आज जबरदस्ती भाई ति- त्रिवेद त्रिवेद कर रहे हैं, तो काहे नहीं वो किताब का नाम लिखती हैं कि ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, ये लिख देते हैं ना फिर। तीन वेद, अब वेद शब्द बुद्धिस्ट का है।
शब्द बुद्धिस्ट का उठा रहे हैं या खोज रहे हैं। पिताजी रुद्र दामन वाला हाल हो गया। राजा बुद्धिस्ट है, शिलालेख उसका लिखवा के बता रहे हैं कि वो संस्कृत में लिखवा रहा है। अरे तो बुद्धिस्ट लिखवा रहा है तो उसमें आपके पिताजी कहाँ से पहुँच गए? इनको अगर आप है और तालगुंडा जो है अगर 5वीं छठी 6वीं सदी का अभिलेख है, तो 5वीं 6ठी सदी में भी हैं?
ठीक है सर, आप तालगुंडा पे एक स्ट्रीम लेके आइए सर, है ना? पांचवी का है।
चलिए 5वीं का भी मान लेते हैं 5वीं का भी मान लेते हैं, तो ये बताइए कि 5वीं सदी में बुद्धा के हज़ार साल बाद भी इनको अपने किताब तक का नाम नहीं पता था, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद।
हाँ, पांचवी का सर। हम्म हम्म।
अभी भी बुद्धिस्ट के ही शब्द इस्तेमाल कर रहे थे। त्रिवेद। और इनके चौथा वेद अभी 5वीं सदी में भी नहीं आया था। 5वाँ वेद क्या आप चौथी सदी के 5वीं सदी के बाद लिखा गया है? इनका 5वाँ जो वेद है हुँ?
हाँ, ये तो उसके बाद में है सर, ये तो तय है। अगर वो उसमें त्रिवेद को वो संदर्भ वही है तो वो तो बाद के है, अथर्ववेद तो बाद का ही।
हाँ? है ही नहीं, इनकी बात ही नहीं है, वो अभिलेख ही buddhism का है, बौद्धों जैनों का होगा। इनका इंस्क्रिप्शन 5वीं सदी में रहता तो ये ये लोग लिखते नहीं, इनको पता नहीं रहता अ, लिपि का नाम नहीं पता रहता इनको। इनको लिपि का नाम तक ये लोग नहीं जानते थे।
हाँ सर, आप एक आप एक बार तालगुंडा पे एक स्ट्रीम कर दीजिए आप, क्योंकि थोड़ा सा हमें भी मालूम है, क्योंकि आपके पास हम इसलिए आते हैं सर कि आपके पास जो जानकारी है वो कम से कम प्रमाणिक है, क्योंकि अपन उस सोर्स से पढ़ेंगे तो उसका यार सोर्स ये है सर, मिलता है नहीं हर जगह, इसलिए मैं तो आपको थोड़ी सी उम्र में थोड़ी सी ज्यादा होगी तो ठीक है।
हाँ जी, मैं कर दूँगा। ठीक है, मैं कर दूँगा, कर दूँगा।
Thank you sir, thank you.
Okay. Hmm, okay. चलें आगे बढ़ते हैं हम लोग। प्राइमरी टीचर जो है लिखते हैं ग्रेट प्रेजेंटेशन सर, जय भीम नमो बुद्धाय। ओके, शुक्रिया आपका प्राइमरी टीचर जी। और जितेंद्र कुमार जी का यहाँ सुपर स्टिकर है, शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया। फिर इसके बाद से यहाँ पे प्रशांत नीलटकर लिखते हैं, क्या कर्नाटक होयसलवारा टेम्पल वज्रयानियों का है? होयसलवारा, हाँ जी। <clears throat> देखें, 8वीं 9वीं 10वीं 10वीं 11वीं सदी तक म, साउथ में तो खैर 16वीं 17वीं सदी तक buddhism रहा है। साउथ में 16वीं 17वीं सदी तक भी buddhism रहा है। तो वहाँ ब्राह्मणों का मूर्ति कला से कुछ लेना देना नहीं है। एक भी ब्राह्मण मूर्ति बनाता हो आपको मिलेगा ही नहीं। अब बनवाएगा किससे? सबको अछूत बना के रखा था। क्षत्रियों को तो शूद्र बना के रखा था। क्षत्रिय लोग तो अंग्रेजों के समय लड़ के अपने को घोषित करवाए हैं कि नहीं भाई हम शूद्र नहीं हैं, हमको तो हमको हम रॉयल फैमिली के हैं। किस कोर्ट कचहरी लड़के साबित कराए हैं अंग्रेजों के समय में, तो ये बताइए फिर उसके लिए मूर्ति कौन बनाता था? हम्म? सबको शूद्र बना रखा, अछूत बना रखा है, वो तो मूर्ति कौन बनाता था? तो ये फर्जीवाड़ा है, सारे मूर्तियों के नाक तोड़ तोड़ के rahulsankrityayan क्वेश्चन तो उठाए हैं ना। तो ये सब जो है भारत के श्रमण परंपरा की मूर्तियां। बाल बुद्ध महायानी लिखते हैं, सही इतिहास जानने के लिए नन ब्राह्मण की बुक पढ़ें।
एक लिखते हैं सही इतिहास जानने के लिए नन ब्राह्मण की बुक पढ़ें। हाँ जी, नन बिल्कुल सही कहा है आपने। चलें आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखें अब कौन आए हैं। ये कोई आए हैं पैरासाइट इन पैराडाइज। अच्छा जी, बताइए क्या कहना चाहते हैं? क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? पैरासाइट्स, देखिए ये तो पैरासाइट है, पैराडाइज में लगता है निवास करने चले गए ये। हाँ जी, ओ पैराडाइज, लो भाई, अब ऐसा ना हो 500 हूरे सोचने लगे, 500 अप्सराओं का ख्वाब देखने लगे। हम्म, ओ पैराडाइज, लो भाई साहब, चलें फिर। अच्छा आगे बढ़ते हैं। अच्छा, जिन लोगों से बात हो गई है ना, वो थोड़ा सा खाली कर दीजिए ताकि नए लोग आ जाएं। जिनको डिबेट करना है उनको आने दीजिए, डिबेटियों को आने दीजिए, ताकि जो उनके डाउट्स हैं, उनके जो प्रश्न हैं, वो चीज़ें सब लोगों को दिखें। चलो जितेंद्र जी आए हैं, दो शब्द इनसे ले लेते हैं। हाँ जी जितेंद्र जी, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
हेलो, आवाज आ रही है मेरी?
आ रही है, लेकिन थोड़ा बैकग्राउंड साउंड भी आ रहा है।
बैकग्राउंड साउंड आ रहा है। सर ये मैं मेरे को एक चीज समझ में आ रही है कि बाईस तारीख को जो उद्घाटन करा है राम मंदिर का, उसके बाद से छब्बीस जनवरी का जो एक आदमी के अंदर एक जो उत्साह था वो खत्म हो गया जैसा दिखने में आ रहा है मेरे को।
आप बोलिए, बोलिए आप।
ये भी मतलब कि ये ब्राह्मणवादियों की एक चाल हो सकती है, मतलब कि कॉन्स्टिट्यूशन को कमजोर करने के लिए, ऐसा मेरा विचार है।
देखें, बहुत बड़ी-बड़ी राम मंदिर पे बहुत बड़ी-बड़ी गेम खेली गई है, आम आदमी तक वो बात भी नहीं पता है, ना आम आदमी जानना चाहता है।
हेलो।
उसमें थाईलैंड के थाईलैंड से गेस्ट बुलाए गए। थाईलैंड का जो राजसी परिवार है, जो राम, उनके यहाँ राम 1, राम 2, राम 3, राम 4 बनाए गए हैं। उनको बताया जा रहा है कि हम राम की राम राम का मंदिर बन रहा है।
बस
मतलब बुद्धिस्ट देश जो हैं, बुद्धिस्ट देश वो सोच रहे हैं कि उनके राम का वो जो राम सोचते हैं, रामायण जो सोचते हैं, राम जातक कथा जो सोचते हैं, उनका बन रहा है।
अच्छा अच्छा। अच्छा।
ये बताया गया है।
जब
और भारत के लोग जो हैं, उनको बताया जा रहा है कि जो वाल्मीकि रामायण है, उनका बनाया जा रहा है।
अच्छा अच्छा अच्छा।
समझ रहे हैं? और भारत के जो बहुजन हैं, उनको ऐसा लग रहा है कि जो शंभू के हत्यारे राम हैं, उनका बन रहा है।
हम्म।
और उस पर कब्ज़ा किसका है? उस मंदिर पे पुजारी लोग कौन हैं?
ब्राह्मण।
फिर बताया जा रहा है कि हाँ, फिर बताया जा रहा है कि वो रामानंदी समा अ, जो कोई है, उसका है वो, ज़मीन है, उसका वो अखाड़ा है।
ब्राह्मण।
अब सवाल ये आता है कि रामानंद खुद ही 15वीं सदी का है, 14वीं 15वीं सदी का है, तो भाई 14वीं 15वीं सदी में रामानंद हैं, तो क्या रामानंद ने कहीं पे भी लिखा है कि यहाँ पे राम मंदिर था? उन्होंने कहीं बताया है कि यहाँ पे कोई प्रभु श्री राम का मंदिर था? इतने तो पुराण लिखे गए हैं, जगन्नाथ के बारे में, हैं, kedarnath से लेके अ, नैमिषारण्य और पता नहीं क्या-क्या सब चीज़ें लिखा गया है। तो क्या अयोध्या में राम थे इसका कहीं ज़िक्र है? अकबर का भी ज़िक्र आ गया है। हुँ। अ, रविदास को रैदास बना के लिख दिया है।
हम्म।
हुँ। जीसस का ज़िक्र है, मोहम्मद का ज़िक्र है। अब बताइए राम जी का जो अयोध्या है उसके बारे में भी तो ज़िक्र होना चाहिए, कहीं है?
<laughs>
हुँ।
नहीं है सर।
पूरे भविष्य पुराण में महारानी विक्टोरिया भी हैं, लॉर्ड वेवल भी है।
अच्छा।
हुँ। लॉर्ड मैकाले भी है। लेकिन राम जी के बारे में डिटेल्स ही नहीं है कि राम जी वहाँ पे थे, किसने तोड़ दिया, क्या किया, इसके बारे में जानकारी नहीं है। हुँ, बाबर की जन बाबर के बारे में लिखा है कि बाबर ने मंदिर मूर्तियाँ तोड़ी, लेकिन ये भी नहीं लिखा है कि राम मंदिर उसी ने तोड़ा, कहीं नहीं लिखा है। ये लिखा है कि सज़ा देने के लिए उसका जो पोता था अकबर, वही बन गया, वही ब्राह्मण अ, था तो वही जन्म ले लिया, तो सब ब्राह्मण उसके दरबारी बन गए। हुँ, उसको ब्राह्मण भाई बना लिए पूर्व जन्म, ये लिख दिया। लेकिन ये कहीं नहीं लिखा कि वही बाबर ने राम मंदिर तोड़ा।
हम्म।
तो भाई, कहीं भी किसी ब्राह्मण ने लिखा हो, तो बता दें। ये पूरे दुनिया को इतना ज़्यादा अलग-अलग चीज़ें बता के हर तरह से सबको फँसाया गया है, ये सच्चाई कब लोग जानेंगे? हुँ।
अच्छा सर, मुझे एक चीज और समझ में आ रही है। ये अपने रामा स्वामी जी का जो जन्मदिन था उसने विश्वकर्मा जयंती बना ली।
हुँ। हम्म।
और दूसरी चीज ये है कि जब बाबा साहब का परिनिर्वाण हुआ उस दिन उन्होंने मच्छी ढहा दी। 22 तारीख को संविधान सभा ने उनको एक्सेप्ट करा था, उसको दबाने के लिए ब्राह्मणी की निगम ने इसको दे दिया।
हुँ, हुँ।
तो मेरे को तो ऐसा लगता है कि जितने भी देवी देवता जो इनके हैं वो कोई ना कोई महापुरुष को दबाने के लिए उन्हें प्रकट पैदा करेंगे।
हुँ।
एक इसके ऊपर भी एक बहुत अच्छी डिबेट हो सकती है, खोज करनी पड़ेगी सर।
हुँ।
ऐसा मेरा आपसे निवेदन है।
हुँ।
हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल। बहरहाल इतना आप समझ जाइए कि राम की जो मूर्ति लगी है, उसमें तो जनेऊ पहना देना चाहिए था ना? क्योंकि वाल्मीकि रामायण में तो बताया गया है कि जो साधु लोग थे लाके य- हाँ, हाँ, जनेऊ संस्कार यज्ञोपवीत हो रहा है।
<laughs> हम्म, उनका जनेऊ संस्कार हुआ था।
और राम के तो बाल्यावस्था की कुछ ख़ास चर्चा नहीं है ना?
हम्म।
बाल्यावस्था की तो भागवत सुधा पुराण में आता है कृष्ण के बारे में बाल्यावस्था की चर्चा। राम के तो जब वो जंगल में जाते हैं, बड़े हो जाते हैं तब की चर्चा है ना, शादी-विवाह हो जाता है। और फिर जो अपहरण की घटना आती है, फिर लड़ाई-झगड़े जो होते हैं और उसके बाद से जब राम राज्य तो तब आता है ना इन सब चीज़ों को जब वापस घर आ जाते हैं तब राम राज्य शुरू होता है। तब उम, जंगल में छोड़ने गर्भवती बीवी के या फिर अ, शंबूक हत्या ये सब तो राम राज आने पर होता है। तो अगर अ हाँ, अगर ये ही दिखाना था कि हमको राम राज ही दिखाना है, तो राम के राजा बनने के बाद वाला चित्र होना चाहिए था।
राम राजा सही।
बड़ा एक चित्र बनना चाहिए था मतलब यंग वाला बनना चाहिए था। तो र- और कोई भी व्यक्ति मान लीजिए आज भी भारत में क्या ट्रेडिशन है, कोई भी व्यक्ति मरता है, दादा-परदादा कोई भी मरते हैं, तो हम तो उनके बुढ़ापे का फ़ोटो डालते हैं ना?
हम्म हम्म।
आखिरी जो फ़ोटो होता है वही तो टाँगा जाता है ना, उसी पे फूल-माला चढ़ाई जाती है, आखिरी फ़ोटो।
हम्म।
तो राम तो कम से कम 11,000 साल तक तो शासन किए थे ना, 5-6 हज़ार साल। बाल कांड में तो लिखा हुआ है, ग्यारह हज़ार साल।
हम्म, बीस हजार।
हाँ, 11 10,000 साल उसमें उत्तरकांड में भी लिखा है और युद्ध कांड में 5-6 हज़ार साल लिखा हुआ है। अब बाल कांड में उनके पिता 60,000 साल के थे, ये भी लिखा हुआ है। तो कम से कम जो राम प्रभु राम जिनको बताया जा रहा है, रामलला बताया जा रहा है, उनकी मूर्ति आखिरी फ़ोटो जब उन्होंने जिसको नदी बताया जा रहा है, सरयू बताया जा रहा है कि उसमें डूबकर उन्होंने अपने प्राण त्याग दिए थे। चले गए थे, अपने लोक में चले गए थे। तो वो आखिरी जवानी वाला फ़ोटो डालना चाहिए था ना, जिसमें बाकायदे जनेऊ भी दिखाते। हुँ।
हम्म हम्म।
तो ये कितना बड़ा अ, आप समझिए कितना बड़ा वो है अ अ, मूर्ति दिखाइए आप पूरी दुनिया को बिना जनेऊ के दिखाइए, बाल्यावस्था का दिखाइए कि अ, लोगों से जवाब भी ना देना पड़े कि यज्ञोपवीत कहाँ है? एक तीर से कितने शिकार हुए हैं, पता है किसी को? इंटरनेशनल स्तर पे जो खेल खेला गया है, भारत के लोग कभी सोच भी नहीं पाएँगे उस दायरे में जो खेल हुआ है। <chuckles>
अच्छा, एक चीज और सुनने में आई है मेरे को, जहाँ पे जब बाबरी मस्जिद गिराई गई थी तो उस जगह पे तो उनने मंदिर बनाया नहीं, क्योंकि अगर ये उस स्थल पे मस्जिद मंदिर बनाते तो अरब कंट्री से भारत के रिलेशन बिगड़ जाते।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो इनने वहां से हटा के तीन चार किलोमीटर।
नहीं वो
हम्म।
नहीं वो अब उसकी फैक्ट चेकिंग हुई है, तो उसमें क्या हुआ था ना कि अ, फैक्ट चेकर लोगों का ये कहना है कि किसी ने क्या किया था गूगल मैप में अ, वो चेंज कर दिया था, लोकेशन चेंज कर दिया था, इसीलिए लोगों में गलतफ़हमी हो गई है।
हम्म। हम्म।
और अन्यथा जगह हाँ, मंदिर शायद उसी जगह पे ही है, फैक्ट चेकर लोगों का तो यही कहना है कि वो किसी ने गूगल पे लोकेशन से छेड़खानी की है, इसीलिए अ, जो गूगल से चेक कर रहे हैं, उनको अलग-अलग जगह दिखाई दे रहा है।
तो ये मंदिर उसी जगह बना है क्या?
ये फैक्ट चेकर लोगों का कहना है। अब मेरा मेरा अपना कोई इस पर अ, फैक्ट चेकिंग नहीं है, मैं भी कुछ अलग रेफरेंस के माध्यम से ही बोल रहा हूँ। जी।
हम्म। अभी कल एक वीडियो मेरे पास आया उत्तर प्रदेश से कि सामूहिक विवाह का था वो कार्यक्रम, उस पे पाँच सौ सड़सठ जोड़ों में से नब्बे परसेंट जोड़े फर्जी थे और लड़कियों ने खुद ही अपने अपने वरमाला डाल ली, दूल्हे थे ही नहीं।
क्या बात कर रहे हैं?
तो हाँ सर, ये कल यूट्यूब पे चला, ये अपने नवीन कुमार जी ने चलाया इसको।
अच्छा। मतलब ऐसा
हम्म, लड़कियों ने खुद अपने हाथ से वरमाला डाल ली पैसे के लिए।
पैसे पैसे मिल रहे थे क्या ऐसा करने के?
हाँ, इक्यावन हजार रुपए एक जोड़े को। और जो सामने दूल्हा खड़ा करा गया था वो भाई बहन थे।
अच्छा!
जब भाई ने वरमाला नहीं डाली तो उनने अपना आप वरमाला डाल ली।
वाह, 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 वाह! साउंड साउंड आपका कट जा रहा है। हुँ। तो देख लीजिए ना क्या-क्या चीज़ें चल रही हैं, देख लीजिए, अब क्या-क्या चीज़ें अब इस पे क्या कहा जाए?
है ना सर? तो उसी को देख के ऐसा लगता है कि राम राज में लड़कियां अकेली शादी कर लेती थी, खीर से पैदा करते होंगे बच्चे। अब इसका मतलब तो यही हुआ ना, दूल्हा ये नहीं तो खीर से पैदा हो रहा है।
अब जिस नहीं, अब जिस हि- जिस हिसाब से प्रचार किया गया है, तो लोग तो सवाल उठाएँगे ना फिर, सवाल तो उठेंगे ही, जिस तरह से प्रचार किया गया है।
<laughs> हम्म।
ठीक है, जितेंद्र जी, ओके।
हम्म। हाँ जी, ओके सर, जय मूल निवासी।
ओके। हुँ। हाँ जी, जय मूलनिवासी। चलें आगे बढ़ते हैं और प्रियंका जी ने यहाँ लिखा है, a video shows villagers and teachers hurling casteist abuses and forcing a female teacher to do Saraswati Puja and not display Savitri Mai photo on Republic Day celebration in a Rajasthan village school. हाँ, देखें ये प्रियंका जी ने एक बड़ी एक खबर दी है कि एक खबर आ रही है कि किसी अ, जगह पे कोई स्कूल है और वहाँ पे अ, ज़बरदस्ती ये फ़ोर्स डाला गया है कि वहाँ पे किसी एक धर्म की किसी गॉडेस को वहाँ पे लगाया जाए। और हम जानते हैं कि चाहे सरकारी स्कूल हो, प्राइवेट हो, कोई भी हो।
सरकारी स्कूल में तो कदापि ही ये नियम है कि आप किसी एक रिलिजन का नहीं प्रचार कर सकते हैं, क्योंकि उसमें जो छुट्टी भी दी जाती है ना, रिलिजियस जो छुट्टी दी जाती है, तो वो सारे धर्म की दी जाती है। मतलब क्रिसमस ईसाइयों की भी दी जाएगी अ, सिखों का भी कोई पर्व होगा उसमें भी दे दी जाएगी, उसमें मुस्लिम के जो होंगे ईद-वीद उनमें भी छुट्टी दे दी जाएँगी और जो अपने को हिंदू कहते हैं, ब्राह्मणवादी जो भी उनके त्योहार हैं, उनके लिए भी दी जाएगी। तो सारे धर्मों को दी जाती है। तो जो भी सरकारी संस्था है, वो पंथ निरपेक्ष होती है, धर्मनिरपेक्ष होती है। वो किसी एक किसी के अब मान लीजिए कि वहाँ पे मुस्लिम होते हैं और वो कहते हैं कि नहीं यहाँ पे हमारे अल्लाह का या हमारा नमाज़ ही पढ़ा जाएगा, वो फ़ोर्स डालने लगते हैं सेम और वहाँ पे वो जो महिला है वो मना करती हैं कि नहीं-नहीं यहाँ पे आप आपके किसी धर्म का हमें नहीं चलेगा। यहाँ पे जो कॉन्स्टिट्यूशनल लोग हैं, वही चीज़ रहेंगे या जो महापुरुष हैं, उन लोगों का रहेगा, वो मना कर देती, तो क्या उस पर सेम यही चीज़ अ, अप्लाई होता? या कोई ईसाई वहाँ पे होता, ईसाई लोग होते हैं, वो कहते हैं नहीं-नहीं हमारे जीसस की तुम यहाँ फ़ोटो रखो, उनकी होगी यहाँ पे। यहाँ पे क्रॉस लगेगा, ये लगेगा और महिला इनकार करती तो क्या सेम एलिगेशन उन पे लगता? हुँ? तो ये हमें समझना पड़ेगा कि किसी एक पार्टिकुलर धर्म की देखिए आप ईश्वर देवी-देवता माने, हम लोग तो मना नहीं करते हैं, कोई भी नहीं मना करता, आप जाइए ना अपने घर में रखिए, घर में पूजा कीजिए ना। आप अपने घर में दाल, चावल, रोटी खाइए, पनीर-पूड़ी खाइए, मीट-मछली खाइए, कोई बोल रहा है? दूसरों को क्यों दिखा के आप दूसरों पे क्यों थोपते हैं, मुझे तो ये नहीं समझ में आता है। अपना धर्म जो है, अपने देवी-देवता हैं, अपना आस्था है, अपने घर में रखिए। जहाँ पे हर धर्म मजहब के लोग जहाँ जाते हैं बच्चे, अब मान लीजिए वहाँ पे कोई नास्तिक बच्चा हो या दूसरे-दूसरे धर्म के बच्चे हों। उन पे भी आप सरस्वती को थोपेंगे कि नहीं-नहीं यहाँ पे लगेगा, आपको ये मानना पड़ेगा, आपको सरस्वती पूजा करनी पड़ेगी, तो ये तो गलत नियम है ना? है कि नहीं है? कॉन्स्टिट्यूशनली भी गलत है, मोरालिटी रूप से भी गलत है। आप अपनी चीज़ को दूसरे पर कॉन्स्टिट्यूशन आपको आपके अपने धर्म को मानने की इजाज़त देता है, दूसरे पर अपने धर्म थोपने की इजाज़त नहीं देता। ये नहीं कहता कि आपको अपना धर्म दूसरे पर थोपना ही थोपना है। ये कैसे करेंगे? हुँ? अब मान लीजिए कि कोई वहीं स्कूल पे अ, ढेर सारे मुस्लिम होते हैं, वो लगते हैं अपना नमाज़ और सारी तरह की चीज़ें थोपने, तो बाकी के जो लोग हैं उनको तो खराब लगता है ना? तो सेम वही चीज़ अगर कोई थोप रहा है कि नहीं आपको सरस्वती रखनी पड़ेगी, तो ये भी फिर उसी तरह से गलत है ना? उसी तरह से ये भी गलत है। पता नहीं लोग अपना ईमान कहाँ भूल गए हैं भाई, इतना आप लोग अ, पूर्वाग्रह से ग्रसित मत हो जाइए कि ज़बरदस्ती आप स्कूलों में देवी-देवता या किसी एक पार्टिकुलर धर्म की चीज़ों को थोपने लगे, ऐसा मत करें। रियल जो महापुरुष हैं अगर उनका योगदान है, मान लेते हैं 26 जनवरी है, रिपब्लिक डे है, तो रिपब्लिक डे है तो उसपे आप किसी महापुरुष को रखें ना।
मैं कहता हूँ कि गांधी जो हैं, बाबा साहब में, गांधी में तकरार थी। आप 26 जनवरी या किसी 15 अगस्त में गांधी, बाबा साहब दोनों की भी फ़ोटो रखेंगे, तो मुझे तो नहीं लगता है कि कोई बहुजन समाज का व्यक्ति ये भी कह देगा कि अ, नहीं गांधी का हटाओ या कोई ये कहेगा कि नहीं बाबा साहब का हटाओ। क्योंकि ये दोनों महापुरुष उस समय के हैं जिसके लिए ही 26 जनवरी और 15 अगस्त मनाए जा रहे हैं। कोई आपत्ति नहीं करेगा। पर आप धर्म को बीच में क्यों ला रहे हैं वहाँ पे? धर्म को क्यों थोप रहे हैं? वो भी एक धर्म को। जबकि स्कूल जो हैं, कॉलेज जो हैं, जितनी गवर्नमेंट चीज़ें हैं वो धर्मनिरपेक्ष हैं। तो प्रियंका जी बहुत खूबसूरत आपने यहाँ पे अच्छा किया ये बता दिया यहाँ पे आपने, और सब लोगों के नॉलेज में होना चाहिए कि ये चीज़ें गलत हैं, आप नहीं थोप सकते हैं। और महिला को आप प्रताड़ित क्यों कैसे कर सकते हैं किसी महिला को? और उस महिला को तो सैल्यूट है, वो जो भी महिला थी, फीमेल महिला थी, उनको सैल्यूट है कि उन्होंने सच का साथ दिया और सही डरी नहीं और सच जो है सच के साथ खड़ी रही। सैल्यूट है उस महिला को। तो बहुत शुक्रिया आपका प्रियंका जी। और फिर यहाँ पे द अरहत जो हैं वो लिख रहे हैं, किताब में पढ़ा था कि बुद्धा ने जाति प्रथा के खिलाफ काम नहीं किया था। आपको सुनकर यह जान पाया हूँ कि क्यों काम नहीं किया था। बुद्ध का सही इतिहास बताने के लिए धन्यवाद। नमो बुद्धाय। हाँ जी द अरहत जी, हम मुझे उम्मीद है कि आप सही चीज़ समझ गए होंगे। जब जाति व्यवस्था वहाँ थी ही नहीं तो उस पर काम कैसे करते? अब कोई ये कहे कि बाबा साहब ने इतनी पढ़ाई तो पढ़ी, लेकिन क्वांटम फिजिक्स पर उन्होंने काम नहीं किया। अब कोई ये कहे कि उन्होंने रोबोटिक्स पे काम नहीं किया। अरे भाई तो <laughs> रोबोटिक्स जो है बाबा साहब के समय में होती कहाँ थी? रोबोटिक्स पे मेनली काम इधर हुआ है। और भी बहुत सारी चीज़ें जो इधर खोज हुई हैं। बाबा साहब ने डीएनए पर आधारित किताबें क्यों नहीं लिखी? अरे तो भाई बाबा साहब के समय में डीएनए पर काम ही कहाँ हो रहा था? जो चीज़ें उस समय थी ही नहीं, आज हैं। आज हम ना देख रहे हैं, लेकिन बाबा साहब के समय में नहीं थी। होती तो बाबा साहब भी अपनी किताब में जहाँ आर्यंस की बात आई है वहाँ पे डीएनए भी मेंशन कर देते हैं कि हाँ डीएनए क्या, डीएनए रिपोर्ट क्या कह रही है, वो भी तो कर देते हैं ना मेंशन बाबा साहब, हैं? तो कोई ये कहे कि बाबा साहब ने डीएनए पे काम ही नहीं किया, तो ठीक उसी तरह से ये बात है कि कोई ये कह दे कि बुद्धा जो है जाति प्रथा के का, काम, अरे जाति प्रथा होती तब तो काम करते हैं। हम्म? बाबा साहब से जो बमन लड़ने आया अम्बष्ठ, वो खुद ही शाक्य था। लड़ने आया क्योंकि वो बमन था। बाबा साहब ने उसकी कुंडली, बाबा साहब बोल रहा हूँ, बुद्धा ने उसकी कुंडली खोल दी। त्रिपिटक में अम्बष्ठ सूत्र पढ़ लीजिए, कुंडली खोल दी, वो शाक्य दासी पुत्र निकल गया। तो जाति प्रथा होती तो एक शाक्य दासी पुत्र जो है वो बमण बन के, जिसको आजकल ब्राह्मण ब्राह्मण कह रहे हैं, वो बन के क्यों घूम रहा होता? सोचिए, यानी जाति प्रथा नहीं थी, कोई भी कुछ भी बन सकता था। तो ये चीजें थी।
अच्छा, इसके बाद से यहाँ पे शिगमा रूल जो है वो लिखते हैं, सर संथाल आदिवासी रेड इंडियन पे भी स्ट्रीम करें। अच्छा जी, ओके शिगमा रूल जी, ज़रूर। राकेश अर्पित जी का यहाँ सुपर स्टिकर है। फिर यहाँ पे आरजू जी, यहाँ पे आरू जी यहाँ लिखते हैं, सर जय भीम नमो बुद्धाय, हिंदू धर्म तो छोड़ चुकी हूँ, बस इस हिंदू इस सिंदूर को लेकर दुविधा में हूँ, क्या करूँ, लगाए ना लगाए सिंदूर, प्लीज बताइए। नहीं, सिंदूर लगाने की क्या जरूरत है? भारत में आप पता लगा लीजिए, पूरे नॉर्थ से लेकर साउथ तक, ईस्ट से लेकर वेस्ट तक कितनी महिलाएं सिंदूर लगाती हैं, कितनी महिलाएं लगाती हैं? अब तो महिलाएं जो हैं सिंदूर नाक तक लेके आ रही हैं। जो रामानंदी समाराज ने शुरू किया, पूरे नाक तक, आधे नाक तक से लेके ऊपर तक लगाने का, अब महिलाएं भी नाक से ऊपर ले जा रही हैं। लेकिन सारी महिलाएं नहीं लगाती हैं। ये ये जो जो भी है सिंदूर उंदूर लगाना, ये कोई प्रथा नहीं है, पूरे दुनिया में कहीं नहीं पाई जाती है। तो ये आपके चॉइस के ऊपर है, आप क्यों लगाना चाहती हैं? क्या आप दुनिया को बताना चाहती हैं सिंदूर लगाई हैं इसीलिए आप शादीशुदा हैं? तो आप किसको बताना चाहती हैं? फिर मर्द जो है वो क्या लगा के घूम रहा है कि वो शादीशुदा है? वो तो दिन भर बाहर घूमते रहता है ना। आप घर में भी रह के, मतलब जो हाउसवाइफ हैं वो घर में भी रह के सिंदूर किसके लिए लगा रही हैं भाई? घर में भी रह के किसको दिखाने के लिए कि आप शादीशुदा हैं? और मर्द तो दिन भर बाहर घूम रहा है, तो उसको किसी को बताने की जरूरत नहीं है कि वो शादीशुदा है। क्या चीज़ है ये, मतलब कैसा ट्रेडिशन है? तो ये आपके स्वतंत्रता के ऊपर है, फीमेल राइट्स के ऊपर है, फेमिनिज्म। आप सोचें अपने हिसाब से कि क्यों आप सिंदूर लगाएं, फिर मर्द क्या लगाएगा? वो तो लगा के नहीं घूम रहा ना, तो महिला पर क्यों थोप दिया गया? तो ये चीज़ है यहाँ पे। और प्राचीन काल में कोई महिला सिंदूर नहीं लगाती थी। पूरा आप हिस्टोरिकल खाका खींच लीजिए, सिंदूर की प्रथा नई है, पुरानी नहीं है। लोकनाथ ठाकुर जो हैं वो लिखते हैं salute to you sir. Okay, शुक्रिया आपका लोकनाथ जी। और दीपक कुमार जी ने मेंबरशिप लिया है, बहुत शुक्रिया आपका मेंबरशिप के लिए। राजेंद्र सिंह ठाकुर का यहाँ सुपर स्टिकर है, शुक्रिया आपका। और मनोज जी यहाँ लिखते हैं, एसजे सर चैट में एक चेंज वर्ल्ड नाम का टुन्नी बोल रहा है कि आपको <laughs> डिबेट में उसका आज ड्यूटी लगा ट्रोल करना आपके स्ट्रीम पे। भाई मेरी किसी से कहीं पे कोई बात ही नहीं होती है, तो ये कहाँ से कौन बोल देगा? कोई व्हाट्सअप गपोड़ी होगा। मैं यहाँ पे ओपन डिबेट इनविटेशन देता हूँ, लिंक दे दे रहा हूँ, जो भी ऐसे गपोड़ी हैं आ जाए यहाँ पे, आके डिबेट कर ले। ऐसे जो हैं एक तरफ अपने घर में अपनी पीठ थपथपाने वाले बहुत लोग हैं, लेकिन जब बात आ जाए कि यहाँ लाइव डिबेट जुड़ के डिबेट कर लो, तो पता चलता है ना कि वो फेंक रहा है कि क्या कर रहा है। तो मैंने लिंक दे दिया है, देखता हूँ कौन चेंज नाम से आदमी है, और वो आएगा नहीं। मैं गारंटी देता हूँ कि नहीं आएगा। और मैं फिर से कह रहा हूँ कि ये जो भी चेंज है, जो यहाँ क्लेम कर रहा है कि डिबेट कर लिया है, कर लिया है, आजा बेटा, आके यहाँ सबके सामने डिबेट करके दिखा। मैं देखूँ तू ये कौन से सपने देख के आया है, कितने लेवल का, इतना सस्ता माल मत फूंका कर भाई, नहीं तो ऐसे ही सपने आएंगे। यहाँ पे आके दिखा लाइव में, हम लोग देखते हैं कि कितना ज्ञान है तुम्हें, कहाँ क्या पेल दिया है। आजा भाई। हम्म? सस्ता माल फूंकने पर ऐसे बड़े दुस्वप्न आते हैं ना, रोज नए नए ख्वाब आते हैं फिर। अच्छा, इसके बाद से यहाँ पे रमेश बालिट जो हैं ये लिखते हैं जय भीम नमो बुद्धाय। हाँ जी, आपको भी जय भीम नमो बुद्धाय। आरुषि यहाँ लिखते हैं शर बुद्धा में क्या खास था कि पूरी दुनिया में फैला। देखें, जब आप खास की बात करती हैं तो आप हिस्ट्री को उठाइए। बुद्धा जिस दौरान में थे, ईसा से 600 साल, आप उसी दौरान चारों बगल पूरी दुनिया को देखें, आप ये पाएंगे कि पूरी दुनिया इतने अंधविश्वास में ग्रस्त थी। यूरोपियंस को अगर आप देखें तो आप वहां देखेंगे कि बलि प्रथा बहुत तेजी से थी। इंसान अपने खून काटते थे, अपनी बलि चढ़ा देते थे। जब भी कुछ वो आता था, कभी आंधी तूफान आ गया, अकाल पड़ गया, अपने में से ही कहते थे कौन सा श्रेष्ठ है, कौन बलि, और भी बलि चढ़ा देते थे कि इससे ईश्वर खुश हो जाएगा, देवता। इतना जबरदस्त अंधविश्वास था। कभी-कभी राजा डेरियस को आप देख लीजिए जिससे सिकंदर की लड़ाई हुई थी। इतना भयानक और बड़ा एम्पायर था और सिकंदर ने उसका साम्राज्य खत्म कर दिया। छोटा सा मकदूनिया का एक लड़का, 20 साल का एक लड़का, जिसका बाप फिलिप जो है उसको सबसे बेवकूफ और बेकार समझता था, और उस लड़के ने बस एक फेक न्यूज फैलाई कि इसके बाप की हत्या जो है इन लोगों ने की है और बदला लेना है, और बदले के जुनून में उसने इतने बड़े एम्पायर को खात्मा कर दिया। अब सवाल यह है कि जो दूसरा एम्पायर था डेरियस, वो कैसे खत्म हुआ? अब देखें, उसके खत्म होने का कारण था अंधविश्वास। बड़ी-बड़ी टेम्पल बनवाता था, चीजें बनवाता था, लेकिन कहीं पे कोई शीशा शीशा टाइप का या कोई चीज़ गिर गया या कहीं पे कुछ गिर गया तो सोचता था कि इससे देवता नाराज होंगे क्या, इसके क्या ग्रह नक्षत्र कहते हैं, ज्योतिषी क्या कहते हैं। इसी तरह से ट्रॉय वार को देखिए, घोड़ा अंदर लेके गए क्योंकि उनका पुरोहित कह रहा है कि भाई देखो ये जो हॉर्स है ना वो भाग गए हैं, सब हमको गिफ्ट देके गए हैं, अपोलो खुश होगा, ले चलो अंदर। उसमें तो सैनिक घुसे थे, उतर के रात में गेट खोल दिए, भीतर घुस के सबको मार काट के पूरा साम्राज्य खत्म। इसी तरह से और भी कई सारी लड़ाइयाँ हुई हैं। कई बार तो लड़ाइयाँ में दोनों तरफ सेनाएं खड़ी हैं और ऊपर दिख गया वो जो अ, अ, मून इक्लिप्स जो होता है ना, चंद्र ग्रहण जो होता है, सूर्य ग्रहण जो होता है, कभी-कभी इस तरह की घटनाएँ घटी और जो अंधविश्वासी सेनाएँ थीं, उन्होंने तुरंत ही टेक दिए कि अरे ईश्वर का प्रकोप होने वाला है, भागो भागो, सेना छोड़ के भाग खड़ी और दूसरा वाला बड़ा आसानी से जीत गया। तो उतने उस दौर में इतना व्यापक अंधविश्वास जिस दौर में चल रहा था, उस समय कोई व्यक्ति जो है खड़ा होकर लोगों को समझा रहा था कि बेटा हर चीज़ के पीछे कुछ न कुछ कारण होता है। कार्यकारिणी सिद्धांत जिस समय कोई व्यक्ति सिखा रहा था, इतने गहन बड़ी-बड़ी साम्राज्य डूब रही थी अंधविश्वास के कारण, और एक व्यक्ति जिस जो एक अच्छे खास अच्छे खासे परिवार से था, फिर भी वो वो रास्ता चुना जो रास्ते पर कोई भी अच्छा खासा परिवार का व्यक्ति न जाए, और वो व्यक्ति उस समय जवानी की उस दहलीज में जाके और लोगों को समझा रहे थे, इतना बड़ा त्याग किया उन्होंने, कुछ तो खास था ना। कोई व्यक्ति अपने सारे सुख त्याग छोड़ के लोगों को समझाने के लिए निकल पड़ा, अपनी जिंदगी डेडिकेटेड कर दी, तो अब इससे ज्यादा खास क्या चाहिए? आज की डेट में कोई रेशनल है, कोई अंधभक्त है, तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी, क्योंकि आज की डेट में आ, नास्तिकों की संख्या बहुत है, जो आपको तरह-तरह की किताबें लिख चुके हैं, इतनी सामग्री अवेलेबल करा चुके हैं, इतने तर्क-वितर्क अवेलेबल करा चुके हैं। अब उनको पढ़ के कोई भी आसानी से बन जाएगा, हाँ यार ये बात तो सही करा है, चलो मान लेते हैं। लेकिन उस दौर में जब पूरी दुनिया ही अंधविश्वास में डूबी हुई थी, ढुकी हुई थी, गर्द में पड़ी हुई थी, सड़ी हुई थी, लेटी हुई थी, उस समय कोई व्यक्ति निकल के इतनी तार्किक बात कह रहा था, तो यही तो खास बात थी जो लोगों को पसंद आ गई। सच जो है वो पसंद आ गया और तभी लोगों ने स्वीकार कर लिया। ये चीज था रुचि जी। और इसके बाद से रोमी जो हैं वो लिखते हैं, आपकी आवाज़ में बीमार बिहारी टोन है, गजब पेलते हैं। देखें रोमी जो हैं बोल रहे हैं बिहारी टोन है। देखें टोन तो अपने सीखने के ऊपर है ना, आप कोई सा भी टोन बना सकते हैं, सीख सकते हैं, वो आपके ऊपर है। शुक्रिया आपका रोमी जी। चले आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखें अब कौन आए हैं। यहाँ पे कोई ज्योति राजवंशी आए हैं। हाँ जी ज्योति राजवंशी, बताएं क्या करना चाहते हैं? क्या आप हमें सुन पा रहे हैं ज्योति? अपनी माइक अनम्यूट करें। ज्योति राज ज्योति राजवंशी, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं?
देखें, तो कोई साउंड नहीं आ रही है, तो फिर चलें फिर। रामचंद्रा डिवाइस नॉट कनेक्टेड है भाई, डिबेटी लोग कहाँ चले गए? क्या हो गया? kedarnath badrinath पे सबको वो सूंघ गया क्या? हुँ? चले भाई, कोई पांडे आए हैं। हाँ पांडे, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
नमस्ते सर।
हाँ जी नमस्ते। हाँ जी बताइए।
अरे सर, अभी आप राजस्थान वाला प्रकरण बता रहे थे,
हाँ जी बताइए।
तो आप उसमें कहे कि किसी एक धर्म की गॉडेस की फोटो लगाना नहीं सही है।
हम्म, बात तो सही है।
तो सर कोई दूसरे धर्म की गॉडेस का नाम या फोटो उपलब्ध कराइए।
बहुत से धर्म हैं, जैसे एग्जाम्पल के लिए आप ईसाइयत में जीसस है, जीसस की भी फोटो मूर्ति तो लगती है ना ईसाइयों की।
सर आप गॉडेस कहे हैं, देवी।
हैं?
आप गॉड नहीं कहे, गॉडेस कहे हैं, देवी।
अरे तो मरियम, अरे तो गॉडेस तो मरियम है ना, उनकी माता है ना, जीसस की माता मरियम, उनकी फोटो लगा लीजिए।
मरियम, मरियम सर, मरियम को गॉडेस का दर्जा नहीं है ईसाई में।
और भी बहुत सारी है ना। हम्म। अरे पांडे महोदय, डेमी गॉड का नाम सुने हो? डेमी गॉडेस का नाम सुने हो? हम्म?
किसका सर?
डेमी गॉड, डेमी गॉडेस का नाम सुने हो कि नहीं सुने हो?
नहीं सुने हैं सर।
बताइए, ये तो जो है ना डेमी गॉड का सुने हैं। अच्छा, सरस्वती का फोटो मिला है, देखा है आपने?
अब मिला नहीं है लेकिन नाम तो है ना सर।
अरे तो नाम है तो नाम तो कोई भी बना लेगा ना। हम तो पूछ रहे हैं कि सरस्वती जी का, जो सरस्वती की आप बात कर रहे हैं, उनकी फोटो वोटो तो मिली होगी। मिली है कि नहीं मिली है ये बताइए?
नहीं, हमारे जानकारी में सर नहीं है।
बताइए, आपके जानकारी में नहीं है। आप पांडे हैं ना?
हाँ सर।
बोलिए। तो पांडे हैं तो मिली है, सरस्वती जी की फोटो मिली है भाई। आप पता नहीं कौन सी दुनिया में हैं कि आपको नहीं मिली है। सरस्वती जी की फोटो मिली है और दिल्ली म्यूजियम में रख, दिल्ली म्यूजियम में रखी हुई है।
अच्छा सर।
उस पे बाकायदे जो एएसआई जो है उसने लिख रखा है कि सरस्वती हैं। ये आपको नहीं पता है?
तो सर मूर्ति है कि फोटो है?
अरे भाई मूर्ति है भाई, फोटो थोड़े मिलेगी, मूर्ति मिलेगी ना। मूर्ति जिस समय बनती थी सरस्वती जी की।
अच्छा, आप फो, नहीं, आप फोटो कह रहे थे इसलिए हम नहीं समझ पाए।
अच्छा, तो मूर्ति मिली है, ये आप मानते हैं ना कि मूर्ति मिली है सरस्वती जी की? हुँ?
अब आप बता रहे हैं तो सर सही ही होगा, गलत नहीं होगा।
अच्छा, हम बता रहे हैं तो सही ही होगा, गलत थोड़ा ही होगा। चलिए मिली है तो देख भी लेते हैं ना।
अच्छा सर।
1 मिनट, 1 मिनट अभी, अरे अरे इतना जल्दी नहीं, इतना जल्दी कहाँ भाग रहे हैं भाई?
अच्छा सर एक, अच्छा।
इतना जल्दी भागने की थोड़ा जल्दी है।
अच्छा ठीक है सर।
हुँ।
इतना जल्दी जो है भागने की नहीं ना ज़रूरत है। हम लोग थोड़ा-सा सरस्वती जी को देख तो लें कि सरस्वती जी मिली हैं, कहाँ की हैं, को किसकी हैं, तो तभी तो लोगों को भी तो पता चलेगा ना सच्चाई। नहीं तो फिर सब लोग जो हैं वो गलतफ़हमी में आ जाएँगे भई। अब एक काम करते हैं, थोड़ा देखते हैं सरस्वती जी को। अ, कहाँ गई सरस्वती जी? हाँ, ये रही सरस्वती जी। हम्म। लीजिए मैं शेयर कर रहा हूँ, एक बार सरस्वती जी को देख लेते हैं। ये एक मूर्ति मिली है दिल्ली म्यूजियम में सरस्वती जी का, तो हम लोग देख लेते हैं। ये दिख रहा है आपको सरस्वती जी?
जी बताओ सर, हाँ दिख रहा है सर।
दिख रहा है। जूम कर दूं क्या थोड़ा सा? या काफी है?
हाँ करिए सर थोड़ा। वैसे ठीक है, दिख तो रहा है।
अच्छा, थोड़ा जूम कर दिख रहा है। तो इ- इस मूर्ति को दिल्ली म्यूजियम में रखा हुआ है और इस मूर्ति को सरस्वती जी का बताया जा रहा है। हाथ वगैरह में भी कुछ-कुछ चीजें ली हुई हैं, जैसे नीचे कमंडल है, ऊपर कुछ पांडुलिपि वगैरह है। अब बताइए कि अगर ये मूर्ति प्राचीन है सरस्वती जी का, तो आप जो फोटो बन बना रहे हैं अ, सरस्वती जी का, वो ऐसी ही बननी चाहिए ना, जो पुरानी मूर्ति होती है उसी तरह से तो अ, देवी जी दिखनी चाहिए। गॉडेस ऐसी ही दिखनी चाहिए ना?
अच्छा, इनके एक हाथ में वीणा भी है क्या सर?
हमको तो नहीं दिख रहा है वीणा, हमको तो धमचक दिख रहा है, पांडुलिपि दिख रहा है।
मैं
पांडुलिपियां तो चौथी पांचवी सदी में पांडुलिपि बनने लगी थी, वो पांडुलिपि दिख रही हैं। सर पे भी कुछ है, सरस्वती जी के सर पे कुछ है, दिख रहा है आपको?
हाँ, कुछ मुकुट टाइप का है।
हम्म? अच्छा, मुकुट टाइप का है। और जूम करूं क्या?
हमको सर थोड़ा देखने में भी दिक्कत होता है।
अच्छा, देखने में दिक्कत होता है। ए, राइट साइड में ऊपर मैंने थोड़ा जूम करके दिखाया है, देखेंगे आप?
अच्छा हाँ, कुछ दिख तो रहा है सर, ये कुछ अ, महावीर या भगवान बुद्ध जैसा कुछ दिख रहा है।
अच्छा। अच्छा, महावीर जी या बुद्ध जैसे दिख रहे हैं। अच्छा जी, थोड़ा और नजदीक से देखते हैं। अब कौन दिख रहे हैं? ऊपर?
मुकुट के ऊपर? नहीं दिख रहे हैं?
इसको मिडिल में करिए सर थोड़ा।
अच्छा मिडल में करें। लीजिए भाई मिडल में कर दिया मैंने। देखिए बैकग्राउंड साउंड आ रहा है।
अब उन्हीं में से दो में से
हुँ।
उन्हीं दो में से कोई एक है सर, बुद्ध है या महावीर है।
अरे भाई बुद्ध हैं, महावीर हैं, बुद्ध हैं भाई, ये मूर्ति कला इसी तरह से बुद्ध रहते हैं। तो ये बताइए कि जिस सरस्वती जी का आप फ़ोटो वहाँ पे कह रहे थे और एएसआई इन्हीं को बता रही है कि सरस्वती जी हैं, तो सरस्वती जी के तो ऊपर बुद्ध हैं, सर के ऊपर बुद्ध हैं, बुद्ध बैठाए गए हैं। तो अगर ये सरस्वती जी हैं, ऊपर बुद्ध बैठे हैं, तो दोनों में बड़ा कौन होगा?
बुद्ध।
हुँ? बुद्ध बड़े होंगे। तो आप जो हैं उम, किसी भी धर्म को अब तो कोई बुद्धिस्ट भी ये बात नहीं कहता है। वो जो महिला होंगी, वो भी बुद्ध को मानने वाली होंगी, ऐसी बात नहीं है कि नहीं मानने वाली होंगी, वो भी रिस्पेक्ट करती होंगी। लेकिन वो ये तो नहीं कह रही हैं कि बुद्ध का रखो। वो इनको रिजेक्ट करने का मतलब वो ऑलरेडी ये भी कह रही हैं कि किसी भी गॉडेस को यहाँ नहीं रखने की ज़रूरत है। मतलब वो आप उसको एक धर्म से क्यों जोड़ लिए? यहाँ तो वो बात आ गई ना कि बुद्धा ऊपर बैठे हुए हैं, यानी बुद्ध की बात आ रही है, फिर भी जिसको वो मानती हैं, उसको भी इसलिए कह रही हैं क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशन के दायरे में नहीं आता है। तो भी आप जो हैं उन पर क्यों थोप रहे हैं कि आप किसी गॉडेस को रखिए ही रखिए। और ये च- आपने कहा ना कि किसी में गॉडेस होती हैं, इससे तो ये पता चलता है कि गॉडेस जो है सिर्फ़ buddhism में होती हैं। क्योंकि जो पुरानी मूर्ति मिली है जिसे सरस्वती बताया जा रहा है, उनके ऊपर तो बुद्ध हैं, यानी कि वो buddhism की परंपरा है। उनके ऊपर तो ब्रह्मा तो नहीं है, ब्रह्मा अगर रहते तब होता कि ब्रह्मा की बेटी सरस्वती हैं, ऊपर बुद्ध बैठे हुए हैं। यानी buddhism की हैं, आपके ब्रह्मा वाली तो आज तक कोई सरस्वती मिली नहीं है। लेकिन फिर भी आप लोग ज़बरदस्ती वहाँ पे थोप रहे हैं अपनी चीज़ को।
अरे तो सर वो
अच्छा एक बात बताइए कॉन्स्टिट्यूशन जब धर्मनिरपेक्ष है तो आप 1 मिनट, कॉन्स्टिट्यूशन जब धर्मनिरपेक्ष है तो आप जो हैं किसी चीज़ को क्यों थोपेंगे?
नहीं, हम कहें
भारत में पहली बार महिलाओं के लिए स्कूल किसने खोला था? पहली महिला का आप नाम बता बता स- बता सकते हैं जिसने अ, पढ़ाई-लिखाई के लिए महिलाओं लड़कियों के लिए स्कूल खोला? आप बता सकते हैं?
अब इस विषय में सर हमारा अध्ययन नहीं है।
नहीं अध्ययन है। तो आप बिना अध- अध्ययन किए हुए आधी-अधूरी बातों पे चले आए हैं डिबेट करने। और आपको इस बात की शर्म भी नहीं आई कि आप जो हैं किसी पार्टिकुलर एक धर्म की अच्छा मान लीजिए कि वहाँ पे कोई अ, वो होता, ईसाई होता अ, कहता कि भई यहाँ पे हमारे मरियम की फ़ोटो लगेगी या हमारे जीसस की फ़ोटो लगेगी और उस महिला की जगह पे आप होते वहाँ पे, तो आप उसको स्वीकार कर लेते?
नहीं।
बोलिए।
सर वहाँ किसकी लगेगी वो तो हम बातें नहीं किए ना, हम तो आप
अरे! बात ही नहीं किए, हम आपसे जो पूछे हैं उसका जवाब काहे नहीं दिए? आपको जवाब देना चाहिए था ना। जो हमने पूछा है आपको तो शर्म भी नहीं आ रही है, कि वो महिला जो हैं कॉन्स्टिट्यूशन की मूल भावना है कि आप किसी भी धर्म विशेष की एक अ, मूर्ति को आप वहाँ पे नहीं रख सकती हैं, उस चीज़ को वो मान रही हैं, कॉन्स्टिट्यूशन का पालन कर रही हैं और आप आके जो सवाल पूछे हैं, एक काउंटर सवाल मैंने पूछ दिया तो आप भाग गए। हमसे तो आंसर आप टू the point लेना चाह रहे थे कि जो पूछा हूँ उसी का आंसर दीजिए। अ, हमने एक क्रॉस क्वेश्चन कर दिया तो आप जो है तुरंत भाग लिए। काहे भाई? जवाब दीजिए कि क्या अगर वहाँ पे कोई ईसाई होता, वो जीसस या मरियम की फ़ोटो कहता कि यहाँ लगाइए और वो महिला की जगह आप होते, तो क्या आप उसको स्वीकार कर लेते? बताइए, जवाब दीजिए। बोलिए।
सर, अगर हम उन शिक्षिका की जगह होते तो हम वो करते जो हमारे अधिकारी हमको निर्देशित किए हैं।
आपके अधिकारी निर्देशित किए हैं, मैं जो पूछ रहा हूँ उसका अभी भी आप जवाब नहीं दिए हैं। आपके अधिकारी क्या निर्देशित करते हैं?
सर, बड़ा उत्तर हम स्पष्ट दे दिए।
अरे ए- ए- नहीं एक 1 मिनट कोई आपने उत्तर नहीं दिया है यहाँ पे। आपने आप कह रहे हैं कि आपके अधिकारी निर्देशित करते हैं। अरे भाई आपका अधिकारी आपको क्या निर्देशित करेगा? क्या कॉन्स्टिट्यूशन आपको अलाउ कर दिया है क्या? हैं? अलाउ करेगा आपका? आपके अधिकारी जो है अलाउ कर देते हैं कि यहाँ पे मरियम और जीसस की फ़ोटो लगाओ? बता दीजिए।
हाँ, तो नहीं तो ठीक है सर ना मतलब अधिक आप ये कह रहे हैं कि स्कूल में अधिकारी जो कहेगा वो नहीं होगा, जो शिक्षिका कहेगी वो होगा।
हुँ। हुँ। सुनिए पांडे ये चीज़ें नहीं चलता है, बपौती नहीं है ना। गवर्नमेंट किसी की बपौती नहीं है ना कि वो कह देगा तो वो करेगा। यहाँ पे नियम कानून होते हैं, हर इंस्टीट्यूशन जो है अपने कुछ रूल्स डिज़ाइन करता है और वो रूल सबसे ऊपर कॉन्स्टिट्यूशन होता है। आपने देखा होगा कि जो ऑर्गनाइज़ेशन होती हैं, उसमें भी एक व्यक्ति अगर नाराज़ है तो दूसरे पर वो आगे बात कर सकता है। कोई आपको ज़रूरी नहीं है कि भाई अ, आप देखें सेना का रूल अलग होता है और जो विश्वविद्यालय हैं, जो यूनिवर्सिटी हैं, जो कॉलेज हैं, स्कूल हैं, शिक्षक को अलग से वरीयता दी गई है। वहाँ तो मार्शल लॉ लग जाएगा कि आपको किसी भी हालत में सेना के कमांडर की बात माननी है। लेकिन स्कूल कॉलेज का जो प्लेटफ़ॉर्म है, जिसको ये माना गया है, उनको ये दायित्व दिया गया है कि आप इस स्कूल कॉलेज के इतर भी अपनी चीज़ों को रख सकते हैं। आप एक बच्चे का भविष्य तैयार कर रहे हैं, आप उसको इंडिपेंडेंट बनाइए ना कि आप उसको स्लेव बनाइए। अब देखिएगा कि हमारा टीचर तो एकदम हमेशा झुक के रहता है, ऊपर वाला जो कहता है वैसे ही दब के झुक के काम करता है, तो बच्चा तो डरपोक और भोंदू बनेगा ना। वहाँ शिक्षक को वरीयता दी गई है कि आपको भोंदू नहीं बनना है, ना बनाना है बच्चे को। आपको कॉन्स्टिट्यूशन की जो ब- भावना है उसको करना है। अगर ऊपर का अधिकारी कॉन्स्टिट्यूशन से इतर आपको कोई गलत काम करने के लिए कह रहा है, जो कॉन्स्टिट्यूशन के हित में नहीं है, तो आप उसकी फर्दर अपील भी कर सकते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन किस लिए होता है भाई? इसीलिए होता है ना। और आप कह रहे हैं कि आप उ- महिला जो है ऊपर वाला गलत काम करने के लिए बोले तो तो गलत काम कर दें।
हैं? पांडे आप बता दीजिए कि क्या कॉन्स्टिट्यूशन के हित में है कि आप किसी भी एक धर्म विशेष की मूर्ति को आप वहाँ पे लगा सकते हैं? ज़रा जवाब दीजिए तो आप मुझे। आपका अधिकारी ही कह दे, मान लीजिए वहाँ मुस्लिम कोई अधिकारी हुआ और वो ये कह दे कि भाई यहाँ पे हमारे मक्का मदीना की फ़ोटो लगेगी और वो आपसे अधिकारी है, आपका अधिकारी है, वो कह दे कि यहाँ पे लगेगी मक्का मदीना की, आप लगा देंगे?
हाँ। हाँ।
बता दीजिए।
सर अगर लिखित रूप से आदेश देंगे तो लगाना पड़ेगा।
हाँ, पांडे ये इसको कहते हैं कि आप चाटुकार हैं फिर। आप जो हैं बॉस के चाटुकार हैं, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन ये नहीं कहता है। कॉन्स्टिट्यूशन ये बात कहता है कि अगर आपके ऊपर का भी अधिकारी ये ये जितने भी भ्रष्टाचार के लिए इतने बड़े-बड़े लोग भी जिनको पकड़ लिए जाते हैं, किस आधार पर पकड़ लिए जाते हैं भाई? हैं? वो इसी आधार पे तो पकड़े जाते हैं ना कि आप कॉन्स्टिट्यूशन की इस चीज़ का पालन नहीं कर रहे हैं। वो भी तो कोई नियम कानून दिखाता है तभी तो करता है ना। उसी तरह से अगर आपके ऊपर का अधिकारी भी कॉन्स्टिट्यूशन के इतर आपसे कोई गलत काम करवा रहा है, जो कॉन्स्टिट्यूशन की मूल भावना के खिलाफ है, तो फिर आप नहीं मानेंगे उसको, आप मानेंगे तो आप दोषी होंगे। वो तो नपेगा नपेगा, आप भी नपेंगे गलत काम में। समझ रहे हैं मिस्टर पांडे? इसीलिए आप जो हैं, आपका सवाल से ही मैं समझ गया था कि आप यहाँ पे सिर्फ़ गुलामी प्रथा की बात कर रहे हैं, फिर तो आपको कोई भी व्यक्ति जो है आपका अ, जो अधिकारी है, वो किसी को कहेगा आपसे कि जाके कुएँ में कूद जाओ, तो कुएँ में भी कूद जाएँगे क्योंकि आपका अधिकारी बोल रहा है। क्यों पांडे? आपका जो है बॉस जो है कहेगा जाके कुएँ में कूद जाओ, तो कुएँ में भी कूद जाएँगे।
सर गुलामी से हम तो आए थे कहाँ बात कर रहे हैं, आप कहाँ पहुँचा दिए।
अरे भाई, आपने वही बात कही ना। आपने तो वही बात कही कि मैं तो वो करता जो हमारा बॉस कहता। तो भई आपका बॉस जो है अगर आपसे कह दे, गलत काम कह दे, आप ही को कह दे जा कुएँ में कूद जा, यहाँ पे नाला बह रहा है, नाले में जाके डुबकी लगा ले, तो आप जाके उसमें लगा लेंगे? हैं? आप तो यही बोले हैं कि आप जो है जाके वो करेंगे अ अ, बॉस की ही आज्ञा मानेंगे। आपको सही चीज़ राइट डायरेक्शन चूज़ करना होता है। आपको पता है कई सारे देशों में क्रांतियाँ जो होती हैं, राजाओं के खिलाफ क्रांतियाँ हो जाती हैं। कई देशों में तो जो राष्ट्रपति थे, तख्ता-पलट हो जाता है क्योंकि बाकी के पब्लिक को ऐसा लगता है कि भाई देखो, ये जो है ये सब काम तुर्की में तो पूरा सेना और पता नहीं कौन-कौन से लेके पहुँच गए थे वहीं पे, राष्ट्रपति हाउस में पहुँच गए थे। तो ये क्यों होता है? ये तब होता है जब लोगों को लगता है कि ऊपर के लोग जो हैं हमसे गलत काम करवा रहे हैं, तख्ता-पलट कर देते हैं। और आप जो हैं ऐसा बता रहे हैं कि ऊपर वाला गलत काम भी करने को कहे तो, तो भी गलत काम करते रहना चाहिए। पांडे इसका जवाब दीजिए कि अगर आपको कह दे आपका बॉस कि आप जो है कुएँ में कूद जाइए, तो आप कूद जाएँगे? बताइए।
अब सर, अरे अब समाप्त करिए सर, हम आए थे rahulsankrityayan पर, आप कहाँ पहुँचा दिए।
अच्छा, rahulsankrityayan पे देख लीजिए, यहाँ पे फँस गए तब rahulsankrityayan आद याद आ गए। चलिए आ जाइए, वहीं पे आ जाइए। वहीं पे आ जाइए, बोलिए।
अच्छा, हम सर ये कह रहे थे कि rahulsankrityayan के बारे में जो आप शुरू में जानकारी दिए हैं और उनके काम के बारे में, तो हमारा ये कहना है कि rahulsankrityayan जिस बुद्ध धर्म की जानकारी दिए हैं और जिस पे काम किए हैं वो सर, तो उसका आज के बुद्ध धर्म से क्या लेना देना है?
हुँ। हुँ। हुँ।
क्या उन, उन्होंने जो बुद्ध धर्म की जानकारी दी है उसमें 22 प्रतिज्ञा है?
हाँ, बड़ा अच्छा सवाल किया है पांडे, आप ज़रा ध्यान से समझिएगा। देखें, सबसे पहली बात क्या है कि बुद्ध धर्म जो है वो किसी एक की वो नहीं है, किदरत नहीं है कि कोई एक व्यक्ति इस पे काम कर दिया वही चीज़ है। बुद्ध धर्म में अनेक कड़ियाँ हैं और मूल जो है buddha है। buddha जो हैं उनके मूल जो चीज़ें हैं वो इस तरह से आती हैं कि वो ये कहते हैं चार आर्य सत्य की बात कर रहे हैं। buddha जो है अष्टांगिक मार्ग की बात कर रहे हैं, विपश्यना की बात कर रहे हैं। लेकिन ये सारी वो उसके अलावा वो कार्यकारिणी सिद्धांत भी बता रहे हैं, लेकिन इनके बीच में जो एक कॉमन चीज़ है वो ये है कि अपनी तर्क बुद्धि विवेक का प्रयोग करने के लिए अतदीपो भव की बात कर रहे हैं। समझ रहे हैं ना? एक थीम है कि आप buddha को चाहे जैसे जिस तरह से भी माने, लेकिन आपको अल्टीमेट ह्यूमैनिटी के पक्ष में, मानवता के पक्ष में मानना है। तर्क बुद्धि विवेक का प्रयोग करना है, कर्मकांड पाखंड में नहीं फंसना है। तो आज का जो 22 प्रतिज्ञा है वो बिल्कुल सही है बुद्ध धर्म के लिए, भारत के लिए तो स्पेशली, क्योंकि भारत में क्या किया गया है कि buddha को ही अवतार बना दिया गया है और 22 प्रतिज्ञा कहता है कि हम उनको अवतार नहीं मानेंगे, विष्णु का तो कतई अवतार, विष्णु आ रहा है बाद में, अब बाद वाला जो है उ, उ, अवतार हो गए, बाद वाला पहले का अवतार हो गया। हुँ? तो बिल्कुल सही किया गया है। बाकी दुनिया के किसी देश ने उनको अपना 9वां अवतार या 22वां अवतार या विष्णु का अवतार नहीं बनाया है। जो बाकी के देश जो हैं उनको बुद्ध के अवतार लेने की ज़रूरत पड़ अ, बताने की ज़रूरत पड़ जाए और इसीलिए उनको 22 प्रतिज्ञा लेने की ज़रूरत पड़ जाए। समझ रहे हैं? तो ये आप लोगों ने यहाँ पे किया है और buddha इस बात को बड़े अच्छे से बताए हैं कि सिचुएशन के हिसाब से अपनी चीज़ों को परिवर्तित करने की। यही कारण है कि भारत के दुनिया के डिफरेंट डिफरेंट देशों में buddha गए और buddha को आप देखेंगे तो उनकी मूर्ति भी अलग-अलग देश अपने हिसाब से डिजाइन करता है। अफ्रीका वाले buddha को अपनी तरह से डिजाइन करते हैं, मेक्सिको वाले अपनी तरह से डिजाइन किए, अमेरिका में सोच लीजिए। इसी तरह से चाइना वाले buddha की मूर्ति अपने हिसाब से डिजाइन, अफगानिस्तान वाले अपने हिसाब से, मथुरा वाले अपने हिसाब से, साउथ वाले अपने हिसाब से, म्यांमार वाले अपने हिसाब से, श्रीलंका अपने हिसाब से, जापान वाले अपने हिसाब से, चाइना अपने हिसाब से, तिब्बत वाले अपने हिसाब से, सब अपने-अपने हिसाब से buddha को डिजाइन किए। लेकिन बात पता है क्या थी? buddha सबके लिए एक थे।
ये मूर्तियां बनी, ये जो मूर्ति मैंने दिखाया कि उन्होंने गॉडेस भी बनाई और गॉडेस में भी उन्होंने क्या दिखाया कि कोई महिला है वो भी पढ़ सकती है। ये मूर्ति आपको ये नहीं दिखा रही है कि कोई देवी देवता है, बल्कि उन्होंने बुद्धा के समय में ही पूरा का पूरा थेरी गाथा लिखा जा चुका था। ये मूर्ति तो 5वीं 6ठी सदी की है। और थेरी गाथा तो ईसा से भी 100 साल पहले लिखी जा चुकी थी और वो महिलाओं ने लिखी थी। तो बुद्धा ये दिखा रहे हैं, buddhism की ये जो फिलॉसफी जिसने भी ये मूर्तिकार ने मूर्ति बनाई वो ये दिखा रहा है कि एक महिला जो है उसमें बहुत सारे गुण हो सकते हैं जिसमें वो एजुकेशन ले सकती है। लेकिन आप तो मनुस्मृति अभी तक लेके घूम रहे थे जिसमें आपने महिलाओं को अधिकार नहीं दे रखा था, हैं? और सावित्रीबाई फूले जी ने, माता सावित्रीबाई फूले जी ने जब पढ़ाई का अधिकार दिया तो आप लोग गोबर गोमूत्र फेंक रहे थे उनके ऊपर। आपकी ये हकीकत थी। और आप हम लोगों से चले हैं बताने पूछने के लिए कि उसमें क्या रिलेशन है। इसमें buddhism में ये रिलेशन है, सर पे ऊपर बुद्धा है, यानी ये बताया जा रहा है कि बुद्ध अगर आपके साथ हैं तो आप पढ़ाई लिखाई भी महिला कर सकती है, आगे भी बढ़ सकती है, हर चीज में पारंगत हो सकती है। इसीलिए आप देखेंगे कि बहुत सारी मूर्तियां मिलेंगी जिसको आप नरसिंह बना लेंगे, विष्णु बना लेंगे, उनके ऊपर भी बुद्धा बैठे होंगे। यानी आप में तरह तरह के गुण भी हो सकते हैं। आप बुद्धा को मानते हैं तो बुद्धा के मेन प्रिंसिपल को लेकर चलना है। ये चीज था, ये buddhism था। आपने क्या किया, ऊपर के बुद्धा को हटा दिया, ऊपर के बुद्ध को हटा दिया और नीचे की जो मूर्ति थी उसको अपने देवी देवता बनाना शुरू कर दिया। तब तो 22 प्रतिज्ञा फिर लोगों को लेनी पड़ेगी ना। बुद्धा को ही उल्टे अवतार बना दिया, बुद्धा को नीचे कर दिया। जब आप ऐसी गलत चीजें करेंगे तो जो भी फैक्ट चेकर होगा, बाबा साहब ने इसकी फैक्ट चेकिंग की, उन्होंने इस चीज को पकड़ लिया तो समय के हिसाब से उन्होंने दिया। और buddhism में अरहत क्यों आते हैं, बोधिसत्व क्यों आते हैं? इसीलिए तो आते हैं कि समय समय पर उस कालखंड के हिसाब से जो चीजों की जरूरत होती है उस हिसाब से वो चीजें बतानी होती है, अलग अलग लोग पैदा होते हैं। भंते नागसेन कौन थे? भंते देव कौन थे? हैं? भंते नागार्जुन कौन थे? भंते अश्वघोष कौन थे? इतने लोग आते जाते रहे हैं, बाबा साहब भी ऐसे आए हैं। श्रीलंका के बौद्ध भिक्षुओं ने उनको बोधिसत्व की उपाधि दी। नहीं जानकारी होगी पांडे आपको। श्रीलंका के उनके कार्यों को, बाबा साहब के कार्यों को देखते हुए उनको बोधिसत्व की उपाधि दी गई और आप आए हैं बताने के लिए उनसे उनसे क्या लेना देना है। जाइए पांडे, पढ़ाई कीजिए, ज्ञान लीजिए, फर्जी की कहानी न बताया करें। चलें हम लोग आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पे बाल बुद्ध महायानी जो हैं वो लिखते हैं, सर आपसे कुछ इंपॉर्टेंट बात करनी है लेकिन स्ट्रीम में नहीं, मुझे आपकी मेल आईडी नहीं मिल रही, काइंडली शेयर इट्स इम्पोर्टेंट. अरे भाई मेल आईडी नहीं मिल रही है, आप जो है इंस्टा पे मैसेज छोड़ दिया कीजिए। हम्म, इंस्टा पे मैसेज डाल दिया कीजिए ना।
और या फिर Patreon पे अगर आप होंगे तो Patreon पे आप मैसेज छोड़ दिया कीजिए, Patreon पे मैं देख लूँगा, वहाँ जवाब दे दूँगा, वहाँ पे इनबॉक्स का भी है, वहाँ पे मैसेज आ जाएगा। और फिर यहाँ पे अननोन जो हैं वो लिखते हैं, thanks indigenous people of Uttarakhand will be grateful to you for disclosing this important hidden truth. English officer Atkinson's Himalayan Gazetteer has lots of information on Shankar and his evil. People should go through this book. अच्छा देखें, ये बड़ा एक अच्छा बुक का नाम लिए हैं, इटकिंसन्स हिमालयन गजेट। ठीक है जी, बहुत बढ़िया। चलिए ये बुक भी हम लोग देखेंगे और आगे कभी इस पर भी हम लोग स्ट्रीम करेंगे। शुक्रिया आपका। और फिर यहाँ पे जोए बॉय जो हैं वो लिखते हैं, ये पंडे मुर्गियों के साथ बैठ के अंडे देते हैं, पन पढ़ता वढ़ता नहीं है, पता नहीं कहीं के बामन बने बैठे हैं। मतलब देखें, वो जो कॉलर आया था उसको तनिक भी शर्म नहीं आई कि देखो एक महिला ने कॉन्स्टिट्यूशन का पालन किया, कॉन्स्टिट्यूशन की मूल भावना का पालन किया और बंदे को शर्म नहीं आ रही है, इधर पूछ रहा है इसका क्या संबंध उसका। मतलब अंदर से जो डीएनए वाली बीमारी है छूटेगी नहीं इनकी। कभी एक राइट क्वेश्चन, सही चीज का साथ देना है ही नहीं। rahulsankrityayan खुद लिख रहे हैं कि पंडा जो है अलग ही कहानी उनको बार-बार सुना रहा था, कई बार लिखे हैं वो। अब इसको, इसे कौन बहस करे, कुछ भी कहानी बना रहा है। तो इनकी आदत जा नहीं रही है ना, प्रॉब्लम है कुछ। विनोद पिंपल जो हैं वो लिखते हैं, सर क्या गौतम बुद्धा हिंदू थे? अरे विनोद पिंपल जी, हिंदू बुद्धा तो बुद्ध के समय थे, उनके समय के इंस्क्रिप्शन में उनको शाक्य मुनि बुद्ध लिखा हुआ है। अब उसी समय में हिंदू शब्द आप दिखा दीजिए, उनसे पहले दिखा दीजिए, उनसे पहले छोड़ दीजिए, उनके समय में दिखा दीजिए भारत में कि कहीं कहीं पे। और एक बात और है ना, बुद्धा पे दस-दस हजार किताबें मिल रही हैं तिब्बत में। बुद्धिस्ट जो हैं 20, 22, 25, 30 पता नहीं कितने देश में हैं। उनकी इतने सारे स्क्रिप्चर्स हैं, उनकी इतनी सारे हैं, कहीं तो मेंशन होगा ना कि वो हिंदू थे, कहीं तो बताए होंगे ना, हैं? वो बताए ही नहीं। और ये कौन प्रचार कर दिया हिंदू जो पिछले 500-200 साल में आया है शब्द, 150-200 साल में जो शब्द आया है, पिछले हजार साल में जो प्रयोग हो रहा है शब्द, वो पहुंच गया टाइम ट्रेवल करके वहां तक। हुँ? तो सीधी सी बात है विनोद पिप्पल जी, क्वेश्चन जो है, जो ये पूछ रहा है उससे एविडेंस मांग लीजिए कि बेटा उनके समय में हिंदू शब्द दिखा दे, शब्द तो होगा तभी तो वो कहे होंगे ना। हुँ?
अच्छा, गीता देवी जो हैं वो लिखते हैं, सर जी राजस्थान की टीचर बहुत ही बहादुर हैं जो अकेले ही पूरे गांव के लोगों से लड़ी सही बात के लिए, सैल्यूट है उन्हें, सही मायने में शेरनी है। बिल्कुल सही कहा गीता देवी जी, सैल्यूट है उस शेरनी अ, देवी का, उस बहन का जिन्होंने अ, इन सब के बीच में झुकी नहीं और स- जो कॉन्स्टिट्यूशन की मूल भावना है उसको बनाए रखा। बहुत शुक्रिया आपका। और फिर इसके बाद से यहाँ पे ऑरवेल एनजी का यहाँ सुपर स्टिकर है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका ऑरवेल एनजी। बालबुद्धम मायानी जी ने यहाँ मेंबरशिप गिफ्ट किया है, बहुत शुक्रिया आपका बालबुद्धम मायानी जी, शुक्रिया आपका। चलें आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखें अब कौन आए हैं। कोई और डिबेटी हो तो भाई बता दीजिए। कमलेश कुमार कोई आए हैं। हाँ जी कमलेश जी, बताएं क्या कहना चाहते हैं। क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? कमलेश जी क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? कमलेश जी, हम्म, देखिए नहीं सुन रहे हैं, ठीक है, नहीं सुन रहे हैं तो अच्छा, यहाँ पे कोई कट्टर सवाल है। हाँ जी कट्टर सवाल बताएं क्या कहना चाहते हैं।
जय हिंद, नमो बुद्धाय सर जी।
हाँ जी, जय भीम, नमो बुद्धाय जी, बताइए।
हेलो।
हाँ बोलिए।
जी सर जी, मैं आपका स्ट्रीम में अब एक दो साल हो गए सर, देख देखते बहुत आपका फैन हूँ सर।
ओके, फैन मत बनिए, ठीक है ना, फैन मत बनिए।
बहुत।
और
जी जी।
इन चीज़ों का आप लोगों में आप अ, अगर आप चीज़ों को समझते हैं तो सही चीज़ें लोगों में प्रचार प्रसार करें। फैन बनना कोई वो नहीं होता है। आप भी काम करें, मैं मतलब मेरा ये कहने का मतलब है। जी बताएं और क्या कहना चाहते हैं?
जी सर, मैं अपने जहाँ मैं फील्ड में रहता हूँ ना, जन समुदाय में, मैं अक्सर जो सही चीज है, जो प्रैक्टिकल लाइफ में है, उसको आप मानो करके ना हमेशा अवेयरनेस करते रहता हूँ सर सबको।
हुँ, हुँ।
क्या है कि काल्पनिक अ, काल्पनिक में ना सब लोग अ, कल्पना को, काल्पनिक चीज को मानते हैं, है ना।
हम्म।
तो काल्पनिक स- को मानने से अच्छा है प्रैक्टिकल को आप जानो समझो फिर मानो।
हम्म।
इस चीज को हमेशा बोलते रहता हूँ सच में।
हम्म।
सर जी एक वो मेरा एक सवाल था सर कि ये लोग सभी लोग बोलते हैं कि हिंदू हिंदू करके बोलते हैं सर जी, है ना।
बहुत बढ़िया। हाँ बोलिए।
तो हिंदू को एक मान ले जाए ध- धर्म मान लेते हैं अपन, है ना।
हुँ, हुँ।
हिंदू को एक अगर धर्म मान लेते हैं तो मेरा एक ये सब मतलब ये सवाल था कि सबको देखिए,
ओके।
यादव है ना, साहू, चंद्राकर जो भी है, सब एक हिंदू जाति में आ गया है ना।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो जाति एक होना चाहिए, है नहीं। ये लोग मानते नहीं, इतना समझाने के बाद सर जी इस चीज को ना, अगर आप हिंदू में आपको ले रहे हैं, है ना, तो जो शादी है आपको सबके साथ होना चाहिए, एक ही जाति होना चाहिए ना।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
जैसे कि मुसलमान एक जाति है, है ना, उनमें डिवाइड नहीं है।
नहीं, नहीं, हिंदू आप किस चीज़ के लिए हैं? सबसे पहले ये सवाल है ना?
हाँ। जी जी वही सर।
अगर कोई ब्राह्मण है, अगर कोई क्षत्रिय है, अगर कोई वैश्य है और आपसे कहा जा रहा है कि अब आप हिंदू हैं, तो सवाल ये है कि अगर हम हिंदू हैं तो किस चीज़ के लिए हम हिंदू हम अपने को हिंदू क्यों कहें? मतलब तुम भी अपने को हिंदू, हम भी अपने को हिंदू, तो भाई आप अपने को हिंदू क्यों कह रहे हैं और मैं अपने को क्यों कहूँ? आप हिंदू हो, तो हिंदू हो तो फिर एक हिंदू, हिंदू से क्यों नहीं शादी कर सकता? ये सवाल आएगा ना फिर।
वही चीज सर, अगर आप हिंदू बोल रहे हो तो ठीक है।
और अ, और ए- एक बात और कि ये शादी अ, हिंदू हिंदू से क्यों नहीं शादी कर सकता?
जी जी सर।
फिर एक हिंदू जो है, एक हिंदू ही सारे पोस्ट पे बैठा है और दूसरा हिंदू स- औ- दूसरे पोस्ट पे उस पोस्ट पे क्यों नहीं जा सकता?
वही चीज।
एक हिंदू जो है वही सारे के सारे पुजारी बन सकता है और दूसरा हिंदू जो है नहीं बन सकता। ये कैसे भाई? ये कौन-सा हिंदू है?
जी
हुँ?
जी जी सर।
तो क्या हिंदू जो है सिर्फ़ और सिर्फ़ दान-दक्षिणा के लिए है? ये हिंदू दान देगा, ये हिंदू दान लेगा और ये हिंदू बन जाएगा तो हिंदू को वोट करेगा, इसलिए है। हुँ?
उसीलिए तो सब होते हैं सारे लोग, बस दान दक्षिणा लेने के लिए, बस कुछ नहीं।
हाँ।
जी सर।
हाँ, तो यही यही चीज़ क्वेश्चन खड़ा करना है ना कि हम अपने को हिंदू क्यों कहें? भाई जब सब काम हम हमारा काम जो तुमने सब काम शूद्र वाला दे रखा है, अछूत वाला दे रखा है, और फिर हिंदू किस बात के लिए कह रहे हो फिर? सीधे सवाल आ जाएगा ना फिर।
मैं यह सवाल खड़ा करता हूँ जी, और मैं एक ये भी सवाल सवाल खड़ा करता हूँ सर, जैसे कि आप हिंदू के लिए एक हो जाते हो, ठीक है, तो अपने जाति को हिंदू ही मानो, लेकिन आप उससे सामने वाले से ये सवाल पूछो कि आप हिंदू हो तो अपने बच, अपने जो हिंदू बस जाति होना चाहिए, बाकी जाति को छोड़ को छोड़ के अपना शादी वा- शादी के लिए पूछना, उससे बोलता हूँ मैं, शादी करोगे आप हिंदू, हम हम तो हिंदू हो गए ठीक है, लेकिन आप हिंदू हिंदू भाई भाई तो चलो शादी भी कर लेते हैं, होना चाहिए ना।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
अगर आप हिंदू हमको नहीं मानते तो फिर काहे के लिए हिंदू में लेते हो करके बहुत वो करते हैं सर। हम तो अपने जो लेवल में ना सब वो करते हैं सर।
हुँ, हुँ, हुँ।
जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर जी आपने टाइम देने के लिए।
ठीक है, ठीक है, ओके।
जी धन्यवाद सर जी, ओके धन्यवाद।
हुँ, हुँ। धन्यवाद। ओके।
जी नो बताइए।
तो चलें आगे बढ़ते हैं हम लोग और यहाँ पे ट्रूथ सीकर जो हैं वो लिखते हैं SJ ji please karma theory and पाप पुण्य होता है एक्सप्लेन। देखें कोई कर्मा थियरी क्या होता है और पाप पुण्य क्या होता है?
आपको समझने की ज़रूरत है कि ये शब्द आए कहाँ से हैं, क्यों इसका प्रयोग होता है, कौन क्या मतलब समझता है। कर्मा, कर्मा लोग क्यों कहते हैं? जैसे माँ-बाप अपने बच्चे को कहता है कि बेटा तुम अच्छा कर्म करोगे ना, अच्छा व्यक्ति बनोगे, ये ना तुम चोरी मत करना, ये तुम अ, जाके इधर-उधर फर्जी कामों में मत पड़ना, तुम जो है हिंसा-उंसा से बचना, ठीक है? हिंस- हिं- ये नहीं कि जाके हिंसा-उंसा कर देना, व्यभिचार मत कर देना। ये सब जो चीज़ें सीख नशा मत करना, हुँ? ये जितनी भी चीज़ें सिखाई जाती हैं बच्चों को और उसके और जब आप ये बात कहते हो तो साथ में क्या कहते हो? ऐसा करोगे तो आपको ना अच्छा ये अच्छा कर्म करोगे तो आपको कुछ अच्छा मिलेगा। यही कहा जाता है ना? कोई नहीं जानता कि आपको क्या मिलेगा, क्या नहीं मिलेगा। लेकिन लोगों में एक चीज़ ये है कि अगर हम अच्छा कर रहे हैं तो कम से कम बाकी के लोगों के नज़र में तो अच्छा रहेंगे ना। बाकी के 50-100 लोगों में अगर कोई 10-5 गाली भी दे रहा है तो ज़्यादातर लोग तो कहेंगे कि हाँ यार कुछ भी है लेकिन अच्छा तो आदमी है ना। 5-10 तो सबको गाली देते हैं। अ, लेकिन अगर आप बुरा काम करोगे तो जो वो 100 लोग होंगे ना उसमें से 5-10 आपको गाली नहीं दे रहे होंगे। उसमें से 90% लोग आपको गाली दे रहे होंगे। जब बुरा काम करोगे तो आपके बुरा कर्म को देखकर ज़्यादा लोग आपको खराब मानेंगे। तो ये इफ़ेक्ट पड़ता है कि अगर आप अच्छा काम कर रहे हो, अच्छी चीज़ें कर रहे हो तो ज़्यादा लोगों की नज़र में आप अच्छे होते हो और आपको बुरा समझने वाले तब भी 5-10 कहीं न कहीं कुछ न कुछ तो मिल ही जाएँगे जो आपको गाली-गलौज कर रहे होंगे, आपको बुरा समझ रहे होंगे। तो ये जो कर्मा जो थियरी है, अब कोई ये कहे कि आप ये अच्छा काम किए हो, इसी के बनिस्पत इसी अनुपात में आपको स्वर्ग में कुछ अच्छा, तो ये ब- बेकार थियरी है। ये फर्जी थियरी है, टोटल बोगस है, बेवकूफ बनाने वाली थियरी है। तो बुद्धा buddhism में ये कहा गया कि आप अच्छे कर्म करो। तो बाकी ब्राह्मणिज्म ने क्या कह दिया कि यहाँ अच्छा कर्म करोगे, अगला जन्म में भुगतोगे, फिर कोई कह देगा कि स्वर्ग में अप्सराएँ मिल जाएँगी, कोई कह देगा हूरें मिल जाएँगी, तरह-तरह की फर्जी बोगस चीज़ें पढ़ा देंगे। ठीक है? अब पाप-पुण्य, ये पाप-पुण्य वही मतलब हुआ कि आप अगर कुछ अच्छा कर्म कर रहे हो तो लोग कहते हैं आपको पुण्य मिलेगा। यही लोग कहते हैं ना कि आपको पुण्य मिल जाएगा। तो हमें ये चीज़ समझने की ज़रूरत है कि वो पुण्य क्या होता है फिर? हमने बता दिया कि एग्ज़ैक्टली वैसा कुछ नहीं मिलता, एक पॉसिबिलिटी बन जाती है कि लोग फिर आपको अच्छा समझते हैं, ये चीज़ होता है। अच्छा, इसके बाद से सत्या ओनली जो हैं वो लिखते हैं एसजे, अपना अनुभव प्रयोग कर आदिवासी बहुजन युवा herbs, herbal, fragrance, aroma oil etcetera और एआई की मदद से कॉम्पैक्ट फर्नीचर डिजाइन करें, बनाएं और स्वयं निर्यात करें। हाँ, देखें सत्या ओनली जी पूरा अ, बिजनेस मॉडल बता रहे हैं। ठीक है, एक दिन हम लोग बिजनेस मॉडल पे बात करेंगे कि कैसे बहुजन लोगों को खड़ा किया जाए, क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, कैसे बहुजन जो हैं, क्योंकि देखें आगे तो समाज तभी बढ़ेगा ना जब बहुजन वर्ग से बड़े-बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट खड़े होंगे और वो अपने लोगों को अगर दूसरा कोई नहीं जॉब दे रहा है तो अपने यहाँ अपने लोगों को जॉब देंगे, तब जाके ये चीज़ें आगे बढ़ेंगी। तो आपका सुझाव तो बहुत अच्छा है सत्या ओनली, शुक्रिया आपका। मेघा जी ने यहाँ पे मेंबरशिप गिफ्ट किया है, बहुत शुक्रिया आपका मेघा जी। और फिर डॉलर किंग जो हैं वो लिखते हैं, एसजे सर आज डिनर में मटन निहारी एंड खमीर रोटी। देखें डॉलर किंग जो है ना खमीर रोटी की याद दिला देते हैं। खमीर रोटियां जो होते हैं ना, आदत पड़ जाए अगर खमीर रोटी खाने की तो बड़ा टेस्टी लगने लगता है। भाई डॉलर किंग आप जो हैं हमेशा डिनर की बातें करते हैं, हुँ? ये हमेशा ललचाने के लिए ज़रूर आ जाते हैं डिनर के लिए। ओके डॉलर किंग, चलें आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पे कोई जेपी जियांग आए हुए हैं। हाँ जी जेपी जियांग, बताएं क्या कहना चाहते हैं? क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? जेपी जियांग, देखिए जेपी जियांग आ तो गए हैं, बोलेंगे नहीं ये। हम्म, चलिए नहीं बोलेंगे तो जाइए फिर। आप लोग आके बॉक्स में बैठ जाते हैं, आने भी नहीं देते हैं, हैं? इतने डिबेटी जो कमेंट वीर बने घूमते रहते हैं, उनको भी आने दीजिए, थोड़ा मौका दीजिए। चले यहाँ पे कोई इंदिरा कोई आए हैं। हाँ जी इंदिरा जी, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
जय भीम जय भीम सर।
हाँ जी जय भीम जी, बताएं।
मुझे डिबेट नहीं करना सर, मैं खाली आपका धन्यवाद करने के लिए बात करती हूँ।
ओके ओके।
आप बहुत अच्छा काम कर रहे, धन्यवाद, ऐसा ही चलने दो।
हम्म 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 जी शुक्रिया, शुक्रिया आपका।
ठीक है, धन्यवाद सर।
ठीक है इंदिरा जी, हाँ जी धन्यवाद। चलें आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे कोई गौतम सिद्धार्थ आए हैं। हाँ जी गौतम सिद्धार्थ, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
हेलो नमस्कार सर।
हाँ जी नमस्कार।
सर हम कुछ जानना चाहते हैं कि जो बुद्ध थे उनके गुरु का शायद अलार कलाम नाम था, तो किस पद्धति में या किस भाषा में उनको ज्ञान दिया गया और ज्ञान देने वाले कौन थे उनको, इसके बारे में सर थोड़ा डिस्कस करते हैं।
जी बताइए। हम्म हम्म। अच्छा, आपने जो प्रश्न पूछा है उस प्रश्न में आपने बाय डिफॉल्ट बुद्धा का कोई गुरु एस्टेब्लिश किया है, ठीक है ना?
जी सर, तो हम लोग तो जो पढ़े हैं उस
आपने आपने जो हाँ, आपने जो प्रश्न किया ना उसमें आपने ये बोल दिया कि अन, अनार कलाम नाम का कोई उनका गुरु था, लेकिन सवाल ये है कि बुद्धा जो है उनका कोई गुरु कहाँ था बुद्धा का?
जी सर।
जिसे हम लोग पढ़ते हैं कि 6-7 गुरु हुए उनको ज्ञान प्राप्ति हेतु।
सबके जितने जि- जितने गॉडेस बनाए गए हैं 1 मिनट, जितने गॉडेस बनाए गए हैं आपके, उन सारे गॉडेस के ऊपर तो buddha खुद बैठे हुए हैं। उनके ऊपर तो खुद buddha की मूर्ति बनी हुई है, गॉड गॉडेस के। तो buddha का तो गुरु है नहीं, जिसको लोग पूरी दुनिया का बन मान रहे हैं कि पूरी दुनिया के देखने रेख करता है, उनके ऊपर बुद्ध ऑलरेडी बना के वो लोग खुद मूर्ति कला में बैठे हुए हैं। तो buddha का गुरु कौन थे भाई? अगर buddha के कोई गुरु होते तो buddha के ऊपर उनकी मूर्ति बनती ना, बताया जाता ना, buddha बताते ना कि हमारे ये गुरु हैं।
जी।
हुँ।
तो जैसे सर अ, गुरु का उनका चर्चा कहीं नहीं मिलता, उनको जैसे ज्ञान की प्राप्ति के बारे में जो हम लोग बात करते हैं, तो कहाँ से ज्ञान उनको मिला, जो भी वो शिक्षा दिए, चाहे आज हम लोग उनके शिक्षा को फ़ॉलो कर रहे हैं, जो भी रैशनल थिंकिंग है, उनके स- जो दिमाग में रैशनल थिंकिंग कहीं न कहीं से आया होगा सर।
हुँ। अच्छा एक बात बताइए कि सिद्धार्थ गौतम, आपका गुरु कौन है?
हमारे गुरु तो जो हम टीचर से पढ़ रहे हैं, जो हमारे गार्जियन हुए, टीचर हुए।
कि कितने लोग हैं?
बहुत लोग होते हैं, जब जो लाइफ़ के हर एक पड़ाव में सर बहुत गुरु मिलते जाते हैं।
बताइए। गौतम सिद्धांत आप जो हैं पूरी दुनिया में फ़ेमस नहीं हैं, फिर भी आपके हर पड़ाव पे लोग मिलते गए, बिछुड़ते गए। आप ज़रा सोचिए, एक व्यक्ति पूरी दुनिया में इतना ज़्यादा फ़ेमस है और उनका आप एक गुरु बना दिए।
जी, जी, जी।
हुँ, हँसी नहीं आ रही है?
हुँ।
हर व्यक्ति जो पढ़ रहा है उसके ज़िंदगी में ना जाने कितने लोग आते हैं।
तो उस
हर व्यक्ति हर व्यक्ति से कुछ सीखता है या कुछ क्वेश्चन खड़े होते हैं, तो और आप जो हैं उनके ऊपर एक गुरु बैठा दिए। तो ये जिसने भी बैठाया है ना, उसने बड़ा एक षड्यंत्र खेला है।
हाँ, हाँ। जी।
ये जितने भी सिलेबस डिज़ाइन करता है, वो सब के सब जो हैं बेवकूफ़ बनाना चाह रहे हैं भारतीयों को।
जिस
बताइए buddha को ए- buddha अपने तिपिटक में कहीं बताए हैं कि उनका कोई गुरु है?
तो इसका जो
हुँ?
अच्छा।
दुनिया पूरी दुनिया जो है आके नतमस्तक हो जा रही है। पूरी दुनिया उनके सामने नतमस्तक है, उनके सामने जितने भी उनसे थोड़ा-सा भी अलग-अलग विचारधारा के जो लोग थे, जैसे अजित केसकाम्बली थे, एक दिन पहुँच गए उनसे डिबेट करने, बोल रहे हैं कि मैंने तो सुना है कि आप किसी भी इंसानी सत्ता के अलावा किसी और सत्ता को आप मानते ही नहीं हैं।
जी। जी।
और आप जो हैं किसी कर्मकांड को नहीं मानते हैं। तो buddha ने उनसे कहा कि भई, ये बगल में जो नदी बह रही है, इस नदी के उस पार आपको जाना है, आप कैसे जाएँगे? तो अजित केसकाम्बली ने कहा कि अगर पानी थोड़ा कम रहा तो ऐसे ही चले जाएँगे।
और पानी थोड़ा ज़्यादा रहा तो तैर के जाएँगे। तो बुद्धा तो उनसे कहते हैं कि फिर इसमें कोई और सत्ता की क्या ज़रूरत थी जब काम आपको खुद ही करके वहाँ जाना था। और आप दूसरों को ये दिलासा दे दें कि इस नदी के उस पार जहाँ आप जा रहे हैं, उस पार कोई वस्तु है, वो अपने आप ही आपके पास चली आएगी, ये कैसे पॉसिबल होगा फिर? यानी कि हम दूसरों को झूठी दिलासा दे रहे हैं।
यस।
अगर कोई ये कह रहा है, ये झूठी ही दिलासा है ना कि ये काम कर दो और कोई कह रहा है कि आप फर्स्ट आ जाओगे, तो फर्स्ट आ जाओगे, एग्ज़ाम पास कर जाओगे।
जी। जी।
एग्ज़ाम पास करने का तरीका क्या है? आप पढ़ाई कीजिए, एग्ज़ाम दीजिए, आप फर्स्ट आइए। अब कोई आपको दिलासा दे कि नहीं, नहीं, आप ना इसकी पूजा कर लो, यहाँ पे पंडित जी से ₹500 की कथा कहवा लो, ये वाला ग्रह नक्षत्र दिखवा लो, कुंडली आपकी मिल रही है।
हुँ।
आपको सारे फर्जी काम करा रहा है, बस आपको यही चीज़ नहीं सिखा रहा है कि भैया एग्ज़ाम में वहाँ लिखना पड़ेगा। वो वो लिखने के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा।
जी, सर।
तो आप कितने भी तो बुद्धा ने इसी चीज़ का विरोध किया ना, कर्मकांड पाखंड क्या होता है? झूठी दिलासा। लोग जो हैं किसी को लगता है हाँ, झूठी दिलासा, किसी को लगता है कोई कह देगा कि आपके घर में भूत-प्रेत है।
झूठी दिलासा।
अब किसी ने जिसने भी ये डर फैला दिया कि भूत-प्रेत है, तो अब वो क्या करेगा भूत-प्रेत को हटाने के लिए किसी ओझा बाबा गुनी को बुलाएगा घर में कथा कहवाएगा कि प्रेत आत्मा नेगेटिव एनर्जी अलग हो। करेगा ना?
जी।
पैसा खर्च करेगा।
जी, जी।
तो एक तो फ्री फंड में भूत-प्रेत खड़ा हुआ, ठीक है? अच्छा भूत-प्रेत जब फ्री में खड़ा हुआ तो उसको हटाने के लिए पैसा किसका खर्च हुआ?
जी।
जिस व्यक्ति के यहाँ भूत-प्रेत खड़ा किया गया। वो पैसा किसके पास गया?
जी।
तो ओझा-गुनी जो भी बाबा ढाबा तीन पजामा था उसके पास गया। यानी कि ये एमआई जो मूवी आप नहीं देखे हैं? एमआई मूवी जिसमें बताता है कि आप जो है वायरस बनाइए, फैला दीजिए वायरस, फिर एंटीडोट बनाइए और एंटीडोट बना के बेचिए, पैसा कमाइए।
जी, जी। हाँ। जी। हुँ।
तो ये तो बिज़नेस है ना, भूत-प्रेत खड़ा कीजिए, अंधविश्वास खड़ा कीजिए, पाखंड कीजिए और फिर उसका डॉक्टर बन के ओझा-गुनी, बाबा ढाबा, तीन पजामा, मंत्र-वंत्र फूँक-फूँक के अपना बिज़नेस कीजिए।
जी।
ये तो पूरा बिज़नेस मॉडल है ना ये।
जी।
और उसके लिए और बुद्धा बुद्धा को अंधेरा दिखाने की ज़रूरत नहीं, उनको टॉर्च तो बेचना नहीं था।
हुँ, हुँ, हुँ।
बुद्धा इस बात को जानते थे।
नहीं, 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 सही बात है।
तो उन्होंने किसी भी तरह का कोई अंधेरा नहीं दिखाया, जिसको अंधेरा वही दिखाता है ना जिसको अपना टॉर्च बेचना होता है। तो इन लोगों ने भूत-प्रेत खड़ा किया, भगवान खड़ा किए हैं, ऊपरवारी शक्ति, निचली शक्ति, नेगेटिव एनर्जी, दुनिया इसने बनाया। अबे दुनिया उसने बनाया तो तुम हमको काहे बता रहा है बे कौन बनाया? <chuckles> सोचिए ज़रा, कोई कहता है
<chuckles> इसका कोई प्रूफ़ ही नहीं कि सब दुनिया कौन बनाया?
मतलब अ, इतने इतने बेवकूफ मैंने व्यक्ति आज तक नहीं देखे हैं जो ये कहता है, आप भगवान को नहीं मानते, आप अल्लाह को नहीं मानते, आप जीसस को नहीं मानते, तो ये दुनिया किसने बनाई?
<chuckles> हुँ।
तो मैं कहता हूँ अबे बेवकूफ व्यक्ति ये दुनिया किसी ने भी बनाई इसमें तुम्हारे अल्लाह, जीसस और भगवान का क्या काम है बे? मतलब उनका लेना-देना क्या है? वो बना दिया, नहीं बना दिया, इसे ह- इसमें क्या लेना-देना है?
वही।
हैं? <chuckles> तो ऐसे-ऐसे
जब बनाया तो फिर पाप क्यों बनाया? जब सब कुछ अच्छा बनाता तो अच्छा बनाते ना।
नहीं। नहीं, कहने का मतलब ये है कि उ- उसको
जो आप भगवान कर रहे हैं, तो जब भगवान बनाएँगे तो 100% सही बनाएँगे।
नहीं, नहीं, कहने का मतलब ये है कि अगर उसने बनाया तो उसने बनाया तो वो आके हमसे बताएगा ना। अगर उसको काम है तो हमसे बताएगा।
हुँ।
हमसे कुछ बता नहीं रहा है, एक बीच का दलाल आके हमको कहानी सुना रहा है, उसको खुद नहीं पता है, अलग ही दलाली वो कर रहा है।
जी। जी।
तो ये च- गौत- अ अ, गौतम सिद्धांत जी, यही चीज़ हमको समझना पड़ेगा कि ये जिसने भी सेटअप कर दिया है कि अनार कलाम, ये कलाम, वो कलाम, ये सब के सब जो हैं बेवकूफ़ लोग हैं।
जी।
ये हम लोगों को, भारत के लोगों को ये अंधविश्वास दलदल में ढकेटने के ढकेलने के लिए बुद्धा का एक अलग चरित्र खड़ा करते हैं। जबकि पूरे buddhism की किताब आप जितनी टेक्स्ट है पढ़ लीजिए, कहीं बुद्धा का कोई गुरु नहीं है। समझ रहे हैं ना?
हुँ। सर तो ये बताइए कि सर जो हम लोग हिस्ट्री में से हम लोग पढ़ रहे हैं, तो हम लोग तो उस तरीका से डाइवर्ट हो गए।
हुँ। हुँ।
उस तरीका से हम डाइवर्ट हो गए कि भाई ये थे बुद्ध बुद्ध ब्राह्मणों को माने उसको करने के लिए रिफ्यूट करने के लिए buddhism आया।
कौन हिस- कौन?
तो उस जो हिस्ट्री अब आगे पीढ़ी के लिए ऐसा क्या करें कि वो उस तरफ उस तरीका से वो सोचे नहीं। उसके लिए सर आपका क्या टेक है?
देखें एक बात आप समझिए, आप कोई भी चीज़ तभी कर सकते हैं ना जब उस चीज़ पे आप पहुँचे। बहुजन समाज को अगर इतिहास चेंज करना है तो उनको बहुतायत मात्रा में स्कॉलर खड़े करने होंगे।
जी।
अब केवल नेता बनने से, केवल नेता के पीछे भागने से, बच्चे जो हैं, जितने बच्चे हैं, वो सब सब बच्चे जो हैं अ, ने- नेतागिरी में तो सब भाग रहे हैं।
जी, जी।
स्कॉलर बनने के पीछे भी तो भगाना पड़ेगा ना।
हुँ, हुँ।
अरे! बहुजन है तो बहुजन को तो वोट दे ही देगा।
जी, जी, वही बात है।
बहुजन है तो बहुजन को ही ना वेट वोट देगा, दे देगा।
जी।
लेकिन भाई
जी।
आप जितनी जनसंख्या है, इतने हज़ार नेता खड़ा करने की क्या ज़रूरत है? 1-2 जो नेता है उनको दो ना आप, बाकी बच्चे जो हैं उनको तैयारी कराओ कि वो स्कॉलर बने ना। अपने समाज के लिए काम करें, किताबें लिखें, मार्केट में इतनी किताब लिख के भर दो, जब आप ज़्यादा स्कॉलर होंगे तब क्वालिटी इम्प्रूव होगी, मैनपावर बढ़ेगी, क्वालिटी इम्प्रूव होगी, आप जगहों पे जाएँगे, अपनी चीज़ें लिखेंगे, जब वो चीज़ें लिखेंगे तब तो बच्चे जो हैं आने वाली जनरेशन वो पढ़ेगी ना। जैसे बाबा साहब को पढ़ती है अ, ज्योतिबा फूले को पढ़ती है, अब कहेगी कि हमको कोई भी चीज़ जानना है तो हम अपने ही स्कॉलर का पढ़ेंगे भई। समझ रहे हैं ना?
जी।
तब तो बच्चे अपने इतिहास जानेंगे ना और जब ये बात आ जाएगी तो सरकार को भी पढ़ाना ही पड़ेगा, उनको झुकना पड़ेगा, इग्नोर नहीं कर सकते ना, कितने इंटेलेक्चुअल को आप इग्नोर करोगे?
जी सर।
यहाँ इग्नोर करोगे तो यहाँ के बच्चे जो हैं जब क्वालिटी होगी तो विदेश के प्रकाशन से छपेंगी, जब पियर्सन से छपेंगी, ऑक्सफोर्ड से छपेंगी, हुँ, कोई रोक लेगा?
जी।
बताइए।
नहीं, नहीं।
तो तो इसके लिए ज़रूरी है
वही है सर कि हम लोग को जो हिस्ट्री पढ़े हैं, कोई अलग हिस्ट्री पढ़े हैं कि हम लोग शुरू से ही पढ़ते आ रहे हैं कि buddhism आया, hinduism, ब्राह्मणिज़्म को उसको मतलब बायकॉट करने के लिए, उसके एंटी में आया।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
पूरा हिस्ट्री हम लोग को मतलब कि उल्टा पढ़ाया जा रहा है। अब हिस्ट्री में अगर कुछ नहीं किया जाए तो आगे की जो पीढ़ी है, उस तरीका से अब मान लीजिए कि सर आज हम लोग 15-20 साल से वही पढ़ रहे हैं।
<chuckles>
आज अप- अपना थोड़ा-सा रैशनल जब थिंकिंग हुआ, जब हम सोच रहे हैं तो उससे हटने के लिए, उससे अलग करने के लिए आदमी में इतना ना मतलब कि क्या बोलते हैं फ्रिक्शन हो गया है कि उससे हटने में आदमी को ही लगता है कि भाई हम इतना जो 20 साल से फॉलो करते आ रहे हैं, एकाएक कैसे छोड़े, अपने परिवार को मैंने कैसे किए, इस सब में थोड़ा-सा बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रहा है।
देखें, वो ईमानदार नहीं है। अगर वो ईमानदार होता, तो फिर हमें इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। आज मैं rahulsankrityayan की जो किताब लिखा था, बताइए जिन मूर्तियों को वो गणेश बता रहा है, जिन मूर्तियों को वो गौरी बता रहा है और rahulsankrityayan कह रहे हैं कि हम तुमको पैसा देंगे, तुम बता तो रहे हो, एक बार कपड़ा हटा के तनी दिखाओ ना, दर्शन कराओ ना हमको। देखें, यहाँ पे कहते हैं, सिरकटा गणेश के पास की मूर्ति को गौरी कहकर पंडे ने बहकाना चाहा।
जी।
इनको बहका रहा है कि जो सिरकटा गणेश हैं, इनके पास की ये जो मूर्ति है ना, ये गौरी जी की है।
जी।
तो इन्होंने क्या कहा, मैंने कहा यदि कपड़ा हटाकर दर्शन करा दो तो चवन्नी दक्षिणा मिलेगी। उस समय चवन- चवन्नी बहुत बड़ा अमाउंट होता था। 1941 की बात है।
जी।
और फ़ोटो लेने दो तो अठन्नी दूँगा मैं। वह इसके लिए तैयार नहीं था। बताइए पंडा को ऐसा कौन-सा डर लग रहा था भाई कि मूर्ति जो है उसको ढक-ढुक के रखा था, ये पैसा भी दे रहे हैं कि या तो फ़ोटो खींच लेने दो तो भी पैसा दूँगा। चेहरा ही एक बार दर्शन करा दो, वो भी तो करा दो, वो भी नहीं करा रहा है। काहे ढक-ढुक के रखा हुआ था? बता रहा है कि ये गणेश हैं, गौरी हैं, किस चीज़ का डर है भाई? हैं? देवी-देवता हैं, अब पंडा डिसाइड करेगा कि उनको ढक-ढुक के रखे? हैं? उल- बाकी के लोग जो हैं उनको अपने ईश्वर को देखने में ये पंडा की इतनी काहे बेइज़्ज़ती होई जा रही है कि वो मूर्ति ढक-ढुक के रखता है भाई? सोचिए, जो जो कारीगर जो अ, बनाते हैं मूर्ति को, उसके एक-एक अंग को ढाँचे में, साँचे में ढाल के बनाते हैं। भगवान तो वहाँ तो नहीं रुष्ट होते हैं। अब पंडा के हाथ में जाते ही ढक-ढुक के काहे रखता है भाई वो? तो आप ये समझिए कि इन लोगों ने इतिहा- हाँ, इतिहास की इतनी बलि चढ़ाई है, ये पंडों के डीएनए में चला गया है ना, हर जगह का पंडा।
वो तो हाँ, बहुत सारा क्रिया-कलाप होने लगता है।
अब मान लीजिए उसी में से कोई पंडा जो है एजुकेशन में हायर पोज़ीशन पे चला गया, आदत छूट जाएगी उसकी? बताइए।
जी।
आदत उसकी छूट जाएगी? नहीं छूटेगी ना। हैं? बताइए वहाँ पे घी मलमल के हुँ। kedarnath में जब गए, तो घी मलमल के अ, वहाँ पे डाल दिया था कि इंस्क्रिप्शन पे।
हुँ।
ये बात वो लिखे हुए हैं कि घी मलमल के डाल दिया गया था, इन्होंने गर्म पानी मँगा-मँगा के अ, वहाँ छुड़ाना चाहा ताकि लोगों को पता चल सके कि भई यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ये हालत कर दी गई थी।
हुँ।
हैं? तो ये हम सबको समझने की ज़रूरत है ना।
जी। अच्छा सर जो बुद्धा बुद्धा के पहले
हाँ, ये दे ये देखें, ये ये ए- एक ए- एक हाँ, हाँ, बोलिए, बोलिए।
कुछ दिखाना चाह रहे थे सर आप?
हाँ, ये मैं दिखाना चाह रहा था कि rahulsankrityayan जो हैं, वो क्या लिखते हैं कि देखें, ये देखिए। मंदिर के अधिकारियों सभा मंडप में भी कई पुरुष प्रमाण मूर्तियाँ हैं, जो जो भी उसी काल की हैं। मंदिर के अधिकारियों और मेरी भी बड़ी इच्छा थी कि कोई शिलालेख पूरी तौर से पढ़ा जाए, किंतु मंदिर में घी के चिराग वाले बाले जाते हैं, मतलब जलाए जाते हैं। भगवान के ऊपर भी घी का लेप होता है और लेप करने के बाद हाथ में लगे घी को दीवाल पर पोंछ दिया जाता है। अब ये देखिए, अगर घी हाथ में लगा है, आपने भगवान को घी लेप दिया, तो भैया वो दीवाल में काहे पोंछोगे? कोई अपने दीवाल गंदा करता है भाई? हुँ? उस घी को जो बच गया है, उसको तो आप धो-पोछ के हटा सब लोग तो दीवाल साफ-सुथरा रखते हैं।
नहीं।
वो क्या करते थे सब कि दीवाल पे उस घी को लेप देते थे, जितना बचता था। कोई भी जो साफ-सुथरा समाज है, कोई भी व्यक्ति कभी भी अपने दीवाल पे घी नहीं लेपेगा। अरे खाने के लाले पड़े हैं, दीवाल पे इनके घी लेपता था, लेकिन उसके पीछे कारण क्या था वो सुनिए। तो दीवालों पर पोंछ दिया जाता है, शताब्दियों से ये होता आया है, जिसके कारण अभिलेखों के अक्षर में घी भर गया है। दरअसल उस दीवाल पे अभिलेख लिखे हुए थे, जो बहुत पुराने काल के थे, लगभग 12वीं-13वीं सदी के, उससे पहले के अभिलेख थे। इन सबको पढ़ने-वढ़ने नहीं आता था। आई क्या करते थे, घी पोत-पोत के उसको खत्म कर दें। फिर ये लिखते हैं सुपरिटेंडेंट साहब ने गर्म पानी भी भिजवाया था, कंबल से रगड़ कर मैंने साफ करने की कोशिश की। kedarnath के भीतर गर्भगृह में घुस के ये काम चल रहा है, देख लीजिए। ये ये 1951 की बात है।
हुँ।
तो rahulsankrityayan ये काम कर रहे हैं कि साफ कर रहे हैं, क्योंकि ये ब्राह्मण थे इसीलिए घुस गए थे, लेकिन उससे यह काम होने वाला नहीं था। उसे तो गर्म पानी में धुले हुए साबुन से कड़े ब्रश के सहारे धोने की आवश्यकता थी। मैंने देख लिया यह काम इस वक्त नहीं हो सकता, लेकिन कुछ अक्षरों को पढ़ने में मैं अवश्य सफल हुआ, जिससे मालूम हो गया कि यह अभिलेख का काल 12वीं-13वीं सदी के पीछे का नहीं हो सकता। तो ये आप यहाँ पे देख लीजिए कि फिर ये कहते हैं 12वीं सदी के तालपत्रों में मुझे तिब्बत में मिले थे, वैसा ही ये लिखा हुआ था। तिब्बत से ये कंपेयर करते हैं, आगे उनको तिब्बत का मिला भी, तिब्बत का भी मिल गया 7वीं 8वीं सदी का कि वहाँ पे तिब्बती लोगों ने ये बनवाया था। अब बताइए कि ब्राह्मण जो है कह रहा है कि हम पुराण लिखे हैं, ब्राह्मण कह रहा है कि वो महाभारत काल में वेद व्यास लिखते थे, इनका अ, इनका जो वेद व्यास अ, इनका 8वीं सदी का shankrachary जो है वो अ, कौन-कौन से गीता का भाष्य लिख दिया, shankrachary का ब्रह्मसूत्र भाष्य लिख दिया, इतने पुराण लिख दिए, वेद लिख दिए इन्होंने 14वीं 15वीं सदी में और पंडों को उसी सदी का अभिलेख पढ़ने नहीं आ रहा था। ये 12वीं 13वीं सदी का अभिलेख पढ़ने नहीं आ रहा था, shankrachary तो 8वीं सदी का था ना, ये shankrachary वहाँ बैठे हुए हैं सब, kedarnath में। अगर kedarnath में 8वीं सदी का shankrachary कह रहे हैं कि shankrachary जो हैं 8 4 धामों की स्थापना किए थे, kedarnath, badrinath कहते हैं सब ना, पुरी का उड़ीसा कहते हैं, हैं? कर्नाटक का एक कोई है उसको बताते हैं या कहाँ गुजरात जो भी हो। तो अब ये बताइए ये बताइए कि यहाँ पे 12वीं 13वीं सदी का अभिलेख वो क्यों नहीं पढ़ पा रहे थे भाई?
जी।
लिखाया तो इन्हीं लोगों ने होगा ना अगर वहाँ के थे तो ये तो। इनके shankrachary ने स्थापित किया था तो क्यों नहीं पढ़ पा रहे थे और उसको बार-बार ढक क्यों रहे थे? और ये rahulsankrityayan को जाकर उसको खोद-खोद के पढ़ने की क्यों ज़रूरत पड़ी? और वो नहीं पढ़ पाए, फिर बोले आगे कि ये लिखते हैं आगे यह शिलालेख उत्तराखंड के इतिहास के लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे, फिर आगे निकल गए। हुँ? तो अब बताइए स- सबसे पढ़ा-लिखा पंडा shankrachary वहाँ पे था, उसके गर्भगृह की चीज़ वो सब नहीं पढ़ पा रहे थे, तो इससे क्या पता चलता है कि ब्राह्मण ने झूठी बात फैलाई है कि shankrachary बहुत पढ़े-लिखे विद्वान होते हैं, इन लोगों को महाभारत काल की चीज़ें पता है, इनको बहुत पुरानी, इसका मतलब सारी बातें झूठ हैं, सब बातें इन्होंने इधर गप हाँकी है। जब 12वीं 13वीं का इंस्क्रिप्शन इनको नहीं पढ़ने आ रहा है, हैं?
सबके मन में चोर है।
तो 8वीं सदी में कैसे shankrachary ने स्थापित कर दिया वहाँ पे अपना kedarnath? हैं? ये सवाल जो हैं खड़ा करने पड़ेंगे ना। भारत के बच्चे जो हैं बेचारे झंडा लेके घूम रहे हैं, वो सोच रहे हैं कि हमारा धर्म, अरे असली धर्म जानिए समझिए कि भाई क्यों नहीं पढ़ पा रहा है। shankrachary को बता रहे हो महाभारत काल से उसको इतिहास पता है, उसको 12वीं 13वीं सदी का पढ़ने आ रहा है, तो लिखता कौन से भाषा में था, कौन से लिपि में था भाई, कि उसको 12वीं 13वीं सदी के पढ़ने नहीं आता था, घी लेप लेप के उसको मिटा रहे थे, सब भर दिए थे। बताइए गौतम सिद्धार्थ क्या कहना चाहते थे आप?
सर बोल रहे हैं कि जो बुद्ध थे उनके एग्जैक्ट थोड़े से पहले के समय में वो कौन क्या कल्चर क्या धर्म मतलब आ रहा था उनके पहले?
देखिए, बुद्धा के पहले 28 बुद्धा है ना। बुद्धा के पहले 28 बुद्धा हैं।
जी।
बुद्धा का जो बोन्स मिला है, उस बोन में स्वास्तिक भी मिला है। ये बात आपको पता है?
जी, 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 देखे थे।
हाँ, तो अगर बुद्धा के समय में स्वास्तिक मिल रहा है, तो इसका मतलब और स्वास्तिक फिर हड़प्पा में भी मिल रहा है।
हुँ।
स्वास्तिक जो है, वो वहाँ पे भी तो मिल रहा है। तो हमें तो दोनों चीज़ फिर देखनी पड़ेगी ना कि हड़प्पा काल में स्वास्तिक, फिर बुद्धा काल में स्वास्तिक और अगर बुद्धा काल में स्वास्तिक मिल रहा है, फिर सांची के स्तूप में मिल रहा है अ, स्वास्तिक। ये एक रिसर्च पेपर में आपको
तो बुद्ध का नाम तो सर एस्टेब्लिश गौतम बुद्ध से ही होता है ना? कि बुद्ध पहले से ही हम लोग बोलते आ रहे हैं।
उम, बुद्ध जो है कई सारे इंस्क्रिप्शन मिल गए हैं, 5-5 इंस्क्रिप्शन जिस पे 5 अलग-अलग बुद्धा के नाम हैं। सम्राट अशोक ने जो अपने इंस्क्रिप्शन लिखवाए हैं, उसमें शाक्यमुनि बुद्ध के अलावे कोणागमन बुद्ध का भी नाम लिखवाए हैं और बोले हैं कि ये जगह जो है मैं कोणागमन बुद्ध का है, उसकी मैं मरम्मत करा रहा हूँ।
हुँ।
समझ रहे हैं? ये नहीं कह रहे हैं कि अ, वो पूर्व बुद्ध है ना, इसी तरह फाह्यान आया तो उसने भी बताया कि यहाँ पे और भी कई सारे बुद्धों का ज़िक्र किया उसने।
जी। हुँ।
ये देखिए मैं आपको एक रिसर्च पेपर दिखाता हूँ। ये देखिए एक रिसर्च पेपर है, जो बता रहा है कि सांची के स्तूप पे कई जगह पे स्वास्तिक है। अब पिलर मेडेलियन जो है यहाँ पे ये नीचे लिखता है square shaped tiny coin bearing the impression of swastika motif. ये सब सांची के स्तूप पे है। 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर अलग-अलग जगह जहां-जहां स्वास्तिक आया है, उनका इसने पूरा डिस्क्रिप्शन करके बताया है। तो बुद्धिस्ट तो स्वास्तिक प्रयोग कर रहे थे ना। हड़प्पा में भी स्वास्तिक है, हड़प्पा का पता ब्राह्मणों को है नहीं, तो हड़प्पा किसकी संस्कृति थी?
जी।
इसका मतलब कि buddhism की संस्कृति थी। 28 बुद्धा थे, पूर्व बुद्धा थे।
हुँ।
हाथी वहाँ मिल रहा है, हाथी इनमें भी मिल रहा है। हाथी जो है, साँड़ में मिल रहा है, साँड़ इनमें मिल रहा है।
हुँ।
वहाँ पे जो-जो प्रतीक मिल रहे हैं, वो-वो चीज़ें यहाँ पे मिल रही है। यानी कि जो बुद्धा की जो परंपरा थी, पूर्व बुद्धों की परंपरा थी, सिंधु घाटी, इंडस वैली से चली आ रही थी, तभी ना बुद्धा ने इसको सनातन कहा है। तभी सनातन कहा है।
अच्छा, अच्छा, तो पूरे एनसीईआरटी में एनसीईआरटी में पशुपति सील पशुपति सील इंडस वैली सिविलाइजेशन लिखा हुआ है। तो वो क्या लिखा हुआ है?
हुँ।
सब में पशुपति सील सिर्फ़ उसी से देता है।
वो तो अ, अरे अंग्रेज़ एक आया था, उसने एक कॉइन को कहा कि पशुपति हैं क्योंकि इनके पीछे पशु हैं।
समझ रहे हैं?
अच्छा, जी।
एक अंग्रेज़ ने क्योंकि हम लोग तो उसका नहीं पढ़ पाए ना। हम लोग हड़प्पा संस्कृति का पढ़ पाए हैं?
हुँ।
नहीं पढ़ पाए हैं।
नहीं आप तभी तक डिकोड नहीं हो पाया है।
नहीं पढ़ नहीं नहीं पढ़ पाए। तो ये बताइए कि वहाँ अगर कोई प्रतीक चिन्ह मिलेगा उसका नाम पशुपति होगा ये कैसे पता चल जाएगा किसी को? हुँ? ये ये मैं दिखाता हूँ आपको।
जो फ़ोटो में भी तो दिखता है सर बैठे हुए हैं जानवर दिखता है।
हाँ, तो इसीलिए उसका नाम ना जब आप लिपि नहीं पढ़ पाए हैं, उसके आगे-पीछे क्या लिखा है जब आप नहीं पढ़ पाए हैं, तो आपने चित्र देखा कि उसके आगे-पीछे लिखा अ, पशु दिख रहे हैं, आपने कह दिया ये पशुओं के नाथ हैं, यही चित्र है ना ये? यही चित्र है।
जी।
अब अब बताइए कि ऊपर भी यहाँ कुछ-कुछ लिखा हुआ है। ऊपर जो है ना चित्रलिपि है, कुछ-कुछ लिखा है।
हुँ।
तो क्या किसी ने पढ़ लिया कि पशुपति लिखा हुआ है? बताइए। किसी ने नहीं पढ़ा।
जी, अभी कहाँ कोई पढ़ पाया।
नहीं पढ़ पाया। अब एक बात बताइए, आप इस चित्र को देखिए, आप इसका नामकरण कर दीजिए कि इ- जीसस हैं, ठीक है? और किताब में लिख दीजिए कि जीसस की हमको अ, पिक मिल गई है वहाँ पे हड़प्पा में। अब बच्चे तो पढ़ेंगे ना कि जीसस की मिली है क्योंकि आप तो जीसस पढ़वा रहे हैं, नामकरण तो आपने कर दिया ना।
हुँ।
यहाँ पे जो लिखा है वो तो आप नहीं पढ़ पाए, खुद से नामकरण किया, तो नामकरण करने वाले ने इसका नाम पशुपति कह दिया।
तीसरा
अब बच्चे पशुपति पढ़ रहे हैं, तो सोच रहे हैं कि पशु ये तो वही वाली बात आ गई कि हिग्स बोसोन जो पार्टिकल था, उसको मीडिया में फैला दिया गया गॉड पार्टिकल।
गॉड पार्टिकल यस सर।
अब बच्चे जो हैं हाँ, अभी नाम तो उसका हिग्स बोसोन था, लेकिन मीडिया वाले ने प्रचार फैला दिया कि गॉड पार्टिकल।
<chuckles> जी।
अब जो अंधभक्त है अच्छा देखें, तो जो अंधभक्त है वो क्या कह रहा है फैला रहा है कि अरे गॉड पार्टिकल हो गया, साइंटिस्टों ने गॉड पार्टिकल खोज दिया गॉड पार्टिकल खोज दिया, बताइए। तो गधेड़ों की कमी थोड़े ही है। गधेड़े जो हैं उनको तो पता ही नहीं है कि नामकरण कोई कर दिया और उसको सबूत मान लिए।
यस।
अरे भाई, आप उस समय पशुपति नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। पशुपति आपने देख लिया कि इस व्यक्ति कोई बैठा है, उसके ऊपर जो है इस तरह से बने हुए हैं, ये आदिवासी लोग जो हैं वो ऐसा बनाते हैं या फिर buddhism के जो ट्राइ- ट्राइडेंट या उनके त्रिरत्न होते हैं, वो इस तरह की चीज़ें होती हैं। फिर यहाँ बगल में एलिफेंट है, एलिफेंट तो buddhism का प्रतीक है। फिर यहाँ पे एक गेंडा टाइप का है, यहाँ पे गेंडे टाइप का है, इधर कोई यहाँ पे अ, बाघ-वाघ है, इस तरह की चीज़ें बनी हैं, ढेर सारे पज़- नीचे मोर बने हुए हैं। मोर जो होता है वो तो buddhism का प्रतीक होता है, ऐसे कई सारी चीज़ें मिल चुकी हैं जहाँ नीचे मोर हैं, buddhism के कई सारे आर्ट्स में।
जी।
तो अब इन चित्रों को देख के कोई इसका नाम कह दे कि पशु हैं पीछे बैकग्राउंड में, तो हम इसका नाम कह देते हैं ये पशुओं का नाथ है, ये है पशुपति। अब बच्चा क्या सोच रहा है, बच्चे को पंडों ने हाँ, पंडों ने उसको पढ़ा रखा है कि पशुपति तो हम शिव को कहते हैं।
उसी से शिव भगवान को हम लोग कनेक्ट कर दे रहे हैं।
समझ रहे हैं?
और वो एस्टेब्लिश हो जा रहा है, इंडस वैली में।
पंडा जो है हाँ, तो इस तरह से एस्टेब्लिश कर रहे हैं, यही तो मैं आपको कहानी बता रहा हूँ। ये बताइए कि shankrachary जो है शैव मत का, उसको 12वीं सदी का इंस्क्रिप्शन नहीं पढ़ने आ रहा है, घी लेप-लेप के, पोत-पोत के दीवार भरा पड़ा हुआ है। और वो अपने पिताजी को स्थापित कर रहा है इंडस वैली में। तो ब्राह्मण जो है चाहे मंदिर का पुजारी बन के रहे, चाहे हायर पोजीशन पर चला जाए, सही बात, सही इतिहास भारत का इन्होंने कभी सामने आने ही नहीं दिया है। आपके जो प्रश्न हैं वो इसीलिए हैं क्योंकि सही इतिहास आपको कभी सामने नहीं लिया। आपके पास सही इतिहास होता तो आज शायद आप मुझसे नहीं पूछ रहे होते, आप दूसरों को बता रहे होते।
यही बात है सर।
हुँ। बस यही चीज़ है। ठीक है, गौतम सिद्धार्थ, ओके।
और जो और सर एक ठो और हेलो।
हाँ, बोलिए।
हेलो। सर जो ए, राम सेतु का जो ऐसा कोई पे, पेपर रिसर्च पेपर है जो राम सेतु का जो मैंने उसका एस्टेब्लिश करे कि कब कब समय का बना हुआ है या कोरल रीफ है या कोई बनाया है, ऐसा कुछ रिसर्च हुआ है उस पे?
बोलिए, बोलिए। अरे भाई, राम सेतु पे तो आरटीआई पड़ गई है। आरटीआई डाला गया राम सेतु पे। समझ रहे हैं ना? और आरटीआई ने र- कि राम सेतु का सबूत मिला है कि नहीं मिला है?
किस लिए सर? हम्म। तो हमेशा रामायण को उसी से इस्टेब्लिश किया जा रहा है कि राम सेतु है, राम सेतु है तो श्रीलंका गए थे।
तो
तो उसका और राम उस समय जो मिलता है वो एग्जैक्ट मिलता है रामायण से जो बोला जाता है कि क्या त्रेता सतयुग कलयुग।
तो आरटीआई जो बोला है no inscription has been found in any of study conducted in the site of ASI. उसने पूरा एक मिनट यहाँ पे डेट ऑफ एक्शन are के मैं मैं जो है ना उसका मंगाता हूँ, जो आरटीआई डाला गया है, फिर मैं आप लोगों को दिखाऊंगा इसका।
जी।
आरटीआई डाला गया और उस आरटीआई ने कहा है कि उसके पास कोई एविडेंस नहीं है। और फिर यही बात सांसद में पूछ लिया गया मंत्री जी से कि भाई ये बताइए कि आपको कोई एविडेंस मिला है राम सेतु का? तो उन्होंने अ, उन्होंने बोल दिया कि यहाँ पे राम सेतु का हमारे पास कोई भी ऐसा एविडेंस नहीं है जिससे हम उसको राम सेतु कह सकें।
तो क्या है सर, कुछ कोरल रीफ है क्या, कुछ बनाया गया है सर वो जो दिखता है अभी?
समझ रहे हैं? अब अब जो भी कोरल रीफ ही है ना।
उस पर कुछ रिसर्च नहीं हुआ है?
भाई कोरल रीफ ही होगा ना, कोरल रीफ ही हो कोरल रीफ देखिए वैसे पूरी दुनिया में हर जगह पाए जाते हैं, समझ रहे हैं?
जी। वो तो है सर, वो हर एक जगह है।
हर जगह पाए जाते हैं, हर जगह पाए जाते हैं। अब सवाल ये है कि ये ये मैं दिखा देता हूँ ना, आपने जो क्वेश्चन पूछा है, मीडिया ने भी इसकी रिपोर्टिंग की है ना। राम सेतु पे भक्तजन जो है देखें ये सब क्यों खड़ा किया गया था? पहले ये कब खड़ा किया गया राम सेतु वाला? 1900 वाजपेयी सरकार जब थी तो उन्होंने स्टार्ट किया था वहाँ पे उसको तोड़ने का बीच में से कि ताकि नाव चली जाए, ठीक है? ये घटना जो है 1900 हाँ, ये ये वाजपेयी गवर्नमेंट ने 1996 के बाद से 96-97 में शुरू किया।
जी सर, उसमें बनने वाला था श्रीलंका के लिए।
फिर कांग्रेस ने जब आगे बढ़ाना चाहा तो फिर इन लोगों ने उस पर अ, लटका दिया कि नहीं वो तो हमारा राम सेतु है, राम सेतु है।
क्लेम कर दिया।
अब ये घटना में ध्यान से दीजिएगा, 1992 में शुरू हुआ था अयोध्या मंदिर, ठीक है? तो अयोध्या मंदिर का सबूत कुछ मिल नहीं रहा था।
हुँ, हुँ।
तो 96-97 में जब नहीं हुआ, फिर कांग्रेस गवर्नमेंट आई, तो अब इसको धार देने के लिए, अयोध्या मंदिर के मुद्दे को धार देने के लिए एक और चीज़ खड़ी कर दी गई कि अब राम सेतु भी आ गया। वो भी काल्पनिकता में काल्पनिकता जुड़ गई, समझ रहे हैं? तो ये अब फिर अब अब राम सेतु की कोई बात नहीं कर रहा।
जी।
आप देखें यहाँ पे इ- इंडिया न्यूज़ स्ट्रीम क्या छापता है, no conclusive proof of Ram Setu Modi government says in parliament. देख लिया आपने?
जी।
और ये 24 दिसंबर 2022 का ये रिपोर्टिंग है, सब लोग देख लीजिए भाई। यहाँ पे लिखा हुआ है 24 दिसंबर 2022 no conclusive proof of Ram Setu Modi government say in parliament. तो इस पर आरटीआई भी डाला गया है, मीडिया रिपोर्टिंग भी हुई है और वो बोल रहे हैं कि इनके पास कोई प्रूफ नहीं है, कोई भी प्रूफ नहीं है। तो पब्लिक को पहले 10-20 साल तक गुमराह रखा जाए, तब तक पब्लिक भूल जाएगी, तब तक अंधभक्त रोज लड़ने आते थे। पहले हमको तो याद है ना, ये जब खबर नहीं आई थी तब तक रोज आता था अंधभक्त, अरे राम सेतु प्रूफ मिल गया, राम सेतु, हम लोगों को रोज दिखाना पड़ता था, हमें तो वीडियो बनाई कई-कई वीडियो, फिर वो ले आएगा कि देखो नासा ने कैसे फोटो दिखा दिया और देखो अब गवर्नमेंट ने कह दी और फिर धीरे से इधर राम मंदिर बन गया, अब कोई राम सेतु की बात भी नहीं करेगा, मैं बोल रहा हूँ।
जी।
काम हो गया, जो बनना था वो बन गया, ये मुद्दा खत्म, अब दूसरा कुछ लाया जाएगा। तो ये चीजें हैं ना, ये सारी चीजें इस तरह से चल रही हैं।
जी।
ठीक है फिर, ओके।
ठीक।
चलें आगे बढ़ते हैं हम लोग। और यहाँ पे रेशनल बुद्धिस्ट जो हैं वो लिखते हैं, जय भीम एसजे सर, डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर जी का सरनेम कैसे पड़ा, इसके बारे में काफ़ी कंफ्यूजन है, क्या आप इस पॉइंट पे फोकस करके नॉलेज दे सकते हैं? रेशनल बुद्धिस्ट जी, इस पर बाबा साहब के ही घर परिवार खानदान से राजनतर अंबेडकर जी के साथ मेरी स्ट्रीम हुई है, इसी चैनल पे हुई है। और ये जो आपका क्वेश्चन है ये भी उसमें आंसर लिया गया है, उसका क्लिप कट करके मैंने साइंस जर्नी चैनल पे भी डाला हुआ है, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। टू द पॉइंट दिया गया है और सरनेम जो है उसका किसी ब्राह्मण ब्राह्मण से कुछ लेना देना नहीं है।
वो साफ-साफ वहाँ से आपको क्लियरली पता चल जाएगा। ये भ्रामक प्रचार है, ब्राह्मण हमेशा क्रेडिट लेने में आगे हो जाता है हर चीज़ का। शिवा बड़े दादा जी का यहाँ सुपर स्टिकर है, शुक्रिया आपका। यहाँ पे सत्या ओनली जो है लिखते हैं, someone ask for business idea and it's billions market. अच्छा जी, बिल्कुल सही बात है सत्या ओनली, आपका बिजनेस मॉडल हम लोग जरूर सुनेंगे। ओके। बालबुद्धम महायानी यहाँ लिख रहे हैं, गौतम सिद्धार्थ भाई सही हिस्ट्री पढ़ाई पढ़नी है तो ध्यान रखिए लेखक ब्राह्मण नहीं होना चाहिए, अदरवाइज रॉन्ग इंफॉर्मेशन ही मिलेगी। बालबुद्धम महायानी जी आपकी बात सही है, और ये भी साथ में जोड़ लीजिए कि जो गैर ब्राह्मण होंगे जरूरी नहीं कि वो भी आपको सारी सही ही बता दें, क्योंकि वो भी क्या करते हैं कि ब्राह्मणों की किताब टिप लेते हैं, उसी को पढ़ लेते हैं, उसी की मान्यता बना लेते हैं कि वही सही है। तो जो वेल प्रूफ और एविडेंस दे उसके आधार पर आपको सीखना होगा। बुद्धा इसी की बात करके गए थे कि तर्क बुद्धि विवेक पर खरी उतरे। उनको उस अंधविश्वासी समाज में भी सत्य का पता था कि भविष्य में लोग जो हैं इस तरह की बेवकूफ़ी कर बैठेंगे या ऐसे धूर्त पैदा होंगे जो लोगों को बेवकूफ़ बनाते रहेंगे। इसीलिए वो बोल के गए कि बेटा मेरे नाम पर भी कोई कुछ परोसते तुम ऐसे मत मान लेना, तर्क बुद्धि विवेक का जमाना पहले। ठीक है बलबुद्धम जी। और विनोद पिप्पल यहाँ लिखते हैं, सर लाइव स्ट्रीम में ऐड कीजिए, बात करना है। विनोद पिप्पल जी आप कहाँ हैं लाइव स्ट्रीम में? विनोद पिप्पल नाम से कोई है ही नहीं यहाँ पे। देखें लिंक जो दिया जाता है उस लिंक को क्लिक करके और फिर आपको इंटर स्टूडियो होना होगा, कम से कम ऑडियो जरूर ऑन कर लीजिएगा और इंटर स्टूडियो होंगे, आप स्टूडियो में यहाँ दिखेंगे फिर मैं आपको जोड़ सकता हूँ। अगर आप स्टूडियो में नहीं आएंगे तो मैं नहीं जोड़ पाऊंगा। तो मैंने लिंक दे दिया है, आप आ जाएं। अच्छा, और देखें कौन आए हैं यहाँ पे। ये कोई सम्यक राम आए हैं। हाँ जी सम्यक राम, बताएं क्या कहना चाहते हैं? क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? सम्यक राम, सम्यक राम, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? नहीं सुन रहे हैं, तो चलें फिर। अच्छा, ये फ्रॉम आंध्रा कोई है। हाँ जी फ्रॉम आंध्रा, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
Uh, hi sir, good evening.
हाँ जी गुड इवनिंग जी, बताइए, बोलिए।
Hello. Yeah, uh, yes. Uh, actually, I'm from Andhra. I'm a Telugu guy.
Hmm, hmm.
Okay, and uh, I'm actually a movie director actually.
Okay.
So I've been following your uh, stream since two years actually. So मैं मैं भी शूद्र से आता हूँ, but I was born Christian actually, converted Christian.
Okay.
और बाद में मुझे बहुत सारे पता चला, तब से मैं I am getting out of that also Christianity से।
हुँ, हुँ।
So that is okay, that that's regarding me.
hmm, hmm.
So I'm slowly uh, transferring to from uh, Christianity to uh, uh, Buddhism convert करने के लिए मैं ट्राई कर रहा हूँ। I have to for that it will take time.
okay.
So मेरा मेरा मानना ये है कि मैं uh, जो uh, मैं डायरेक्शन से आता हूँ, हम लोग क्या है ना, स्टोरी लिखना पड़ता है, एक स्मॉल पॉइंट लेके उससे स्टोरी डेवलप करना पड़ता है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो मेरे को बहुत सारे डाउट्स था हिस्ट्री के बारे में।
हुँ, हुँ।
तो इसमें अ, मैं मेरे मेरे एक अ, पहले मूवी का जो लिरिसिस्ट था वो थोड़ा इंफॉर्मेशन दिया मेरे को, वो मेरे को बहुत शॉक हुआ वो इंफॉर्मेशन से। वो क्या है ना, ये रा, रामायण में जो अ, अ, राम और लक्ष्मण जो एक अ, अग्नि एक अग्नि का पूजा होता है ना, ये अ, अ, विश्वामित्र का आश्रम में, वो लोग एक राक्षस को मारते हैं, एक एक राक्षस को मारते हैं ना, उसका बारे में राइटर ने कुछ इन्फॉर्मेशन दिया कि see actually it is not a devil और समथिंग राक्षस नहीं है वो, वो एक अ, एक इंटेलेक्चुअल लेडी है।
ओके। हुँ, हुँ। ओके। हुँ, हुँ।
ये ये लोग क्या क्या कर रहे हैं ना, बारिश।
हुँ, हुँ। ओके। आपकी साउंड चली गई है। आपकी साउंड चली गई है।
हेलो,
हाँ जी, फ्रॉम हाँ, हाँ, अब आ गई।
हाँ अब आ गए, ठीक है ठीक है, ओके। सो सो उस उस ओ, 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 यज्ञ कर रहे हैं ना, यज्ञ में राम और लक्ष्मण ने जो प्रोटेक्ट कर रहे हैं ना, अ,
हुँ, हुँ।
उसमें एक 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 राक्षस को मार दिया राम और लक्ष्मण ने। तो एक्चुअली राक्षस नहीं था वो, एक एक रैशनल थिंकिंग जो भी हो उस जमाने में जो भी हो, एक एक इंटेलेक्चुअल लड़की था।
हुँ, हुँ।
उसने पूछा था क्या है कि आप लोग सब अनाज जो भी हो वो आप आग में डाल रहे हैं, हमको बा, बारिश आने के बाद सीड्स डालने के लिए भी, भी हमको सीड्स नहीं बचा तो खाने के लिए कैसे खाएँगे? It is an intellectual question asked by that lady. उसको डेविल का नाम देके उसको मार दिया, वैसा बोला था।
हुँ, हुँ।
हेलो, सो उससे मेरा सो उससे मेरा जो थिंकिंग प्रोसेस था, थॉट प्रोसेस था, थोड़ा अलग हो गया।
हुँ, हुँ, हुँ।
सो आई वाज।
ओके। अच्छा, आपकी साउंड बीच-बीच में चली जा रही है। फ्रॉम आंध्रा जी। तो आप आ आप एक भी ऐसा कोई मूवी बताएँगे? आपने बताया कि आप डायरेक्टर हैं, तो आपने कोई मूवी अ, जो चली हो, कुछ आप रेफ़रेंस देना चाहेंगे?
हाँ।
हाँ जी।
एक्चुअली वो मैं आ, आ, मेरा आ, वो आ आइदुगुरु का नाम से एक तेलुगु मूवी था। आ आइदुगुरु, आ आइदुगुरु,
आर्ट नाम से। अच्छा, okay, okay.
those five, those five in Telugu, those five in Telugu, वो पांच,
अच्छा, अच्छा, ओके।
वो इन तेलुगु में आ आइदुगुरु कहते हैं। उसका मैंने डायरेक्ट किया, वो नहीं चला था।
Okay, okay. हुँ, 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 हुँ।
फिर मैं अ, मैं Try कर रहा हूँ, अ, इस साल में कुछ मूवी करने का ट्राई, ट्राई कर रहा हूँ।
Okay, okay.
इस बीच में
हुँ, हुँ।
रिसेंट टू इयर्स में मेरे को ज़्यादा हिस्ट्री का बारे में अ, जानने के लिए बहुत उत्सुकता और बहुत जान चुका हूँ। जो बचपन से जो हिस्ट्री सिखाते थे हम लोगों को, और जो हिस्ट्री अब, अब अशोका से जो अ, शिलालेख से जो मिल रहा है ना, उससे उसके बा- अ, पीछे गए तो अ, पाली।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। साउंड आपकी फिर से थोड़ी गड़बड़ हो रही है। एक चीज़ मैं आपको तब तक बता देता हूँ, फ्रॉम आंध्रा जी। देखें, जब भी कोई व्यक्ति अपनी कोई फ़िलॉसफ़ी देता है, अपने कोई मत पंथ चलाता है, तो लोग उसको याद कहते हैं कि ये इस व्यक्ति ने दिया है। जैसे महावीर ने क्या दिया, ये लोगों को पता है। जीसस क्या कहते थे, ये लोगों को पता है। मुहम्मद क्या कहते थे, ये लोगों को पता है। बुद्ध क्या कहते थे, ये भी लोगों को पता है। पर कोई भी ऋषि क्या कहता था, ये किसी को नहीं पता है। ठीक है? अब रामायण पे आते हैं। अच्छा, shankrachary ने क्या कहा, ये भी लोगों को पता है, तो shankrachary भी एस्टेब्लिश है। लेकिन ब्रह्मा, विष्णु, महेश की क्या फ़िलॉसफ़ी थी, ये किसी को नहीं पता है। अब सवाल ये है कि रामायण से जब राम को एस्टेब्लिश किया जा रहा है, तो ये क्यों कहा जा रहा है कि राम से हमें सीखनी चाहिए? ये जब भी आप किसी को भी, किसी ईश्वर को या किसी को भी स्थापित करते हैं, पूरी दुनिया का एक कॉमन पैटर्न है, जब भी स्थापित करेंगे, तो वो ईश्वर हमेशा इंसानों के लिए कुछ उपदेश का, म काल्पनिक ही सही, लेकिन वो इंसानों के लिए कुछ अच्छी चीज़ें देगा, वो बताएगा कि मैं तुमको बोल रहा हूँ। पर हमेशा ये बताया जाता है कि हमें राम के जीवन से कुछ सीखना चाहिए। मतलब क्या बताया जा रहा है कि ये कोई स्टोरी है, मोरल ऑफ द स्टोरी हमें कुछ सीखनी चाहिए। अब सवाल है कि रामायण है, राम सही बताए जा रहे हैं, तो मोरल ऑफ द स्टोरी क्यों निकाला जा रहा है? इसका मतलब ये सारी चीज़ें तो जातक कथाओं में होती हैं, कि जातक कथाओं में एक स्टोरी होती थी या फिर कहा जाता था बच्चों इस स्टोरी से आपको क्या सीख मिली?
यानी कि रामायण से भी अगर ये कहने की ज़रूरत पड़ रही है कि हमें मोरल ऑफ द स्टोरी, इसका मतलब कि वो जातक कथाओं को ही बाद में एक्सटेंड करके बनाया गया है, यहाँ से साफ-साफ पता चलता है। अन्यथा अगर वो इससे नहीं होता तो उसको मोरल ऑफ द स्टोरी लिखने की बात नहीं आती, बल्कि राम जो हैं अवतार लेते हैं, वो लोगों को उपदेश देते हैं, वो लोगों को बताते हैं कि ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, आपको ऐसे करना चाहिए। यहाँ से आप सीधे-सीधे कंपेयर करेंगे कि ये जातक कथाओं की तरफ बार-बार कहेंगे कि इस स्टोरी से हमें सीखना चाहिए, राम के चरित्र से। ये सारी चीज़ें तो buddhism के जातक कथा में है कि हमें इस कहानी से ये सीखनी चाहिए। तो यहाँ से साफ-साफ कॉपी ये चीज़ें पता चल जाती है।
ये
जी, आंध्रा आप बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
ये पॉइंट पे मेरा डाउट था सर। ये- यही पॉइंट पे मेरे को डाउट आया था।
हाँ, बोलिए।
क्या है ना, आ, हमको एक महाभारत एक ही था, जो भगवत गीता जो भी है एक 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 राइटर ने आ, लिखा था।
हुँ, हुँ।
बट रामायण के पास आए तो बहुत सारे राइटर्स ने लिखा, 300 रामायण तक है कि हम हम लोग सुनाई में है, ठीक है ना।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
सो वो मेरे को डाउट आया।
हुँ।
सी इट्स लाइक क्लास में कुछ टीचर ने अ, उसको असाइनमेंट दिया स्टूडेंट्स को, आप अ, राम है, सीता है, रावण है, आप एक स्टोरी लिख के आ जाओ, सब डिफरेंट डिफरेंट स्टोरीज लेके आया। मेरे को ये डाउट था, ये it was a created one which was given to so many writers and finally they were they were uh, concluded to one or two like Valmiki Ramayana and uh, और एक बंदा है ना दूसरा, एक एक दो पॉपुलर था।
हुँ।
But there is an origin is there, there is a point, central point is there.
hmm.
आप आप कहाँ तक जा रहे हैं ना, वो जातक।
हुँ, हुँ। जातक कथा है। आंध्रा आपका ना साउंड बीच-बीच में गायब हो जा रहा है, तो मैं आपसे तो यही कहूँगा कि आप साउंड कभी आपकी सही हो तब आइए, साउंड भी आपकी कम आ रही है। तो मैं फ़िलहाल आपको डिस्कनेक्ट कर रहा हूँ। आप कभी अगर अ, साउंड सही हो तब आइएगा और आपके अ, बातों पे हम लोग चर्चा करेंगे। ओके। चलें आगे बढ़ते हैं हम लोग और यहाँ पे भाई कोई डिबेटी क्या हो गया आज सारे डिबेटियों को? सांप सूंघ गया क्या आज? हुँ? ये कोई सम्यक साइंस आए हैं। हाँ जी, सम्यक साइंस बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
हेलो।
हाँ जी, बताइए।
हाँ सर, मैं आपको आपकी वीडियो में देखता हूँ, कुछ फाइव इयर्स हुए।
आपकी साउंड सही नहीं आ रही है। अच्छा 5 इयर्स हो गए, ओके।
हेलो।
बोलिए, बोलिए।
तो मैं आपकी वीडियोस देखता हूँ, तो मैं आपकी वीडियो देखता हूँ रेगुलर। तो मेरे कुछ प्रश्न थे सर सर। हेलो, आवाज़ आ रही है?
आप अपना प्रश्न रख दीजिए, आपका बैकग्राउंड साउंड आ रहा है।
हेलो। अ, सर मेरे का प्रश्न था जो विनय पिटक का था, अ, बताते कि विनय पिटक में ये सब बातें आई कि बुद्ध ने जो सूत्र के मुंह में गर्म अ, गोला डाला, ये सच है बात है क्या?
कौन से देश के विनय पिटक में ये बात आई है?
अ, सर मेरे दोस्त ने कहा था, वीडियो देख के बता रहा था मुझे।
अच्छा। अच्छा, आप पंचगव्य खाए हैं कभी?
नहीं।
पंचगव्य नहीं खाए हैं?
अ,
पंचगव्य क्या होता है?
नहीं पता सर।
अच्छा, पंचगव्य आपको नहीं पता है, बताइए। अरे पंचगव्य पंचगव्य ही आप नहीं खाए हैं और आप विनय पिटक की बात कर रहे हैं। आपको विनय पिटक अगर अच्छे से जानना है, तो पहले आपको ना पराशर स्मृति सही से पढ़ना पड़ेगा।
हम्म, हम्म,
जब पराशर स्मृति आप सही से पढ़ लेंगे, तो फिर आप समझेंगे।
जी।
आइए मैं आपको बताता हूँ पंचगव्य क्या होता है।
हम्म,
ये अगर आपको कोई भी चीज़ जानकारी जाननी है, तो पहले जो है उसको डिटेल्स में जाननी चाहिए।
हम्म।
ये मैं आपको दिखाता हूँ, कुछ एग्ज़ाम्पल दिखाता हूँ। हम्म। ये हाँ। ये देखिए, एक मिनट, ये तो वही वाला है, दूसरा शेयर करता हूँ। हम्म। ये रहा आपका, ठीक है? और ये जो है इसमें कुछ श्लोक निकाल लेते हैं, 26। हम्म, ये 28 नंबर आप पढ़ेंगे क्या लिखा है?
जी सर।
28, 28 नंबर।
जी सर।
हाँ, एक बार पढ़ दीजिए क्या लिखा है।
जी चांडिल्य के, हाँ चांडिल्य के पात पात्र में रखे जाल को अ, जी, सही से सर, सही से दिख नहीं रहा वो।
अरे चंडाल लिखा है भाई। कितनी क्लास पढ़ाई किए हैं आप?
सर सर से वो स्क्रीन का जरा ये था ना तो दिखाई नहीं दे रहा था।
कितनी क्लास पढ़ाई किए हैं?
अ, अभी इलेवेंथ सर। हाँ चांडाल सर, प्रवस चांडाली।
ब- हैं?
हेलो।
हाँ, हाँ, हाँ। कितनी क्लास पढ़ाई किए हैं?
हाँ सर पढ़ो।
कितनी क्लास पढ़ाई किए हैं?
अभी अभी ट्वेल्थ में हूँ सर।
अच्छा 12 में है। आपकी उम्र 18 साल से कम है या ज़्यादा है?
अठारह सर है।
अच्छा 18 साल है ना? बालिग है ना?
हम्म हम्म, हाँ।
अच्छा जी। हुँ, तब तो ठीक है फिर, फिर तो आप पढ़ सकते हैं। फिर कोई चलिए 33 नंबर पढ़िए।
जी सर।
33 नंबर।
अ, को, को, ठीक है।
हुँ।
अ, चांडालिया ने अ, वत क्या वत में अ, सर उसको जरा बड़ा करेंगे सर? सही से दिख नहीं रहा।
अरे भाई इससे अ, इससे कितना बड़ा करेंगे भाई? इतना तो ज़ूम कर दिया है मैंने, अब इससे बड़ा तो करेंगे तो ये स्क्रीन फाड़ के आपके उसमें घुस जाएगा भाई।
क्योंकि अ, क्योंकि अ,
हुँ। स्क्रीन फाड़ के माथे पर चिपक जाएगा ये।
सर अभी जो बड़ा है।
हुँ। 33 नंबर पढ़िए ना ये 33 नंबर। अरे!
एक मिनट एक मिनट सर।
स्क्रॉल कर लीजिए, फुल स्क्रीन कर लीजिए।
हाँ हाँ जी जी सर।
अपना मोबाइल जो है। हुँ।
हाँ, चांडिल्य ने वस्त्र में बीस दिनों तक गौमूत्र में पके यावक का केवल एक ग्रास अ, खाना होता है होता है। इसके उपरांत दस दिनों तक स्वतः निराहार रहना होता है।
अच्छा जी।
जी सर।
तो तो आप कभी ऐसा किए हैं, गोमूत्र में पका हुआ यावक खाए हैं कभी? चंद्रायन व्रत किए हैं?
नहीं सर।
नहीं किए हैं। लेकिन यहाँ पे <chuckles> अ, 32- 32 नंबर श्लोक में लिखा हुआ है, पढ़ सकते हैं?
हम्म।
32 नंबर में।
जी जी।
हुँ, पढ़िए।
चरित्रवान ब्राह्मण द्वारा अज्ञान प्रमाद आदि किसी भी कारणवश चांडाल के अन्न का सेवन कर लिए जाने पर उसे अपने पाप के प्रायश्चित में दस दिनों तक गौमूत्र में यावक सूखा सत, सत्तू पकाकर खाने चाहिए।
हुँ, हुँ।
जानबूझकर चांडाल के अन्न को खाने वाले ब्राह्मण को तो आत्मशुद्धि के लिए चांद्रायन चांद्रायन व्रत का पालन करना चाहिए।
हम्म, मतलब अगर आप चरित्रवान ब्राह्मण हैं, आप ब्राह्मण हैं?
नहीं सर।
क्यों ऐसा मैं अच्छा, क्या हैं आप? कौन से वर्ण में आते हैं?
सर मैं अ, बोलूँ तो मैं अ, बहुजन वर्ग में ही आता हूँ, लेकिन मैं खुद को नास्तिक मानता हूँ।
अच्छा, आप नास्तिक हैं?
हाँ।
हाँ जी। अच्छा जी। तो नास्तिक हैं तो आप ईश्वर को तो मानते नहीं होंगे?
हाँ। नहीं, बिल्कुल नहीं मानता।
अच्छा, ईश्वर को नहीं मानते हैं। वेद पुराण तो सब बेकार लगते होंगे?
जो जो आस जो आस्तिक है मैं उनकी मजाक उड़ाता हूँ।
अच्छा, वेद तो बहुत बेकार लगता होगा, घटिया लगता होगा, है ना?
कोई हाँ, इनका ऋग्वेद में पढ़ा, उनके ऋग्वेद में लिखा है कि सूर्य सॉरी हमारा जो अर्थ है वो मोशन नहीं करता, ये सब मैं पढ़ा उनके ऋग्वेद में।
अच्छा, तो आपको वेद अच्छा तो भागवत भगवद गीता भी बहुत बेकार लगता होगा?
क्योंकि चौथी का चौथी कक्षा का बच्चा भी जानता है। भगवद गीता भी पढ़ी, उसके चैप्टर नंबर टू और श्लोक नंबर छब्बीस में तो अर्जुन बोध था, ऐसे लिखा है।
हुँ, अच्छा है स्टडी। लेकिन ये आपने नहीं पढ़ा कि चरित्रवान ब्राह्मण जो है, जौ का सत्तू में गोमूत्र में पकाकर खाए।
नहीं।
हुँ?
हम्म, नहीं सर, नहीं ये सब नहीं पढ़ा है सर।
नहीं पढ़ा ना? अच्छा, नहीं नहीं पढ़ा क्योंकि आपको किसी ने बताया नहीं। चलिए हम बता देते हैं। ये क्या कहता है कि चरित्रवान ब्राह्मण द्वारा अज्ञान, प्रमाद आदि किसी भी कारणवश चंडाल के अन्न का सेवन कर लिए जाने पर, यानी कि चंडाल जिसको कह रहा है, अगर उसके घर का वो सेवन कर लिया।
जी सर।
अब चंडाल कौन होता है? मान लेते हैं कोई ब्राह्मण की लड़की है, उसने किसी शूद्र से शादी कर ली। आपकी शादी किसी ब्राह्मणी से हो गई, आपका जो बेटा होगा, उसको वो ब्राह्मण क्या कहेगा ये चंडाल है, ठीक है? अब वो जो बच्चा होगा तो कभी उसका नाना उसके घर आ जाए या मामा-वामा कोई आ जाए घर में खाने के लिए, तो अगर वो खा लिए, तो अज्ञान प्रमाद, चाहे अज्ञान से खा लें, चाहे प्रमाद से खा लें, अगर उस अन्न का सेवन कर लिए जाने पर, तो उसको उसको पाप लग जाएगा। अब पाप के प्रायश्चित में 10 दिनों तक 10 दिन तक अब क्या करेगा, चूँकि आपके घर में खा लिया है, तो चंडाल ही कहता है ना शूद्र को, अंत्यज को, तो अब इनके घर में खा लिया है अगर गलती से भी चरित्रवान ब्राह्मण, तो वो 10 दिन तक गोमूत्र में गाय का मूत लेगा, उसमें जौ का सत्तू पकाएगा गाय के मूत में और उसको खाएगा 10 दिन तक। जानबूझकर चंडाल के अन्न को खाने वाले ब्राह्मण, अब मान लेते हैं उसको भूख लग गया है, भूख लग गया और उसने जानबूझ के आपके यहाँ खा लिया, तब तो उसको आत्मशुद्धि के लिए चंद्रायन व्रत का पालन करना पड़ेगा। अब ये चंद्रायन व्रत क्या होता है भाई? अगर जानबूझ के वो तो अनजाने में खा लिया तब 10 दिन गोमूत्र पका के, चंद्रायन व्रत क्या होता है? तो कहता है चंद्रायन व्रत में 20 दिनों तक गोमूत्र में पके यावक का केवल एक ग्रास खाना होता है। अब बताइए, अब 20 दिन तक आपको गोमूत्र में खाना है, यावक यानी जौ का सत्तू पका के खाना है और सिर्फ एक कवर खाना है, एक बाइट सिर्फ खाना है आपको। हुँ? इसके उपरांत 10 दिनों तक सर्वथा निराहार रहना होता है। अब बताइए भाई, अब 34 नंबर पढ़िए, ये सब आपको किसी ने नहीं बताया है ना, हम आपको आज बताते हैं, आज आपको हम पढ़ाते हैं ना, असल किताब आप पढ़ते नहीं हैं दरअसल, समझ रहे हैं? अब बिहार गोलुप जो हैं, अब ये पढ़िए, 34 नंबर पढ़िए अब।
जी सर।
जी जी।
34 नंबर। हम्म।
अनजाने में चांडाल को अपने घर में शरण देने वाला वाले ब्राह्मण को अत्य सत्य की जानकारी होते हैं।
पढ़िए। हम्म। हम्म हम्म।
चांडाल को घर से बाहर निकाल देना चाहिए और फिर उदार एवं कृपालु ब्राह्मण द्वारा निकृष्ट प्रायश्चित करके आत्मशोधन करना चाहिए।
बताइए। आप नॉन हिंदी स्टेट से हैं क्या?
अ, जी सर जी सर।
क्यों बिहार? अच्छा, इसीलिए हिंदी।
अ, नहीं मैं हमारी इधर हाँ हिंदी नहीं बोली जाती हमारे इधर सर।
अच्छा, अच्छा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चलिए। अच्छी बात है कि नॉन हिंदी स्टेट से भी इतना बहुत तो हिंदी पढ़ पा रहे हैं। तो ये क्या कह रहा है, अनजाने में चंडाल को अपने घर में शरण देने वाले ब्राह्मण। अब ब्राह्मण के घर में गलती से भी चंडाल को अगर शरण दे दिया, तो जैसे ही पता चल जाएगा चंडाल को, जैसे बाबा साहब को एक पारसी ने दे दिया था, बाकी तो घुसने ही नहीं दे रहे थे उनको। लेकिन जैसे ही सत्य का पता चल जाए तो चंडाल को घर से बाहर निकाल देना चाहिए और फिर उस उदार एवं कृपालु ब्राह्मणों द्वारा निर्दिष्ट प्रायश्चित करके आत्मशोधन करना चाहिए। अब प्रायश्चित भी करना पड़ेगा भाई, हैं? अच्छा जी, और आते हैं आपका। हम्म, अच्छा 36 नंबर।
जी सर।
36 नंबर।
छत्तीस नंबर पढ़ो क्या सर?
हम्म, 30 हम्म, 30 पढ़िए, पढ़िए।
जी। अनजाने में चांडाल को अपने घर में आश्रय देने वाले ब्राह्मण को प्रायश्चित के रूप में तीन दिनों तक अपने परिवार के सभी सदस्यों के साथ गौमूत्र के पके हुए यावक जौ के सत्तू को दूध, दही और घी के साथ खाना चाहिए तथा तीनों संभाव प्राप्त मध्याह्न और सायंकाल में स्नान करना चाहिए।
हम्म, देखिए ये तो कह रहा है कि अनजाने में चंडाल को, अगर च- चंडाल को अनजाने में अपने घर में आश्रय दे दिए हैं अगर ब्राह्मण, तो ब्राह्मण को कैसे प्रायश्चित करना है? 3 दिनों तक अपने परिवार के सभी सदस्यों को, मतलब वो जो ब्राह्मण होगा उसके घर में उसकी पत्नी होगी, उसकी माताजी होंगी, उसके बच्चे-बच्चियां होंगे, दादा परदादा, सब लोगों को अब क्या करना है कि गोमूत्र में पके हुए जौ के सत्तू, ठीक है, में दूध दही घी भी घुसेड़ लेना है, लेकिन गोमूत्र जरूर डालना है। और फिर तथा तीनों संध्याओं, प्रातः, मध्याह्न और सायंकाल में स्नान भी करना है। खाना है क्या? तो दूध दही घी में गोमूत्र ला के और जौ के सत्तू फेंट के करना है। भाई एनिमल मूवी देखा है आपने? उसमें जो हीरो है एनिमल, वो भी गौमूत्र पीता है, ठीक है, उसको भी गोमूत्र पिला दिए हैं।
जी सर।
अच्छा, अब ये पढ़ेंगे 37 नंबर।
इस कौन सा वाला सर?
हाँ जी।
कौन सा वाला?
37 नंबर।
ठीक है ठीक है सर।
अरे थर्ट 37।
हाँ। अज्ञानवश चांडाल को अपने घर में रखने वाले ब्राह्मण को इस पाप के प्रायश्चित के रूप में अपने परिवारजनों के साथ गौमूत्र के पके यवनों को तीन दिन घी के साथ, तीन दिन दही के साथ और तीन दिन दूध के साथ खाना चाहिए। इसके उपरांत तीन दिनों तक गौमूत्र के पक, पकाए यवनों यवनों को दूध, दही और घी मिलाकर खाना चाहिए।
हम्म।
बारह दिनों तक इस प्रकार का भोजन करने से वह वस्त्र संपन्न होता है।
हम्म, समझ गए? अगर अज्ञानवश किसी चंडाल को घर में रख लिया है ब्राह्मण, तो 3 दिन तक गोमूत्र में पका-पका के, दूध में, दही में, घी में, तब ये काम करेगा। समझ गए? ये कोई पढ़ाया है आपको?
जी सर।
आपको पढ़ाया है कोई?
नहीं नहीं।
नहीं पढ़ाया है ना? हम आपको पढ़ाते हैं ना, हम आपको पढ़ाते हैं। तो अब अब आगे क्या कीजिए आप कि आप जब जो आपको ये समझा रहा था ना, जो भी समझा रहा था, उसको जाइए और उसको कहिए कि बेटा तू ये-ये चीज़ पढ़ और अगर तुम्हें दिक्कत है तो जाके सीधे एसजे से डिबेट कर लेना, ठीक है? आप दूसरों की कही सुनी बातें आकर यहाँ पे समय मत व्यर्थ कीजिए। जो कह रहा है उसको ये पढ़ाइए, जिसको दिक्कत है उसको कहिए कि तू जाके वहाँ सीधे डिबेट करना, ठीक है? चलें। दूसरे की बात आके और रोने की नहीं ज़रूरत है, जो कह रहा है उसको सीधे भेज दीजिए। अगर आपके पास नहीं मटेरियल है तो उसको पढ़ा दीजिए, ले जाइए पराशर स्मृति पढ़ाइए। चलें। आगे बढ़ते हैं हम लोग। और वीर बहादुर कोई आए हैं। हाँ जी, वीर बहादुर, बताएँ क्या कहना चाहते हैं? क्या आप हमें सुन पा रहे हैं?
हाँ सर, मैं सुन पा रहा हूँ आपको।
हाँ जी, बताइए।
अ, सर मैं मैं सर एक जानकारी बस चाह रहा था कि ये अ, मैं भी जो है कुछ आरटीआई के तहत जो सूचना मांगना चाह रहा था, थोड़ी सी उसमें हेल्प आपकी चाह रहा था कि मैं किसको मतलब जो है मेंशन करूँ, किस प्रकार की सूचना के लिए। जैसे ये राम सेतु वाला मैं भी मंगाना चाह रहा था।
हुँ, हुँ, हुँ। तो ये तो देखें जितनी ऑर्गनाइज़ेशन है देखें जितनी भी ऑर्गनाइज़ेशन है, उस ऑर्गनाइज़ेशन में आरटीआई का भी एक कॉलम होता है, उनकी वेबसाइट पर आप जाएँगे ना तो आरटीआई का भी एक होता है।
तो संबोधन किसको करना पड़ेगा?
वहाँ पे आप कुछ पैसे पेमेंट करने होते हैं, वो कुछ फ़ी लेते हैं और फिर उनको 21 दिन के अंदर रिपोर्ट देनी ही होती है। तो आप मँगा सकते हैं।
नहीं सर, मैं ये ज- जैसे मैं ये जानना चाह रहा था कि जैसे जैसे अब ये राम सेतु से रिलेटेड मुझे अ, भारत सरकार को म- म- से माँगना पड़ेगा कि एएसआई से माँगना पड़ेगा?
वो नहीं, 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 नहीं। नहीं, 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 भारत सरकार <chuckles> भारत सरकार कहाँ से देगा? जिसका जो डिपार्टमेंट है वो देगा ना। एएसआई इस पर काम करती है ना। एएसआई जो है, उसका काम है ना आर्कियोलॉजी का काम है ना, तो जो आर्कियोलॉजी का काम है वो देगा।
अच्छा।
किसी इसका आर्कियोलॉजी से जो संबंधित आप उसमें डाल दीजिएगा ना उसमें खुद आ जाएगा। उसमें सारे वो अ, आ जाएँगे कि उस डिपार्टमेंट में कौन से अ, विभाग से या किस चीज़ से काम कर रहे हैं वो खुद उपलब्ध करा देगा। और 1 मिनट मैं देख लेता हूँ कि इसमें और इसका जो है हुँ। हाँ। उसका जो है ना अ, जो मँगाया गया है। तो उस अ, ख़ैर
अभी आपने आपके चैनल पे मैंने देखा था परशुराम से रिलेटेड जो है।
हुँ, हुँ, हुँ।
विलास खैरात जी का देखा था, उन्होंने आरटीआई से माँगा था। तो वो आरटीआई मैं देख रहा था जी, जी।
आर्कियोलॉजी अ, रिक्वेस्ट आप फ़ील्ड करेंगे आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया को। ठीक है?
अच्छा। जी।
आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया उनको आप रिक्वेस्ट करेंगे, उनके पास जाएगा और उनको 21 दिन में देना ही होगा। तो आप जो क्वेश्चन सेट कर लीजिएगा, याद रखिएगा कि आपके जो क्वेश्चन होते हैं, कई बार क्या होता है कि 3, 4, 5 क्वेश्चन आप भेज देंगे और उधर से क्या करेगा, 1 क्वेश्चन का उत्तर भेजेगा, कहेगा कि अ, जो अमाउंट पेमेंट हुआ है उससे हम 1 ही क्वेश्चन का आंसर देंगे।
जी।
तो आप क्या कीजिएगा कि जब भी आप क्वेश्चन उसमें रखें ना, तो उस क्वेश्चन को एक क्वेश्चन को बढ़िया से उसको बना लीजिएगा कि आप एक्चुअल में जानकारी क्या चाहते हैं।
जी।
क्या ऐसा क्वेश्चन हो कि कोई चीज़ छूट ना जाए क्योंकि उसी-उसी का वो उत्तर देगा। तो आप उससे अ, वो माँगिए पुरातत्व का प्रमाण इंस्क्रिप्शन या कोई उनके क- समकालीन कोई नोट्स उस समय की लिपि में लिखी हुई उनके।
जी।
उनकी लिखी हुई कोई पुरानी पांडुलिपि, स्क्रिप्चर वो माँगेंगे। इस तरह से आप क्वेश्चन रखिए, तब आपको वो फिर बताएगा कि हम ये चीज़ नहीं मिला, ये चीज़ नहीं मिला, वो नहीं मिला है। जी।
अच्छा, एक चीज़ और जानकारी चाहिए थी, क्या कोई भाषा की वैधता रहेगी कि मुझे इंग्लिश में ही आरटीआई लगानी है कि या हि- या हिंदी ऐसी कोई भाषा की वैधता तो नहीं है?
अ, नहीं ऐसा तो नहीं है। अब इंग्लिश में ही जनरली लोग मँगा लेते हैं लेकिन आप अ, हिंदी में देख लीजिएगा और अगर ज़्यादा हो तो अब तो लैंग्वेज ट्रांसलेशन आ गए हैं।
हुँ।
गूगल सिंपली ट्रांसलेट कर लीजिए गूगल का हिंदी टू इंग्लिश करके वो भेज सकते हैं वैसे भी करके।
जी, जी। वो तो मैं कर लूँगा।
अब देख लीजिएगा मुझे इसकी अ, मुझे आइडिया नहीं है। मुझे ऐसा लगता है कि शायद हिंदी में भी मुझे याद है कि मँगाया गया था। वैसे तो इंग्लिश में लोग मँगा लेते हैं क्योंकि इंग्लिश वाला क्या होता है कि एक यूनिवर्सल हो जाता है, इंटरनेशनल पे भी किसी को दिखा सकते हैं। तो इसीलिए लोग वैसे मँगा लेते हैं, लेकिन हिंदी में ही मँगाया जा सकता है जहाँ तक मुझे लगता है, देख लीजिएगा।
नहीं, क्योंकि सर थोड़ा-सा इंग्लिश में अ, मतलब समझ रहे यूपी स्टेट से हैं तो अ, इंग्लिश वगैरह में थोड़ी-सी दिक्कत हो जाती है।
नहीं, नहीं, उसको उसको कोई बात नहीं, उसको ना किसी से चेक करवा लीजिएगा। एक बार गूगल ट्रांसलेटर पे कर दीजिएगा, अब तो बहुत सारी चीज़ें हैं कि वो चेक करके भी बता देंगे, ऑनलाइन भी खुद चेक कर सकते हैं, स्पेलिंग मिटे मिस्टेक, ग्रामर मिस्टेक वो भी कर सकते हैं।
जी, जी, जी। जी, जी।
किसी एक आध लोगों से भी जो जानकार हो उनसे आप करा सकते हैं, चेक करा सकते हैं।
क्योंकि उम
जी।
मैं मँगवाना इसलिए चाह रहा हूँ ना ताकि इसको जो है मतलब फेसबुक वगैरह करके थोड़ा-सा जो है हाँ, पब्लिकली मैं करना चाह रहा हूँ क्योंकि अभी हमारे कई ऑर्गनाइज़ेशन ने शायद माँगा भी होगा, तो लेकिन ये हम लोगों को पता ही नहीं चल पा रहा है कि ऐसी-ऐसी आरटीआई लगी गई है और ऐसे जवाब आए हैं, हम लोगों को पता ही नहीं है।
सबका निकालिए। हुँ, हुँ।
ये तो विलास खरात की जी की हमने वीडियो देखी थी आपकी जो अभी 2-3 दिन पहले आई थी, तो मैं उस आरटीआई को देख के एकदम शॉक्ड हो गया था कि ये ये आरटीआई
हाँ, हाँ। नहीं, नहीं, उन्हो- उन्होंने बामसेफ ने बहुत सारी चीज़ों का आरटीआई निकाल-निकाल के रखा हुआ है। वो कहिए कि वो यहाँ पे आते हैं तो कुछ जानकारियाँ मिल जाती है सब लोगों को। तो सब लोग अपना-अपना काम कर रहे हैं ना, पब्लिक डोमेन में नहीं जानकारी है ना।
जी। जी, जी।
इसीलिए सारे लोग जो-जो काम कर रहे हैं उनको यहाँ पे लाना ज़रूरी है। समझ रहे हैं ना? क्योंकि उनके जो अपने काम हैं उससे पब्लिक को फ़ायदा होना चाहिए ना कि लोग क्या-क्या कर रहे हैं, क्या-क्या जानकारियाँ आ रही हैं, उस पर क्या-क्या चीज़ें आ रही हैं, तो इसीलिए।
जी सर।
ठीक है, वीर बहादुर जी।
सर एक एक छोटी-सी एक जानकारी और लास्ट में एक और चाह रहा था मैं।
ओके।
ये जो अ, जैसे आर्य समाजियों की जो पुस्तक है, जैसे आपकी प- स्ट्रिप- अ, मतलब हिस्ट्री में मैंने उस पुस्तक का ज़िक्र सुना था, शायद ये शिवलिंग पूजा क्यों?
हाँ, बोलिए। हुँ, हुँ, हुँ।
अ, आर्य समाजी जो उनका नाम मुझे नहीं याद आ रहा है। अ, तो वो किताबें मैं ढूँढ रहा था लेकिन वो किताबें मुझे ना ऑनलाइन मिल रही हैं, ना जो है मार्केट वगैरह में मुझे मिल पा रही हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो वो क- क्या कहाँ से मुझे ए- मिल सकती हैं वो?
वो देखें, कई सारी ऐसी किताबें हैं जिसकी कुछ-कुछ प्रति जो है ना, कुछ-कुछ लाइब्रेरी में ही अवेलेबल है। आप जितना रेयर से रेयर जो लाइब्रेरी है बड़ी-बड़ी, वहाँ के गलियारों में कुछ-कुछ किताबें मिल जाती हैं। तो अब डिजिटल प्लेटफ़ॉर्म ने क्या किया है कि उसने इन दुर्लभ किताबों को उठा-उठा कर और वो डाल दिया है। कुछ किताबें ऐसी होती हैं जो हाँ, जिसको जिसको ज़्यादा छपाई नहीं होती है क्योंकि ज़्यादा छापने पर अ, ज- अगर नहीं बिकती हैं, कोई नहीं खरीदता है तो फिर पड़ी रहती हैं, तो ज़्यादा नहीं छपती हैं, जितना छप गई वहीं पड़ी रहती हैं।
डिजिटल फ़ॉर्म में।
तो डिजिटल <chuckles> प्लेटफ़ॉर्म जो है ना मिल जानी चाहिए मेरे ख़्याल से। अभी तक तो अवेलेबल थी, पिछले कुछ समय तक तो अवेलेबल ही थी। अब आज की डेट में आज तो मैंने नहीं चेक किया लेकिन मेरे ख़्याल से अवेलेबल होंगी, आप एक बार सही से चेक कीजिएगा।
नहीं, नहीं मुझे मेरे पास सॉफ्ट कॉपी है, मैं उसकी हार्ड कॉपी चाह रहा था। अ, सॉफ्ट कॉपी तो है।
अच्छा, हार्ड कॉपी। हाँ, तो स- डिजिटल प्लेटफ़ॉर्म पे जो अवेलेबल हैं, सा सबकी हार्ड कॉपी नहीं अवेलेबल है, ये भी मैं बता दूँ। ये हिमालय परिचय जो <chuckles> किताब है अ, ये अ, ये मैंने इसीलिए आज बोल रहा था कि सम्यक पब्लिकेशन को चाहिए कि इस किताब को वो लोग छाप दें, क्योंकि ये भी किताब इसकी हार्ड कॉपी नहीं अवेलेबल है। rahulsankrityayan की बहुत सारी किताबें जो हैं, वो छप छपाई में मिल रही हैं हार्ड कॉपी में, लेकिन कुछ किताबें जो हैं जिससे ज़्यादा पोल खुल रही हैं, वो सिर्फ़ उनकी डिजिटल कॉपियाँ ही अवेलेबल है और कुछ प्रति अवेलेबल है कई जगहों पे, लेकिन वो लाइब्रेरी में अवेलेबल है। पब्लिक डोमेन में ओपनली खरीद बिक में नहीं मिल रही हैं, तो वो भी चीज़ है।
जी, ठीक है सर।
ठीक है। Okay, okay. अच्छा, इसके बाद से यहाँ पे कोई राम जी आए हैं। हाँ जी, राम जी, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
जय भीम, नमो बुद्धाय सर।
हाँ जी, जय भीम, नमो बुद्धाय। जी, बताइए।
<clears throat> सर मेरा एक सवाल था, ये जो अ, वेदास हैं, जो स्ट्रक्चर कास्ट सिस्टम है, तो इस टाइम पे ये बुद्धा के टाइम पे था या ये जब मनुस्मृति आई तब स्टार्ट हो गया?
हुँ, हुँ। देखें, अगर वेदा जो है उसकी लैंग्वेज को बताया जा रहा है कि वो कोई वैदिक संस्कृत है। कोई भी लैंग्वेज तभी होती है जब वहाँ के लोग उस लैंग्वेज को बोलते हैं, जानते हैं, समझते हैं। तभी वहाँ का वो कल्चर होता है, तभी वो चीज़ प्रैक्टिस होती है। अब मान लीजिए भारत में पूरे भारत में कभी भी वैदिक संस्कृत नाम की कोई लैंग्वेज ही नहीं थी। ना भारत के लोग कोई वैदिक संस्कृत को जानते थे। भारत में सारे ब्राह्मण भी कोई वैदिक संस्कृत को नहीं जानता। सारे ब्राह्मण जब अनुवाद करते हैं तो सब अपने-अपने हिसाब से अलग-अलग अनुवाद करते हैं, सबको अलग-अलग समझ में आता है। तो एक बात समझिए कि जो लैंग्वेज कभी भारत में थी नहीं, तो उसको प्रैक्टिस करने वाले फिर भारत में कहाँ से होंगे बुद्ध के समय में? बताइए। जो लैंग्वेज होनी चाहिए ना।
अ, सर लैंग्वेज सर लैंग्वेज कौन सी?
हुँ। भई एक बात बताइए कि भारत में इस्लाम आया, तो यहाँ के लोगों को तो अरबी-फ़ारसी नहीं आती थी, लेकिन अरबी-फ़ारसी कुछ लोगों ने सीख ली, लेकिन कम से कम वो जो लोग कन्वर्ट हुए हैं, इस्लाम में जो कन्वर्ट हुए हैं, तो नमाज़ तो पढ़ने जाते हैं तो हिंदी में तो नहीं पढ़ते, संस्कृत में तो नहीं पढ़ते हैं। वो पढ़ते हैं उसी में ना अरबी-फ़ारसी में जाके पढ़ते हैं, जो उस लैंग्वेज में लिखी है। तो आप लेकिन उनकी भाषा भारत में तो अरबी-फ़ारसी है नहीं ना यहाँ पे। भारत में अरबी-फ़ारसी तो भाषा नहीं है। वो तो उन्होंने चूँकि कन्वर्ट हो गए, उस चीज़ को सीखा, उसको रट लिया तो जाके नमाज़ पढ़ के चले आते हैं। अब वेद को लीजिए, तो वेद में क्या चक्कर है कि अगर वेद भारत के लोग कन्वर्ट हुए होते हैं, वैदिक बने होते हैं, कोई वैदिक बाहर से आता अपनी लैंग्वेज लेके क्योंकि भारत की तो ये भाषा है नहीं कभी, कभी पाई ही नहीं गई। अब एक कंडीशन लोग ये कहते हैं कि विदेश से आ गया, तो चलिए ठीक है, विदेश से आ गया, तो भारत के लोगों को अगर उसने वैदिक बना दिया, तो भारत के लोग भी तो वेद को सीखेंगे ना, रट-रुट तो लेंगे, रट-रुट के वो भी तो जानेंगे ना कि इसमें क्या लिखा है, क्या है, क्या नहीं है। लेकिन वो तो कह रहा है कि भाई जो वेद सुन ले उसका जीभ काट दो, फाड़ दो, चीर दो अ, ये कर दो, वो कर दो, ये सब बातें कह रहा है। अब ये बताइए तो वो तो कन कन्वर्ट भी नहीं हुए ना, कन्वर्ट भी तो नहीं हुए।
सर ये कहाँ ये सर ये मनु सर ये मनुस्मृति में कहा है?
क्या चीज़ मनुस्मृति में मैं समझ नहीं पा रहा हूँ।
अ, ये काटने वाली चीज़।
मतलब क्या नाक-कान काटने की आप बात कर रहे हैं?
ये वेद वे जी, जी, वेद में कहा है?
उम, बड़ा अच्छा सवाल है आपका वेद में कहा है। भई वेद भारत के लोग जानते नहीं थे। अब वेद भारत के लोग ना जाने, इसीलिए तो अन्य ग्रंथ लिखे गए। वेद जो है, वेद तो भारत के लोगों की भाषा कभी थी नहीं, तो भारत के लोग जान ही नहीं पाए कि वेद क्या है। तो वेद लोग ना जान पाएँ इसके लिए कुछ और किताबें भारत में 4 धाम बताए गए हैं। आपको नाम पता है चारों धाम के?
जी, जी, सर। हरिद्वार अ अ, हरिद्वार अ, ये badrinath और ये 2 थे सर अभी मैं भूल गया हूँ थोड़ा-सा।
उम, <chuckles> चलिए मैं आपको बता देता हूँ, मैं आपकी हेल्प कर देता हूँ। kedarnath का नाम आपने सुना होगा।
जी सर।
सुना है ना kedarnath का नाम? तो kedarnath को बता दें बताते हैं, एक badrinath को भी बताते हैं।
जी, जी, सर।
ठीक है? तो इन ये जो जगह है kedarnath, badrinath इसी तरह के 4 बताए गए हैं, पुरी है।
जी सर।
अब ये बताइए कि इनका जो सबसे मेन होता है वो तो shankrachary होता है। इसमें जो बैठते हैं वो shankrachary होते हैं। इनको कहा गया है कि ये लोग पहली ब्रांच है, hinduism की पहली ब्रांच इन्हीं को माना गया है, shankrachary को, कि इन्होंने जो भी किया। तो ये तो कह रहे हैं इनका तो ये सिद्धांत है, ब्रह्म सूत्र पर शंकर भाष्य, इनके जो shankrachary हैं वो तो ये कह रहे हैं, वेद श्रवण प्रतिषेधो, वो तो प्रतिषेध की बात कर रहे हैं। वेदाध्ययन प्रतिषेधो, वेद के अध्ययन पे प्रतिषेध लगा रहे हैं, किसके लिए? तो नीचे लिखे हैं शूद्रस्य स्मर्यते। प्रति अ, श्रवण प्रतिषेध अस्तावतम। नीचे देख लीजिए, शूद्र को ना वेद सुनने का अधिकार है, ना पढ़ने का, ना उसके अर्थ समझने का अधिकार है, ना उसके अनुसार अनुष्ठान यज्ञ आदि करने का। यदि वह शूद्र वेद पढ़ने वालों के पास जाकर उसे वेद को सुन ले तो उसके दोनों कानों में सीसा और लाख पिघलाकर भर देनी चाहिए।
शूद्र चलता फिरता शमशान होता है, अतः उसके समीप वेद नहीं पढ़ना चाहिए। वेद का उच्चारण करने पर शूद्र की जीभ काट देनी चाहिए और वेद को सुनकर कंठस्थ कर लेने पर उसका शरीर चीर देना चाहिए, शूद्र को ज्ञान नहीं देना चाहिए। अब भारत के जो चार धाम हैं
अ, सर ये कहाँ पे सर ये कहाँ पे लिखा है?
उन अरे श- ब्रह्म सूत्र में लिखा है भाई, ब्रह्म सूत्र का 1338 चैप्टर 1 जो है उसका सूत्र 3 ख- लीजिए, उसका 38 नंबर श्लोक उठाइए, शंकर भाष्य उठाइए, कहीं से भी ये आपको मिल जाएगा एज it is.
जी, जी।
तो अब ये बताइए कि जो मुख्य चार धाम बताए गए हैं, जो shankrachary को ब्रांच बताई जा रही है, मूल ब्रांच बताई जा रही है, पहली ब्रांच बताई जा रही है hinduism की, वो तो कह रहे हैं कि शूद्र को वेद सुनने-उनने का अधिकार नहीं है, पढ़ने का, काटने, चीटने, पीटने की बात कर रहे हैं, हैं? अब बताइए कि फिर वेद जो है वो बुद्धा के समय में कैसे हो सकता है?
अ, हेलो सर, हेलो।
हुँ। हाँ, बोलिए ना।
सर सर मेरी बैटरी थोड़ी-सी लो हो गई है हेडफ़ोन की, मैं थोड़ी देर में जुड़ता हूँ।
अच्छा जी, चलिए देखें राम जी आए और ये जो हैं नाम सुन के लगता है सच्चाई देख के बैटरी खत्म हो गई। चलिए कोई बात नहीं, चलिए। आगे हम लोग बढ़ते हैं और शुभंकर गौतम आए हैं, इनको मैं ऐड करता हूँ। हाँ जी, शुभंकर गौतम जी, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
अ, साइंस जी नमो बुद्धाय, जय भीम।
हाँ जी, नमो बुद्धाय, जय भीम। जी बताइए।
अ, साइंस जी अ, मेरा एक डाउट था अ, जैसे कि अगर हम अ, मेडिवल हिस्ट्री में देखते हैं तो हमें पता लगता है कि ऐसा कोई भी इंडिया की हिस्ट्री में हिंदू राजा नहीं था अ, जिसने अखंड भारत बनाया हो, और जबकि जिसने अखंड भारत बनाया था वो एक नॉन हिंदू राजा था जिसका नाम था अशोका। बट आज के टाइम पे जैसे कि अ, कई हिंदू सोशल मीडिया पे एक चीज़ सर्कुलेट कर रहे हैं कि एक राजा था जिसका नाम विक्रमादित्य था और उसका मैप जो था वो इंडिया से लेकर मिडल ईस्ट तक जाता था। तो ये सच है या फिर ये इसमें कुछ सच्चाई है या फिर ये झूठ है?
कौन से सदी में था वो राजा विक्रमादित्य?
आ, एक मैं आपको स्ट्रीम करके दिखाता हूँ एक मिनट।
नहीं, वो बताते होंगे ना उसका डेट ऑफ बर्थ बताते होंगे, कोई पुरातात्विक उसका प्रमाण बताते होंगे।
नहीं, अगर हम उसके बारे में अ, गूगल में सर्च करते हैं तो मतलब उसका कोई प्रूफ ऐसा मिलता नहीं है कि उसका इतना बड़ा कुछ अ, एंटायर था। बस इतना पता है कि वो एडी की सेंचुरी में कुछ आता था।
मतलब व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से हैं वो सब।
हाँ, वही सब।
<chuckles> तो ये
हाँ, ये है अ, इस तरीके का ये दिखाते हैं कि इस तरीके से इसका मैप था।
हुँ, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वाले हैं वो। समझ रहे हैं?
हुँ।
हाँ, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी है। अगर कोई भी ऐसा रहेगा तो भई भारत में बताया जाएगा ना, पढ़ाया जाएगा ना। विक्रमादित्य जो है, विक्रमादित्य की उपाधि हुँ, कौन देता था?
हुँ, हुँ।
जहांगीर के समय में जहांगीर देता था विक्रमादित्य की उपाधि। जहांगीर की उपाधि ये इन अ, मतलब अ, विक्रमादित्य की उपाधि जहांगीर ने शुरू की थी।
हुँ, हुँ।
उसके जहांगीरनामा में लिखा हुआ है।
हुँ।
अ,
और अ, एक
जहांगीर। हाँ, बोलिए।
जी, जी, आप बोलिए।
देखें, कोई भी राजा जो है, जब इतिहास में पढ़ाया जाता है, बताया जाता है, तो उसका एक जन्म कालखंड होता है। अगर वो हुआ तो उसका बाप कौन था, किससे लड़ के पूरा इतना बड़ा साम्राज्य खड़ा किया, उसके बेटे कौन थे, कौन-सी जगह का राजा था, कहाँ पे है भाई? बताना पड़ेगा ना या व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से कुछ भी ये कह देंगे तो उसको मान लिया जाएगा।
हुँ।
सबूत माँगा कीजिए, खुल के सबूत माँगिए कि भाई समय कालखंड तो बता। उसका कुछ इंस्क्रिप्शन में सम्राट अशोक के इतने बड़े इंस्क्रिप्शन सबसे प- पहली बात कि आपने एक शब्द कहा कि सम्राट अशोक जो थे वो अ, अहिंदू राजा थे, गैर हिंदू राजा, वो स्टेटमेंट गलत है।
हुँ।
भारत में हिंदू-वंदू नाम का कोई भी धर्म-वरम कभी रहा नहीं है।
हुँ।
भारत में श्रमण रहे हैं और श्रमण के राजा सम्राट अशोक थे। उस समय सारे भारत के लोग कुछ लोगों को छोड़कर सब के सब लोग बुद्धिस्ट थे।
हुँ।
ए टू ज़ेड लोग भारत के लोग सम्राट अशोक के समय में बुद्धिस्ट ही थे। और जो संघ में थे तो उन्होंने अपने एक पिलर पे लिखवाया कि जो संघ को तोड़ने की कोशिश कर रहा है, उसका मैं सर मुड़ा के सफ़ेद कपड़े पहना के बाहर निकाल दूँगा। ये उन्होंने जारी किया था, सर मुड़ा के निकलवा दूँगा।
हुँ।
ब्राह्मणों ने नियम क्या बना लिया मनुस्मृति में कि ब्राह्मण अगर गलती करेगा तो उसको जो है सर मुड़ा के देश निकाला दे दो, यही सबसे बड़ा उसके लिए मृत्यु दंड है। मतलब ब्राह्मण भी सम्राट अशोक के ही राजदंड को अपना नियम बना लिया है। कि हमको मृत्यु दंड मत देना, देखो सम्राट अशोक जो है वो अपने भिक्षुओं के लिए ये नियम जारी किए थे, इसीलिए ये हमारा नियम है।
हुँ।
आज आप सुनते हैं कि वो कर लो, उप- उपवास कर लो 2 दिन का अ, आज के दिन ये मांस मत खाओ, वो मत खाओ, ये भी तो इन्होंने यहीं से कॉपी किया है, सम्राट अशोक ने कहा था, फिर इसके बाद से जहांगीर ने कहा था, वहीं से इन्होंने सारा चीज़ कॉपी किया है।
हुँ।
तो हर चीज़ इनकी कॉपी है ए टू ज़ेड इनका कोई धर्म इतिहास में रहा ही नहीं है ना। भारत में सम्राट अशोक के बाद से दूसरा जो सबसे बड़ा साम्राज्य था, अकबर का था, उसके बाद से औरंगज़ेब का था।
हुँ।
औरंगज़ेब का सबसे बड़ा अखंड भारत था और सबसे पहले सम्राट अशोक का अखंड भारत था। बाकी के ब्राह्मणिज़्म में ए- एक बात बताइए, ब्राह्मण के पंडित तो आपस में मारा-मारी कर लेते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ।
आप चले जाइए, इनके पिंडों पे चले जाइए और वहाँ पे जाके वो पूछेगा आपका गाँव क्या है? ये कहाँ है? आप किसके उसमें हैं, कौन से पंडा आपके हैं? आप कहिएगा उसके पंडा किसी दूसरे के पास चलिए देखें दोनों पंडे वहीं पे आपस में मारा-मारी कर लेंगे।
अरे! ये मेरा कस्टमर था, तुमने कैसे ले लिया, ये ले लिया। इनके यहाँ कभी है ही नहीं, इनके यहाँ एकता अ, की नाम की कोई चीज़ नहीं है ब्राह्मणिज़्म में। इनका धंधा है, धंधे पर आपस में मारा-मारी आपस में लड़ लेते हैं। ब्राह्मणिज़्म कभी भी देश को बाँधा ही नहीं है, कभी नहीं बाँधा है। भारत में जितने जिसने भी बाँधा, वो मौर्यंस ने बाँधा था। मौर्यंस के बाद से फिर जो राजा हुए buddhism के वो लोग रहे और फिर उसके बाद से मुगलिया सल्तनत आ गई और उन लोगों ने जैसे भी करके उन्होंने पूरे भारत में लगभग कब्ज़ा कर लिया था। ये चीज़ें हुई हैं। जी।
और अ, मेरा एक डाउट था जैसे अ, सम्राट अशोक ने जब buddhism एक्सेप्ट करा था, तो अ, कुछ लोग कहते हैं कि सम्राट अशोक अ, buddhism एक्सेप्ट करने से पहले हिंदू थे, कुछ कहते हैं वो आजीविका थे, तो और इसका रियल आंसर क्या है? सम्राट अशोक buddhism एक्सेप्ट करने से पहले उनका रिलीजन क्या था?
भाई देखें, आजीवक जो थे, वो खुद ही buddha के उसमें चले गए थे। जितने भी आजीवक लोग थे, वो buddha के अंदर में चले गए थे।
हुँ, हुँ।
आप शिल्प कलाएँ buddhism की जब आप पढ़ेंगे, तो उसमें आपको मिलेगा कि अ, जो आजीवक थे
हुँ, हुँ।
नंगे रहते थे, अब buddha के साथ खड़े मिलते हैं आपको।
हुँ।
समझ रहे हैं? अब ज़रा सोचिए इ- इसी बात को आप ज़रा सोच लीजिए कि वो खुद ही सरेंडर कर लिए थे।
हुँ। हुँ।
आजीवक लोग, तो उनका अलग बचा क्या? अलग क्या बचा? और सम्राट अशोक ने अपने इंस्क्रिप्शन पे ही लिखवा दिया है कि वो तो शुरू से ही ले बुद्धिस्ट थे।
हुँ।
उन्होंने अपने इंस्क्रिप्शन पे लिखवा रखा है कि ले बुद्धिस्ट थे। आप चार्ल्स एलन की किताब है, जाके पढ़ सकते हैं। मैंने कई बार यहाँ स्ट्रीम दिखाया है, सम्राट अशोक पे जो मैंने अ, अपना प्रेज़ेंटेशन दिया है या कई सारे हमने वीडियो बनाए हैं, वहाँ पे आप देख लीजिए।
हुँ।
हमने हर चीज़ दिखा रखी है। अगर आप लोग पुराने वीडियोज़ को देखेंगे ना समय निकाल के या कुछ डिबेट्स को आप देखेंगे तो आपको बहुत सारी जानकारियाँ मिलेंगी। जो हमें जब भी कोई कॉलर आता है, बार-बार वही रिपीटेड चीज़ें पूछता है, उसका कारण यही होता है कि इन सारी चीज़ों का जवाब हम लोग पहले दे चुके हैं।
हुँ।
अरे! उन्होंने इंस्क्रिप्शन पे लिखवाया है भई सम्राट अशोक ने।
अ
हाँ जी।
हाँ, तो एक एक अ, ज़िक्र आता है कि अशोका ने अ, मतलब काफ़ी आजीविकास को किल भी करा था अपने अ अ, buddhism एक्सेप्ट करने से पहले। तो उसमें कुछ सच्चाई है लेकिन अ, वो सोर्स अ, विकिपीडिया पे उपलब्ध है।
कहाँ पे किल किया था? कहाँ पे किल किया था? अरे! व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से एक कदम भी आगे पीछे नहीं है विकिपीडिया यूनिवर्सिटी।
नहीं अ, वो वो इंसिडेंट अ, विकिपीडिया पे भी विकिपीडिया पे भी है वो इंसिडेंट।
कहाँ है? एविडेंस कहाँ है उसके? विकिपीडिया जो है वो कोई वो थोड़े ही है, एविडेंस थोड़े ही है। विकिपीडिया क्या करता है?
हुँ।
कहीं-कहीं से उठाता है, जो जिसके देश का है वैसे ही गप्पोड़ उसमें छान देता है। मुस्लिम के पेज उठाइए ना विकिपीडिया से, उनके सपोर्ट में लिखा होगा। ब्राह्मणों के पेज उठाइएगा, ब्राह्मणों के सपोर्ट में लिखा होगा। buddhism के सपोर्ट में आपको उतना नहीं मिलेगा, इसलिए नहीं मिलेगा कि ब्राह्मणों ने पूरा कब्ज़ा कर रखा है।
हुँ, ये बात
पूरे ब्राह्मणों ने कब्ज़ा कर रखा है इंडिया का जितना भी buddhism का वो है उसको।
हुँ। गूगल का सीईओ ही एक हिंदू है।
देखिए, क्या कहा आपने?
गूगल का सीईओ शायद एक हिंदू है, जो इंडियन है।
नहीं, उससे नहीं फ़र्क पड़ता है उससे नहीं फ़र्क पड़ता है, वो कोई भी चेंज कर सकता है विकिपीडिया को। लेकिन बहुजन बच्चे कहाँ उतने अ, पढ़े-लिखे हैं या कहाँ इस बात को उतना समझ पाए हैं कि उनको सोशल मीडिया पे क्या प्रेज़ेंस करना है, सोशल मीडिया की वार को वो कहाँ समझ पाए हैं।
हुँ।
और ना यहाँ पे कोई फंड है कि बच्चों को आप फंड प्रोवाइड करेंगे कि बच्चों आ जाओ मैं पूरी एक सेल बना रहा हूँ, तुम लोगों का काम है बैठ के पूरा विकिपीडिया को रोज़ तुम चेंज करो।
हुँ।
रोज़ विकिपीडिया के पेज लिखो, ये-ये चीज़ें लिखो, छापो, सम्राट अशोक के बारे में ये-ये छापो, ये गलत लिखा है ना इसको एडिट कर दो। ऐसा कोई बजट नहीं है कि बच्चे जो हैं उनको रोज़गार मिल जाए, वो बैठ के दिन-रात करते रहें। लेकिन ब्राह्मणिज़्म के पास है, पूरा आईटी सेल है, पूरा पैसा है, इस समय तो सबसे बड़ी ब्राह्मणिज़्म तो दुनिया का सबसे धनी वो बन गए हैं ना ये। फेक फेक न्यूज़ तो फैलाने में तो माहिर हैं वैसे ही, अब फंड की कमी नहीं है इन पे। तो इन्होंने पूरी तरह से अपने सपोर्ट में हर चीज़ लिख रखा है।
हुँ।
बताइए जिन लोगों का एक सिंगल इंस्क्रिप्शन नहीं मिलता है, सम्राट अशोक का इतना इंस्क्रिप्शन मिल गया, आपने विक्रमादित्य का नाम बताया, बता दीजिए वो सम्राट अशोक से पहले था, बाद में था, कहाँ-कहाँ उसके इंस्क्रिप्शन मिले? किसने पढ़ा, कब पढ़ा? अगर विक्रमादित्य इनका हिंदू राजा था, तो सारे इंस्क्रिप्शन तो किसने पढ़े हैं? सारे इंस्क्रिप्शन तो पढ़े हैं अंग्रेज़ों ने आके, पुराने जितने इंस्क्रिप्शन थे। फ्लीट ने पढ़ा है गुप्त वंश का, तो विक्रमादित्य का इंस्क्रिप्शन फिर किसने पढ़ा है?
हाँ, उसका कोई हिस्टोरिकल प्रूफ नहीं मिलता।
क्वेश्चन हाँ, तो बिना हिस्टोरिकल प्रूफ के फिर तो बता दीजिए। ये राम को खड़ा किए हैं, राम को राजा कहाँ का बताए हैं? अयोध्या का। अयोध्या कितना बड़ा राज्य है? तो एक छोटा-सा जगह बताएँ। ऊपर से क्या बता रहे हैं कि वो भी राज्य नहीं है, बल्कि एक राज्य कौशल राज्य है, उस कौशल राज्य का एक छोटा-सा नगर है अयोध्या।
हुँ।
अब बताइए, राम वहाँ के हैं और राम की पूजा हो रही है। कृष्ण कहाँ के हैं? तो कृष्ण को बताया जा रहा है मथुरा के एक जगह के थे, वहाँ से रणछोड़ के भाग के द्वारिका चले गए और उनका भी जगह एक छोटा-सा है। अब बताइए छोटे-छोटे जगह के काल्पनिक किरदार खड़े कर दिए गए हैं और एक ऐसा सम्राट, सम्राट अशोक जिसके इतने इंस्क्रिप्शन मिल गए हैं, जिन्हों की तूती जो है पूरा अ, विश्व में बोल रही है, उनके इंस्क्रिप्शन में बताइए इजिप्ट के टॉलमी जो वहाँ के प्रशासन था उसकी चर्चा है, ग्रीक के राजाओं का चर्चा है, चोल, पांड्या, चंदेल सबकी चर्चा है उनके इंस्क्रिप्शन में। साउथ से लेकर ग्रीक से लेके इ- इजिप्ट के शासकों सबकी चर्चा है, कितने दूर कितने डिस्टेंस है उनकी चर्चा है, उन्होंने कितने आदमी उधर भेजे हैं प्रचार-प्रसार के लिए उनकी चर्चा है, बुद्धिस्ट के 7 किताबों की चर्चा है, हुँ? अलग-अलग पेशकारों की चर्चा है, हर चीज़ की तो चर्चा है, जानवरों के अ, चिकित्सा की चर्चा है।
तो इतना बड़ा सम्राट जो है, सारी चीज़ें उनकी मिल रही हैं उनके इंस्क्रिप्शन में, वो बड़ा नहीं है। लेकिन कल्पना में एक छोटा-सा कौशल राज्य है, कौशल राज्य का एक छोटा-सा अ, कस्बा है अयोध्या, उस वहाँ पे एक आदमी जन्म ले लिए हैं, वो गए हैं, लड़-उड़ के अ, बीवी लेकर आए हैं। हो गए, पूजा करो भाई, सबसे बड़े राजा हो गए। कल्पना में कृष्ण सबसे बड़े राजा हो गए क्योंकि उन्होंने समझा दिया कि एक भाई को अपने एक जो अ, फुफेरा अ, फुफेरा फुआ ही लगती थी ना, बुआ लगती थी, हाँ, बुआ। तो फु- उ- उसका बेटा है, वो दोनों कज़न हैं, एक को कह रहे हैं, "ए, रुक, रुक, हम अपना पूरा सैनिक भेज रहे हैं, तुम दोनों में ईगो क्लैश हो गया है ना?
हुँ, हुँ।
एक-दूसरे का हकमारी कर रहे हो, रुक, रुक, मैं मैं सॉल्यूशन देता हूँ। मैं अपनी पूरी स- सेना जो है तेरे पक्ष में देता हूँ, एक काम कर, मैं नहीं लड़ूँगा। और दूसरे से कहते हैं मैं तेरे साथ खड़े रह, तू मार, मैं देखूँगा, तू मेरे ही सैनिकों को मार, मैं तुझे देखूँगा। तो पूजा करो भाई, पूजा करो इनकी। अब बताइए, छोटे-छोटे कुनबे-कुनबे भर के काल्पनिक किरदार खड़ा करके अब पूजा पाठ खूब चल रहा है, भक्ति आस्था, सवाल मत करना, क्वेश्चन मत खड़ा करना अस्तित्व पे। नहीं, प्रभु प्रभु के नाम पे सवाल खड़ा कर दिया, हैं? और जिनके आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिल रहे हैं कि इनकी सरहदें ईरान तक जा रही हैं, इतने बड़े सम्राट, उ- उन पे नील बटे सन्नाटा मुँह पे और गलत-गलत चीजें फैलाई जा रही हैं उन पे। हुँ? पहले तो उनको लिपि इन लोगों को नहीं पता थी।
हुँ।
अब बता रहे हैं कि वो जो है, क्या बता रहे हैं सम्राट अशोक का कि वो आजीवक थे, तो पता नहीं क्या थे, तो क- अरे कहाँ से ये हिस्ट्री लेके आते हैं ये लोग? सम्राट अशोक अपने उस पे कहीं लिखे हैं कि वो हिंदू थे या आजीवक थे?
अ, नहीं।
एक जगह भी चर्चा किए हैं? नहीं किए हैं इंस्क्रिप्शन में। उन्होंने ये तो लिखवाया कि मैं मेरा राज्याभिषेक हो रहा है, ये भी लिखवा दिए। उन्होंने ये तक लिखवा दिया कि एक लड़ाई हुई उसमें इतने सैनिक-वैनिक मारे गए, अब मैं सैनिकों के मारने वाली लड़ाई नहीं करूँगा, अब धर्म का प्रचार करके जीतूँगा लोगों का दिल, ये लिखवा दिए। उन्होंने ये भी लिखवा दिया शाक्यमुनि गौतम बुद्ध, शाक्यमुनि बुद्ध, इतने नाम लिखवा दिए उन्होंने और उन्होंने तो कहीं नहीं ये बताया कि भई वो पहले हिंदू थे या आजीवक थे, उनके दादा-परदादा जो हैं वो कोई हिंदू थे या कोई ब्राह्मण धर्मी थे या ये थे, वो थे, कहीं नाम नहीं लिया।
हुँ। हुँ।
तो जब उन्होंने अपने तरफ से कुछ क्लेम नहीं किया, उन्होंने कुछ कहा नहीं, तो ये कौन आपके माइंड में डाल रहा है? ये कौन झूठा इतिहास परोस रहा है कि सम्राट अशोक ये थे, सम्राट अशोक ये थे, फर्जी-फर्जी गपोड़ गाथाएँ लिख-लिख के। समझ रहे हैं ना? हम इतिहास के जिस चरित्र के बारे में नहीं जानते हैं, जिसका चरित्र हमें उनके इंस्क्रिप्शन से, उनके शिलालेखों से जिसका पता हमें चल रहा है, तो हमको उनके शिलालेखों से ही उनको जानना चाहिए।
हुँ, हुँ।
ये ज़बरदस्ती पंडा-पंडों की गपोड़ गाथाएँ सुन के हम इतिहास बनाएँगे रियल चरित्रों का?
हुँ।
हुँ?
हुँ।
जिनको उनकी ना लिपि पता है, ना भाषा पता है, ना उनका इतिहास पता है। बताइए, शुभंकर गौतम जी।
हुँ, हुँ। Yeah, that's true.
हुँ। तो यही चीज़ है।
हाँ, सो अ तो अ, उसमें कुछ सच्चाई जैसे कहते हैं कि एक buddhism का एक टेक्स्ट है जैसे अ, दशवता जातक अ, जातक का दशवता टेक्स्ट तो बहुत से लोग कहते हैं कि जो अ, रामायण की स्टोरी है वो उस बुद्धिस्ट टेक्स्ट से अ, ली गई है, तो ये इसमें कुछ रियलिटी है?
देखें मैंने अभी कुछ देर पहले एक बात बताई थी।
हुँ, हुँ।
जो भी कोई पुरुष जन्म लेता है, तो वो लोगों को ना अपने कुछ विचारधारा बताता है।
हुँ, हुँ।
जैसे एग्ज़ाम्पल के लिए buddha थे, उन्होंने लोगों को बताया पंचशील पालन करो।
हुँ, हुँ। हुँ।
4 आर्य सत्य बताया, अष्टांगिक मार्ग बताया, जो-जो चीज़ें बताई भिक्षुओं ने उसको कंपाइल किया, रखा, लोग मानते हैं उनके सिद्धांत को।
हुँ।
ठीक है, वो पूरी दुनिया में गए। इसी तरह से आप दूसरे अ, महावीर को ले लीजिए जैन मत में, उनकी भी कुछ-कुछ बातों को वो लोग मानते हैं, जैन के लोग मोल- बोलते हैं, बताते हैं कि उनके महावीर ने ये-ये बातें, वर्धमान ने ये-ये बातें बताई हैं, ये उनके सिद्धांत हैं, ठीक है।
हुँ।
अब आते हैं हम अ, ईसाइयत पे, उनके जो जीसस थे, जो भी करते थे, पानी-वानी पे चल लेते थे, मछली-वछली अंधविश्वास पकड़ते थे, उधर के लोगों को अंधविश्वास पसंद था, अंधविश्वास से ही वो किसी को ऊँचा मानते थे, अंधविश्वास परोसते थे।
हुँ।
उनको लोग मानते हैं कि हमारा जो है आज भी देखें सारा पोप जो है अंधविश्वास बाँटते नज़र आएगा, लेके छड़ी, झाड़ू लेके लड़कियों पे ऐसे छिड़क देगा, वो लगेंगी करंट मारते हुए हिलते-डुलते लगेंगे नाचने ज़मीन पे लेट-लेट के, क्योंकि उनके जीसस जो हैं अंधविश्वास बाँटे थे।
हुँ।
तो जिसने जो सिखाया उसके सिद्धांत मौजूद हैं, सब जानते हैं, वो ऐसा करते हैं, फ़ॉलो करते हैं। ईसाई अ, इस्लाम को ले लीजिए, उनके मोहम्मद ने एक झूठी कहानी फैला दी कि हमको कोई गैबरेल आता है, वो अल्लाह की वो चाहते तो ये भी कह सकते थे, जैसे बाकी के बुद्ध हो गए, महावीर हो गए, जैसे उन लोगों ने अपने सिद्धांत दिया, भई मोहम्मद भी अपने सीधे बोल देते हैं कि ये जो बात मैं कह रहा हूँ, मेरी ही बात है, ऐसा ही तुम मानो, ये धर्म ग्रंथ तैयार कर लो।
हुँ, जुपिटर।
उन्होंने एक झूठ का सहारा ले लिया कि ज़बरदस्ती की कोई गेब्राइल आया है, वही कहा है, क्योंकि शायद उनको इस बात का डर था ना कि उनक- इनकी बात को कोई वहाँ के लोग तवज्जो नहीं दे रहे थे, मुझे ऐसा लगता है। तो इन्होंने बड़ा सस्ता रास्ता अपना लिया कि ईश्वर के नाम पर तो सबको डराया जा सकता है, चलो मैं कह दूँगा ना कि ईश्वर उतारा है तो थ- डर के मारे वो कर देंगे अ, मान लेंगे कि हाँ, ईश्वर कह रहा है, अल्लाह कह रहा है इसीलिए मान लो भाई। तो डर का सहारा ले लिए, लेकिन फिर भी आप देखें इस्लाम में मोहम्मद तो मौजूद है ना, लोग कह तो रहे हैं ना कि मोहम्मद का ये चीज़ था, ये सिद्धांत था, ये था, जो भी था। अब राम पे आते हैं, भई आपने कहानी लिख दी और अब आप उसमें बता ही नहीं रहे हैं कि राम के सिद्धांत क्या थे।
हुँ।
अरे! अवतार लिया कोई व्यक्ति, शादी भी किए हैं, लड़ाई-झगड़े भी किए हैं, आप सब बता रहे हो कि राक्षसों का ये संहार किया, वो किया, ये किया, हर जगह आप एक ब्राह्मण उनके साथ चेप दे रहे हो, साट दे रहे हो। जब शादी-विवाह होने जा रहा है तो विश्वामित्र को साथ में साट दिए, हुँ? उसके बाद से जब वो शादी अ, शादी-वादी हो गई, अपहरण जब का केस हुआ, तब आप जो है पूरी एक बानर सेना साट दिए। बताइए उन जगहों पे जिन रास्तों से वो गए हैं, लंका गए हैं, उन क्षेत्रों में वहाँ के लोग वहाँ के भी तो राजा होंगे।
हुँ।
जब दशरथ जो हैं, वो तो बुलाए थे ना सबको, दक्षिण के नरेशों को बुलाए थे, अगल-बगल के सौराष्ट्र के सौवीर के राष्ट्रों को बुलाए थे कि भाई हमारे बेटा का पुत्रेष्टि यज्ञ हो रहा है, आ जाइए भाई यज्ञ में सब लोग सम्मिलित होइए। तो अब वही पुत्र जब जा रहा है, उन रास्तों से गुज़र रहा है, जा रहा है लड़ाई के लिए, एक भी राजा उनके साथ नहीं गया। पूरी बानर सेना, करोड़ों बानर सेना लिखी जा रही है, बानर सेना जा रही है। तो आप जो है कल्पना जब काल्पनिक चीज़ें लिखते हैं ना, तो कल्पना काल्पनिक बातें उसमें जाती हैं। रियल में अगर जब चीज़ें होती तो आती। अब एक सवाल है कि फिर आप जातक कथाएँ में जैसे कहा जाता है कि ये स्टोरी है, इससे आप सीख लो। अब आप फिर कह रहे हो कि रामायण में राम के चरित्र से सीख लो, काहे भैया? इसका मतलब कि आपने कॉपी की है कहीं से?
हुँ।
सीख लेने वाली बात कहानी से ही तो जातक कथा में आती है ना।
हुँ।
रामायण से सीख थोड़े ली जाएगी, रामायण में तो राम आएँगे, अपने कुछ नियम कानून बताएँगे लोगों को, ऐसे जीवन यापन करना चाहिए, लड़कियों की दशा इतनी खराब है, इनके लिए स्कूल कॉलेज खोल दें या इनके लिए भी कुछ कर दें, हुँ, इनके लिए भी कुछ वो तो कुछ नियम सिद्धांत वो कुछ नियम सिद्धांत नहीं बना रहे हैं। और तो और आपने उनको क्या कह दिया सरयू नदी में डूब के अपने चले गए लोक में, पानी में डुबा दिया आपने।
हुँ।
तो राम तो पूरे चरित्र, पूरे किताब में कहीं कुछ बोलते ही नज़र नहीं आ रहे हैं, एक ही चीज़ बोलते हैं लक्ष्मण से कि देखो मैं तो निंदा कतई नहीं सु सु- सुन सकता। उत्तरकांड में सीत- तो मैं तो निंदा में मतलब अपने भी प्राण त्याग दूँ, तुम भाइयों को भी छोड़ दूँ तो सीधा कौन-सी चीज़ है, यही तो कह रहे हैं निंदा और फिर छोड़ देते हैं।
हुँ।
तो हमें इस बात को समझना चाहिए कि जब जब भी कहीं कोई कह रहा है ना कि इस कहानी से सीख लो, मोरल ऑफ द स्टोरी, इस स्टोरी का मोरल क्या है? यानी कि वो चीज़ें जातक कथाओं का हिस्सा है। जातक कथा में ही सिर्फ़ ऐसी कहा जाता था कि इन कहानी से इस कहानी से आपने क्या सीखा?
हुँ।
यानी कि रामायण जो है मूल रूप से जातक कथाओं को ही एक्सटेंड करके लिखा गया है और इसीलिए कहा जा रहा है इस कहानी से सीख लो। अगर वो वास्तव में होती, हकीकत होती तो जैसे shankrachary 8वीं सदी का चार धाम बना के बैठ गया तो राम का भी कोई धाम होता ना, उनके भी कोई अनुयायी होते ना, उनके भी कोई फॉलोवर होते ना, उनको भी मानने वाले होते ना।
हुँ।
जैसे जितने भी लोग हुए हैं, उनके होते हैं। आप सिखिज़्म में चले जाइए, सिखिज़्म में भी तो गुरु को मानने वाले लोग हैं ना। आप और भी देख लीजिए, कबीर को मानने वाले कबीरपंथी हैं, गुरु रविदास को मानने वाले रविदासी लोग हैं, हैं ना सबको मानने वाले?
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो उसी तरह से अगर राम होते, इनका कोई सिद्धांत होता तो राम को मानने वाले कुछ होते राम के। लेकिन एक संप्रदाय 15वीं सदी में आता है रामानंद संप्रदाय। वो दावा कर रहा है कि ये ज़मीन मेरी है 15वीं सदी में, तो भाई 15वीं सदी से पहले वो ज़मीन किसकी थी? क्योंकि रामानंद तो 15वीं सदी के हैं, उससे पहले वो ज़मीन किसकी थी?
हुँ।
और अगर आपके राम हैं, आप यहाँ से राम को एस्टेब्लिश कर रहे हैं, तो उसके पहले फिर क्या क्या था? उसके पहले का तो सबूत दीजिए राम का फिर।
Hmm.
तो ये ऐसे मुद्दे हैं जिस पर लोग चर्चा नहीं करते हैं और इससे साफ-साफ पता चलता है कि उससे पहले जातक कथाएँ ऑलरेडी अवेलेबल थी, तो वो कोई भी कह सकता है कि ये कॉपीज़ है। हाँ जी।
Hmm, yeah, I got. Uh, thanks for uh, thanks for this, uh, Sanjay.
hmm, hmm. Okay. Okay, okay. चलें, आगे बढ़ते हैं हम लोग और यहाँ पे देवांशु चौधरी जी का यहाँ सुपर स्टिकर है, फिर यहाँ पे राज कामले जी का भी सुपर स्टिकर है। यहाँ पे आइजक लिखते हैं, sir when did Brahmin start dominating Shudras, AD और BC, was there any discrimination और any lower class during Buddha period? नहीं, बुद्धा पीरियड में कोई लोअर क्लास मतलब आज की जो अछूत व्यवस्था है या जाति आधारित व्यवस्था है, ऐसा नहीं है। बुद्धा के समय में क्लास उस तरह से थी, अगर कोई राजा है तो राजा के नीचे काम करने वाले लोग होते थे, इस तरह से थी। ये कोई नहीं था कि कोई अछूत था, कोई शूद्र था, कोई न वैश्य था, कोई ये था, इस तरह का कुछ नहीं था। ये सब बहुत बाद की चीज़ें हैं। जाति व्यवस्था कुछ थी नहीं वहाँ पे। ये त्रिपिटक के तमाम चीज़ें आप पढ़ेंगे, जैसे अम्बष्ट सुट का मैं बार-बार एग्जाम्पल देता हूँ कि उसमें जो ब्रा ब्र बमण बन के उनसे आया था डिबेट करने, जिसको ये लोग ब्राह्मण-ब्राह्मण करते हैं, वो खुद शाक्य था, बमण बन के बैठा हुआ था। तो वहाँ पे थी नहीं ना, ना ना वर्ण था, ना जाति व्यवस्था थी, कोई कुछ भी बन के अपना कर रहे थे। जातक कथाओं में बार-बार ज़िक्र आता है कि जो बढ़ई बच्चे हैं, जो लोहार शिल्पकार बच्चे हैं, वो कहते हैं कि चलो, चलो हम तो जा रहे हैं पढ़ने, अब पढ़ के हम भी विद्वान पंडित बन जाएँगे। ठीक है? चर्चा आती है इनकी। तो ये डोमिनेशन का जो बात है, ये तब आया है जब buddhism डिक्लाइंड हुआ है। भई वेन सॉन्ग से लेके, फाह्यान से लेके इतने लोग पढ़ने आए, इत्सिंग पढ़ने आए नालंदा में, और नालंदा यूनिवर्सिटी तो 13वीं सदी में जलाई गई है ना, विक्रमशिला। अगर इन यहाँ पे प्रवेश वर्जित होता, शूद्रों का प्रवेश वर्जित होता, जिसको शूद्र कह रहे हैं, भारत के कोई अछूत व्यवस्था होती जिनको यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं मिलता, तो वो लिख के जाते हैं ना कि इस एड यहाँ पे एडमिशन जो है विदेशी लोगों का होता है, यहाँ एडमिशन सिर्फ ब्राह्मणों का होता है, यहाँ पे किसी भी एस सी एस टी या किसी भी अछूत का एडमिशन नहीं होता है, लिख के जाते हैं ना बाकायदे। तो कहीं वहाँ पे नहीं था। buddhism में है ही नहीं कि किसी को शिक्षा नहीं देना है, वहाँ तो ये है कि हर व्यक्ति के घर में जाके खाना मांग के खा लो भाई।
बुद्धा का प्रिंसिपल क्या था कि कोई भी व्यक्ति हो उसके घर से आप मांग के खाना खाइए। रोटी बेटी संबंध में खान-पान ये जो लाया गया ना कि इसके यहाँ खाना जो पराशर स्मृति में दिखा रहा था जिसमें कह रहा है कि गलती से भी चंडाल के यहाँ खा लिया, उसको कर दिया तो गोमूत्र पका के खाओगे, ये बुद्धा के अगेंस्ट में न- लिखा गया है। बुद्धा के अगेंस्ट में ये सिद्धांत खड़ा किया गया है कि ब्राह्मण इसके घर से नहीं खाएगा, इसको ये करना है, वो करना है। क्योंकि ये खान-पान की बातें buddhism की थी ना। बुद्धा कहते थे कि भिक्षु जो है गरीब से गरीब के यहाँ भी जाइए, वो सूखा पानी आपको डा-, डाल दे, सूखी रोटी आपको डाल दे, कोई बात नहीं, वो भी आप खा लीजिएगा। buddhism ने हमेशा ही हर घर से जोड़ा है खाने के लिए, और ब्राह्मणिज्म ने हमेशा तार काटा है, खान-पान को काटा है, खान-पान नहीं रखना है किसी से, समझ रहे हैं ना, ये चीज है आइजैक जी। फिर यहाँ पे सेकुलर ह्यूमनिस्ट जो है वो लिखते हैं, sir please suggest few history books in English. अब इंग्लिश में बहुत सारी किताबें हैं, लेकिन आप हिस्ट्री बुक्स में किस हिसाब से पढ़ते हैं, कैसे पढ़ते हैं, वो देखना पड़ेगा ना आपको। हम्म। चार्ल्स एलन की पढ़ सकते हैं, लेकिन उनमें भी एक दो पॉइंट पे अ, मैंने फाइंड आउट किया है जिसको हटाने की ज़रूरत है, जो नहीं सूटेबल है, वो देख सकते हैं आप। अच्छा, अमित तिवारी जी ने लिखा है कि जय भीम आप सबको, वीडियो लाइक कीजिए दोस्तों। बहुत बहुत शुक्रिया अमित तिवारी जी, आपका बहुत शुक्रिया। चले हम लोग उम्मीद करते हैं कि भविष्य के आप rahulsankrityayan बने। और फिर जो है, अरे ये तो हैंग हो गया क्या ये? लीजिए, अच्छा अब आ गया। और सुपरस्टार जी का यहाँ पे सुपर स्टिकर है। फिर यहाँ पे सुपर स्टार, हाँ सुपरस्टार जी का यहाँ सुपर स्टिकर है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका सुपरस्टार जी। और फिर यहाँ पे एक क्रेन कॉन्सिग्लियर लिखते हैं, सर जाति के ठेकेदारों को धोते रहिए, जय भीम। हाँ जी, <laughs> जातिवाद पूरी तरह से खत्म करना ही करना है, उसमें कोई भी वो नहीं होनी चाहिए। चलें आगे हम बढ़ते हैं और अब देखें कौन आए हैं यहाँ पे। कोई चंदन शर्मा आए हैं। हाँ जी चंदन शर्मा, बताएं क्या कहना चाहते हैं।
हेलो।
हाँ जी बोलिए।
आवाज़ जा रही है? नमस्ते।
हाँ जी, हाँ जी नमस्ते जी, बताइए।
अच्छा, मेरा प्रश्न ये है कि अ, जब अशोक ने लड़ाई की थी, जब वो भगवान बुद्ध के शरण में गए थे, उसके पहले लड़ाई की थी। हेलो।
कैसे पता चला आपको कि लड़ाई किए थे, उसके पहले शरण में गए थे? ये सब कहाँ से आप लोगों को जानकारियाँ मिली हैं? थोड़ा ज्ञानवर्धन करें हमें।
हाँ। हमें इतिहास के बुक से पता चला था जब मैं पढ़ रहा था। इतिहास से और कुछ बुक थी, कक्षा 5 में और 6 में भी पढ़ा था शायद मैंने।
हुँ।
जी, तो इस जी, तो तो इस पर मैं मैं आपका विचार जानना चाहता हूँ।
5 में भी पढ़ा था, 6 में भी पढ़ा था। अच्छा जी। हुँ, हुँ, बोलिए।
ये क्या हमने सही पढ़ा था या कि या कि कुछ इसका मूल कुछ और है?
नहीं, ऐसा कुछ है ही नहीं ना। ऐसा कुछ है नहीं, सम्राट अशोक शुरू से ही बुद्धिस्ट थे। सम्राट अशोक जो हैं, शुरू से ही बुद्धिस्ट थे।
शुरू से ही।
भारत में बुद्धा, पूर्व बुद्धा उसके अलावा और कोई भारत में मज़हब अ, था ही नहीं, ना कोई धर्म था, ना कल्ट था, मिला ही नहीं। भारत में buddhism के अलावा कुछ था ही नहीं।
अच्छा।
जैनिज़्म आया वो बाद में आया है, जैन के राजा फिर देखें दूसरी, तीसरी, 5वीं, छठी सदी से उनके भी कुछ चीज़ें मिलनी शुरू हो जाती हैं।
और ये चाणक्य
उनकी भी जो कहानियाँ हैं चाणक्य तो फर्जी है ना, चाणक्य तो टोटल फर्जी है।
हुँ।
एकदम फर्जी है, 100% फर्जी है। चाणक्य का अभी डाला तो गया था ना उसका।
हाँ, हमने देखा था।
हाँ।
अ, ऐसा ऐसा मान ऐसा हमने विकिपीडिया पे पढ़ा है कि पहले मतलब कुछ ग्रंथों में अ, चाणक्य का किरदार नहीं मिला, मतलब कई बुकों में नहीं मिला तो उसको कन्फर्मेशन वेरिफिकेशन नहीं किया गया तो उसको नहीं डाला गया था बुकों में। लेकिन अ, मुद्रा राक्षस और कुछ किताबें करके हैं, उसमें सही-सही प्रमाण खोजा गया फिर और डाला गया। क्या इस पर क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, जितनी किताबें जो आई हैं चाणक्य की
हुँ।
वो मौर्यंस अभिलेख के पहले होनी चाहिए थी ना। मतलब जैसे राम मंदिर है, तो राम मंदिर का मुद्दा कभी भी पहले क्यों नहीं उठा?
हुँ।
राम मंदिर का मुद्दा जैसे मैं बाबरनामा दिखाया था, जिस अकबरनामा दिखाया जिसमें हुमायूँ की हालत ख़राब है और वो सोच रहा है कि हम फ़कीर बन जाएँ सब चीज़ छोड़-छाड़ के कि भाई द्रोह कर दिए, दोस्त सब दूर हो गए, अपने सैनिक जो हैं धन-वन लेके छीन लिए हैं, कुछ दे नहीं रहे हैं, उसकी हवा ख़राब थी बिल्कुल। और तब एक राजा जो है भारत का, अमरकोट का, वो उसकी हेल्प करता है। उसकी हेल्प करके उसकी बीवी गर्भवती है, उसको अपनी बीवी के डिलीवरी तक रखने के लिए उसके जगह नहीं थी, वो अपने घर रखवा के उसकी डिलीवरी करा के अकबर को जन्म दिलवाता है। अब बताइए कि इतना कर रहा था, क्यों कर रहा था भाई? एक व्यक्ति जिसने भारत में जिस पर आरोप है कि जिसके बाप ने राम मंदिर बनवा दिया और उसके बेटा जो है वो ख़स्ते हाल है, आप उसकी हेल्प कर रहे हो और बाकी के राजा चुप हैं। उस समय तो अपना फिर से राम मंदिर बनवा लेते हैं, अगर था तो।
यानी कि सीधी-सी बात है कि राम मंदिर का उस समय कोई चर्चा नहीं था, ना कोई राजा जानता था राम मंदिर को, ना ऐसा कोई घटना हुई थी। समझ रहे हैं? कोई भी ऐसी घटना नहीं थी, वो कोई जगह थी जिसका फाहियान 5वीं सदी में चर्चा कर गया कि वहाँ पे अ, स्तूप हुआ करते थे, वहाँ पे अ, बौद्धों के भिक्षु संघ हुआ करते थे, यही सब तो मिलता है खुदाई से। और फिर वहाँ पे खड़ा कर दिया गया, खड़ा करके आज जो है वहाँ पे मंदिर भी बना दिया गया। अब चाणक्य पे आइए। ठीक चीज़ यही चाणक्य पे एस्टेब्लिश कीजिए कि चाणक्य की स्थापना कब हुई? चाणक्य कब पैदा किया गया? चाणक्य तब पैदा किया गया जब मौर्यंस 1837 में मौर्यंस का अभिलेख पढ़ लिया गया। 1837 में। और उससे पहले विलियम जोन्स जो हैं 1774 से लेके 1793 तक। विलियम जोन्स जो हैं उनको एक किताब मिली, ग्रीक्स की कुछ किताबें मिली, यूनानियों की किताबें मिली, जिसमें एक शब्द उनको मिला सेंड्रोकोटस, और वो किताब पढ़ रहे थे विष्णु पुराण। उसमें उनको दिख गया कि इसमें कोई नाम चंद्रगुप्त है और कुछ फर्जी-फर्जी वंशावलियां हैं, और वो बंदा को ग्रीक किताबों में सेंड्राकोटस नाम मिल रहा था। उसको सोचा कि सेंड्रोकोटस वहां पे नाम थोड़ा बदल देते हैं, पाली ब्रोथा लिखे हुए हैं वहां पे। उनको लगा यार पाली शब्द तो भारत का है, पाली ब्रोथा क्या हो सकता है? फिर उनको पता चला कि पाटलिपुत्र। अब इनका दिमाग ठनका कि यार ये कुछ सिमिलर सिमिलर लग रहा है विलियम जोन्स को। विलियम जोन्स ने क्या किया कि उन्होंने कहा कि यार ये ग्रीक्स की सारी किताबें जो मेगस्थनीज नाम आ रहा है, इसके नाम से किताब मिलेगी, पूरा छान मारा कहीं मिला नहीं। अलग-अलग सोर्स से उसको कुछ-कुछ चीजें मिल रही थी। फिर 1848 में सोनबैक जो है उसने कंपाइल कर लिया। उससे पहले जर्मन में कंपाइल हुआ, फिर इंग्लिश में कर लिया सोनबैक ने। तब तक विलियम जोन्स जा चुके थे, लेकिन तब तक वो ये बता चुके थे कि मुझे ऐसा लगता है कि इसका जो सेंड्राकोटस जो कह रहे हैं पाली ब्रोथा, ये पाटलिपुत्र की बात चल रही है ये, लेकिन उसमें भी चाणक्य का कहीं नाम नहीं था। अब देखें जब ये खड़ा किया गया, जब अ, 1848 में जब मेगस्थनीज की इंडिका कंपाइल हो गई और उसमें देखा गया कि उसमें कहीं वहां के ग्रीक के लोग किसी चाणक्य को नहीं जानते थे। चंद्रगुप्त का कौन गुरु था कोई नहीं जानते थे, उसमें अ, सबके नाम आ रहे हैं, हर चीज आ रही है, भिक्षुओं की चर्चा है, बुद्ध की चर्चा है, कौन से भिक्षु जो है नंगे रहता है, कौ-, कौन से भिक्षु जो है वो फल खाता है, फल से फल भी नहीं तोड़ता है, इंतजार करता है कि फल अपने आप टूट के नीचे गिरे, तगाबे नदी का पानी पीता है। इतनी छोटी-छोटी डिटेल्स की जिसमें चर्चा थी, उसमें चाणक्य उसमें भी कहीं नहीं था। तो आप लोगों ने खड़ा किया एक नाटक से मुद्रा राक्षस 1871 में।
कौटिल्य नाम से। तब से आप लोगों ने फर्जी-फर्जी फिर आगे 1905 में श्याम शास्त्री एक फर्जी किताब अ, कौटिल्य का अर्थशास्त्र लेके आ गया। अब कह रहा है कि यही गुरु हैं। देखें ये भाग गई है, आ गई है। अब बोलिए चंदन शर्मा आपको क्या कहना है? हाँ जी, चंदन शर्मा। तो इस तरह से आप लोगों ने मौर्यंस इंस्क्रिप्शन जब खुल गया ना, कि आ गया सामने त क्रेडिट लेने के लिए आपने खड़ा किया।
हेलो। जी।
अगर चाणक्य आपका होता, अर्थशास्त्र उसका होता तो आपको पता नहीं होता? आपको रामायण पता है, महाभारत पता है, पुराण-पुराण पता है, आपको अ, कामसूत्रा पता है, चाणक्य का ही किसी ब्राह्मण को नहीं पता था, हैं?
अच्छा अ, हेलो, हेलो, इसका मतलब हम मान के चलें कि सम्राट अशोक और चंद्रगुप्त मौर्य जी से पहले जो सम्राट महापद्मनंद जी थे, उनका भी वर्णन आता है, वो सभी बौद्धिस्ट थे।
पता भी चला तो कौटिल्य। हुँ। हाँ, बोलिए। हाँ, बोलिए ना। हुँ, हुँ। स- ए टू ज़ेड ये सारे लोग buddhism को पालन करने वाले थे, बुद्धिस्ट लोग थे।
हेलो। जी। अ, महापद्मनंद।
अरे भाई, ये वंशाव- ये वंशावलियाँ ही आई हैं, कहाँ से आई हैं?
इसका
महावंश से आई हैं। ये सब बुद्धिस्ट राजा लोग थे।
ये महावंश से महावंश जहाँ तक कि हमने देखा है अ, नंद वंश की स्थापना महावंश से नहीं यहाँ पर प्रदर्शित की गई, जहाँ तक कि हमने देखा है।
समझ रहे हैं ना? अरे भाई, न- नंद वंश भी जो है उसका भी ज़िक्र है और नंद वंश से पहले का भी ज़िक्र है उसमें।
हाँ। हाँ। जी, अ
उसमें बिंबिसार बि- बिंदु बिंबिसार का भी ज़िक्र है, बिंदुसार का भी ज़िक्र है और अजातशत्रु का भी ज़िक्र है, सबका उसमें ज़िक्र है। आप लोगों ने हुँ, बोलिए।
तो नहीं तो ये ये ह- हेलो। बिं- बिंदुसार जो कह रहे हैं, बिंदुसार, अजातशत्रु ये तो नंद वंश के बाद आए ना?
आप बोलिए ना।
और ऐसा भी कहा जाता है कि जो चंद्रनंद था
अरे भाई, नंद वंश के कहाँ बाद आए हैं? देखें ए- चंदन शर्मा, हम लोग इस सिद्धांत को नहीं मानते हैं कि ऐसा कहा जाता है।
जी।
हम इतना जानते हैं कि भारत के इतिहास में ब्राह्मणों को ना तो सम्राट अशोक के बारे में पता था, ना चंद्रगुप्त के बारे में, ना चाणक्य के बारे में। चाणक्य को इन्होंने फर्जी खड़ा किया, चंद्रगुप्त का तो पता चल गया और ये सम्राट अशोक का भी सम्राट अशोक का तो शिलालेखों से पता चल गया, चंद्रगुप्त का भी शिलालेख मिला, लेकिन थोड़ा बाद का है, वो चर्चा किया है किसी और राजा ने। रुद्रदामन ने चर्चा किया उनका कि इन्होंने जो चीज़ बनाए थे उसका मैं जीर्णोद्धार करा रहा हूँ। तो वो पहली-दूसरी सदी में वो चर्चा किया है उनका, वहाँ से उनका वेरीफाई हुआ।
हुँ।
लेकिन आपके चाणक्य का आज तक कहीं वेरीफाई नहीं हुआ है। समझ रहे हैं? आज तक वेरीफाई नहीं हुआ है।
अच्छा।
हुँ।
अब बोलिए।
अ, जी, यही पूछ रहे थे कि अ, जो नंद वंश की स्थापना है तो इसका मतलब वो सभी बौद्धिस्ट ही थे।
हुँ। अरे वो पूरा बुद्धिस्ट थे, सिंधु घाटी सभ्यता तक चलता आ रहा है भारत का। आपका कोई ब्राह्मणिज्म जो है ना, ब्राह्मणों ने इतना झूठ बोला, इतना झूठ बोला, आज पूछ लीजिए कि आपके 4 सबसे पुराने धाम कौन हैं?
हम्म।
कहेगा kedarnath, badrinath, ये पुरी, वो पुरी, हैं? बताइए 4 आपके सबसे पुराने धाम हैं, 12वीं 13वीं सदी में खड़े किए गए हैं। और वो भी आपके rahulsankrityayan बोल के जा रहे हैं कि वो तो तिब्बतियों का है, वहाँ पे तिब्बतियों के इंस्क्रिप्शन है, जो इंस्क्रिप्शन है तो घी डाल-डाल के पूरा दीवार में लगा-लगा के पोत के खत्म कर दिए हैं। वो भी आपका नहीं है, जो सबसे पुरानी आपकी ब्रांच है। सबसे आपकी जो पुरानी ब्रांच है, वो 4 धाम आप जो बताते हैं, वो भी बुद्धिस्ट का निकला। अब इसी से ये सोच लीजिए चंदन शर्मा कि आपने ब्राह्मणों ने स- कितना झूठ बोला है। आपका कहा जाता है कि एक पंडा जो होता है, एक पुजारी जो है, कम से कम रिलीजियस पोस्ट पे है, वो तो सत्य बोले, उन्होंने इतने झूठ बोले। rahulsankrityayan सीधे-सीधे मजाक उड़ाए हैं, कहें कि हमको बहका रहा था, हम तो उसको ऑफर दिए कि भाई तुमको चवन्नी और अठन्नी भी देंगे, तुम एक बार वो तो दिखा दो, चेहरा दर्शन तो करा दो अपने अ, सिर कटे गणेश का या उनका जिसका भी आप बता रहे हो, नहीं दिखाया। हुँ। तो ये कहानी है ना आप लोगों की। चलें फिर चंदन शर्मा।
जी। तो।
अच्छा देखें, ये कोई कट्टर जातिवादी ब्राह्मण भी आए हैं। चलो भाई इनको भी ले लेते हैं। हाँ जी, कट्टर जातिवादी, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
मेरा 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 क्वेश्चन ये है, थोड़ा सा गलत मत समझिए, क्या आपने कभी जलेबी खाया है?
देख हम्म। बताइए। जाइए आप खा के आइएगा, अगली बार बात करेंगे, चलिए। अच्छा और कौन आया है यहाँ पे? अच्छा माई व्यूज आए हैं। हाँ जी, माई व्यूज बताएँ क्या कहना चाहते हैं? अपनी माइक अनम्यूट करें।
हेलो।
माई व्यूज हाँ, हाँ, बताइए।
हाँ सर, आवाज़ आ रही है आपको?
आ रही है, आ रही है। जी बताइए।
हाँ सर, कुछ कुछ एक चीज़ें पूछना चाह रहा था आपसे। एक्चुअली मैं जैन धर्म में पैदा हुआ था।
ओके।
तो अभी तो उनके सब रीति रिवाज देख के और वो सब करके मतलब अब नास्तिक हूँ मैं पिछले दस साल से।
ओके।
और मुझे फर्क नहीं पड़ता कि कौन पुराना है, कौन नया है, किसका क्या है, किसने क्या कहा है।
साउंड साउंड आपकी चली जा रही है। साउंड चली गई है माई व्यूज आपके।
ये लगता है कि अपना डिवाइस जो है कहीं और छोड़ के कहीं और तो नहीं निकल लिए हैं?
अभी आ रही है सर?
हाँ, अब थोड़ा-सा आया है।
हेलो।
हुँ, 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 बोलिए।
वो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी की वजह से हेडफ़ोन लगाया था इसलिए।
अच्छा, ओके, ओके।
हाँ, हाँ सर, तो अ, जैन का जो रिचुअल्स और वो सब चीज़ें हैं ना, तो ऐसा लगता है जैसे buddhism में जो अलग-अलग संप्रदाय बन गए हैं और मतलब उनमें भी रिचुअल्स महायान और आपका स्ट्रीम में सुना था कि ब्राह्मणिज़्म जो आपने एक लंबा स्ट्रीम किया था ना, कि <clears throat> उनके अ, संगीति हुई तो संगीति में उनको अलग कर दिया गया, 12-8 का वो डिवाइड कर दिया, फिर उन्होंने कुछ महायान बना लिया और वो सब चीज़ें शुरू हो गई।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो मुझे लगता है कि अ, वही सब चीज़ें जैनिज़्म के साथ भी हुई हैं। अभी अगर आप देखें ना तो जैनिज़्म में जो जैन लोग फ़ॉलो करते हैं, मतलब उनकी जो शिक्षाएँ हैं, अहिंसा और वो सब चीज़ें वो तो ठीक है, लेकिन जो रिचुअल्स आ गए हैं ना उसके अंदर, वो मतलब अ, वैसे ही हैं जैसे अ, मतलब ब्राह्मणिज़्म में होते हैं, कि अ, मतलब मूर्ति पूजा और मूर्ति पूजा भी इतनी ज़्यादा हद तक कि अ, पूरे रिचुअल्स के साथ और उसी को उन्होंने अपना आधार बना लिया है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
मतलब जो मेन आधार था मेडिटेशन का और सेल्फ रियलाइज़ेशंस का और वो सब चीज़ों का, वो तो सब खत्म कर दिया गया है। अभी केवल और केवल ये बचा है कि बस आप पूजा करो और पूजा करते रहो।
हुँ।
उस टाइप की चीज़ें, जैसे कि अभी ये जो लामा और buddhism में देखते हैं ना, जो बौद्ध मठ हैं, वहाँ पे भी वही चलते हैं, 3-3 4-4 6-6 घंटों के मतलब रिचुअल्स हो रहे हैं और वो सब चीज़ें हो रही हैं जैसे
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, वो पूरा लामाइज़्म लामाइज़्म को नहीं मानते ना इसीलिए जो प्रॉपर जो अ, ब- buddhism के जो मेडिटेशन मानते हैं <chuckles> वो लामाइज़्म को वो कहते हैं कि लामाइज़्म तो shankrachary वाला पार्ट 2 है, इसीलिए।
हाँ, हाँ और और वही लगता है सर जैन में हुआ है।
हुँ।
अभी मैं ये पूछना चाह रहा था सर कि buddhism में अ, मतलब जो 18 ब्रांच जो थे, आपने उसमें क्ला- क्लासिफिकेशन बताया था ना कि अ, कुछ लोग अ, जो सोने-चाँदी से वो रखते थे, कुछ लोग नहीं रखते थे, राइट?
हुँ, हुँ।
तो उन लोगों को अलग कर दिया गया था।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो जो <clears throat> अ, ये अ, बचे हुए थे, अभी उनकी कोई ब्रांचेज़ बची हैं इंडिया में या सब खत्म हो गई हैं, जो मतलब प्योर buddhism चला रहे थे?
हुँ।
ओरिजिनल फ़ॉर्म में।
देखिए, जो buddhism का ओरिजिनल कहा गया है ना, उसमें मूर्ति-वूर्ति तक तो कोई बात ही नहीं थी, वो तो सिर्फ़ मेडिटेशन था।
हाँ।
buddha जो हैं, वो मेडिटेशन जाइए, मेडिटेशन कीजिए, मस्त रहिए अपने में, दूसरों को भी मस्त रखिए कि वो भी रहे और ना किसी को कष्ट पहुँचाइए, ना किसी को कष्ट पहुँचाने की शिक्षा दीजिए।
हुँ।
सब लोग अपना-अपना मस्त रहें, जियो और जीने दो, यही चीज़ था।
जी। जी।
मूर्तिकला से क्या किया ना कि मूर्तिकला में क्या फ़ायदा हुआ कि राजा जो है, राजा हमेशा ही धर्म का इस्तेमाल इस तरह से करता है कि अ, पब्लिक को वो कंट्रोल कर सके।
यही चीज़ था ना?
जी।
अब सम्राट अशोक को अगर हम देखेंगे तो सम्राट अशोक तो पहले युद्ध किए और युद्ध करने के बाद से उन्होंने फिर क्या डिसीज़न लिया कि यार इतनी हत्या तो सही नहीं है, तो इंस्क्रिप्शन लिखवाया कि यहाँ-यहाँ इतनी लोग मरे हैं, इसका मुझे बहुत अफ़सोस है।
जी। हुँ।
आगे से मैं अ, जीतूँगा लेकिन लोगों का दिल जीतूँगा। अब वो धम्म का प्रचार कर रहे हैं।
हुँ।
अब उनको लग रहा है कि मैं लोगों को जीतूँगा लेकिन तलवार से नहीं जीते, तो उसके उन्होंने पूरा प्रचार फैलाया लोगों को।
जी।
अल्टीमेटली गोल गोल क्या था कि लोगों को लोगों को जोड़ना ही तो था ना उनको। फिर आगे आप देखते जाएँगे तो धीरे-धीरे स्वरूप बिगड़ते जाता है।
जी।
अब क्या हो रहा है कि कुछ लोग धर्म का इस्तेमाल इस तरह से कर रहे हैं पब्लिक को हाँकने के लिए, कुछ लोग धर्म का इस्तेमाल कर रहे हैं अपना उसके लिए अ, अपनी पूँजी बढ़ाने के लिए। जैसे पंडों ने क्या किया मंदिर पे, आइए भई चढ़ावा लीजिए चढ़ावा लीजिए, आप धर्म इसीलिए मानिए क्योंकि आप चढ़ावा देंगे तो हमारा कमाई होगा, ये व्यवस्था बना ली।
जी। जी। हुँ।
तो हम ये देखते हैं कि धीरे-धीरे जो मूल चीज़ था वो डिग्रेड होते-होते पूरे धंधे बिज़नेस पर आ गई है अब। अब पूरा जो है बिज़नेस चल रहा है।
जी।
अगर कोई मूर्ति पूजा कर रहा है, तो जिसने जो भी मूर्ति बनवाया है वो उसने तो एक अँधेरा दिखा दिया ना कि ये मूर्ति है अब इसकी पूजा करो और फिर टॉर्च लो, तुमको ज़रूरत पड़ेगी पूजा करवाने के लिए किसी की।
<coughs> सॉरी हुँ। जी सर।
पूजा की एक विधि अब वो मैं बताऊँगा, उसकी तो ज़रूरत पड़ेगी ना, तो उसने अपने को उसमें भीतर घुसेड़ लिया ज़बरदस्ती।
जी। हुँ। हुँ, हुँ।
जबकि मेडिटेशन में किसी की भी ज़रूरत नहीं थी। आप बैठे मेडिटेशन कीजिए, अपना ध्यान-व्यान किए, अपने को शांत कीजिए, खत्म बात थी, मामला सब सेटल था। तो कुछ लोगों ने ज़बरदस्ती इसमें अपने को घुसेड़ के और अपना रास्ता तय बनाना, जैसे कोई डिपार्टमेंट होता है ना, जगह बनाना, भाई डायरेक्टर हैं, हम डिप्टी डायरेक्टर बन जाएँगे।
जी। हुँ, हुँ, हुँ।
हम सहायक वो बन जाएँगे, वैकेंसी निकालनी है उसमें बैठ के, हमारा भी उसमें चलेगा, कुछ चलेगा।
हुँ। हुँ।
तो धर्म का स्वरूप इस तरह से बिगाड़ा और अब तो पूरा पाखंड अब तो पाखंड घुसेड़ दिया गया धर्म के, धर्म तो मान ही रहे हो अब लोग जैसे जेन्युइन दवाइयाँ होती हैं ना, तो जेन्युइन जेनेरिक दवाइयों के साथ-साथ सप्लीमेंट्री भी घुसेड़ दो।
जी।
लो भाई धर्म मान रहे हो? आओ भाई अब इसके साथ तुमको ना ये कर्मकांड करो, ला पैसा भाई, अब ये तुम ये करो और हाँ, पैकेज एक जोड़ दिया गया।
पैकेज।
अब उसको धंधा बना लिया गया।
हुँ।
अब अंधविश्वास पाखंड का धर्म में क्या काम होता है? ये ये एक सप्लीमेंट्री दिया गया है ना कि इससे हमारी कमाई होगी। अगर किसी धर्म मजहब में वो हटा दीजिए, कर्मकांड, पाखंड, अंधविश्वास हटा दीजिए, तो मुझे लगता है कि वो धर्म सिर्फ़ आपकी एक परंपरा रह जाएगी कि आपके घर में कोई आया मिलने-जुलने, आप किस तरह से मिलते हैं, जुलते हैं, कैसे शादी करते हैं, फिर आपको अंधविश्वास इस चीज़ की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी।
हुँ। जी।
तो अंधविश्वास, पाखंड और ये सारी चीज़ें धर्म में मिल के जो कॉकटेल तैयार की हैं, वही आज स्वरूप बन गया है। ये चीज़ हो गया है।
सर ये बात सही है कि चंद्रगुप्त मौर्य जो हैं वो अ, अशोक की वंशावली से ही आते हैं, मतलब उनके पोते हैं अ, मेरे ख्याल से।
हाँ, अ, buddhism के जो वो है ना
ऐतिहासिक ऐतिहासिक दृष्टि से मेरा अ, मतलब इसमें और कोई वो नहीं है। मैं अ, चूँकि आपकी इतिहास पे बहुत गहरी स्टडी है, मैं आपकी बहुत सारी स्ट्रीम देखी हूँ।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
मुझे लगता है या तो आपका मतलब एकेडमिक बैकग्राउंड है इतिहास का, आपने मतलब उसमें पढ़ाई करी है, पीएचडी वगैरह करी है, या फिर आपका मतलब बहुत ही ज़्यादा कीन इंटरेस्ट है। लेकिन आपकी जो पढ़ाई है और वो सब चीज़ें हैं ईयर वाइज़ मतलब आपको जिस तरह से याद हैं सब चीज़ें हैं, वो मतलब बहुत मेस्मराइज़िंग है। हम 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 लोगों के लिए तो सर पॉसिबल नहीं है। हम लोग तो कैसे हैं कि इन सब चीज़ों की एक तो पढ़ाई भी नहीं करी, विज्ञान वगैरह की पढ़ाई करी, अभी IT field में हैं, तो पॉसिबल नहीं हो पाता सर इतना सब आपके जितना रिसर्च करना हिस्ट्री पे।
हुँ, हुँ।
इसलिए मैं मतलब इन सब चीज़ों मैंने जो buddhism अ, पढ़ा है, buddhism की तरफ मैं इसलिए गया, मैं जैन हूँ, मतलब हूँ क्या बोल सकते हैं नाम में हाँ?
हुँ, हुँ। ओशो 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 भी जैन थे, वो भी बुद्ध का ज़्यादा बात करते थे।
हाँ, हाँ, सर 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 वो अ, वो कलाबाजियाँ हैं सर।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
जैसे आपने बताया ना कि कोई भी अ, धर्म है, कोई भी चीज़ है जो मार्केट में ज़्यादा बिकती है ना, लोग फिर उसके आस-पास धंधा बना लेते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
तो वही चीज़ हुई है।
<chuckles>
buddhism अच्छे से चल रहा था तो उन्होंने कहा ठीक है, भाई जो बिके हम वो बेचेंगे। अगर राम नहीं बिकते हैं, बुद्ध बिकते हैं तो बुद्ध बेचना शुरू कर देंगे।
हुँ।
और पैकेज में बेचना शुरू कर देंगे, महावीर बिके हैं तो महावीर बेचना शुरू करेंगे, जो भी बिकेगा वो बेचेंगे।
हुँ, हुँ।
हमें तो पैसा कमाना है, पावर कमाना है। बेसिकली हर चीज़ को बेचने का यही एक अ, मोटिव होता है कि उसके ज़रिए वेल्थ बनाई जाए और वेल्थ के ज़रिए पावर आए, पावर से फाइनली हम राज कर पाएँ।
हुँ। हुँ।
तो कोई भी चीज़ हो, अभी buddhism को अवतार बताने के लिए भी यही कारण है एक बहुत बड़ा। तो अ अ, स सॉरी सर मैं अ अ, डाइग्रेस हो गया वो चंद्रगुप्त वाले से।
हुँ।
तो चंद्रगुप्त जो हैं, वो इनके अ, वो हैं क्या सर वंशावली से पोते हैं या फिर ये भी मतलब कोई फेक कहानी है?
देखें अ, जैनिज़्म की कुछ कहानियाँ ऐसी हैं ना जो buddhism से डिटो मैच करती है। और यही कारण था कि 18वीं 19वीं सदी के कुछ ब्राह्मण कन्फ्यूज़ हो गए और दोनों को एक ही ब्रांच मान लिए।
हुँ, हुँ। हुँ।
जैसे आर्य समाज के जो मूल शंकर त्रिवेदी हैं या दयानंद सरस्वती, उन्होंने क्या किया था कि बौद्ध और जैन को एक ही मान लिया, वो कन्फ्यूज़ थे।
हुँ। हुँ।
उन्होंने जब स्क्रिप्चर पढ़ा दोनों के, क्योंकि उनको खंडन करना था, तो खंडन करने के लिए बौद्ध का मँगाया, जैन का मँगाया और फिर जब उन्होंने देखा कि यार दोनों की तो हर चीज़ मिल रही हैं, बुद्ध के भी जो अ, सबसे अ, परम जो शिष्य हैं वो आनंद हैं और महावीर के भी परम आनंद जो शिष्य हैं वो वही हैं अ, आनंद हैं।
हुँ। हुँ।
ई कैसे?
गौतम सर, उनके गौतम थे, गौतम गणधर बोलते हैं उनको।
ग- गौ- गौतम गणधर ले
ये ये वो गौतम नहीं है, सिद्धार्थ गौतम नहीं है, उनका नाम गौतम गणधर है जो मुख्य शिष्य हैं।
हाँ। हाँ, नहीं, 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 नहीं। हाँ, गौतम गण नहीं, नहीं कुछ स्क्रिप्चर में आनंद नाम भी आया है।
हाँ, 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 हो सकता है सर, हो सकता है।
जैसे मेखली गोसाल वाला जो केस है हुँ, हुँ।
मैंने मैं सर मैं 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 उसको भी चैलेंज नहीं करूँगा, मैंने भी सर कोई स्क्रिप्चर से नहीं पढ़ा।
ओके, ओके। कोई कोई बात नहीं कोई बात नहीं।
जी।
नहीं, नहीं दरअसल एक बार मैखली गोसाल के साथ अ, महावीर जा रहे थे, तो महावीर ने कोई बात कही, मैखली गोसाल ने कहा कि नहीं ऐसे नहीं होगा, वैसे होगा।
जी।
लेकिन क- हुआ क्या कि महावीर की बात सही हो गई, इनकी बात गलत हो गई, वही चिढ़ गए। चिढ़ गए तो इन दोनों में अना-तनी हो गई थी।
हुँ।
तो इन्होंने श्राप देने की कोशिश की थी उनको, महावीर को कि तुम मर जाओगे मैखली गोसाल ने, तो वहाँ पे वो आनंद को संबोधित करते हैं अपने शिष्य को। तो उस केस में मैंने कहा था कि उनके शिष्य आनंद हैं, अब बुधा में भी क्या आता है कि आनंद आते हैं।
आनंद है, जी।
अब हाँ, अब अब सिद्धांतों की भी बात करेंगे तो जैनिज़्म में आत्मा है, ईश्वर नहीं है।
जी।
कोई वहाँ पे कोई गॉड नहीं है। वो क्या कहते हैं कि शरीर जो है मरने के बाद से भी कोई चीज़ इसमें का एक एंटिटी जो है वो बनी रहती है।
जी।
buddhism कहता है वो भी नहीं बनी रहती है। तो जो बनी रहती है वही चल के आगे आत्मा के रूप में ब्रह्मनिज़्म ने वो किया है, विस्तार किया।
हुँ। जी।
उसी को आत्मा कह के आगे विस्तार कर लिया गया। जो लोग ये सोचते थे कि इंसान पुनर्जन्म का भी कांसेप्ट वहीं से आता है।
हुँ।
पुनर्जन्म भी कि इंसान मरने के बाद से कोई एंटिटी बच जाती है, वही आगे चल के पुनर्जन्म में buddhism इस चीज़ को नहीं मानता। लेकिन हुआ क्या है
जैनिज़्म तो बहुत ज़्यादा मानता है सर इस चीज़ को पुनर्जन्म को मतलब और कर्म सिद्धांत आप जैसे कर्म करेंगे, फिर उस हिसाब से आपकी योनि मिलेगी, आप इस नर्क में जाएँगे और स्वर्ग में जाएँगे और वो पूरी पूरी हाँ।
हाँ, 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 हाँ। नहीं वो मान वो मानता ही हाँ, उ- नहीं, नहीं वो मानते ही हैं। नहीं, नहीं वो वो जो मान लेते हैं ना कि मरने के बाद से एक एंटिटी बची रहती है। अब वो आत्मा हो गई तो अब उसका काम वहीं से शुरू होगा ना कि या तो वो स्वर्ग में जाएगी या फिर पुनर्जन्म लेगी, बची है तो कहीं न कहीं तो जाएगी।
जी।
तो अब जब अब जो साइंटिफिकली रूप से वो चीज़ वहाँ गलत हो जाती है, buddhism के साथ ये प्लस पॉइंट चला जाता है कि वो इस चीज़ को भी नहीं मानता था शुरू से।
हुँ, उसका कुछ ना कुछ होगा। हाँ। हुँ, जी, इसलिए नास्तिकों के पास है थोड़ा buddhism कि हाँ।
तो इसीलिए buddhism हाँ। हाँ, नास्तिक ल- जितने नास्तिक हैं, विदेश के जितने नास्तिक हैं, सबके घर में आप देखेंगे तो बुद्धा की मूर्ति मिल ही जाएगी ज़्यादातर के घर में।
जी।
जितने हॉलीवुड के स्टार हैं उनके घर में मिलेगी ही मिलेगी।
जी, मेरे घर में भी है। मेरे घर में भी है।
उन लोगों को अच्छा ओके, ओके।
हाँ सर।
तो और बुद्धा को तो मैं तो देखता हूँ कि जो अपने को बहुत बड़ा क्रिमिनल जो समझता है, जो डॉन समझता है, उनके घरों में भी बुद्धा का मूर्ति रखते हैं ये दिखाने के लिए कि हम भी अच्छे हैं। <laughs> जो बहुत बड़ा वो है कि वो भी ये दिखाने के लिए वो अ, खरीद के रखते हैं।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो ख़ैर अ, मतलब अब यहाँ पे क्या बात आ रही है कि यही जो डिवीज़न है ना तब भी ब्राह्मणिज़्म यहाँ नहीं दिख रहा है, ब्राह्मणिज़्म नहीं दिख रहा है। अब क्या होता है कि चंद्रगुप्त की क्लेम करते हैं जैन लोग कि चंद्रगुप्त जो हैं वो जैन बन गए थे।
हाँ जी, हाँ जी।
लेकिन हाँ, लेकिन हुआ क्या है कि <chuckles> जो उम, मेगस्थनीज़ की इंडिका मिली ना, उसके कम से कम 36 स- से भी ज़्यादा अ, ग्रीक वो मिले हैं, किताबें मिली, जिसमें इस बात का ज़िक्र है कि मेगस्थनीज़ नाम का एक व्यक्ति जो है, चंद्रगुप्त के यहाँ रुका था, उनकी शादी हेलेन से हुई थी और सेंड्राकोटस यानी कि सेलूकस जो है उसने अपनी बेटी की शादी किया था।
सेल्यूकस। हुँ।
हाँ, सेलूकस जो है किया था।
जी। हुँ।
अब सेलूकस का जो सेनापति था और वो सब आते हैं इंडिया में ना, तो उनके बाद के तो वो सब बुद्धिस्ट बन जाते हैं। सबसे ख़ास बात देखिए कि सेलूकस अपनी बेटी का शादी किया, जिसके दरबार में मेगस्थनीज़ को भेजा राजदूत को, उसने जब ज़िक्र किया तो उसने बुद्धा का ही ज़िक्र किया। किसी भी जैन का नहीं ज़िक्र किया।
हुँ।
उसने ये ज़रूर ज़िक्र किया कि ए- जंगल में कुछ ऐसे बमन रहते हैं, जो नंगे रहते हैं और <chuckles> वो खाना पका के नहीं खाते हैं।
हुँ। हुँ।
और वो जो हैं अ, फल भी तोड़ के नहीं खाते, वेट करते हैं कि फल ऊपर से टूट के नीचे गिर जाए, तब उसको खाएँगे।
<coughs> जी।
तो उसने ऐसे लोगों को ज़िक्र किया, इतिहासकारों का मानना है कि वो आजीवक लोग थे।
जी। सर एक बात और बोलना चाहूँगा मतलब जो मैंने कहानियाँ सुनी हैं जैन रिलिजन चूँकि मैं जैन रिलिजन में रहा हूँ, तो बचपन में तो उम, मतलब अ, बच्चों को तो सब कुछ सिखा ही जाता है ना, कोशिश तो वो करते ही हैं।
ठीक है? हाँ, हाँ। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
अच्छा एक चीज़ और कि मैं आरएसएस के स्कूलों स्कूल में भी पढ़ा हूँ, तो उसमें भी हाँ, तो आरएसएस स्कूलों में भी हाँ, हाँ।
हुँ, हुँ। अच्छा, ओके। वहाँ तो वहाँ तो सुबह से ही प्रार्थना शुरू होती है, दोपहर में भोजन मंत्र होता है और शाम को फिर वंदे मातरम होता है।
हाँ, हाँ, पूरा पूरा गायत्री हाँ, सरस्वती मंत्र, गायत्री मंत्र, हनुमान चालीसा, भोजन मंत्र और उसके बाद फिर वंदे मातरम और
<chuckles> हाँ, और व्यस- बृहस्पतिवार को तो खूब लंबा-सा भोजन मंत्र होता है।
जी, अ, मतलब बाकी दिनों में वो सूक्ष्म भोजन मंत्र होता है और इसमें फिर दीर्घ भोजन मंत्र होता है।
<chuckles> हुँ, हुँ।
ख़ैर इन लोगों ने वही हाँ, इन लोगों ने मुझे पढ़ा के वही गलती कर ली।
हाँ, एक दिन बना लिए हैं।
तो एनीवे सर मैं ये पूछ रहा था कि जैसे अ, उसमें जैनिज़्म की कहानी है कि वो बोलते हैं जब सिकंदर जो अलेक्जेंडर जब वापस गया वहाँ से अ, हार के, तो उस समय वो कोई एक जैन साधु को अपने साथ ले गया था।
<chuckles> हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। हाँ, इ- इसका ज़िक्र जो है ना वो हुँ।
ग्रीस में ये कहानी फिर मैं वही बोल रहा हूँ, ये मेरी कहानी नहीं है, जो मुझे पढ़ाई गई है, मैं उस बा- बारे में बता रहा हूँ और पूछ रहा हूँ सर।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। इसका मेगस्थनीज़ की इंडिका जो कंपाइल हुई है, उसमें इसका ज़िक्र है कि उसने एक भिक्खु को उस सैनिक भेजे थे और उसको लेके गए थे।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो उसने
उसकी कहानी है, उसको भी बताते हैं उसको तमाम अ, वर्ज़न्स में।
हाँ न हाँ, उस- उसमें है मेगस्थनीज़ की इंडिका में है इसका ज़िक्र।
जी, सॉरी सॉरी टू इंटरप्ट।
लेकिन ये हाँ, लेकिन उसमें ये नहीं लिखा है कि वो जैन थे। उसने ये ज़रूर लिखा है कि उसको आजीवक भी समझा जा सकता है।
हुँ।
ठीक है?
हुँ। हुँ।
क्योंकि वो जो व्यक्ति था वो डरते नहीं हैं, जब वो कहता है ना कि चलो और उनसे मिलने के लिए तो डरता नहीं है, कहता है कि अपने हाँ, अपने उसको ही भेज दो, तब उसको लेके जाते हैं दरबार में पेश करते हैं सब।
हुँ। सरकार के लिए। हुँ।
तो वहाँ पे क्या है ना ई शब्द नहीं उसने यूज़ किया है, जैन शब्द नहीं किया है।
हुँ, हुँ।
तो वहाँ पे अब आपके पास कई चीज़ें हैं, वो भिक्खु भी कोई कह सकता है, कोई उनको आजीवक भी कह सकता है, जैन भी जब जब नहीं कुछ दिया है तो हम तीनों लोग अपना-अपना क्लेम कर सकते हैं।
कुछ भी हो सकता
हाँ, तीनों लोग अपना क्लेम कर सकते हैं, तो वो क्लेम वाला पॉइंट है।
जी। सर अ, जैसे आपने आजीवक का नाम लिया, अभी कोई आजीवक अ, जैसी कोई चीज़ है क्या अभी भारत में एक्सिस्टिंग मतलब उनकी अ, विचारधारा से रिलेटेड?
हुँ। नहीं, अभी 7वीं सदी तक माना जाता है कि आजीवक जो हैं, वो लगभग खत्म ही हो गए थे।
ओके और सर आजीवक क्या होते थे? मुझे जानकारी नहीं है इसलिए पूछ रहा हूँ।
उम, देखें आजीवक वो होते थे जो सर मुड़ा के रहते थे और न्यूड रहते थे, ठीक है?
हुँ, हुँ।
वो आ- आजीवक लोग बुद्धा के साथ उनकी स्टैच्यू मिलती है, जो आपके यहाँ अ, कौन श्वेतांबर या दिगंबर कौन रहते हैं जो दिगंबर रहते हैं ना?
दिगंबर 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 जो अ, नग- नग्न रहते हैं, वो दिगंबर रहते हैं और जो कपड़े पहनते हैं, वो श्वेतांबर पहनते हैं।
हाँ। हाँ, हाँ।
उनके नाम से पता चलता है, जो बोलते हैं कि दिशाएँ ही हमारा वस्त्र है, वो दिगंबर हैं, मतलब नग्न रहते हैं और जो श्वेतांबर हैं, वो वो उनके नाम से पता चलता है कि वो श्वेत वस्त्र पहनते हैं।
हाँ। हुँ, हुँ। हाँ, हाँ। अब ये मैं दिखाता हूँ आपकी आजीवक की फ़ोटो, आप आजीवक देखेंगे ना तो आपको लगेगा कि अ, दिगंबर की ही तो नहीं बात चल रही, ये देखिए। उम, हुँ, ये आजीवक हैं ये। ये आपको दिख रहा है? स्क्रीन पे?
जी। जी, जी।
और इस तरह के ये जो है ना बुद्धा के जहाँ-जहाँ आपको स्टैच्यू मिलेंगी, ज़्यादातर जगहों पे ये एक व्यक्ति खड़े मिलेंगे आपको।
अच्छा।
हाँ, बुद्धा के जहाँ
नहीं सर, जो जैन के खड़े स्टैच्यू है ना, वो तो अ, उनका वो बोलते हैं कि खड़गासन में वो ध्यान मुद्रा में हैं। उनके स्टैच्यू वैसे ही बनाए गए हैं।
हाँ, हाँ।
अगर आप देखेंगे, तो जो खड़ी मुद्रा में है ना, वो तो सामने से फ्रंटियल है और उसमें कुछ उन्होंने अ, छुपाया नहीं है, वो नग्न है, नग्न है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। नहीं तो इ- इनका इनका बन
तो अ, जैनिज़्म में ये इनको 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 अ, मतलब नहीं रिकॉग्नाइज़ किया गया है।
हाँ, हाँ, हाँ। तो ये क्या है ना कि ये न्यूड रहते थे और स- सर के बाल जो है ना बुद्धिस्ट की तरह मुड़ा लेते थे क्योंकि आजीवक जो हैं इनकी टकरार हुई थी बुद्धा से, इनकी फ़िलॉसफ़ी जो है वो थोड़ी-सी अलग थी बुद्धा से। फिर जब डिबेट्स हुई तो ये लोग पूरे के पूरे बुद्धा को एक्सेप्ट कर लिए थे और इसीलिए जब भी बुद्धा की मूर्ति बनती है तो उनके साथ एक आजीवक ज़रूर खड़े दिखेंगे वहाँ पे। ये चीज़ अ, मिलता है buddhism में। फिर ये माना जाता है कि 7वीं-8वीं सदी तक अ, फिर आजीवक प्रथा लगभग खत्म ही हो गई, इनका नाम नहीं मिलता। लेकिन जैनिज़्म में दिगंबर फिर मिलने लगते हैं, वो मिलते हैं फिर उधर, लेकिन इधर आजीवक नहीं मिलते।
हुँ। हुँ। जी सर। एक कहानी और मतलब जो अ अ, चलती है जैनिज़्म में और इतिहास में भी जो मतलब अ, जनरल हिस्ट्री पढ़ाई जाती है इंडिया में, मतलब अप टू क्लास 12 तो उसमें ये पढ़ाया जाता है कि buddhism मतलब बुद्ध का और महावीर का समय काल लगभग एक ही था।
हुँ।
वो अ, कुछ 599 बीसी में थे, वो कुछ 550 बीसी में थे। मतलब मुझे एग्ज़ैक्ट डेट्स नहीं पता है। तो मतलब 50 साल का कुछ अंतर बताते हैं और अ, जैनिज़्म मतलब चूँकि अब जैन लोग अपने आप को ग्लोरीफाई करेंगे, तो वो ये बोलते हैं कि जो buddhism थे, वो भी अ, जो बुद्ध थे, सिद्धार्थ गौतम थे, वो भी जैनिज़्म से प्रभावित थे और उन्होंने भी कोशिश करी कि जो अ, जैनिज़्म की मतलब जैसे उनका अ, तप होता है, जैसे अ, उनका तरीका होता है, वो अपनाएँ एंड उन्होंने कोशिश करी उपवास करने की, नग्न रहने की और वो सब चीज़ों की and finally he was not succeeded that's why he left मतलब कि उन्होंने वो सब चीज़ें छोड़ दी, बोले इतनी सब कठिन तपस्या करने से कोई फ़ायदा नहीं है, उपवास-उपवास ये सब बेकार हैं और फिर उन्होंने खाना खा लिया और चीवर धारण कर लिया और मतलब अपना एक नया मार्ग बनाया कि ये मध्यम मार्ग ही सर्वश्रेष्ठ मार्ग है।
हुँ, हुँ।
तो जैनिज़्म अपने आप को buddhism से ऐसे ग्लोरीफाई करते हैं कि चूँकि उन पे जैनिज़्म सधा नहीं, इसलिए उन्होंने कहा कि जैनिज़्म बेकार है। मतलब एक बात बता रहा हूँ मैं आपको।
अ, हाँ, हाँ, ऐसा लोगों का है, कहना है, बहुत सारे लोग ऐसा कहते हैं।
जी।
लेकिन एक और एक बात आती है कि पुरातत्व की ना कमी हो जाती है।
सर एक एक चीज़ और बता दूँ, बस एक चीज़ और बता दूँ।
जी।
हाँ, हाँ, सर मैं मानता हूँ, मैं इन सब कहानियों को नहीं मानता और ना मैं इस कंपैरिज़न में विश्वास करता हूँ।
हाँ, हाँ।
क्योंकि इन सब कंपैरिज़न से मेरे जीवन में क्या असर पड़ रहा है, मेरे दुखों पे क्या असर पड़ रहा है, मेरी डे टू डे लाइफ पे असर क्या असर पड़ रहा है, it doesn't matter कि किसने किसको माना, किसने किसको नहीं माना, कौन जीता, कौन हारा, उससे क्या फ़र्क पड़ता है।
हुँ, हुँ, हुँ।
कि उससे मतलब मेरे अपने जीवन पे और वो कुछ बेहतर हो रहा हो या कुछ वो हो रहा हो तो मैं इन सब चीज़ों में पढ़ूँ। तो मैं ये नहीं मानता कि कौन बेहतर था, कौन सही था, कौन गलत था, वो जो थे अब नहीं है, सीधी-सी बात ये है।
हुँ, हुँ।
<laughs> तो अच्छा एक और जो कहानी चलती है, ये जैनिज़्म में बहुत पढ़ाई जाती थी, अब तो बंद हो गई है।
हुँ, हुँ, हुँ।
जब मैं छोटा था करीब दस बारह साल का, तो मतलब जैसे सबके घर वाले भेजते हैं, ऐसे हमारे घर वालों ने भी भेजा कि भाई धर्म की पढ़ाई करो। वहाँ मंदिर वंदिर में जाते थे, वहाँ पे धर्म की पढ़ाइयाँ कराई जाती थी, वो सब था, तो उसमें बताया। तो कुछ एक वो किताबें बांटते थे, उसमें वो कहते थे कि जो चूँकि जैनिज्म और buddhism एक ही टाइम की बात थी और ऑलमोस्ट उनका जो क्षेत्र था वो भी समान था, मतलब बिहार और उसके आसपास का एरिया था। तो क्लैशेस बहुत होते थे जैन मॉन्क्स में और बुद्ध मॉन्क्स में। तो वो बोलते थे कि जो जैन गृहस्थ थे अ, वो जो जैन मॉन्क्स थे, उन पे जो बुद्ध गृहस्थ थे मतलब जो बौद्धिज़्म को मानने वाले थे, उन लोगों ने बड़े अत्याचार करे, इसको मार दिया, उसको मार दिया। फिर जैसे वो हर धर्म में ये मतलब नफ़रती चीज़ें सिखाई जाती हैं ना दूसरे धर्म के लिए। और कि उन्होंने फिर कोई एक मतलब लड़की थी, उसकी शादी हो गई, वो बौद्धिज़्म वाले घर में हो गई, तो उनको बोला कि तुम जैन साधुओं को मतलब उनकी सेवा नहीं करो, उनको आहार नहीं दो, उनको खाना-वाना मत दो, वो सब नहीं करो, लेकिन वो फिर भी देती रही।
हुँ, हुँ।
तो मतलब इस तरह से एक वो होता है ना और ये अपने आप को बोलते हैं कि हम शांति प्रिय हैं, अहिंसक हैं और दूसरों की तो मतलब ये कंट्राडिक्शन था, ये पहला पॉइंट था मतलब जहाँ से मेरा मतलब इनसे डिस्ट्रैक्ट होना शुरू हुआ था, रिपल्सिवनेस आनी शुरू हुई थी, कि जब आप शांति प्रिय हैं और ये सब हैं, तब आप ऐसी बातें क्यों करते हैं? प्लस इनके यहाँ मंदिरों में वो जब त्योहार आते हैं ना अ, उनका पर्युषण पर्व होता है 10 दिन का जैन लोगों का, तो उसमें झाँकियाँ बनाई जाती हैं कि ये स्वर्ग की झाँकी है, अगर आप अच्छे काम करोगे तो ऐसे-ऐसे स्वर्ग में जाओगे, देवता जाओगे।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
अगर आप खराब काम करोगे तो वहाँ नर्क की अ, झाँकियाँ बनाई जाती हैं कि 7 तरह के नर्क होते हैं, किसी नर्क में उसमें मतलब पकौड़े जैसे तला जाता है, किसी में जलाया जाता है।
<chuckles> हुँ, हुँ, हुँ।
<chuckles> तो वो सब भी दिखाया जाता था कि इसलिए बुरे काम नहीं करना चाहिए और वो सब नहीं होना चाहिए। तो वो सब बातें थी। लेकिन अ, फिर बड़े होने पे आपको थोड़ा-सा म- बाहर निकलते हैं, चीज़ें देखते हैं, तो मुझे जो सबसे अच्छी चीज़ और अट्रैक्- अट्रैक्शन था ना buddhism का, वो मेडिटेशन ही था और उसी की वजह से मैं buddhism की तरफ थोड़ा-सा आया।
हुँ, हुँ।
ओशो को पढ़ा, सुना, फिर अ, आपके ये अ, अरे! अ, कृष्णमूर्ति, जे कृष्णमूर्ति, इनको पढ़ा और जे कृष्णमूर्ति की अलग ही लेवल की अ, वो हैं, क्या बोलते
हुँ, वो वो कुछ लेवल पे ही प- वो लेवल से भी ऊपर लेवल पे पहुँच गया वो।
<chuckles> हाँ, वो अलग ही चीज़ अलग ही चीज़ पे हो जाती है, तो उनको भी पढ़ा।
<chuckles> वो हुँ।
फिर फाइनली एक जो अ, आपका buddhism मेडिटेशन है विपश्यना, वो थोड़ा-थोड़ा समझ में आया कि हाँ, ये एग्ज़ैक्ट इस चीज़ पे बात कर रहा है कि आपकी परेशानी क्या है?
हुँ।
आप क्यों फालतू में यहाँ-वहाँ की कहानियों के पीछे पड़े हो? जो 4 आर्य सत्य है ना, वो सर इतना ज़्यादा अपीलिंग किए, इतना ज़्यादा अपीलिंग करे कि वो तो और कोई चीज़ को बोलते ही नहीं है।
हुँ। हुँ।
वो कहते हैं भाड़ में गया तुम्हारी हिस्ट्री-विस्ट्री ये सब चीज़ें हैं, तुम ये बताओ कि तुम्हें दुःख है कि नहीं है? और इन सब चीज़ों से तुम्हारे दुःख दूर हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं?
हुँ, हुँ।
बस, इस पे बात करो ना भाई तीर लगा है, अब तुम ब- बोलो कि तीर किसने मारा, क्यों मारा, कब मारा, अब वो विष बुझा था, बिना विष बुझा था और तभी मैं निकाल नहीं लूँगा और भाई जो
हुँ। मतलब बीमारी की दवा बीमारी की दवा नहीं खा रहे हैं, आप बीमारी की चर्चा कर रहे हैं।
नहीं खा हाँ, वही।
<chuckles>
तो वो सबसे ज़्यादा मतलब इंस्पायरिंग था, मुझे लगता है जितने लोग भी विपश्यना करते हैं, उनके लिए सबसे ज़्यादा जो इंस्पायरिंग पॉइंट होता है ना, वो यही होता है कि आप ये सब चीज़ें छोड़ो, आप ये देखो कि आपका दुःख क्या है?
हुँ, हुँ। हुँ।
तो वो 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 चीज़ अच्छी लगी। अच्छा सर एक चीज़ और पूछनी थी बस लास्ट चीज़ है, आपका समय नहीं लूँगा, बहुत लेट हो रहा है, अभी बहुत देर से कर रहे हो सर, मैं आपकी स्ट्रीम बहुत सुनने लगा हूँ।
हुँ, हुँ।
अभी तो मतलब आप ये समझ लो कि पिछले 2 महीने से अ, मतलब कुछ सर्च करते समय आपकी स्ट्रीम मिल गई थी।
हुँ, हुँ।
तब से वो एडिक्शन टाइप का हो गया है।
हुँ, हुँ।
अब जब आप लाइव स्ट्रीम करते हो तब तो सुनता ही सुनता हूँ, जब आप लाइव स्ट्रीम नहीं करते हो, तो फिर पुराने स्ट्रीम जाके देखता हूँ।
हुँ, हुँ। हुँ।
तो उस टाइप का हो गया है और सच में बहुत सारी चीज़ें सीखने मिलती हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
अ, और वो एक जो लास्ट चीज़ मैं पूछना चाह रहा था कि भारत में जैनिज़्म और buddhism दोनों के पतन का कारण क्या था?
हुँ, हुँ।
इनका जेनोसाइड हुआ है सर?
हाँ, पुराने कई जगह ऐसे मिलते हैं जहाँ पे ये दिखाया गया है कि बहुत सारे जो उम, अ, लोग थे, मॉन्क्स थे, इनको मारा गया है ख़त्म। buddhism को तो पूरा इन्होंने ख़त्म कर दिया ना। इन्होंने रामायण में एक शब्द लिखा चोर के समान दंड दिलाने का।
हुँ, वो तो नास्तिकों को उसमें तो दोनों जैन और बुद्ध दोनों आ जाते हैं ना सर।
और साउथ के हाँ, नास्तिक हो। हाँ, दो- दोनों आ जाएँगे उसमें और इन्होंने क्या किया है कि साउथ में ऐसे कई सारे अ, चित्र मिले हैं, कई सारे ऐसी चीज़ें मिली हैं, जिससे ये पता चलता है कि अ, एक भाला बनाते थे शंकुकार का, नुकीला एक भाला बनाते थे और उसको क्या करते थे कि जो चोर होता था ना, उसके गुदा पे वो भाले की नोक सटाते थे और वो नीचे चौड़ा होते चला जाता था, वो फाड़ते हुए सीधे गर्दन के पास से उधर से निकल जाता था ऊपर।
हुँ। हुँ, हुँ।
इसका ज़िक्र एक अरबी यात्री जो है 9वीं-10वीं सदी में आया था, वो भी किया हुआ है कि इस तरह से अ अ, वो चोरों को दंड देने का ये रिवाज़ था और इन्होंने क्या किया है कि रामायण में लिख दिया कि जो नास्तिक हैं, जो बुद्धिस्ट बौद्ध मतावलंबी हैं तथागत हैं, इन सबको इसी चोर की तरह दंड दिलाया जाए।
ओ- हुँ।
साउथ में पेंटिंग्स जो मिली ना उसमें तो ये दिखाया गया जिसे ये वेरीफ़ाई भी हो गया कि इस तरह की चीज़ें की गई होंगी तभी वो बनाया भी गया है और किस तरह से बौद्धों को या फिर जैनों को भी नरसंहार किया गया होगा और एक होता है ना कि अमेरिका ने हमला किया और अ, अफ़गानिस्तान पे फिर अपने किसी आदमी को वहाँ बैठा दिया शासन करने को।
हुँ।
तो इसी तरह से जब नरसंहार किया गया होगा तो जैन में या बौद्ध में जो उनके अपने लोग होंगे उनको कहा तू चला रहा है, चल भाई तू चला अब।
जो उनके अपने आदमी होंगे, उनको हायर जो अथॉरिटी होगी वहाँ लगा दिया होगा। तो इसीलिए भारत में buddhism इतना व्यापक फैला था, पूरे दुनिया में पूरे दुनिया के दुनिया कई देश जो है बुद्धिस्ट बन गया, भारत से भिक्खु एक भी नहीं बचा, सब खत्म हो गए।
हाँ सर, वही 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 रीज़न समझ में नहीं आता है सर, अगर सारे मतलब राजा लोग भी अ, बुद्ध धर्म को मानते थे, जैन धर्म को मानते थे और वो सब हुआ, तो मतलब इस ये ये जेनोसाइड किस पीरियड में हुआ होगा?
हुँ। हुँ।
इसके कोई सबूत क्यों नहीं मिलते हैं सर हम लोगों को?
अ, सबूत इस तरह से मिलते हैं कि जितने पुराने यहाँ के जो हुँ।
सर अ, ये तो मानते हैं ना जैसे 6वीं 7वीं शताब्दी में shankrachary से पहले तक, 6वीं शताब्दी में बताया था ना आपने 7वीं शताब्दी?
हुँ, हुँ, हुँ। हाँ जी, हाँ जी।
हाँ सर, तो वहाँ तक तो buddhism था।
देखें, एक चीज़ समझिएगा
उसके बाद सर सर मेरा मेरा क्वेश्चन 1 मिनट मैं पूरा कर लूँ।
अच्छा ठीक है, पूछ लीजिए, चलिए पूछ लीजिए।
सॉरी क्योंकि वो बात डाइग्रेस हो जाती है। मुझे पता है सर आप एक्सप्लेन कर देंगे, लेकिन क्वेश्चन सही हो तो सही एक्सप्लेनेशन मिलेगा, मैं ये पूछ रहा था।
हुँ, हुँ।
तो 7वीं शताब्दी से लेके और पहला जो मतलब हमारा इन्वेज़न हुआ है, वो मेरे ख़्याल से 14 या 15वीं सती शताब्दी में हुआ है राइट?
हुँ, हुँ, हुँ।
मुगलों का। उसके पहले कुछ और शक, हूण वगैरह भी आते थे, आरएसएस की किताबों में पढ़ाते हैं वो लोग, कि अ, शक, हूण आए हाँ, हाँ, शक शक, हूण और ये अ, ग्रीक आए।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। वो सब बुद्धिस्ट बन गए थे। सब बुद्धिस्ट बन गए थे। कुशान कुशान, ग्रीक्स भी बन गए थे बुद्धिस्ट।
इनका हाँ।
हुँ।
हाँ, ये सब अगर ये सब लोग भी बुद्धिस्ट बन गए, तो मतलब 7वीं अ, शताब्दी, 8वीं शताब्दी से लेके 12वीं शताब्दी तक मतलब ये 400 साल में इन्होंने पूरा सब कुछ जेनोसाइड कर दिया और उसके कोई सबूत भी नहीं मिलते हैं सर। ये मेरा क्वेश्चन
नहीं, नहीं, उस तरह से जेनोसाइड नहीं, नहीं, उस तरह से जेनोसाइड नहीं हुआ है। मैं बताता हूँ हुआ कैसे है।
जी।
देखिए अभी एक घटनाक्रम दिखाता हूँ मैं। मान लीजिए कि अ, जब देश आज़ाद हुआ, तो एक पार्टी जो रूलिंग पार्टी थी, आप देखेंगे कि भारत के जितने भी जो लोग थे, जो सक्षम थे, जो सबल लोग थे, उस रूलिंग पार्टी के साथ थे और तभी उसकी सरकार 50-60 साल तक चली गई, चली ना?
जी। हुँ, हुँ। जी।
अच्छा, उसके बाद से क्या हुआ कि एक ऐसी पार्टी आई जो जो फिर बहुमत में आ गई और वो जो पहले लोग जो उसके समर्थक थे, वही लोग शिफ्ट होके दूसरे के समर्थक हो गए। ये भी देखिए ना।
जी। जी, जी।
मतलब विचारधारा जो है, जो भी हो, अगर लोग स्विचिंग मार दें, एक जगह से दूसरी जगह अगर स्विच मार दें, जो मुख्य लोग हैं, वो हट जाएँ या मार दिए जाएँ, खत्म कर दिए जाएँ, जो छोटे-मोटे भीड़ है, एक भीड़ होती है ना, वो देखती है कि कौन जैसे मुगल आया तो लोगों ने मुगल को भी स्वीकार कर लिया, तुर्क आए उसको भी स्वीकार कर लिया, तो एक भीड़ है, वो क्या करती है कि स्वीकार करने की क्षमता रखती है।
हुँ। हुँ।
वो देखती है कि अब कोई चारा नहीं है, तो चलो इधर ही चलो इधर ही नीचे रह लेंगे।
तो यहाँ पे एक ट्रांसफ़ॉर्मेशन हम समझ सकते हैं इस तरह से कि जो मुख्य लोग थे, उनको ख़त्म किया गया होगा।
जी।
बड़े लोग हैं, कुछ लोग माइग्रेट करके चले गए अ, नेपाल होते हुए कुछ लोग तिब्बत निकल लिए। बहुत सारे लोग माइग्रेशन की घटना है ना, तिब्बती स्क्रिप्चर तो बताते हैं कि जब यहाँ जलाया गया तो माइग्रेट होके वहाँ गए वहाँ गए, कुछ लोग मार दिए गए होंगे।
जी।
और जब जनता में ऐलान कर दिया गया कि समुद्र पार नहीं कर सकते हो, समुद्र पार करना वो जाति विहीन और ये धर्म विहीन और पता नहीं क्या-क्या कर दिया जाएगा। तो अ, फिर उसके बाद से अ, वो कर दिया गया कि जो भी बुद्धिस्ट दिख जाए, वो चोर के समान उसको दंड दिलाओ। अब कोई बुद्धिस्ट के रूप में दिखता था, उसको दंड दिया जाता था। मतलब तो वो घोषित हो गया ना कि आतंकवादी दिखे तो गोली मार दो।
<clears throat> जी।
समझ रहे हैं ना? तो लोग जो हैं अवॉइड करने लगे ना उस चीज़ से, फिर कोई सर मुड़ा के रखता दिख जाता था।
जी। अ, डिसएसोसिएट कर लिया, अगर जैसे आज अगर कोई बोल दे कि जैन दिखे, तो उसको गोली मार दो, तो मैं सबसे पहले आदित्य शुक्ला या कुछ भी मेरा नाम है, मैं वो बन जाऊँगा।
हाँ। हुँ, हुँ। हुँ। भेष बदल लेंगे आप। हाँ, भेष बदल लेंगे।
भेष बदल लेंगे। ये वो वाली बात हो गई कि जो पाकिस्तान में अहमदिया हैं, वो मतलब अपने आप
हुँ। हुँ, हुँ। हाँ, एक्ज़ैक्टली। हुँ, हुँ, हुँ।
हाँ, अगर वो दिखें तो तुरंत उनको मतलब कोई भी अधिकार नहीं है मुसल हालाँकि वो कुरान भी मानते हैं, अल्लाह भी मानते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ। तो अब प- अब अब पता ये ये हाँ, और एक बात और देखिए, आज आज अगर आपने मेरी प्रेज़ेंटेशन देखी होगी तो एक बात मैंने दिखाया कि rahulsankrityayan जब गर्भगृह में घुसे क्योंकि वो तो ब्राह्मण थे, गर्भगृह में घुस गए और उस समय किसी के पास तो कैमरा भी नहीं होता था ना उस समय।
समझा सर, समझा। वो आपका लॉजिकल है। जी। जी।
तो rahulsankrityayan के पास तो था, अच्छे लेखक थे और नाम भी था तो।
जी, जी।
तो गर्भगृह में घुस गए और उस समय के ब्राह्मणों को तो इतना भी डर नहीं था कि ये जो फ़ोटो खींच रहा है, ये जो आज जाके लिख देगा, भविष्य में इसको जान के लोग गर्भगृह में घुस सकते हैं, आर्कियोलॉजी भी आ सकती है, ये भी उनको डर नहीं था।
हुँ।
तो उ- वो घुसे तब उनको पता चला कि जो इंस्क्रिप्शन लिखे गए थे, उसपे तो घी पोत दिया जाता था, नियम बना लिए थे सब कि ये घी जो है इसे दिए जलाओ अ, ये घी जो है अ, देवता को लगाओ अ, जो घी बच जाए वो इस जहाँ इंस्क्रिप्शन लिखा है उसके दीवार पे पोत दो।
नहीं था।
ये नियम बना लिए थे सब और पोत-पोत के इतनी मोटी लेयर बना दिए थे इंस्क्रिप्शन ढक के बताइए, मैंने एक एक्ज़ाम्पल भी दिया था कि कोई व्यक्ति जब बनाएगा, वो अपना नाम पता लिखवा देगा उसके बारे में और जिसको सौंपेगा वो बंदा उस इंस्क्रिप्शन को क्यों मिटाएगा भाई?
जी। जी।
नहीं मिटाएगा ना, वो तो कहेगा कि इन्होंने डोनेट किया है, इन्होंने लिखवाया है, हमारे पुरखों ने लिखवाया है, तो हम क्यों इसको मिटाएँगे? वो तभी मिटा सकता है जब मूल आदमी को ख़त्म कर दिया जाए, हटा दिया जाए, छीन लिया जाए अ, दूसरा कोई वहाँ जाके बैठ जाए और उसको डर लगे कि कोई दूसरा कोई पढ़ के ये ना कह दे कि ये तुम्हारा नहीं है। तो वो उसको मिटाना चाहेगा, सबूत को।
जी। जी।
समझ रहे हैं ना? तो वो 12वीं 13वीं सदी के इंस्क्रिप्शन है, इससे ये पता चलता है कि shankrachary जो हैं, उनको 12वीं 13वीं सदी की इंस्क्रिप्शन नहीं पढ़ने आती थी और उसको मिटा-मिटा के रखे हुए थे।
जी, सर।
यानी इन लोगों ने वो जगह बुद्धिस्ट की थी, तिब्बती भाषा में लिखी हुई चीज़ें मिली, वहाँ पे इन्होंने 12वीं 13वीं सदी के बाद कब्ज़ा कर लिया है।
जी।
समझ रहे हैं ना? कब्ज़ा करना, जगह पे कब्ज़ा करना, मारो, खत्म करो।
जी, जी।
अब भिक्खु होते कितने थे? भिक्खु मुख्य भिक्खु जो हैं, मुख्य भिक्खु 4-5 होंगे, बाकी तो सब उनके नीचे के भिक्खु हुए।
सही। जी।
अगर मुख्य भिक्खु को मार दिया गया अ, जो असिस्टेंट टाइप के हैं या जो नॉर्मल हैं, वो बच्चे तो जान बचाने के लिए भाग लेंगे ना, छुप-उप के रह जाएँगे।
हुँ।
यही तो हुआ होगा ना?
हाँ सर, प्रमुख सेनापति 4-6 लोगों को आप मार दो, बाकी सेना सरेंडर कर देती है।
हाँ। सरेंडर हो जाएगी, वही वही चीज़ है।
जी, जी। जी।
तो इस तरह से करके खत्म किया गया है।
अच्छा सर ये ये बताते हैं जो आपने badrinath और kedarnath की बात बताई ना, वही बताते हैं जैन लोग बोलते हैं कि जो अयोध्या का हनुमानगढ़ी मंदिर है ना, अगर उनका मेकअप और वो सब हटाया जाए तो वो जैन मूर्ति है एक्चुअली।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
<chuckles> और <chuckles> वही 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 बात जी, जी।
तो देखें, जै- जैन जैन लोगों के भी कई चीज़ों को इन्होंने कब्ज़ा किया है, ये भी हकीकत बात है।
जी, जी।
हुँ, हुँ।
फिर ये तिरुपति बालाजी का जो मंदिर है ना साउथ में वो बोलते हैं कि वो अभिनंदन हाँ, हाँ, अभिनंदन नाथ की मूर्ति है।
हुँ। उसपे दोनों लोग क्लेम करते हैं। उसपे उसपे buddhism का भी क्लेम है।
हाँ, हाँ, वो बोलते हैं कि आप श्रृंगार पटार हटाओ ये सब चीज़ें, तभी आप वो दरवाज़ा बंद करके करते हो।
हुँ, हुँ।
तो वही है सर ज़्यादातर जगह जी।
हुँ, हुँ। गर्भगृह में गर्भगृह में जाने पे रोक ही तभी लगी, rahulsankrityayan के सामने तो नहीं रोक लगी कि आप कैसे र- उसमें घुस रहे हैं गर्भगृह में, वो तो जाके भीतर पढ़ रहे थे।
हुँ।
गर्भगृह में रोक ही तब लगी जब गर्भगृह की जो इंस्क्रिप्शन थे, जो शिलालेख थे, वो सब लोग बाहर लाके बताने लगे, दिखाने लगे, उसके बारे में लिखने लगे। तब इन लोगों ने गर्भगृह जाने में रोक लगाई है।
हुँ।
पहले ये नियम नहीं था। समझ रहे हैं ना?
जी, जी। जी।
हाँ, ये चीज़ है। ठीक है फिर, ओके my व्यूज़।
ले सर बहुत-बहुत आपका धन्यवाद, बहुत ही अच्छी स्ट्रीम रहती है सर, मतलब सुन के इतना सुकून मिलता है, नॉलेजेबल लोगों को सुन के हमेशा सुकून मिलता है। और आप जो आपने जो माइग्रेशन थ्योरी बताई थी ना सर कि ये लोग मतलब जो अ, इन्वेज़न हुआ था स- यहाँ पे अफ़गानिस्तान साइड से, रोमन लोगों का, जब ये सेल्यूकस और वो लोग आए थे और फिर उनकी संधि हो गई थी।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
वो सर बहुत लॉजिकल लगता है सर कि ये जितने गोरे लोग हैं ना, जो ग्रीस वाले हैं, वो उधर से उन्होंने इन्वेड किया, धीरे-धीरे पंजाब और ये सिंध, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली तरफ आए, पहले यहाँ बसे, फिर धीरे-धीरे ये ब- बिहार की तरफ गए और फिर वहाँ से मतलब और नीचे साउथ की तरफ चले गए और इन लोगों ने मतलब मेन कब्ज़ा कर लिया।
हुँ, हुँ, हुँ।
इट्स इट्स वेरी लॉजिकल और मैंने शायद मतलब किसी और स्ट्रीम में या हिस्टोरियन जो स्ट्रीम्स रहते हैं ना, उनके उसमें भी सुना है।
हुँ, हुँ।
And that makes very much sense also कि अदरवाइज़ ये स्किन का कलर इतना चेंज होना, जो ब्राह्मण हैं तमिलनाडु में भी मतलब 95% आबादी तो उनकी मतलब अ, डार्क कलर की है, ठीक है? और केवल जो पार पाँच परसेंट ब्र- ब्राह्मण हैं, अयंगार, अय्यर और वो सब, वो इतने गोरे हैं कि मतलब कोई वो ही नहीं है।
हुँ, हुँ।
तो वो मतलब मैच नहीं करता है कहीं से कहीं तक।
हुँ।
अगर वो उसी डेमोग्राफी के होते या उसी जीन्स के या वो होते ना, तो अ अ, मतलब उनको लोकल लोगों के अ, कलर टोन और उन सब चीज़ों से मैच करना चाहिए था।
हुँ, हुँ।
इसीलिए ये वर्ण संकर और इन सब की व्यवस्था करी गई है कि भाई अ, अलग-अलग जी जो इनका डिफरेंशिएशन है ना वो बना रहे।
हुँ, हुँ।
ये ऐसा ना हो कि मतलब व्हाइट से ब्राउन हो जाए, हालाँकि वो होते रहे अ, कालांतर में।
अरे ये इनके इनके यहाँ एकता कभी नहीं थी। rahulsankrityayan लिखे हुए हैं इसमें कि ये दोनों जो हैं वैष्णव और शैव एक-दूसरे का खून बहाते रहे।
हाँ। हाँ सर, ये लोग तो सिया सुन्नी सिया सुन्नी जैसे लड़ाई करे हैं।
जिस समय हाँ। <chuckles> हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
ये ये चीज़ मैंने मैंने भी सर कई उनमें सुना है।
जब जब देश में ज़रा सोचिए जिस जब देश में मुगलिया सल- मतलब मुस्लिम शासन आ गया था, उस समय ये दोनों आपस में मारा-मारी कर रहे थे एक-दूसरे स- के लड़ रहे थे।
हाँ सर, मतलब काशी में ही मतलब ये तो तुलसीदास का ही बताया जाता है कि उनको काशी में रुकने नहीं दिया जाता था और बड़ा विरोध होता था, ये वो।
तो इ- हुँ। हुँ, हुँ। मस्जिद मस्जिद में जाके वो लिखा है बंदा कि मस्जिद में जाके सोते थे। तो इससे ये पता चलता है कि इनके यहाँ यूनिटी नाम की चीज़ नहीं थी, हमेशा लड़ने में विश्वास रखते थे। तभी इनकी सारी कहानियाँ आप देखें महाभारत की कहानी गृह युद्ध की कहानी है।
जी, हुँ।
महाभारत की कहानी गृह युद्ध की कहानी, इन्होंने कभी किसी विदेशी से विदेशी को तो ब्राह्मण भाई बना के बैठ गए भविष्य पुराण में, अकबर आ भाई मेरा ब्राह्मण भाई, हैं?
जी।
तो ये चीज़ें हैं इनकी ना।
सर अ, मतलब विष्ण- वैष्णव और शैव तो एक चीज़ हो गए, राम-कृष्ण में सर लड़ाइयाँ हैं, तुलसीदास खुद ही बोलते हैं कि मैं कृष्ण के सामने नहीं झुकूँगा, उनकी कोई चौपाई आती है ना <chuckles> कि
हुँ, हुँ। हुँ। <chuckles> हाँ, हाँ, हाँ। ये ये इन्होंने कृष्ण को अ, 10 अवतार में से कृष्ण को बाहर कर दिया था।
हाँ।
अभी ये 3-4 साल, 5 साल पहले की बात है।
वो वो उनके हाथ में वो हाँ, धनुष बाण नहीं आएगा तब तक और मुरली कुछ ऐसी चौपाई भी तो है ना सर कहीं पे मुझे याद नहीं है वो।
हाँ। इन्होंने एक-दूसरे के अगेंस्ट में खड़ा किया। इसमें दिखाया कि इनकी एक ही पत्नी है और उसमें दिखाया कि उनकी पत्नियाँ ही पत्नियाँ हैं।
जी।
ठीक है? इन्होंने एक-दूसरे के अगेंस्ट में कैरेक्टर खड़ा किया। इन्होंने क्या किया राम को वेद का पालक बताया और वेदों में इन्होंने कहा है कि सामवेद जो है वो शूद्रों का वेद है, मतलब बहुत निचला कैटेगरी मानते हैं उसमें अ, वेदों में सामवेद और कृष्ण अपने गीता में क्या कह रहे हैं मैं सा वेदों में सामवेद को मानने वाला हूँ।
जी। हुँ।
मतलब ये क्या किए हैं एक-दूसरे के अगेंस्ट में कैरेक्टर खड़ा किए हैं, राम और कृष्ण को और वो लड़ाई आज भी चल रही है।
हुँ। हुँ।
अ, ये लोग समझ नहीं रहे हैं कि ये सब खेल है, काल्पनिकता में लोगों को आपस में लड़ा के या कोई जो बन- बंदा जो है दो हाँ, पावर पा रहा है कि दोनों लड़ते रहेंगे एक-दूसरे पे अ, हमारा पावर रहेगा।
पावर पावर पाने का पावर पाने का। हुँ।
अ, हम ही समझाते रहेंगे कि तुम्हारा ये है, तुम्हारा ये है, तुम लोग बेचारे लड़ते रहो।
जी।
तो ये लोग समझ नहीं पा रहे हैं।
सर आप इस चीज़ पे और रिसर्च करिएगा थोड़ा-सा मतलब मुझे किसी ने बताया था कि अ, जो ये है ना शैव और वैष्णव और ये सब चीज़ें, उसके बाद जो पुराण लिखे गए इनके, जो मतलब shankrachary ने और ये सब चीज़ें शुरू करी हैं और उनके बाद shankrachary के बाद लोग आए हैं और उन्होंने पुराण लिखा और पुराणों में इस तरह की चीज़ें लिखी, जैसे रामायण में भी आप देखते हैं वाल्मीकि रामायण में कि जो शंकर जी हैं, वो रामचंद्र मतलब विष्णु का ध्यान कर रहे हैं और जो रामचंद्र हैं, जो विष्णु के अवतार हैं, वो शंकर जी की पूजा कर रहे हैं।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो थोड़ा-सा इन्होंने कोशिश करी कि ये शिया-सुन्नी की जो लड़ाई है, इसको थोड़ा खत्म करके और आपस में एकता लाई जाए।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। ठीक है।
ऐसा पुराणों में आया है ना सर अगर मैं गलत नहीं हूँ तो?
अरे! इनके यहाँ <chuckles> इनको मतलब क्या बताया जाए, इनके पुराणों में ऐसी-ऐसी बातें हैं कि उसको शुरू किया जाएगा ना वो खत्म नहीं होगा।
नहीं, नहीं, वो तो मैं वो तो मैंने देखा है वो तो मैंने देखा है सर, वो सब चीज़ें।
मैं ले आऊँगा मैं, ले आऊँगा मैं।
लेकिन एक चीज़ इन्होंने कोशिश करी कि भाई कम से कम ब्राह्मणों में तो एकता रहे, ये जो शंकर और अ, विष्णु के नाम पे लड़ रहे हैं और हमारा पावर किसी और के पास ना चला जाए।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
तो मतलब कुछ एक क्या कहानी ऐसी बनाई जाए कि भाई दोनों लोग एक ही हैं, आप लोग आपस में समझौता कर लो।
नहीं, नहीं, इन ये एक तब होंगे जब सामने शूद्र होगा, ठीक है?
हाँ, हाँ, उसी के उसी के लिए तो उसी के लिए तो सर उस हुँ।
सामने शूद्र होगा, सामने क्षत्रिय होगा, सामने वैश्य होगा तब ये एक होंगे, नहीं तो ये आपस में लड़ते इनका पूरा चरित्र ही है लड़ते रहना।
हाँ, तब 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 ये राम और शिव जी की अ, दोस्ती करा देते हैं। तब ये राम और अ, उस शिव जी की दोस्ती करा देते हैं।
हाँ, हाँ, हाँ।
अगर सामने कोई कॉमन एनिमी आ जाता है ना, चाहे अ, क्षत्रिय आ जाए, ओबीसी आ जाए, शूद्र आ जाए, बौद्ध आ जाए, जैन आ जाए, तो अ, रामचंद्र जी की और शंकर जी की दोस्ती हो जाती है, मतलब विष्णु जी की और शंकर जी की दोस्ती हो जाती है।
हाँ, हाँ, हाँ। हुँ। हुँ। दोस्ती हो जाएगी। हुँ, तब ये तब ये रामायण में लिख देंगे।
फिर उस- उसमें देवी जी आ जाती हैं। हाँ, उसमें देवी जी पार्वती जी, दुर्गा जी का अ, वो अवतार हो जाती हैं।
त- तब ये तब <chuckles> मतलब इनकी कहानी देखें, रामायण में लिख देंगे कि समुद्र जो है, समुद्र दिख रहा है।
हाँ।
बताइए राम इतने चतुर चालाक हैं, हुँ?
हुँ, हुँ।
और सामने इतना बड़ा समुद्र दिख रहा है और एक अ, शिवलिंग बना के लि- तुलसी यही ना लिखता है कि शिवलिंग बना के और और उ- उ- लिखता है कि चूँकि वाल्मीकि रामायण में तब तक शिवलिंग की बात नहीं थी तो वो कुश बिछा के बैठ के मेडिटेशन कर रहे थे।
हुँ। हाँ, हाँ, वही, वही।
शिव को याद कर रहे हैं कि भाई रास्ता दे दे रास्ता दे दे, हैं?
जी, जी। हुँ।
और शिव जो है इसी <laughs> साइकोलॉजिकल वार है।
सर ये साइकोलॉजिकल वॉर बनाया गया है ये साइकोलॉजिकल वॉर बनाया गया है कि हाँ, हाँ, कि मतलब आपस में एक हो जाओ ताकि हम लोग शूद्रों से जो बहुजन हैं, लड़ पाएँ।
बिल्कुल, बिल्कुल। तो हुँ।
अगर हम आपस में ही ये लोग आपस में ही लड़ते रहेंगे, तो बहुजन से नहीं लड़ पाएँगे ना ये।
इनका इन्होंने अपने एक होता है ना सेल्समैन, उन्होंने सामान पे अपने ध्यान दिया है।
जी।
इस बी चीज़ को समझिएगा।
जी, जी।
इनको पता है कस्टमर आए तो हम आपस में सेल्समैन कितना भी झगड़ा करें, कस्टमर के सामने हमको सेल्समैन बन के रहना है बस।
जी, जी, जी। हाँ। <laughs> ये बहुत अच्छा एग्ज़ाम्पल दिया जी सर, ये बहुत अच्छा एग्ज़ाम्पल दिया सर आपने।
समझ रहे हैं ना? <laughs> तो <chuckles> हाँ, बस यही चीज़ है। ठीक है, माय व्यूज़ ओके।
धन्यवाद सर, धन्यवाद। थैंक यू सर।
हाँ जी।
कुछ क्वेश्चन और थे वो बाद में पूछूँगा सर, नेक्स्ट टाइम पूछूँगा सर।
हुँ, हुँ। आगे आगे, ओके, ओके। चलें। अच्छा, आज तो काफ़ी खिंच गया आज और अ, इनविंसिबल जो हैं वो लिखते हैं हेलो सर क्या जब फ़ाह्यान इंडिया में आया था तब कोई डिस्क्रिमिनेशन उसने देखा था क्या? क्या उसने ऐसा लिखा है अपने बुक में चाइनीज़ मूवी ज़ुएंग अ, ज़ुएन ज़ैंग में ऐसा दिखाया है, क्या आपने ये मूवी देखी है? हाँ, मैंने मूवी देखी है, उसमें जो दिखाया है वो थोड़ा-सा वैसे दिखा दिया है कि कोई व्यक्ति अ, थोड़ा-सा डर के साइड से जा रहा है छुप के। वो पूछता है कि ये क्यों डर के जा रहा है? तो उसके बगल से एक अ, साधु गुज़रता है, वो बोलता है कि अ, ये ना आम लोगों की तरह नहीं है, ये रोड से बच के चलता है। तो बोलता है कि लेकिन ये तो बुद्धा का देश है, यहाँ पे ऐसा कैसे हो सकता है? तो बोलता है कि यहाँ लेकिन हर कोई बुद्धा नहीं है ना। लेकिन जो मुख्य किताब है अ, फ़ाह्यान की उसमें ये लिखा है कि जो मांस बेचते थे, जो मछली बेचते थे, शहर में जब बेचने आते थे मांस मछली का, और ये सिर्फ मथुरा की घटना है, सिर्फ मथुरा के। आज भी आप जाओगे मथुरा में उन क्षेत्रों में, तो वहाँ के लोग लहसुन प्याज नहीं खाते हैं, प्योर शाकाहारी वहाँ के। तो वो वो जगह की घटना बताई गई कि जब वो मछली बेचने आते थे, वो चंडाल लिखा है कि जब वो शहर में आते थे मछली बेचने, मांस बेचने, तो वो आम जनों से थोड़ा-सा साइड में बच के चलते थे। ये बात वहाँ पे मेंशन है। अछूत प्रथा का नहीं वर्णन है, वेज नॉन-वेज का वहाँ पे वर्णन है अगर उसको ध्यान से देखा जाए तो। क्योंकि वहाँ पे ये बताइए ज़रा कि मांस मछली वो किसको बेचने के लिए लाते थे? अगर वो कहीं पे रहते थे, मांस मछली फिर शहर में बेचने किसको लाते थे भाई? अगर अछूत रहते तो उनको बेचने की आज़ादी थोड़े होती। ये तो वैश्य का कर्म हो गया ना, किसी भी चीज़ की सप्लाई करना, बेचना, उनको फिर कैसे अधिकार था? इसका ये मतलब है कि वहाँ की जो संभ्रांत फैमिली होगी, वो नॉन-वेज नहीं खाती होगी, वेजिटेरियन है। आज भी वहाँ के लोग वेजिटेरियन पाए जाते हैं। उन्होंने ऐसा बना रखा भाई देखो मांस मछली जो जो भी लाएगा वो तुम लोग साइड में रहना, दूर रहना, हम लोग दूर रहते हैं भाई। तो हो सकता है इस कारण से वो बच-उच के चलते होंगे, क्योंकि वहाँ की एलीट क्लास जो है उसने ऐसा कुछ बना लिया होगा कि अ, नॉन-वेज वाले थोड़ा दूर रहें। और एलीट क्लास होगी तो फिर उनकी कोई बात टाल नहीं सकता है। तो ये कुछ चक्कर रहा होगा। वहाँ छुआछूत का वो वाला प्रैक्टिस नहीं है कि किसी को जाति बहिष्कृत कर दिया है, किसी को नीच बना दिया, पानी पीने का अधिकार नहीं है। यहाँ तो वो मांस बेचने आ रहे हैं भाई, उसको ध्यान से पढ़िएगा, इनविजिबल ये बात है वहाँ पे। और अ, एचपीपी लिखते हैं how to join kindly help. Join करने का बहुत आसान procedure है, आप साइंस जर्नी पे वीडियो 199 देखिएगा, Rational World पे मत देख लीजिएगा, क्योंकि कई बार मैं लोगों को बोलता हूँ कि 199 साइंस जर्नी पे देखिए, वो लोग क्या करते हैं Rational World पे 199 देख लेते हैं। ये जो procedure है जुड़ने का वो साइंस जर्नी के वीडियो 199 में दिया हुआ है और बहुत आसान है ना, जो लिंक दी जाती है उस पर आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद से इंटर स्टूडियो होंगे, आप यहाँ जाएंगे इनबॉक्स में, फिर मैं आपको जोड़ लूँगा, लेकिन आज समय नहीं है तो मैं आपको अब आप आइए सैटरडे को आइए 1:30 पे अ, साइंस जर्नी पे आइएगा, वहाँ पे अ, बात कर सकते हैं, या फिर संडे 7:30 पे यहाँ पे आइएगा तो फिर हम बात कर लेंगे। ठीक है फिर। तो साथियों आज काफ़ी लेट भी हो गया है, आप लोग अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें, फिर हम लोग मिलते हैं। शुक्रिया आप सभी का।